एक एक क्रॉप को स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले आपको मैं बता दूँ आम को कॉमन नेम क्या है, एक तम बेसिक से कहाने सुरू करेंगे, तो ये आम देखा ही, सब लिखा उखाग जरूरत ने पड़ेंगे हमें, आप तो बलेक लेंगे, हाँ, पहला पॉइंट है, ये मैं का कॉमन नेम, नोट्स बनाते जाना, लोग क्या पीडियप पीडियप मांगते रहते हो, ये बेवकूफी वाले बात है, लिख लिख क्या पढ़ें, छोटा छोटा पॉइंट आप भी नोट करते जाएं, फर्स्ट पॉइंट है, मैंगो का कॉमन नेम क्या है बताओ, तो इ नेशनल फ्रूट के नाम से जानते हैं कौन सा फ्रूट को होगे बताओ नेशनल फ्रूट जिसको हम राष्टिये फल कहते हैं लिख लोगे नाप राष्टिये फल कहते हैं नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो इसे हम प्राइड ओफ प्राइड ओफ इंडिया ही कहत प्राइड ओफ इंडिया इंपोर्टेंट है या प्राइड फ्रूट लिख सकते हो प्राइड फ्रूट ओफ इंडिया प्राइड फ्रूट ओफ इंडिया इसको सिंबॉल ओफ लव के नाम से भी जानते हैं Symbol of Love तो इतने सारे नाम है इसके मैंगो का एक दो प्रस नहीं repeat होते रहते हैं क्या क्या National Fruit कौन है तो National Fruit अपना कौन है मैंगो और इसे Pride Fruit of India भी करते हैं क्या बोलोगे Pride Fruit of India तो ये छोटा सा कहानी है चलो Next Point हम देख लेते हैं इसमें Important कि इसका Botanical Name आपसे पूछ लेगा तो ये आप जानते हो क्या होगा ये नहीं लिखाऊंगा आप सब जानते हो Mangy Fera Indica क्या नाम है Mangy Fera Indica Mangy Fera Indica और इसकी Family की बात करें तो Family क्या होगा Enacardiace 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 ये हिंदी में लिखा हुआ है आप वहाँ से देख लेना 5 मिनिट तो आपको लगेगा कि बस ऐसी ये तो सब पढ़ाते हैं क्योंकि कहानी तो शुरू करना है यहां से कुछ छोटे नहीं अब हम बात करते हैं Family के बाद इसका क्या शुरू करते हो 2N 2N कितना होगा आम का 2N इक्वल टू अब समझते जाना 4X इक्वल टू 40 इसका मतलब आम जो होता है वो चतूर्थ गुनित होते हैं तो पॉइंट आ जाएगा कैसा है चतूर्थ चतूर्थ गुनित जिसको हम बोलते हैं Tetraploid कैसा Tetraploid है तो MP Ploid इसको और Tetra में आएगा ना तो दो different species से मिलकर बना है इसलिए Olo Tetraploid करते हैं यह अभी रहने देना Olo Auto तुझे समझ में नहीं आएगा Reading में Poly Ploid में यह पढ़ते हैं Olo Tetraploid अब यह आपको केवल समझना है कितना होता है 40 इसका basic क्रोमोजोम की हम संख्या की बात करें तो वो कितना हो जाएगा 10 Basic आधारी गुनसुतर कितना होंगे 10 यह change नहीं होते हैं यह परिवर्तन इसका change नहीं होता है आप किसी भी variety की बात करोगे उसमें X का जो मान होगा आप वो कितना होंगे बताओ 10 यह change नहीं कर पाओगे आप जैसे एक variety लिख देता हूँ विलाई कुलंबन कुलंबन यह क्या होता है बताओ अश्ट गुनित क्या होता है यह विलाई कुलंबन यह होते हैं अश्ट गुनित तो बताओ इसमें क्रोमो जोम कितने होते हैं 8 और X का मान कितना है 10 तो 8 into 10 यह नमबर कितना आएंगे 80 बताओ आम में कुनसुत्रों की संख्यां कितनी है 40 40 डिपलॉयड है या टेटरापलॉयड है टेटरापलॉयड और इसमें विलाई कुलंबन में संख्यां कितनी आ रहे हैं बताओ 80 कितनी आ रहे हैं 80 अब हम बात करेंगे इसके ओरिजीन की तो ओरिजीन कहा है उत्पत्ती कहा है बताओ तो इसका है इंडो बर्मा कहा है बताओ इंडो बर्मा उत्पत्ती की बात करें तो इंडो बर्मा छोटी छोटी सी कहानी है जिसका फ्रूट टाइप की बात करें अब क्या चर्चा करेंगे फ्रूट टाइप गुठली होते हैं न, इसे हम कहते हैं स्टोन, आम के गुठली को हम क्या बोलेंगे, स्टोन, इस स्टोन से दो प्रशन आपको फिक्स आएगा, एक तो कभी आपने देखा होगा कि ये सपोज दैट ये आम है, और इसके अंदर ये क्या है बताओ, गुठली, अब इस गुठली को हमने क्या بोल दिया, स्टोन, ज dialogue, आम का कौन सा भाग खाओगे, तो एक इसका भी अंसर बन जाएगा, ये बीच वाला भाग खाते हैं, ये बीच वाला, तो ये बीच वाला कौन साभाग हो गया, बताओ, खाने योग भी एक पॉइंट बन जायेगा, इसका, खाने योग भाग तो खाने योग हो गया जिसे इडवल पार्ट कहते हो इडवल पार्ट वो हो गया मेरे दोस्त कौन मीजो कार्फ क्या हो गया बताओ पीजो कार्फ पेरी कार्फ किसे कहते हो बताओ ये बाहर वाले होगे EP कार्फ, ध्यान रखना ये खाते नहीं है आम के बाहर वाले ये क्या कहलाएगा EP कार्फ, इसको इंगलिस में ही याद रखना ये बीच वाले क्या कहलाएगा मीजो कार्फ अच्छा, ये गुठली में भी तो कुछ यहाँ पे लगा हुआ है गुदा है ना, भारत में ऐसा ही खाते हैं देखा होगा, गुठली को चूस के कितने लोग तो अंदर ले क्या एदा हम पूराण निचोड के उसको फेकते हैं बाहर उसका बस चले ना, तो श्टोन को भी खा जाए लेकिन इसको नहीं खाते हैं किसको इसके बगल में जो है यह कहलाता है इंडो कार्प, क्या कहलाएगा बता इंडो कार्प और इन तीनों को मिला करके बनता है पेरी कार्प, क्या बनता है बता, कितने बच्चे यहाँ confused होते हैं तो यह ध्यान रखना यह pericarp इसको हिंदी में लिखना है तो लिख लेना लेकिन आप इंगली से याद रखो इसका पागल क्या लिखों यह e-p-car पाई फल भिती और यह क्या हो गया मीजो इसको बोलते हैं मध्ध फल भिती कौन सा फल भिती है मध्ध और यह कौन सा है अंतः फल भिती और यह बनता है फल भिती यह टोटल इसको क्या बोलोगे पेरिकार्प को फल भिती तो कितने भित्ती बनते हैं, तीन, एपी, मीजो, एंडो, आम में कौन खाओगे बताओ, बीच वाला, केला में कौन खाते हैं, अभी आया था केला का प्रस्ट, केला में कौन खाते हो, तारे याद होना चाहिए, केला में मेजो और एंडो, केला में मेजो और एंडो, पूरे से घुट पूरा गया तो पेरिकार उसमें चिपचिपा पदार्थ होते हैं तरल पदार्थ होते हैं उसको प्लसेंटा बोलते हैं क्या बोलोगे तो पेरिकार प्लस प्लसेंटा हो गया कभी आपने कौटिलीडंस देखे हो बादाम खाते हो बादाम तो बादाम दो भा आषे मिट्वी को पूचहाँ जो क्या एंगे अब तो खाने उनेवाले आफ बात में। और ही जो चर्चा है दो प्रशन आपको अंधा उसका छपना परकार आप तो आपने बता दिया गुरुजी ये आम था, आम के अंदर ये क्या है? गुठली और गुठली जिसमें होते हैं, स्टोन जिसमें होता है उसका फल परकार आप कहते हो डूप क्या बोलोगे बताओ डूप जिसके अंदर बुठली है उसका फल परकार क्या होगा फ्रूट टाइप क्या होगा फल परकार तो ये होंगे डूप फल परकार यानि फ्रूट टाइप ये कोई मैं के निजम नहीं है ऐसा लेकिन आपन बना के question कर लेंगे अब बताओ डूरूप किसका किसका होगा ऐसे चलते चलेंगे पूरा सुरू से लिखना है तो किसका होगा आम यानि कि मैंगो का देखो लिखने में टाइम लगते हिंदी इंगलीस वाले बच्चे न आप भी मेहनत करो आप क्या direct बोल देते औरे सर हिंदी में इंगलीस में कित्र मुश्किल और किसमें गुठली मिला बेर बेर में और बताओ खुद भी बताते चलो अगला जामून में बिलबुल सही है जामून में हो जाएगा अच्छा जामून का कॉमन निम क्या कहते हैं इंडियन ब्लैक बेरी क्या बोला जाता है लिख रेता हूं इंडियन ब्लैक बेरी ये इंडियन गूजबेरी गूजबेरी किसे कहोगे आमलाग तो अब कोई भी सब्दा ही ना तो तुम्हें सुनना है नहीं यार एक बार तो सुना हूँ गूजबेरी तो जामुन हो गया उसके बाद खजूर खजूर भी आते हैं डूप के अंदर डेट हलाके खजूर का ना एंस आपको बनेगा सिंगल सीडेड बेरी अगर आ जाए सिंगल सीडेड बेरी तो एंसर ये टिक करेंगे कौन करोगे बताओ सिंगल सीडेड बेरी अगर ये ओप्सन ना है और ओप्सन क्या है डूप तो क्या टिक कर दोगे बताओ डूप लेकिन डूप भी ओप्सन है और क्या है एक बीजिये बेरी हिंदी में क्या बोलोगे एक बीजिये बेरी तो क्या टिक करेंगे बताओ एक बीजिये यहीं पर लिख देता हूँ एक आता है बहू बीजिये बेरी ताकि एक जगा याद रहेगा बहू बीजिये बेरी अगर आप आपसे पूछा जाए multi seeded berry multi seeded berry seeded berry तो multi seeded berry जानते हो किसमे होता है फालसा में किसमें लिखोगे बताओ फालसा में, जिसका family till ehc बहुत important है फालसा का कौन है till Корb till ehc, तो यह important हो जाएगा multi seeded berry किसमे है Mrs. single seeded berry आप किसमें याद रखोगे खजूर में अब आते हैं इधर इतना तो हो गया, आम हो गया, बेर हो गया, जामून हो गया, खजूर हो गया अब आ जाते हैं इधर देखो, कौफी आपके एक्जाम में पूछ लेगा कि कौफी का फल परकार क्या है तो ये क्या है? डुप कौफी का क्या है? डुप उसके बाद आपको पूछेगा temperate fruit में कौन-कौन है आडू आडू को हम क्या बोलते है पीच तो पीच का भी फल परकार क्या है अंदर गुठली मैंने 3-4 दिन से दिखा रहा हूँ लगतार अब इमेज अब अगला कौन है आलू आलू बुखारा जिसको हम क्या बोलते है पलंब इसका भी फल परकार रूप उसके बाद चेरी इसका भी फल परकार रूप छिक है तो कितने हो गया चार चाराट एक दो और बचरा नारियल वही लगा कुछ न कुछ बचरे अपन पूरा लिखेंगे एकतम रिवीजन लाइक नारियल यानि कोको नट कोको नट का फल परकार हो गया रूप यह कंपलीट आगे नाइन्थ जिसके अंदर आपको क्या दिख रहा है गुठली तो यह होगे किसका फल परकार आम का ठिक है आगे बढ़ जाए अब हम फल परकार के बाद अगला जो टोपिक इसका शुरू करेंगे प्रवर्धन जैसे जैसे टोपिक में जो जो प्रशन आते हैं पहले अच्छा गुठली का दो पॉइंट और एड कर लो गुठली चल रहे हैं तो यह जो गुठली होते हैं ना दोस्त जिसे आप स्टोन कहते हो इसका दो प्रशन बहुत इंपोटेंट पूछेगा वो आप लिख लो इसे लोग ना कर्नल भी बोलते हैं याणि कि मैंगो कर्नल का मतलब आम का गुठली पीज तो यह कर्नल या स्टोन होते हैं यह पूछेगा कितने दीन में अंकूरन होते हैं अंकूरन समय germination time आप add कर लेना germination time germination time सरेंदर विया पीडिया पे इसको बढ़ियास बचाक रखना यार हिंदे इंगलिस मैं दोनों लिख रहा हूँ समय बचाक यह germination कि अच्छा आप बताओ gong में देखा है वो बुठली चूस के फेख देते हो gober over पे कितने दिन में अंकुरित हो जाते हैं वो एप रॉक्स तुझे आइडिया लगता होगा कि यार सर इतने दिन में तो यह हो जाते हैं 15 से 23 दिन 25 दिन लिख देता हूँ कितने दिन में अंकुरित हो जाएंगे 15 से 25 दिन में अंकुरित अब बताओ 25 दिन में अंकूरित तो होते हैं अगर ये अंकूरन नहीं हुआ तो मानो ये गुठली क्या है खतम तो इसको पूछता है वायवलीटी वायवीलीटी यानि छमता जीवन छमता गुठली की ये बहुत अच्छा प्रस्ट तीन अस्टार यहाँ पे ये तिरे एक्जाम में आया हुआ है मैंगो के बीज की जीवन छमता कितने दिन की होती है जीवन छमता तो इसको याद रखोगे वन मन्थ एक माह एक प्रोक्स कितना दिन तक ये जिवित रह सकता है एक माह और अगर सप्ता हमें पूछ लिया तो क्या कहोगे और पिक चार सप्ता ये आपको एक ध्यान में रखना है अब हम आ जाते हैं इसमें एक पॉइंट और बनेगा इसमें प्रोटीन परतीसत कभी पूछ लेगा ये गुठली में प्रोटीन कितना ये तो कोई समझाता है नहीं होगा लेकिन अपन डीटेल ही कर रहे हैं तो पूरा कर दें नाइन पॉइंट फाइब परसेंट बस ये गुठली की कहानी आपके समाप्त सही है बिल्कुल चेतराम तीस दीन का फिटनेस का सही है तीस दीन का बिल्कुल सही है पराग गुठली में प्रोटीन साथ से दस पराग उराग लड़का बहुत अच्छा है हमेशा आपका भी लो ये क्लास एटेंड करेगा लिख लिए यहां तक नोट्स भी बनाते जाना है जो सेंसियर बच्चे हैं बिल्कुल एक तम कम से कम यह लिख लेगा तो बाद में क्या होगा तुझे हिंदी इंगलिस तो नहीं करना पड़ेगा पागल एक नोट्स बना लेगा कहीं भी अपन दुकान खोल लेना होटी कल्चर पढ़ा रहा है मेरे बाद में समझ में आएगा कौन पढ़ा रहा है अनुप नागर कोटा में पढ़ा रहा है अरे इस तुपके चुपके कोचिंग चलाएगा उसके बाद कोर्स में जोईन होगा राजस्थान में कितने ऐसे में नाम नहीं लेना चाहता हूँ ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो खुले आम एकदम पढ़ा दे है चुपके चुपके कोर्स में जुड़ेगा और वहां से देख देख के मैटेरियल क्या पढ़ा रहा है चल रहा है खटा मिठा जब मैं एक वीडियो में देखा नाम करन में आपके कोई ट्रीक लगा सकता हूँ बताओ आपके नाम तो मम्मी पापा दिये होंगे तो नाम करन में कुछने बाकी सब समझना हल परकार के बाद अगला जो इससे अच्छा प्रश्न बनेगा वो बनेगा प्रोपागेशन से आज देखो इसका बहुत अच्छा समझते हैं आम का प्रवर्धन से कौन-कौन से प्रश्न बनेंगे वो हम बात करेंगे तो अगला हेडिंग क्या दोगे प्रवर्धन प्रोपागेशन सारवाले बुक में तो बहुत समरी जैसा मैंने बना दिया था तो प्रवर्धन में बताओ सबसे पहले आम का प्रवर्धन किसके द्वारा होता होगा बताओ तो ये होते होंगे बीज के द्वारा किसके द्वारा होता होगा पाकी ये प्रवर्धन डिटेल में पढ़ चुके हैं अलग से टोपिक अब एक एक करेंगे उसके बाद प्रवर्धन के बाद इनार्चिंग I-N-A-R-C-H-I-N-G उसके बाद बैग्यानिकों ने आम में क्या अपनाया इनार्चिंग क्या अपनाया अब इनार्चिंग से आजकल क्या प्रश्न बनेगे हलाकि ये मिथड है जानते हो कौन सी ग्राफ्टिंग का आपको बता चुका हूँ अटैच ग्राफ्टिंग A-T-A-C-H-E-D कौन सी ग्राफ्टिंग का है अटैच ग्राफ्टिंग यानि ऐसा ग्राफ्टिंग ग्राफ्टिंग दो तरह के होते हैं एक में तो जुड़ा रहेगा, बताया था ना, कि गमले को ऐसे रखते हैं, और पेड से जोड़ते हैं, लेकिन ये सकसेज नहीं हुआ, कारण, क्योंकि गाओं वाले गमले ही ले जाते थे, टेबल ले जाते थे उठा के, तो ये सकसेज नहीं हुआ, ये कौन सी ग्राफ्टिं लो रहे हैं, तो रात को ले जाता था राम से, तो सकसेज नहीं हुआ, लेकिन आज भी चोरी चमारी गम होते हैं, साउथ हिंडिया, कहा होते हैं, उत्री भारत, सुखी संपन्द लोग मैंने, कल ही बोला था, भारत का, हिरदय कहा जाता है, होटी कल्चर में, कौन-कौन, आ बिहार का नाम लेते हैं, गरीब जैसा फिलिंग होते हैं, राज्थान का नाम लेते हैं, बालू जैसा फिलिंग होते हैं, पर उधर का नाम लोग है, महाराष्टा, तो पहले ऐसे मुंबई-ुंबई नाम लेते थे नहीं तो लगता है, सारे अमीर आदमी वहीं जाके बैठ तो ऐसा एक महसूस होता है ये इनार्चिंग ये कहाने किसलिए किया ये आज भी कोमर्शियल मेथड है साउथ इंडिया में नया चीद सिखा जान आज भी ये मेथड कोमर्शियल माना जाता है कहां साउथ इंडिया में तो ये कहां पोपुलर है बताओ ये पोपुलर कहां है दक्षणी भारत में, कौन सी भारत में हैं, दक्षणी भारत में, उसके बाद जो मेथड आने लगा, अब जो हम लोग हैं, वी नियर ग्राफ्टिंग, कैसा है बताओ, वी नियर, यानि वी सेप, ग्राफ्टिंग करेंगे, दो प्लांट को आप जोडोगे, देखो ऐसे, पर एक तो ऐसा है, और इसमें कल बता रहा था, रूट श्टॉक, तो ये वाले कैसे हैं, इस सेप के, तो सेप कैसा बन रहा है, बताओ, ये देखो, ये, कौन सा सेप बना, वी सेप, और यहां आप जोड़ दोगे अब ऐसे, तो ये जो वी नियर ग्राफ्टिंग है, ये बेवसाइक बिधी, कौमर्शियल मेथड आम का, कुछ ने बोला, उत्री, दक्षनी, तो कौन सा हम टिक करेंगे, वी नियर, इसको हम लिखेंगे, कौन मेथड है, कौमर्शियल, कौमर्शियल, यानि जिसको हम बोलते हैं, बेवसाइक बिधी, बेवसाइक बिधी कौन और यह हो गया इनार्चिंग, अब आजाते हैं modern बिधी, modern तो यह होता है epicoatile, epicoatile या इसी का नाम है stone, क्या नाम है बताओ, epicoatile या इसे हम क्या बोलते है stone grafting, कौन सी grafting है, epicoatile या stone grafting, इसको हिंधी में लिख देता हूँ, आप confused हो रहे होंगे, इपी, कोटाइल या स्टोन, इपी कोटाइल या स्टोन ग्राफ्टिंग, इपी कोटाइल या स्टोन ग्राफ्टिंग, ये कौन सा बिधिया बताओ, अगर पूछा जाए, मौडर्न, आध्हूनिक, ये हो गया, आध्हूनिक, पहला प्रश्ण बनेगा, दूसरा ये कहां popular है प्रचलित कहां है popular यानि कि प्रचलित की बात करें तो ये कौनकन रीजन महाराष्टर में कौनकन छेत्र महाराष्टर कहां ये है महाराष्टर के कौनकन रीजन में क्या है ये प्रचलित है सबसे rapid method पूछा जाए सबसे तिब्र रैपीड method रैपीड का मतलब होता है सबसे तिब्र फास्ट विधी तिब्र तिब्र इधर से होंगे तिब्र विधी ये वाले करना सही है तिब्र का मतलब फास्ट सही करना इसको rapid विधी कौन है कि कम समय में जल्दी से हो जाते है तो वो कौन है इपी कोटाइल और लास्ट लिख लेना जो important बनते हैं बहुत important है एरिड छेत्र में कौन सा विधी अपनाते हैं सुस्क छेत्र में कौन सा विधी अपनाते हैं तो वो है इपी कोटाइल अब आपको प्रवर्धन में कहीं भी चल जाओ इससे ज़्यादा कभी कोई प्रस्ट ने पूछेगा लास्ट एक और point बता देता हूँ प्रवर्धन जब अपन बात कर रहे हैं तो इसका दो point और आप note कर देना प्रवर्धन का एक और important कल मैंने बताया आपको root stock क्या बोला था मूल ब्रंथ क्या बोलोगे मूल ब्रंथ का प्रवर्धन किससे करेंगे बताओ मूल ब्रंथ का propagation किससे करोगे seed के द्वारा तो मैंने बताया था ceded root stock और دوسरा क्लोनल रूट अश्टॉक अगर वेजिटेटिव पार्ट से करेंगे तो उसको बोलोगे क्लोनल मूल वरंद और बीजों के द्वारा करेंगे तो उसको हम बीजिये मूल वरंद कौन सा बोलेंगे किसमे की टूट कम लगता था बताओ पीज वाले, किसमें कम लगता था पीज वाले, अच्छा अरे इसका हमने बताया था Salt Tolerance Rooter Stock बताओ Salt Tolerance तो मैंने बता दिया है आपको 11 Saan Seal Rooter Stock हमने बताया था Saan Seal, तो क्या-क्या नाम बताया था आपने Na Ma Ka Na से क्या आगया, Ne Karay Ma से क्या था मुवंदन मुवंदन और का से क्या था कुरूकून कौन है कुरूकून ये तो इसका हो गया और दो हमने बताया था पोली इंब्रियोनिक क्या बताया है हो पोली इंब्रियोनिक बहु भुरुण ये रूट अश्टॉक उसका नाम ओलोर कौन है ओलोर और कौन था विलाई कूलंबन तो यह पढ़ाया हुआ है आपके रूट स्टॉक में अभी इतना ही याद रखना एक वेराइटी और रूट स्टॉक में याद रखेंगे अपन तोता पूरी के नाम से क्या याद रखोगे पाकी यह हम वेराइटी में और करवा द रखना ठिक है चले आब आगे बढ़ जाए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चले तो क्या क्या कर दिया अपने अब हम आते हैं प्रवर्धन के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक इसका सुरू करेंगे जो अच्छा है इसमें वो हम करने जा रहे हैं प्रवर्धन के बाद इसकी फूल बनते हैं अभी टेंपरेचर आरबे तो गया ही नहीं अभी तो जेनरल होटी कल्चर में घूम रहा हूं सब क्रोप में ऐसा ही पढ़ेंगे प्रश्न बनेगा आम में किस तरह के फूल पाए जाते हैं अपने बुक में हमने क्या जैसे तैसे बना दिया एक एक लाइन एक ला होते हैं आम में तो आम में दो तरह के फूल पाए जाते हैं एक को बोलते हैं मेल और दूसरा होता है इसमें पाई सेक्सूल फलावर यानि कि एक तो फूल होता है नर और दूसरा होता है इसमें उहै लिंगी कैसा कैसा फूल होता है बताओ एक तो होगा क्या नर और दूसरा कौन होता है उवैलिंगी बहुत अच्छा प्रस्णा यानि आम जो होते है ना मोनोसियस होता है कैसा होता है मोनोसियस अब ये देखो फूल है ध्यान दखना और अगर पूछा जाए आम कैसा पाधफ है प्लांट इसा है आम भाइसा है तो आम जो है न गुरुजी ये मोनोसियस का मतलब एक ही पेड होगा ऐसा और इसमें कहीं न कहीं क्या होगा नर ये क्या है नर यानि मेल फ्लावर होंगे और कहीं जाके इसमें मेल और फिमेल दोनों होगा तो ये बाइसेक्सवल या उभै लेंगी तो आम ऐसा होता है एक पेड़ है कहीं इसी में नर होंगे और क्या होंगे उभै लेंगी तो ये बार बार पूछेगा कि बताओ आम में कैसा फूल पाया जाता है तो अस्टार लगा के लिखना कौन-कौन है बेल और बाइसेक्सवल कौन-कौन पाये जाते हैं बेल और बाइस आगे चले, ओनो सियस ठीक है सर, विजय मिसरा जी कह रहे हैं, पॉइंट वन परतिसत फ्रूट बचते हैं, ठीक है, बिलकुल सही बात है, अच्छी प्रस्न आपने बताया, अच्छा, आप पूछ रहा है, अगला प्रस्न, फ्रूट सेटिंग कितना होता है विजय, इसको ऐस से लिखेंगे, फ्रूट सेटिंग, अरे सर, फ्रूट सेटिंग नहीं समझाओं गुरुजी, फ्रूट सेटिंग का मतलब फूल से, फूल से कितना परतिसत, फूल से कितना परतिसत फल बनते हैं, भाई फूल तो बहुत लगते हैं, पर क्या सारे फूल फल थोड़े फूल से कितना परतिसत फल बनता है फल बनता है इसको हम क्या बोलते है फ्रूट सेटिंग क्या बोलोगे फ्रूट सेटिंग तो ये मान देखो कितना है बहुत कम है भाई कितना है केबल पॉइंट वन आज ये समझाता हूँ फ्रूट सेटिंग होता क्या है फ्रूट में या यूपी बिहार कहीं भी हमें फ्रूट सेटिंग की मान को बढ़ाना है तो समझ में आ जाएगी कि फ्रूट सेटिंग कहने का मतलब देखो 0.1 परतिसत का मतलब क्या हुआ जरा बताना 0.1 का मतलब हुआ कि 1000 तो है फूल क्या है बताओ 1000 फूल में एक फल बनते हैं कितने फल बनते हैं बताओ एक फल बनते हैं तो बाकी जो 99 जो है मेरे दोस्त ये 999 ये फल फूल फल नहीं फूल फलावर ये क्या हो जाते हैं ये ड्रॉप हो जाते हैं ये क्या हो जाते हैं ड्रॉप तो इसी फूल ड्रॉप से दो प्रसना आपके अच्छे बन जाएंगे, सबसे जादा जो ड्रॉब होता है ना, वो होते हैं पी स्टेज में, मैं पढ़ा चुका हूँ, कहां पढ़ाया हूँ, इस ओडर में, कहां पढ़ा चुका हूँ, अब आपको समझ में आ रहा हूँगा, ये फूल से बने भी गया फल, तो सेटिंग का मतलब वो जो लास्ट में खाते हो ना, उसको बोलते हैं, फूल सेटिंग, मैचुरिटी स्टेज पे, अब पी स्टेज पे देखाऊँगा, नीचे नीचे एदम छोटकी छोटकी कितना आम घीरे रहते हैं, देखाऊँगा न इतनी छोटी छोटी सब, ये पी स्टेज पे जाते हैं यानि मैच्चोर वाला आम क्या हो जाएगा गिर जाएगा ये वाले अब इसको रोकना है तो आप बनोगे अधिकारी तो इसको क्या करोगे रोकना है इसको प्रिवेंट करना है भाई प्रिवेंट रोकना है तो इसी के लिए उपचार करते हैं 24D at the rate of 10 से 20 PPM कितने P को कनवर्ट करना है तो दस से 20 PPM है अब किसानों को तुझे बताना है भाई कि तु तो रट दो लिया 10 से 20 PPM 10 से 20 किसान धोड़े जानता है 10 से 20 तो उसको हम convert करके देंगे एक हजार से भाग दोगे तो एक हजार से भाग दोगे तो एक एक आदा ज्यादा लोग भाग देने ही नहीं आता है तो वो विचारा क्या करेगा वो यही रट लेगा 0.02 ml देखना अगर तरल होगा तो क्या लेंगे? ml अगर लिक्विट रहेगा तो 0.02 ग्राम लेंगे प्रती लीटर पानी में किसमें लोगे बताओ? प्रती लीटर पानी में तो यह 2 ml प्रती लीटर किसमें लोगे? पानी अब इतना ml तो बहुत मुस्किल है कैसे लोगे इतनी छोटी ml तो इसको ना ऐसे बना देंगे इधर भी 100 से गुना कर दो इधर भी 100 से तो यह कितना आ गया? 2 ml प्रती 100 लीटर पानी कितने आ गया? 100 लीटर पानी ऐसे बताना है कि ददा इस 100 लीटर में आपको केवल 2 ml और तुम अगर यह नहीं बताओंगा तो तुम क्या इसे दो-चार ढकान उसको दिलबाद हो गया डल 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 एक बाल्टी में अंदर अंदर जैसा अधिकारी बनेगा वो बोलेगा पागल इतना ही है ला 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 पूरा ही डाल देगा अब बाल्टी में गोर गुरा गोला छिड़काओ कर देना गाली चालू करेगा भाग जाएगा वहाँ से किसान छिड़क देगा पूरा पूरा आम पे छिड़क दिया मेहनत करके दबाई लाएगा किसी से मसीन मांग के लाता है बेचारा किसान मेहनत करके छिड़क दिया पूरा आम आप तीन गंटा भी छोड़ दो आम को इसकी सोसन की दर्थुरत रोक देगा इनिविटरी इफेक्ट करता है 2-4-D जाके एकटम स्मंदन का काम रोक देगा आम में कहीं कोई ट्रांस लोकेशन नहीं होगा जैलम ब्लॉग, फ्लोयम ब्लॉग, सब ब्लॉग, पानी आना बंद, पूरी सिस्टम बंद तो आम सोचे गरे सलाहिका यह कि यह हुआ क्या तीन गंटा पूरी ब्लॉग होंगे आम की पतियां उपर से नीचे सूखना शुरू कर देंगे अब आपने बेचारे को फूलों को गिरने से रोक रहा था, सारे फूल अपने आप गिर जाएंगे गिराने जरूरत हीने, सब गिर जाएंगे, पति जल जाएगा, अब किसान धुन्डता रहेगा वो मीना साहिब दिखने रहे हैं आजकर तुम मीना साहिब भागे हुए हैं, अब तुम आप बता लएगा तो ये, अच्छा मान लिया जाए कहीं कहीं आपने देखा होगा 3000 PPM लिखते हैं, ये हमेशा कनवर्जन मैं बताता हूँ, फिर भी तुम गलती करते हो तो 3000 है तो डायरेक्ट इसको क्या करोगे बताओ, एक हजार से भाग दे दोगे तो 3-0-3-0 कट गे, ये बहुत ज़्यादा मात्रा है, तो इसको क्या करोगे, 3 ml मिलाना है परती लीटर पानी में पहले तो लेंगे परती लीटर, अब डेसी मल में आजाए ऐसा कब आपको दिमाग लगाना यार ने, गुनाउना कर देंगे, क्या कर देंगे, गुना करेंगे, तो ये दिमाग में रखना, ये हमेशा कनवर्ट करने के लिए बताता हूँ, बाकी टीचर कई अपना अपना विधी बताते हैं, सबसे सरल विधी, जब भी PPMI, 1000 से भाग देंगे, प्रेक्टिकल अपनी काम हो जाएगे, तो ये हो गया आपका, क्या चल रहे थे बताव, fruit setting fruit setting complete बता fruit setting कितना होते हैं आम में point one point one का मतलब 1000 में कितना बचेगा cable point a 1000 में एक फल बचते हैं सबसे ज़्यादा फल किसमें गिरते हैं P stage पे किसमें गिरेंगे P stage पे तो यह important point हो गए अब इसके बाद मैं जो लाया हूँ इसमें probability हो गया कुछ-कुछ point में लिखके लाया था आपको सिम्बॉल storage temperature एक और बताता हूँ आम का storage temperature बहुत important यह जानते हो यह कल ही मुझे पढ़ाना था storage temperature भंडारन के लिए ताप भंडारन ताप इसको रटन नहीं है बताओ कितने तरह के आपने पढ़ाया था कल एक तो गुरू जी आपने tropical में बाट दिया था मुझे और दूसरा आपने किया था sub-tropical और तीसरा जो division किया था वो आपने कर दिया था temperate का और temperate को हमने क्या बोला था सितोष्न और यह क्या है उपोष्न भी उपोष्न नहीं समसितोष्न क्या बोलते हैं समसितोष्न उपोष्न इसी को बोलते हो कहीं कहीं देखता हूँ यह तो उश्न यह उपोष्न समसितोष्न और उपोष्न देख ले ना इसका हिंदी इसलिए मैं बड़ा confusion होता है मुझे, सम सितोस, अब ये जो ट्रोपिकल होते है ना, इसका उदाहरन मैंने कल बता दिया, कौन-कौन, अफटा-फट एकदम पांच साथ बोले ट्रोपिकल फूर्ट तो बोल दो, कौन-कौन हो जाएंगे, आम हो गे, केला हो गया, पपीता हो गया, हो गया, चीकू हो गया, कटल हो गया, अननास हो गया, सिता फल, आठ, किसी को ऐसे बोल दो, फट सा, तो आठ फल तो हो गये हमें ट्रोपिकल, अब इन आठों का भंडारन के लिए बार बार थोड़े रटते चलोगे सब चीज, एक आइडिया बना लेता हूं, इसका आठ से 12 डिगरी सेलसियस पे हम करेंगे भंडादन, कितने डिगरी पे करोगे, 8 से 12, अब तीन प्रस्न फिक्स आते हैं, तो उसको अलग से लिखेंगे भाई, वो कौन-कौन है, वो आम है, आम का स्टोरेज पूछेगा तो 8, अ से, आम, अ से, 8, याठ होगे, दूसरा पूछेगा केला, बनाना, तो बनाना का एक्जेक्ट होता है, 13 डिगरी, 12 डिगरी, 13 डिगरी, तो ऐसे याद, अब आम रूद आ जाए, तो 8 डिगरी, चिकु आ जाए, तो 9 डिगरी के आसपास, सब को याद ने करें, अब देखो, ये तो बुक वाले बैज्यानिक लिखना था, उन्ह सब मना थोड़े करेगा, गधे जैसा होएगा थोड़े, तो ये एक standard data होती है, जो हमें याद करना रहता है, कि अप्रोक्सी है, अब हम बात करेंगे, किसका बताओ, सब ट्रोपिकल, सब ट्रोपिकल में आपको कहां तक छोड़े थे आपने 8, तो ये होता है, 5 से 8 डिगरी सेलसी है, एक प्रोक्स में चला जाओंगा, अब इसमें 2-3 प्रशन आपको आजाएगा, मौसमी का आजाएगा important, संत्रा आजाएगा, जिसको मेंडरीन बोलते हो, तो अच्छा बताओ, मौसमी संत्रा में कम तापमान पे किसको रखेंगे, कम, लो पे, मौसमी, क्योंकि इस अनार को कितना डिग्री पे रखते हैं, बताओ, अनार भी रखो आप 5 डिग्री पे, कोई दिक्कत नहीं है, यानि सब ट्रोपिकल वाले को कितना पे रखेंगे, 5, राजस्थान में क्या नहीं होता था, बताओ, राजस्थान में मैंने बोला था, एक तो लीची, और एक क् होते हैं कितने लड़के ने इसमें छिल के लिए आएगा नहीं सर हम तो बुक में पढ़ते हैं के अंगूर गंगा नगर में अरे होते हैं पागल वैसा तो सेव भी आर्सीम दो पेड़ है तो इसका मतलब मैं क्या बोल दूँ उदेपूर में सेव होता है तो गधे वाले बात हो अब समझ गये हो आप लीची अंगूर इसका भंधारन हम करेंगे कितना पर जीरो डिक कितना करोंगे जीरो डिक तो सारे फल का स्टोरेज भी याद हो गे अपना और इधर टेमपरेट वाले को मैं ने बताया आप टेमपरेट वालें कौन है एपल है पीयर है और कौन था पलम है, चेरी है, स्ट्रावेरी है, एप्रिकोट है, आलमोल्ड है, ये सब सुपारी है, सेफ्रोन है, सेफ्रोन का नाम सुना है, केसर, क्या नाम सुना है, केसर, बार बार पूछते हैं न, केसर, केसर कहां जादा होता है, जम्मू एन कस्मीर में, और इसका कौन सा भाग खात स्टिग्मा कौन सा भाग खाते हैं स्टिग्मा अब यह जो होता इन सब का भंडारन कितने डिग्री करते हो बता होगी आज एक और टोपिक हमने खतम कर दिया उसका नाम क्या था बता स्टोरेज फलो का स्टोरेज भी अपने समाप्त कर लिया कोई भी फल ला जाए इस कॉंसे अब हम बात करेंगे किसका बताओ इन फ्लोरो सेंस पहले दो क्रॉप में ना टाइम लगेंगे उसके बाद तो एक दिन में तिन-तिन क्रॉप हो जाएंगे पुस्प क्रम किसे कहते हैं पुस्प क्रम बताओ फूलो का क्रम मैंने बताया था किसका क्रम बताओ अरेंजमेंट ओफ फ्लावर अरेंजमेंट ओफ फ्लावर फ्लावर किस पे ओन दी पेडंकल पेडंकल अब हम समझते हैं हिंदी में अब ही ये आया था कि अगर ये डंठल है मोटका डंठल और जिस पे ये लगा हुआ है फूल मैंने बताया हूँ तुझे बड़ा अच्छा से और ये इस बार आगया प्रस्न भाई छोटका एक्जाम में ये बड़ा दिक्कत होगे बच्चों को कोई पढ़ाया नहीं होगा ऐसे बोल दी आउट ओप सिलेवर से से अब बताओ ये क्या है लगा हुआ फ्लावर ये क्या है समझना बात को फ्लावर तो ऐसे फूल जो अरेंज है एक डंठल पे ये जो अरेंजमेंट है न अरेंजमेंट ये जो बेवस्था है फूलो का इसको हम बोलते हैं पुस्प करम क्या बोलोगे बताओ फूस्प करम फूलो का करम किस पे है फूलो का करम तो फूलो का करम ये मोटका डंधल पे है और ये जो मोटका डंधल है ना इसी को बोलते हैं पेडंकल हिंदी में क्या बोलते हैं वो एक्जेक्ट मुझे याद नहीं आ रहा है क्या बोलते हैं इसको बताओ पे डंकल पे डंकल अब देखें ये फूलों के डंठल भी तो होंगे अरे भाई एक फूल को मैं अब बढ़ा कर लेता हूँ ये जो फूल ऐसे बना हुआ है न इसको ऐसे ऐसे कर दिया तो ये फूलों का भी तो डंठल है ये वाला डंठल ये कौन डंठल है बताओ फ्लावर स्टॉक फ्लावर स्टॉक यानि फूलों के डंठल फूलों के डंठल ये कहलाते हैं पेडी सील पेडी सील और मैंने याद कराने का बड़ा अच्छा तरीका बताया था ना एक नाम क्या है पेडी सील एक नाम क्या है पेड़ंकल अंकल तो अंकल मोटा होंगे, बड़ा होंगे तो ये याद पेडी सील लग रहा है ये पेंसील है पतली वाली पेडी सील छोटकी है अंकल मुटके हैं बड़े हैं तैसे याद रख लेना पेड़ अंकल ठीक है ये प्रस्णा आप सोच लो छोटे एक्जाम जे टूटकी कोई उकात ने होती है इसी साल उसमें आया हुआ जी आरेफ तक का लड़का ये गलत कर देंगे कोश्चन और ये विचारा छुटका एक्जाम में पूछ लिया पेड़ अंकल बहुत कम बच्चेक सही हुए होंगे तब से मैं पढ़ाने लगा इसे मैं भी छोड़ देता था ये कौन पूछेंगे बताओ अंकल को समझ गया है अब पेड़ित वी समझ में आ गया, अब फूस्पकरम आम में कैसा फूस्पकरम होते हैं बताओ, अब फूलों का अरेंचमेंट आम में होते हैं ऐसे, ऐसे होते हैं यह फूलो का अरेंजमेंट है आम में ऐसा हैं तो फूल होते हैं और ऐसे फूलो के अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं पेनिकल क्या बोलोगे बताओ पेनिकल तो आम का पुस्प करम क्या होगा तो आप बोलोगे पेनिकल क्या होंगे तेनिकल और पेनिकल किस-किस में होते हैं बताओ तो ये होंगे आम में और किस में होगा लीची में और किस में होगा बताओ अंगूर में और किस में होगा धान में इन सब में कौन क्या होता है पेनिकल ठिक है करवा दिये पेनिकल नेक्स चले अब आप अब आजाते हैं spacing जल्ली अल्ली बताओ spacing दूरी की बात बताओ जल्ली से आम का क्या दूरी रखोगे 10 into 10 meter square 10 into 10 और किसका रखते हैं और किसका रखते हैं तो ये जामून का भी रखोगे और किसका है आम का है किसी और का है बताओ कटहल का 12 बोलते हैं पर आप 10 पे भी रख सकते हो दिक्कत नहीं आएंगे 10 into 10 अब आते हैं pit size pit size पढ़ा चुका हूँ pit का मतलब है गंडे का size गंडे का आकार तो मैंने क्या बताया था आपको अगर size 10 into 10 रखोगे तो इधर 100 कर देना 100 cm into 100 cm into 100 cm ठीक है तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं 100 cm क्यूँ कितने बार cm आया तीन बार तो इसलिए cm और 100 cm को कितना लिखते हो 1 तो इसको ये भी लिख सकते हो 1 mq अगर आपकी spacing 10 into 10 है तो इधर 1 m रख लेना 1 को और क्या लिख सकते हो बताओ 100 इधर 10 है तो इधर गढ़ा तो छोटा हो गढ़ा तो गढ़ा कितना है 100 लेकिन अगर कोई बच्चा बोले इधर 8 into 8 एकदम easy concept है तो इधर 80 रख लेना 80 तो नहीं आएंगे option में 75 आएंगे लेकिन हम वहां तक पहुचतो जाएंगे अगर आपको कोई 5 into 5 meter पे लगा रहा है जैसे अनार कितने पे लगाते हो अनार बताओ 5 into 5 तो इधर हम रखेंगे 50 cm और meter में convert करोगे तो कितने आएंगे 0.5 अगर आपको आमरपाली का गढ़ा बनाना है इसका बनाना है आमरपाली तो आमरपाली की दूरी कितना रखेंगे बताओ आमरपाली तो आमरपाली की दूरी हम रखेंगे धाई into धाई कितना रखोगे धाई into धाई तो गढ़े कितना हो जाएंगे बताओ प्रॉक्स कितना रखेंगे, पचीस सेंटिमेटर, तो क्या इसमें रटना पागल गड़े उड़े रटते, तो गड़े रटवा दिया, अब गड़े को खोद देता, तो पहले भी खोदवाया हूँ, फिर एक बार खोद दे, ये गड़े यहाँ पे है, ये कौन से मिट्टी है उपर वाले, उपर वाले जो मिट्टी होती है, ये है उर्वरक, उर्वर, लिख दूँ, यानि फर्टाइल, इसमें फर्टिलिटी क्या है, जाता है, और नीचे वाला क्या होता जाएगा, कम, अब जब मिट्टी निकालोगे, तो इतनी वाले एरिया, मने कि आधा मीटर का म मिट्टी अलग रखना है, ये अलग रखा, और अंदर वाले मिट्टी इसको अलग रखना, यही कॉंसेप्ट है, जब कट्धे को हम भरेंगे, तो नीचे तो मिट्टी ये कैसा था, बताओ, खराब, कैसा मिट्टी है, खराब, तो हम क्या होते हैं न, देखो, फावड़ा चलाना सुरू किये, सुरू किये, सुरू, तो उपर वाले मिट्टी कहां जाएगा, नीचे, यहां आ गया, उपर वाले, और ये खराब मिट्टी कहां जाएगा, उपर, अरे ये मानलो लाल से बना दिया ये मिट्टी को, तो ये कहां जाएगा अब, उपर, और अच्छा व फिर पीला ये कहा गया उपर तो बताओ ये कितना बेकार काम किया तो इतना मेहनत क्यों किया तो खोदा एक मीटर रखा मिटी अलग दीन भर मेहनत किया अदम पसीना अदम देखा होगा गाउं में किसान उसान अदम काम करता है ना पसीना उसी ना बहा काएगा घर में वो खोदा है कैसा खोदा है इधर रखा मिट्टी उपर रखा फिर जहां था वह सरिया दिया अब वो लेगा काम कर दिया क्या करना है आपको यह मिट्टी उर्बरक नहीं है तो यहां पे आपको जो अच्छी वाले मिट्टी है वो डालना है ताकि वो गुठली हो नया पौधा है उसको पोसक तद तो मिल सके खादूद कहां डालेंगे? नीचे, कहां डालोगे? नीचे, तो ये गड़े भरने का है ये हो गये सेवाएं आपके pit size करवा दिया spacing हो गया, अब हम आजाते हैं इसका एक point climate आप बताओ, ये सब तो करवा दिया हो जल्दी अब शुरू करता हो कहानी climate, जलवायू यहां से topic सुरू होते है जलवायू कैसा है जलवायू, बताओ कौन सा फल है ये? tropical, कैसा है? tropical, आप पूछेगा कि क्या आम को सब tropical में भी लगा सकते हैं या नहीं तो आपका answer क्या आना चाहिए? हाँ, लग जाएगा आम सब tropical में अरे, पांचाट डिगरी का तो अंतर है जादा है नहीं, आम के लिए temperature कितना आम ने बताया था, बताओ 24 से 28 डिगरी तो रखते ही है तो 28, 29, 31, 32 इसमें लग जाएगे कोई दिकर में क्या आम को temperate जलवायू में लगा सकते हो ना, आम को temperate में नहीं लगाया जा सकता अब आम का उप्युक्त जलवायू कौन है, तो tropical, यानि तीनों ओप्सन दिया जाए, बोले, आम सबसे अच्छा किसमें ग्रोथ करेगा भाई, तो किसमें करेगा, tropical में अब मैंने बताया था, इसके लिए मिट्टी क्या चाहिए, मिर्दा तो कल आपने बता दिया, इसका क्या चाहिए sandy lobe, कैसा चाहिए बताओ sandy lobe, इसकी pH की बात करें, तो pH हमने बताया, 6.5 से लेकर, अधिकांस फल कहां grow करना चाहते हैं 7.5 के बीच, तो यह हो गया, जेंदल इसका point, soil pH हो गया अब एक last point आ गया, इसका क्या है, बताओ, वो है inter crop inter crop, तो बताओ, यह आम का बाग लगा हुआ है आपके यह आम का बाग लगा हुआ है, इसके बीच में कौन सा लगा दोगे, यहां पे feeler crop के रूप में इसको बोलते हैं, feeler यहां से एक प्रश्ण बनते हैं, feeler feeler पादप, क्या-क्या डाल सकते हो तो feeler पादप सबसे important, papita papita किसलिए, क्योंकि यह उत्पादन जादा देगा, तो किसानों को फाइदा होगा, कॉमर्सियली आपको क्या होगा, फाइदा होगा papita, सुस्क परदेश में पूछा जाए, तो करौंदा सुखे परदेश का प्रश्ण आए कि आम को, अगर पूछा जाए बताओ, एक आम का बाग है, राजस्थान के बीका नेर में, बीका नेर में, तो यहां आम के साथ क्या लगाओगे, आम के साथ क्या लगाएंगे, पपीता लगा दे, केला लगा दे, पपीता लगा दे, लग जाएगा, अरे गधे फिर पहाने क्या कॉंसेप्ट रहे, बीका नेर में लगा पपीता कर तो जलवायू क्या है बताओ ट्रोपिकल है ना पपीता बीका नेर में लगा दोगे वो लगा रहे हरे हरे रामे तो धोखा दे रहा है पाकल पोल के आया था 24-25 डिगरी 50 डिगरी पर उतार रहे हो फिर तुम फल खोजोगे फल कहां दूंगा इतनी चोटी पपीता आएंगे उसको पता लगेगा कि बेर है कि टेनिस बोल है कुछ पता ही ने लगेगा वैसे वैसे पपीता तीन फल आएंगे देखाओगा राजस्थान में पपीता इतना लंबा लग जाएगा बड़ा खंकाल जैसा और छोटकी छोटकी दूती ने इसे लट लगा सकते हो, खाल्सा लगा सकते हैं, अच्छा ये प्रस्ट बढ़ा अच्छा बनता है कि आम के साथ ठीलर क्रॉप के रूप में लगाते हैं, Okay, option A, पपीता, option B, करॉणदा, option C, खाल्सा, उसके बाद आजाए टमातर, उसके बाद आजाए बैगन, उसके बाद आजाए मीर्च, उसके बाद आजाए अधरक, उसके बाद आजाए प्याज, लहसन, ऐसे ऐससे खूब आजाए, तो अब ना देखा होगा, कई वुक ऐसे है जो केवल लिखा रहता है पपीता अरे आम तलवार लेके थोड़े बैठा है आम ऐसे है कि साइट में वो तलवार खोसे हुए कि आलू जहां लगाओगे आलू कुछ काट दूँगा मेरे तो अजीब लगते हैं टीचर पढ़ाने वाले कैसे पढ़ाते हैं अचा करोंदा का पेर लगा दिया तो ऐसा थोड़े रात के टाइम में आम का भूत आएगा अरे करोंदा बुक में तो तू लिखा हुआ तो है अब मेरे बीच कैसे आगया पागलभग इसको भगा देगा थोड़े सब लगा सकते हैं लेकिन कौन सा फल सबसे अच्छा उत्पादन देगा उसका एक्जाम में पूछता है पपीता किस जलवायू में देगा ट्रॉपिकल कहां देगा महराष्टरा में देगा आंध्रा में देगा बिहार में देगा यूपी में देगा जहाँ climate अच्छा है अब बीका नेर में पपीता लगा होगे तो नहीं लगेंगे तो आपको समझ में आ रहे हैं ये concept आम के साथ सब लगा सकते हैं लेकिन आपको देखना है कि अब option अलग अलग रहेगा तो जरूर हम टिक कर देंगे कौन पपीता कौन टिक करोगे अगर सभी option रहेगा तो हम क्या करेंगे ठिक है तो ये तो basic point होगे मैं लिख के लिए आया था अब मैं आपको एक point और अच्छा बताता हूँ आम का जो थाना सबसे ज़्यादा golden period भारत में माना जाता था मुगल के समय दो प्रस्ण और अच्छा बनाता अगर बोला जाए golden period सबसे अच्छा period golden period of mango cultivation ये प्रस्ण सोचो कितना अच्छा इतिहास से लिया गया एक प्रस्ण बहुत अच्छा कि आम भारत में श्वर्निम दिन कब कहा जाता था आम का किस आसन के काल में तो वो था बुगल कौन था इवें आप नाम सुने होंगे अकवर का भाई तिहास तो हमसे कही गुणा ज़्यादा आप जामते हो किनका नाम सुना होगा आकवर इस आकवर ने एक लाख कितने हैं एक लाख आम का पादप मैंगो ट्री आम पादप यानि मैंगो ट्री कहा लगाया था ये प्रश्न आते हैं मैंगो ट्री ये लगाया था लाल बाग में कहां लगाया था लाल बाग में और लाल बाग कहां है दर्वहंगा में कहां है बताओ दर्वहंगा और दर्वहंगा किस राज्जी में है तो ये है पिहार एक प्रश्न ये बनेगा अकवर ने एक लाख इसको कहते हैं एक लखिया बाग ऐसे गाउं में ये प्रशना एक लखिया एक लखिया समझ तो रहे हैं एक लाख बाग एक लाख हाम के पेड़ को क्या बोलते हैं एक लाख लखिया बाग कहा है ऐसे पूछ लेगा दर्भंगा बिहार में और एक लखिया बाग कभी पूछा किसके लिए फेमस है पपीता के लिए केला के लिए हम के लिए किसके लिए है किस ने बनवाया था अकबार ठिक है बेसिक पॉइंट में कोई डिक्कत हो तो बताओ कुछ नया चीज सिखने को मिला नाजनीन ये वैसा ही पुराने चल रहे थे आप हर साल जैसे बच्चे होते न अगर मैं अपने पढ़ाई में हर साल सुधार नहीं करूंगा न तो बिलुप्त हो जाओंगा ये ध्यान रखना तारविन का नियम है अगर रटे रटाए वही कॉंसेप्ट में हर वार दू तो बच्चे बोलेंगा वही गीत गाएगा तो हमें भी एक टीचर को पढ़के आ आना चाहिए जो लक्स में खो गया समझो वही सफल हो गया तो ये आपको खोना भी है थोड़ी थोड़ी से मेंगो में कल हमने लिख के पढ़ा था वोट निकल नेम आप जानते हो पांच मेट में इसका रिवीजन भी कर दे क्या है मैंजी फेरा इंडी का फूल क्या है एना का राजा और क्या नाम था बात्रूम फल नेशनल फ्रूट कहते है और प्राइड फ्रूट ओफ इंडिया सही बात है ना गुनसुत्रो की संख्या क्रोमोजोम की संख्या कितना था चालेश और उत्पत्ति कहां हुआ था इसका इंडो बर्मा फ्रूट टाइप की बात करे फल परकार तो क्या है डूप जिसके अंदर गुठली होता है वो सब क्या है डूप और बहु भूर्नता पोली इंब्रियोनिक पाए जाते हैं किसमे, आम में, जामुन में ये बता चुका हूँ इन फ्लूरोसेंस की बात करे, पुस्प करम की बात करे, इसका तो पुस्प करम क्या था? पेनिकल किस में होते हैं? आम में, लीची में, धान में, इन सब में ऐसे फूल पाये जाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? पेनिकल propagation की चर्चा मैं कर चुका हूँ प्रवर्धन का आपसे कल एक गंटा का जो class है उसमें देखना सबसे पहले propagation किससे हुआ था बीजो के द्वारा आज भी मूल बरंत जो होते हैं मूल बरंत में किसके द्वारा हम प्रवर्धन करते हैं बताओ बीज इनार्चिंग जो होता है एक्चुल में commercial method इनार्चिंग जो है वो चीकू का है किसका है बताओ चीकू यानि कि सपोर्टा का लेकिन आम में आज कहां करते हैं इसका इनार्चिंग साउथ इंडिया में कहां करते हैं साउथ वीनियर ग्राफ्टिंग important method है किसका आम का अगर commercial method पूछा जाए तो क्या टिक करोगे वीनियर ग्राफ्टिंग और ये कहां करते हैं नौर्थ इंडिया उत्री भारत में इपी कोटाईल हमने चर्चा किया था सबसे rapid method सबसे fast method कौन है बताओ इपी कोटाईल कहां होता है ये क परसिद्ध है कौनकन रीजन और महराष्ट्रा में एरिड जोन में भी करते हैं यानि कि सुस्क प्रदेश में कौन सा करते हैं बताओ इपी कोटाईल कौन करोगे इपी कोटाईल कुछ इमेज आपके सामने लेकर आया हो कि ताकि कल नहीं देखे हो इनार्चिक में क्या होता है दो प्लांट को हम तब तक जोड के रखते हैं जब तक यह पूरी तरह से जुड़ना जाए जब जुड़ जाएगा तो इसको यहां से अलग कर देंगे तो यह एक क्या बन गया नया प्लांट बन गया वीनियर ग्राप्टिं में सेप कैसा रखोगे वी सेप कैसा इसको कौन से ग्राप्टिंग करते हैं वीनियर और आम में अगर पूछा जाए कामर्सल मेथड कौन है तो आप क्या टिक करोगे बताओ वीनियर ग्राप्टिνग कौन करेंगे वीनियर यह है इप्प कोटायल यह आम में मैंने बताया था जो अ श्टोण होते हैं आम के गु पिटी की बात करें कि इसकी जीवन काल कितना होता है जीवन काल किसकी जीवन काल की बात किया है इस गुठली की जीवन काल तो ये एक माह होते हैं कितने होते हैं एक माह और एक माह हमें कितने सपता होते हैं चार सपता अब इससे जर्मिनेशन हुआ इससे पे ग्राफ्टिंग कर दो तो ये कौन सी ग्राफ्टिंग कर लाएगा स्टोन ग्राफ्टिंग कौन सा ग्राफ्टिंग होगा स्टोन या इसी को हम कहते हैं इपी कोटाइल ग्राफ्टिंग कौन सी ग्राफ्टिंग है इपी कोटाइल अब हमने बात किया था परागन परादन किसके द्वारा होता है घरेलू मख्य बहुत इंपोटेंट है आम में अगर पोली नेशन पूछा जाए तो किस से होंगे घरेलू मख्य पोली नेशन क्या होता है परादन क्या होता है ट्रांसफर होगा पराग कर्ण का किसका होगा पराग कर्ण पराग कनकास कहां जाएंगे बताओ तो ये जाएगा एंधर से कहां पे जाएगा स्टिग्मा एंधर से स्टिग्मा स्टिग्मा को क्या बोलते हो वर्तिकार्ग क्या बोलोगे वर्तिकार्ग यानि एंधर पराग कोस से ये कहां जाएगा पराग कोस से कहा stigma, कौन लेके जा रहा है house fly, कौन है house, देखो अधिकांस्ता जो होते है न, अगर पूछा जाए एक प्रस्ण बहुत अच्छा बनता है कि विश्व में, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा परागन किस्से होते हैं, अगर पूछा जाए, परागन सबसे ज़्यादा सरवाधिक परागन वर्ल्ड में किस्से होते हैं कौन कारक है, जो सबसे ज़्यादा परागन करता है तो वो है, हवा, कौन है बताओ हवा, सबसे ज़्यादा पॉलिनेशन किसके द्वारा होता है हवा के द्वारा और अगर एंडो में बात करें कीटो में बात करें तो आपको पता होगा अधिक पोलिनेशन अपने फ्रूट क्रॉप में किसके द्वारा होता है हनीवी के द्वारा किसके द्वारा हनीवी जिसे हम मदुमक्खी कहते हैं और आम में किसके द्वारा होता है बताओ आम में होता ह गहरेलू मख्य, तो यह important है, अगर फिक पूछा जाए, अंजीर में किस के द्वारा होता है, तो अंजीर में होता है, वास्प के द्वारा, मैं पढ़ाऊंगा थोड़ा सा, वास्प के द्वारा, और वाइल पाम में होते हैं, यह तीन याद रखना है, वाइल पाम, plantation crop है, जैसे नारियल का पेड़ होता है न, खजूर का पेड़, वैसा है, वाइल पाम होते हैं, इसमें होते हैं, वीबिल के द्वारा, किस के द्वारा, वीबिल, तो यह ध्यान में रखोगे, तीन-चार पॉइंट, अधिकांस्तफ हलो में किस के द्वारा होता है, हनी वी के द्वारा, आम में किस के द्वारा होता है घरेलु मख्षी के द्वारा, फिग में किस के द्वारा होता है वस्प के द्वारा अब हनी B का main function प drafting पूछा हुआ है ये exam में मधू मख्थी का मुख्ध कारी क्या है तो पहला उप्सन है था बी प्रोडक्शन यानि बी का मतलब हनी प्रोडक्शन बताओ सबसे मुख्यकारी क्या है हनी सहत प्रोडक्शन गलत है ये क्या है गलत सबसे मुख्यकारी है इसका परागन क्या है मुख्यकारी तो ये टिक कर लोगे ना ये गलत कर देते आप मुख्यकारी इसका क्या है ठीक है आगे बढ़ें नरू भी है चल दें तो ये कहाने आपको पीछे की क्लास में करवा चुका हूँ स्पेसिंग बता दिया था ये लास्ट है आमरपाली की दूरी बता दिया हूँ उप्युक तापमान करवा दिया हूँ जो भी से ठाइस कितना परतिसर्थ फूल से फल बनते हैं ये बता दिया हूँ और फलावर से कली जो बनते हैं कब बनते हैं अक्टूबर से दिसंबर आमला की चर्चा चले तो आपको बताया हूँ फरवरी और मार्च करवाया हूँ नकल अब आज जो पहानी सुरू करेंगे उपज जो होता है आम में प्रती पादप कितने होते हैं असी से सो केजी भंटारन का ट्रिक दे चुका हूँ कितना है आठ से दस पीट साइज मैंने गड़े की साइज करा दिया था वन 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 मीटर क्यूँ स्पेसिंग कितना रखे थे दस इंटू डस स्टोन में प्रोटीन कितना था 9.5 लेडिंग प्रोडक्शन ये एक इम्पोटेंट है विश्व में सबसे जादा आम कहां होता है भारत में उसके बाद कौन है चाइना लेकिन अगर पूछा जाए लेडिंग प्रोडक्शन अस्टेat राजी कौन है जो सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन करता है तो वो है UP केवल दो पॉइंट अवाइड करते है अगर संसार में सबसे ज़्यादा आम पूछा जाए तो वो कौन है भारत अगर राजी में सबसे ज़्यादा पूछा जाए कहा होता है तो कौन है उत्तर प्रदेश उसके बाद आंधर प्रदेश का भी आते हैं आंधर एपी है जैसे अभी पूछा जाए सबसे ज़्यादा फल उत्पादन किस राज्जी में होता है फल उत्पादन फ्रूट प्रोडक्शन की बाद किया सबसे ज़्यादा fruit production की बात किया अभी जो current data है इसमें है आंधर प्रदेश उसके बाद कौन है महाराष्टा कौन है आंधर प्रदेश उसके बाद कौन है महाराष्टा सबसे ज़्यादा किस सिराज्य में फल का उत्पादन होता है आंधर प्रदेश कहा है आंधर प्रदेश ठीक है अब सुरू करें आज की कहानी चलो तो धीरे धीरे देखो बहुत सारे पॉइंट हो जाते हैं अकवर ने बनाया था अच्छा यहां पर एक सही करना मैंने कल लाल बाग करवा दिया था ना उसको लख बाग कहते हैं यह मेरे मिश्टेक हो गया हो थकल लख बाग अजब कि नीचे मैंने लिखाया था एक लाख प्लांट लगाया था एक लखिया बाग भी करते हैं क्या बोलते हैं एक लख़िया लेकिन लाल की जगा आप क्या कर दो कहें लखभाग। कौन से बाग है लख बाग एक लाख बाग लगाने को हम लख बाग कहते हैं लख बाग किस ने बनाया था अकवर ने कहां बनाया था दरवंगा में बिहार में और मैंने एक बात बताया था कि मुगल पिरियड जो धेना मुगल सासन इसी काल में आम का कल्टिवेशन सबसे प्लावर कैसा होता है आम में अगर फूल की चर्चा करें तो फूल हमने बताया था इसमें नर होंगे और कौन होगा बाइसेक्स्वल फ्लावर मेल और बाइसेक्स्वल फ्लावर और प्लांट कैसा होगा बताओ जल्दी से प्लांट होगा मोनोईसियस कैसा होगा मोनोईसियस हम आज की कहानी पे चलते हैं लिख लिए इसका छुटा होगा वो भी complete है पांदस मेर देखो ऐसे होना चाहिए अब यह प्रस्न इंपोटेंट है National Research Institute of Mango पूछ लेगा कहा है आम का अनुसंधान कहा होता है तो यह है लखनव UP क्या याद रखोगे लखनव UP एक्चुल में यह अनुसंधान जो होता है आम का ज़्यादा तर यहां होते है C.I.S.H नाम सुना है C.I.S.H पूरा नाम क्या है Central Institute of Subtropical Horticulture क्या नाम है Central Institute of Subtropical Horticulture यह कहा है लखनव UP में कहां पर है और यहीं पर सबसे पहले आम का Harvester बनाया गया था आम Harvester अगर पूछा जाए Harvester कि माम को तोड़ने वाला सबसे पहला यंतर कहां बनाया गया था यह तो कहां बनाया था C.I.S.H कुछ नहीं था गाउं में अपन खुब आम तोड़ते हैं यह एक बड़ा सा पास है इसमें एक उपर यहां क्या जोड़ देते हो बताओ ऐसा चाकू जोड़ दिये क्या जोड़ दिये चाकू इसी पे एक ऐसा थैला जोड़ दिया यह यह क्या जोड़ दिया बताओ थैला ये क्या है बंबू का बना हुआ है अब इसको तोड़ना है तो यहां पे चाकू कटेगा और ये पूरे कहां आ जाएंगे धैले में क्योंकि अगर गिरेगा आम तो आप देखते होंगे इसके प्रेसर से गिरेगा तो सारे आम तो खराब हो जाते हैं तो उसका जो rate है वो क्या हो जाएगी कम जब international होते हैं अंतर राष्टिय वेपार होता है तो अंतर राष्टिय वेपार में बहुत सारे चीज quality देखे जाते हैं कहीं चोट तो लगा नहीं है कहीं कीट का infection तो नहीं है प्रोपर रंग है या नहीं इसको grading कहते हैं क्या बोलते हैं grading ऐसा नहीं कि हम लो देखते हैं तो आम को तोड़ने के लिए पहला हर्वेश्टर कौन बनाया था CISH किसने बनाया था CISH चलो अब आगे बढ़ते हैं मैंगो जो मैंने बताया था दो तरह का ये नौर्थ इंडिया क्या आम है और ये कहां का है बताओ South India मैंने बताया कि South India के जो आम होते हैं ये कैसा होता है लिखा हुआ है आपके Regular Bearing होते हैं कैसा होता है Regular Bearing का मतलब हर साल फल देगा और ये होते हैं Poly Embryonic कैसा होता है Poly Embryonic Poly Embryonic का मतलब इसमें क्या पाए जाएंगे बहुत सारे भ्रोन पाए जाएंगे ये और किसमें पाया जाता है Poly Embryonic तो आम में पाया जाएगा और किसमें होते हैं जामून में होते हैं और किसमें होता है नीम्बू में होते हैं किसमें होते हैं नीम्बू यानि कि सिट्रस में तो यहां तक तो सब बच्चे को पता है पर नीम्बू में अगर बात करें तो सिट्रोन कौन कौन है सिट्रोन और कौन है ताहती लाइम ताहती लाइम और एक और पॉइंट लिख देता हूँ पूमेलो इन तीन में पाया जाता है एकल भुरुन कैसा पाया जाएगा एकल भुरुन यानि कि इन तीन में पाया जाता है मोनो इंब्रियोनिक मोनो इंब्रियोनिक किस-किस में तीन में है बताओ पूमेलो, सिट्रोन और कौन है ताहती लाइम इसमें क्या पाया जाता है एकल भुरुन बड़े एक्जाम में पूछेंगे आप छोटे छोटे वाले में तो यह important पोली इंब्रियोनिक किस में पाये जाता है आम में या पूछ लेगा कि पोली इंब्रियोनिक बहुत गोरुनता किस में नहीं पाई जाती है यह तीन ओप्सन रहेंगे आम जामुन और निम्बू किस में नहीं पाये जाएगा तो अगर बेर रहे तो बेर में नहीं पाये जाएगा खजूर में नहीं पाये जाएंगे इन सब में अब जो उत्री भारत के होते हैं इधर वाले कैसा पाये जाएगा सब हर साल फल आएंगे रेगुलर बियरिंग होंगे और इधर वाले में लगे रहेंगे आपके किसम में अरका क्या जुड़ा रहेगा बताओ अरका जैसे अरका अनामिका हो गया अरका अनमोल हो गया अरका पुनित हो गया अलफांसो हो गया रतना हो गया यह सब सारे वेराइटी किसके है दक्षनी भारत का जो कैसा होते है नियमित फलन अपने को एक याद रखना इधर वाले जैसे कि राजस्थान में आम का कल्टिवेशन बिहार की बात करूँ यूपी की बात करूँ बेस्ट बंगाल की बात करूँ गुजरात की बात करें मध्य परदेश की बात करूँ इधर हम दो भाग में बाटे हैं इसको बोलते हैं उत्री भारत अभी क्या बोलोगे इसको उत्री भारत इधर जो होता है कैसा होता है Monoembryonic कैसा होगा यह Monoembryonic पर यहां पाया जाता है Alternate Bearing Alternate Bearing का मतलब क्या होगा बताओ एक कांतरन फल आने एक साल फल आएंगे और एक साल फल नहीं आएगा तो हमें दोनों समस्या को जहलना पड़ता है यह हमारे तरफ माल फॉर्मेशन जादा देखने को मिलते हैं कौन सा समस्या जादा को देखने को मिलेगा माल फॉर्मेशन माल फॉर्मेशन को क्या बोलते हो गुच्छा रोग क्या बोलेंगे गुच्छा रोग की समस्या जादा कहा है उत्री भारत में कहा है तो इधर देखो हम लोग जो है इधर तो दो साल में फल आते हैं और क्या है एक आंतरन फलन देखने को मिलेगा गुच्छा रोग हमारे तरफ देखने को मिलते हैं और ये होते हैं मोनो इम्ब्रियोनिक केवल एक वेराइटी याद रखना है जो है नियमित फलन उसका नाम है आमरपाली यही आते हैं बताओ क्या मैंने बोला इतना तेज आज भासन दे रहा हूं समझ में आ रहा है कुछ उत्री भारत की एक ऐसी किस्म का नाम बताएं जो नियमित फलन है यही बूचेगा तुमसे तो क्या नाम दोगे आमरपाली क्या दोगे लक्षनी भारत की जो वेराइटी होती है वो कैसी होती है बताओ रेगुलर वियरिंग नियमित फलन अब देखाज 12-15 लड़के अपसेंट है फिर उसके कोन पढ़ाएगा इसे तो यह है आमरपाली और इधर वाले होगे रेगुलर वियरिंग ठीक है अब चलते हैं यह बहुत सांदार प्रशनाएंगे क्या है जरा कहानी सुनो 2017-18 की बात है आपको पता है कि बिश्व में हम नंबर वन है बिश्व में भारत नंबर वन है किसके उत्वादन में केला के उत्वादन में तो हम अपना एक्सपोर्ट करते हैं कहां यूरोपियन कंट्री में यूरोप वाले जो कंट्री है वहां क्या करते हैं एक्सपोर्ट जब हम आम भेजते हैं वहां इसमें दिया होगा कोई कोई इमेज एक सकेंड देख लेता हूँ नहीं दिया चलो सुन लो जब इस्पोर्ट करते हैं आम तो आम के अंदर ना सपूज देड़ ये आम है तो ये आम के अंदर दो कीट पाये गए उसका अंडा पाया गया वो दोनो कीट मैं यहां दिखा दिया हूँ आपको ताकि भूलोगे इन्हे यह है जो कीट है इसको हम बोलते है fruit fly क्या बोलोगे बता fruit fly यह है फल मख्य पैसा है यह फल मख्य और यह जो कीट दिख रहा है यह है stone we will क्या नाम है stone we will यह we will ऐसे लिख लेना वीविल अगर दोनों उपसन आ जाए तो मेन कीट कौन था स्टोन वीविल अब समझो प्रस्न क्या आएंगे कि जब कोरेंटाइन किया जाता है कोरेंटीन क्या होता है अरे अभी कोविड में बहुत नाम सुना होगा मेरे को कोरेंटीन कर दिया अलग कर दिया ठेक है जब हम बाहर जाते हैं तो या बाहर से कोई भी प्रोडक्ट हमारे देश में आते हैं न जहाद से आ रहे हैं या कुछ से उसका पूरा चेक होते हैं जैसे कल आपको बताया सिरलंका ने हमें दे दिया क्या बंची टॉप जितने बीमारी आलू के पछेती जुलसा ये सब यूरोप बाले ने दे दिया अंगूर का टाउनी मैल्डू की बात करें कौन दे दिया यूरोप बाले तो वहां से अगर कोई अंगूर आया suppose that England से अंगूर आ रहे है उसमें बीमारी है तो हम क्या दूसरे देश वाले ना ऐसे चेट करते हैं अरे भाई सर्थ रूप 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 इसमें कुछ बीमारी तो नहीं है कुछ कीड़े तो नहीं है कुछ अंडे तो नहीं है इसको बोलते है कॉरेंटीन एक्ट ठीक है तो ये दूसरे देश से कीड़े नहीं आ जाए बीमारी नहीं आ जाए इसके रोकने के लिए 1914 में ही एक्ट बनाया गया था तो आपको पूछेगा कॉरेंटीन से रिलेटेड कौन सा कीड़ा है तो स्टोन बीबिल कौन है बताओ तो इसको संग रोधक आप बोलते हो हिंदी में क्या बोलते हो संग रोधक तो ये आप लिख लेना खुद से इंपोटेंट है पोटास की कमी नहीं होना चाहिए क्योंकि पोटास की अगर कमी हो जाएगा तो आम की क्वाइलिटी क्या हो जाएगी खराब फल मक्खी तो था स्टोन बीबिल इंपोटेंट है अब इसके लिए क्या किया जाता है वैपर हीट टीटमेंट क्या किया जाता है वैपर हीट टीटमेंट ये कहां करवाया हो मुझे याद आ गया जब important cultural operation पढ़ा रहा हूँ न वहाँ पर मैं करवा चुका हूँ वैपर हीट statement क्योंकि वो image मैं वहाँ दिया था बड़ा सा AC वाले कमरा मुझे याद आ गया अब ही आपको यहीं धियान में रखना है क्या याद रफ होगे बताओ दो कीडे कौन थे stone bibl और fruit fly अगर दोनों अलग अलग option आए चलो quarantine किसके लिए किया जाता है ऐसा option आजाए quarantine किसके लिए किया जाता है आम के लिए quarantine एक आजाए hopper एक आजाए millie bug millie bug एक आजाए fruit fly यह चारो कीड़ी का नाम भी लिख दिया और एक आजाए stone bibl ठीक है तो क्या टिक करोगे caging technique क्या है जरा समझो c-a-g-i-n-g caging technique यह कुछ नहीं है cage का मतलब क्या होता है अब खुद बताओ पिंजड़ा cage का मतलब क्या होता है तो आम के बाग में एक पिंजड़ा ऐसे डाल दो और इसमें कोई भी तुम फल रख दो ऐसे सड़ा हुआ सडा फल रख दो अब यह सडा हुआ फल है तो इस पे कौन आकरसित होगा बताओ आकरसित होगा फल मक्खी धर में भी देखे होंगे कि कोई रस गिर जाए यह सडा हुआ फल रख दो तो बहुत सारे मक्षियां आ जाती आ जाती है एक प्रस्न ये पूछ लेते हैं, अच्छा, कहां से बनाया गया है, आई ये आराई, किस ने बनाया था, आर एन सिंग ने, किस ने बनाया था, बताओ, आर एन सिंग, ऐसे पॉइंट आना चाहिए, और इसका मेन कारी क्या है, बताओ, पोलिनेशन, भाई, ये तकनीक को किस ल भरेलू मक्खी को, दोनों में अंतर है, देखो ये, हाउस फ्लाई को, किस को अकरसित कर सकते हैं, हाउस फ्लाई, ये ध्यान रखना, हाँ, ये केजिंग कर देना, केनिंग नहीं, केजिंग टकनीक, पिंज राख, चलो आगे बढ़ें, पोलिनेशन के लिए इंपोडेंट ह अगला, TSS, मैंने आपसे बात किया था, आम का TSS, कितना होता है, तो आपने बताया कि सर, आम का जो TSS की बात करोगे, अ से आम, अ से अंगूर, लिख चुके हो, इन दोनों का TSS कितना होता है, 20 डिग्री ब्रिक्स, कितना होते हैं, अगर अ से अमरूद की चर्चा करों, आट से 10, और बाकी जो फल होते हैं, जो एक्जाम में पूछेंगे, उसको ये 11 से 13 डिग्री ब्रिक्स करवाया होना, तो इसमें TSS कितना है, 20, और ये जैबियर किस्म जो होते हैं, इसका कितना है, 24, ठीक है, XE लिखते हैं इसको, लबन परतिरोध मूल बरंद करा चुका ह salt tolerance मूल बरंद, ये तीन बार करवा दिया हूँ, क्या याद रखोगे, नामक, याद हो गया, नेक्रे मुवंदन और कुरुकून, बहुँ भूरनी है, polyembryonic root stop करवाया हूँ, कौन-कौन, ओलोर और विलाई कुलंबन, फल को गिरने से रोकने के लिए किसका उपयोग करेंग तो fruit drop को रोकने के लिए कि अगर आपका फल गिर रहा है, तो ये 3-4 बार हो चुका है, 24D का उपयोग करेंगे at the rate of 10-20 ppm, कितने ppm का उपयोग करोगे, 10 से, ये क्या है, 24D, इसका उपयोग, और मैंने बोला था कि 10-20 ppm है, तो आपको क्या करना है, 1000 से क्या कर दोगे, कर देंगे, तो ये important point आपको आना चाहिए, next point है, गुच्छा रोक, जिसे हम बोलते है, malformation, क्या बोलते होता हूँ, malformation, malformation का मतलब आपको बताया हूँ, कहां बताया हूँ, इसके लिए आपको disorder का chapter पढ़ना पढ़ेगा, disease और disorder, उसमें detail पढ़ाया हूँ, ये mal है, गुच का नाम है, floral, यानि फूल गुच्छा लगेंगे, या तो पति गुच्छा लगेगा, पतियों के गुच्छा लगना सुरुवाती अवस्था में होते हैं, और जब किसी plant में फूल आ जाएंगे, तब किसका गुच्छा लगेगा, फूलों का गुच्छा लगेगा, तो ये में लगते हैं, फूलों का गुच्छा, अब इतने फूल लग जाएंगे, तो फल क्या होंगे, छोटे-छोटे होंगे, तो इन सारे फूलों को हटाना है, क्या करना है? हटाना है, तो ये ही इसका नियंतरन होगा, और इसके हटाने के लिए हम उपयोग किसका करते हैं? NA, कि इसकी मात्रा हम कितना रखेंगे 200 पिपिया चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट है आम की कलम में जड़ो की व्रधी यानि की रूट इनिसियेशन में सपोर्ज दैट यह एक कोई कटिंग ले लिया कटिंग की लंबाई आपको पता है कितनी सेंटीमीटर का होना चाहिए 22 सेंटीमीटर और इसकी मोटाई कितना होना चाहिए पेंसिल की आकार का कैसा होना चाहिए पेंसिल अब हम चाह रहे हैं कि जो आम का यह कटिंग लिये हो काटे हो इसमें जड़ा जाए क्या ज़ल्दी से जड़ा जाए कितना तापमान होनी चाहिए बताओ 24 से, 30 डिगरी, 32 डिगरी इतना तक भी IBA काम करेंगे लेकिन ये IBA Temperate Fruit में काम नहीं करते हैं Temperate Fruit यानि कि जम्मू कास्मिर में एक्टम temperature लो हो गया और वहां cutting में हम चाह रहे हैं जड़ आना तो enzyme क्या हो जाएंगे इस जड़ का बताओ निसकरिये तो अगर enzyme निसकरिये है तो कोई भी जड़ इससे निकलेंगे नहीं तो वहां इस जड़ को temperature भाहते हैं इसके bottom भाग को क्या करते हैं temperature गुरु करते हैं जिसे हम कहते हैं bottom heat treatment क्या बोलोगे bottom heat treatment कितने degree पे करते हैं बताओ 32 degree पे bottom heat treatment तो आपको समझ में आ गया next है तपका अवस्था कौन से अवस्था तपका तपका का मतलब होता है गिर जाना तपका का मतलब क्या होता है गिरना कोई एक पेड़ है आम का और देखा होगा एक आम ऐसे टपक जाए तो आम क्या है climate trick इसके सारे फल को क्या कर लेना चाहिए तोड़ लेना चाहिए नहीं तो मेरे साथ इसी घटना घट चुके है गाउं में देखता हूँ पापाओ पाना बहुत प्रेम करते हैं, गाई से प्रेम करेंगे चाहिए, इस सहर में आके इतना भागा दोड़ी हो गया, मुझे लग रहा है बापस गाउं चला जाओ, यहाँ वो कोचिंग यह कर रहा है, यह कोचिंग, गाउं में कुछ चाहिए न तो भी उधर, उधर से online लेंगे, तो गाउं में क्या होते हैं, वो पिता जी क्या सोचते हैं, कि ना यार, बेटा उटा को ना, पूरे आम, जो पेड में पकेगा ना, वह ही खिलाएंगे, पिछले साल, दो साल पहले दुरगटना हो चुका, एक आम तपक गया, तो मैंने बोल होते हैं, अब तु इतने निगरानी कर, और थोड़ा सा दो घंटा के लिए गाइब हुआ या नीन, पूरा फिम ले जाए, बड़ा दुख होते हैं, वैसा ही हुआ है, एक दिन वो भरात में चले गए रात को, गाउंवाल एक पता लग गया, कि अरे वो भरात में है, पूर में रख लो, दस दिन में आराम से पकेंगे, धीरे धीरे, उसको बेशते भी रहना, तो इसे क्या बोलते हैं, बताओ, टप का अवस्ता, फलो को जारना है, थिनिंग करना है, तो किसका उप्योग करोगे, एने, आम की परिपकता अवस्ता, किस से डिसाइड होते हैं, स्टा इसको गाउं में एसे याद रखते हैं, पानी से कौन बस्तू कितना भारी है, उसको क्या बोलते हैं, स्टाइट अब देखो, आम लगभग क्या है, सेम वन पॉइंट जिरो पानी का वन होता है मान, अब तुम आराम से समझोगे, इनको भूल जाओ, परिभासाओं को, अब तो हमने क्या बोला, specific gravity में एक लाइन लिख सकते हो, पानी के सापक स्कोन कितना भारी है, ऐसे हम याद रखेंगे, बाकि इसकी formula होता है, एटीजी ratio of gravity of water as compared to other material, किसी दूसरे का जो भाय उसका अनुपात निकालते हैं, अब मान लिया जाए, मैं इस pain को सोच रहा हूँ, यह पानी से भारी है या ने, तो इसके specific gravity अगर एक से ज़्यादा होगा, मान लिया, support that pain का होता 2.09, तो आप क्या बताओगे, अरे सर, पानी का एक होता है, और pain का कितना है, तो इसका मतलब यह पानी में डूब जाएगा, समझे ने, एक दम easy भासम समझा रहा हूँ, यही काम होता है, आपने देखा होगा, कि एक कच्चा फल, कच्चा फल, कैसे गाउं में देखते हैं, कभी कोई आम का पेड़ देखे हो, खीचड के नीचे हो, पानी हो, वहाँ कीचड उचड हो, कच्चा फल अगर गिरे गटा उचा, तो वह कीचड में जाके धस जाएगा, तो इस देखे हो, आम बल है कहां सर, जो देखों, हम लोग खुब देखते हैं, पारिस के टाइम में, एक तम टेज आंधी चलाओ, पूरी पारिस हो रही, अब आम गिर रहे हैं, तो कुद कुद के वहां आम चुनना, तो यह कंडिशन बता रहा हो, कच्चा आम फारी होते हैं, जिसके कारण वह कहां चला जाएगा, नीचे, आप बाल्टी में एक्सपरिमेंट करके देखना, पानी भर लेना, और एक पका हुगा आम रखोगे, तो यह उपर तैरेगा, पका हुगा आम उपर तैरते हैं, अब कंकुलूजन क्या है, कि सर जो कच्चे आम होते हैं न, वो पानी की सापरिक सभारी होने के कारण कहां चला जाएगा, नीचे, तो उसके specific gravity क्या होगी, ज्यादा, अब प्रस्ण ऐसे उसे नहीं पूछेगा, अच्छा प्रस्ण क्या पूछेगे, अच्छा प्रस्ण पूछेगा, कि जब आम कच्चा है, कैसा आम है, कच्चा, अन्राइफ है, और आम क्या हो गया, पका, तो specific gravity कच्चे में क्या होता है, ज्यादा, और पकने पे क्या होता है, कम, ये प्रस्ण आएगे, कि जब आम पकते हैं, तो उसका विशिष्ट गुरुत्व का मान, क्या होता है, कम होते हैं, क्या होता है, कम, इसी लिए वो तैरता हुआ दिखेगा, चले आगे बढ़े, नेक्स्ट, अब आजाईए किस्म पे, किस भी बात करेंगे, वेराइटी पे, कुछ और पॉइंट आपके नहीं होंगे, बचे हुए, इसी को लिखा लिखा पढ़ाता है, तो चार दिन आम लगते, अब आते हैं, इम्पोटेंट वेराइटी, ये भी बहुत इम्पोटेंट है, यहां से प्रस्ण निश्चित है, आम में वेराइटी बहुत इम्पोटेंट, केवल आम में, अब राजस्थान का जो एक्जाम होते हैं, उसमें कौन-कौन सी वेराइटी पढ़ेंगे सर्फ, सारे वेराइटी रट लूँ, ना, वेराइटी रट के कुछ है, हलाकि इस बार जो एक्जाम हुआ, चाहे प्री पी जी की बात करो, या किसी भी एक्जाम का वेराइटी बहुत पूछेगे, आठ-ठ वेराइटी, साथ से आठ वेराइटी, सो पोश्चन में, तो इस बार वेराइटी का दबदबा रहा है भाई, अब हम बात करेंगे आम की किस्मों का, देखो तुम दिमाग लगाओगे तो कुछ भी याद करना है, अभी अब दो मिनट तुम कुछ मत लिखना, चार वेराइटी हमारे पास लिखा हुआ है, आप नाम सुनो, क्या है, इसको इंगलिस में ही याद रखना है, हिंदी में एक दम नहीं, अरे नाम हिंदी इंगलिस नहीं होते हैं, हरे राम हिंदी में भी हरे राम है, इ नाम है, अरका नील किरन नाम है, तो इन चार को हम याद रखेंगे मारा, एक सिक्वेंस बूलना नहीं है, कई बुक में अलग-अलग रहेंगे, अगर आपने अलग ट्रिक से कर लिया, तो वही दिमाग में रखना, फिर हमारे वाले को आक्सबंद कर ले, देखना ही मत, क्या ह मारा, M-A-R-A, एक तो यह सिक्वेंस याद होनी चाहिए, मारा, M से मलिका, A से आमरपाली, सबसे पहले रखेंगे आमरपाली, क्योंकि फेमस बेराइटी हमारे लिए क्यों है, आमरपाली, तो सकेंड रहेंग इसी को देंगे, A देखो फीर आएगा, अरका नील किरन, तु M-N-D, M-N-D, तो क्या हो गया, मलिका किसका किसका क्रोस है, N-D, नीलम और दसहरी, यह उलट दो, अब हो गया दसहरी और नीलम, लेकिन सरी यह उलटने, बुलटने से क्या होता है, जरा हमें फिर से समझाओ, एक प्रस्न आएगा, कि मलिका का रीकरेंड सेलेक्शन क्या है, recurrent जिसको बार-बार cross किया गया है उसको बोलते है recurrent जिसका cross में बार-बार उपयोग हो तो ये आप ध्यान दखना ये first वाले अधिकांस्ता में recurrent यही होते है या आपसे पूछेगा कि मलिका में मादा पार्ट का रॉल किसने यदा किया है भैसा है तो लेडिज फर्ष्ट होती है और क्या trick दूँ लेडिज फर्ष्ट तो इसमें मलिका में मादा कौन है नीलम और नर क्या है दसहरी पर आप पाली में आप देखो मादा कौन है दसहरी पहले हमें लगता था ये तो गुना है पागल पी एसी तक तो मुझे सच में समझ में आज़ ये गुना है ये दोनों में अलग कैसे बन गया नीलम दसहरी ये दसहरी पहले लगता था पती को पहले रखो या पतनी को काम तो ये खी होना है तो ये बढ़ा confusion था भाद में हमें समझ में आया कि यहां नीलम पतनी है और यहां दसहरी पतनी है तो दोनों अब समझ में ऐसे चलो आप देखो तो दो M&D याद रखा M&D क्या है नीलम और दसहरी इसका उल्टा कर दिये दसहरी और नीलम जबकि इधर में चल रहा हूं M A तो आमरपाली तक तो चला गया इसका उल्टा R तो बढ़ाई जी R N A R क्या कर दोगे R N A तो क्या हो गया है नीलम और अल्फान्सो इसका उल्टा आपको देख अल्फान्सो और नीलम तो चार वेराइटी याद करा रहा हूं इसको भूल जा पहला M&D M&D क्या है नीलम और दसहरी उसके नीचे क्या है आमरपाली तो उसका उल्टा कर दे दसहरी और नीलम रतना R N A N A नीलम और अल्फान्सो इसका उल्टा कर दो अल्फान्सो और नीलम इधर ये चारो नाम याद होना चाहिए अब हम बात करेंगे सिंधू की, किसकी बात करेंगे बताओ, सिंधू का, सिंधू में एसारे, ये सबको याद हो जाएगा, एसारे, सिंधू, एसारे, रतना और अलफांसो के बीच, मैंने इससे बताया था, क्या प्रश्ण बनेगा, कौन ऐसी वेराइटी है, जिसपे गुद सबसे जादा, ये पूछ लेगा, कितने परसेंट के आसपास होते हैं, 83-82% के आसपास गुदा की मात्रा होते हैं, किसमें, सिंधू में, क्योंकि इसके गुठली की बजन क्या होगी, कम, गुठली का बजन, एप्रॉक्स 7 ग्राम के आसपास होते हैं, 6.90 एक दम, ये रट म लेना ऐसा है, कितनी ऐसे विद्यारती होते हैं, माथा खा जाते हैं, मेरे, अरे सर, किसी बुक में 6.90 दिया हुआ है, किसी में 6,90, अरे पागल, उसको लगता है, यहीं से मारू ने इतना, मान ले जैं, महराष्टा के आदमी होगा, सिंधू की भेराइटी, उसने एक इमेट और होगा, उसने ज्यादा खाट डाल दिया होगा, 10 गराम थोड़ा सा गुठली बढ़ गया, यह बढ़ घट सकते हैं, जरूरी यह सब आम का बचन फिक्स होगा, नहीं होगे, किसी बुक में पहले लिख दिया, तो यह सत्ति माने जाते हैं, बाकि जितने बुक को इसी के रिफ्रेंस में लिख देता है, जरे यार उसने इतना लिखा तो उतना ही रखना है, कहीं बच्चे दो-तीन देटा देखते हैं ना तो गड़वड होते हैं, उसको लगता है टीचर गलत बढ़ा दिया, होते हैं ऐसा मन में आ जाता है ना, पर आप तो बड़े हो, आ इसे आएंगे, नहीं आएंगे, और अगर ऐसे दे रहा है, तो सोचो कोशन बनाने वाला कितना महान होगा, कितनी महान होगा, इसका मतलब वो पड़ूर के गया नहीं होगा, डाइरेक्ट आठ पेटी रखा होगा, दस पेटी, पंदरा पेटी लग गया, अधिकारी साहर, तो वो यह कर सकते हैं, चले आगे बढ़े, बीज, सीडलेस होते हैं, सिंदू कैसा होगा, सीडलेस कहां पढ़ा चुका हूँ, पार्थेनो कार्पी में, जेनरल की कलास आप देखना, 40 कलास जेनरल का पढ़ा चुका हूँ, 40 लेक्चर के बाद अपन सुरू किया हैं मैंगो उसमें पार्थेनो कार्पी पढ़ा चुका हूँ, बीज रहित होते हैं, सिंदू में गुठली का बजन 7 ग्राम, कोकन किरसी विद्धा पीठ, डापोली द्वारा क्या किया गया है, बिक सिद किया गया है, इसके 4 पॉइंट इंपोटेंट और ये आपको ध्यान में होना च जाहिए, गुठली में प्रोटीन की मात्रा कल बता चुका हूँ, स्टोन में प्रोटीन की मात्रा कितने, 9.5, कितने हैं, 9.5, तो ये इंपोटेंट है, और गुठली का 2-3 पॉइंट और मैंने बता दिया, अंकूरन कितने दिन में होंगे, 15-25, इसका जीवन काल कितना होग एक मा, यही प्रस्ण आते हैं, गुम फिर करके, चारो पॉइंट आप एक तर लिख लेना, अब जो आज हम बात करेंगे, 5 इंपोटेंट वेराइटी आप इसको नोट कर लेना, पहले आते थे प्रस्ण किस्से मारा से, M, A, R, A, मारा और लास्ट में क्या है, S, ठीक है, त मारा का मतलब मलिका हो गया, आमरपाली हो गया, रतना हो गया, अरका नील किरन हो गया, और कौन हो गया, सिंदू, लेकिन अब हम पाँच जो इंपोटेंट वेराइटी जो डिसकस करेंगे, अब प्रस्ण यहां से आते हैं, आप एक छोटा सा एक्जाम का नाम सुनाओगा, जेट, इसमें पूछा हुआ है, जानते हो, अम्बिका, अम्बिका यहां पूछे हुए है, जबकि मैं यकीन दिलादू, यह प्रिपीजी के लड़के भी नहीं बताते हैं, यह अम्बिका किसके क्रॉस है, आप पूछना, होते भी नहीं कहीं लिखा हुआ, बेचारा इन छ पीजी का, तो उनको भी यह दिक्कत होते हैं, अम्बिका, तो यह बेराइटी पीछे वाला से ज़्यादा इंपोर्टेंट, अब अश्टार लगाना है इस स्लाइड पे, पहले के लोग पढ़ाते थे केवल उतना, अब यहां पढ़ेंगे, चलो एक बार मेरे साथ आप दे अरूना, अरका अरूना, यह किसके किसके बीच है, वेगान पल्ली, यह आन्द प्रदेश की फेमस विराइटी है, जिसका नाम क्या है, वेगान पल्ली और अलफांसो के बीच का क्रॉस है, तो ए, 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 वो तो इधर यह मत देखना तुम, ठोड़ दे, यह लिए मैं सब क क्रॉस है, अरून, किसका क्रॉस है, वेगान पल्ली और अलफांसो के बीच का क्रॉस है, यह चार बहुत इंपोर्टेंट है, जो मैं लिख रहा हूँ, अब आ गया, अरूना, पुनित, अरूना, और कौन है, पुनित, अरूना और पुनित, यह किसके बीच है, अलफांसो और वेगान पल्ली के बीच, उल्टा यहां लिखा हूँ, जान के एक साथ लिखा हूँ, कि अरुना का उल्टा कौन है, पुनित, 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 अरुना का उल्टा पुनित, चलो अब देखो अनМोल फिर आ गया तो ये कहां दिक्कत होते है अरे sir एक मतलब अरुना था कि एक मतलब अन्मोल था ये एक्जाम में आएंगे दिक्कत उबर अरुना नीचे पुनित अर ये क्या है अनमोल अनमोल किसके किसके बीच है अलफांसो और जनारधन पसंद किसके बीच है अलफांसो और जनारधन पसंद अब देखो फिर आ गया अंबिका ये भी ए से अंबिका भी किससे है ए से ये क्रोस आया हुआ है विचारिक आमर पाली और किसके बीच है जनारधन पसंद ये चारो ना जैसे करना है सब A से इसको छोड़कर पुनित को छोड़कर इसलिए महा confusion होते है अरुना उसका उल्टा पुनित उसके बाद अनमोल उसके बाद अम्बिका उसके बाद क्या है अम्बिका अम्बिका में देख लो ये आमरपाली है ध्यान दखना और अनमोल में क्या है ए अलफांसो तो इन चार वेराइटी ह्व है आप जैसे याद करोगे इसको याद कर लेना केबल बहुत इंपोर्टेंट है ये बताओ अरुना किसके किसके बीच है बी ए के बीच कौन है बेगानपली और अलफांसो के बीच उसका उलटा कौन है पुनित पुनित किसके बीच होगा तो अलफांसो और बगानपली के बीच ये अनमोल किसके बीच है तो अनमोल में ध्यान दखना ए क्या है अलफांसो उपर उपर अलफांसो आ रहे हो तो इसलिए मैंने इसको लिखा है अलफांसो और जनार्धन पसंद फिर नीचे अंबिका है तो अंबिका किसके किसके बीच का क्रोस है आमरपाली और किसके बीच है जनार्धन पसंद ठीक है तो ये आप ध्यान दखोगे नेक्स प्रसन आ जाता हूँ अरूनिका ये तो जयारफ में पूछा गया था हम मेरे टाइम में जयारफ उस टाइम सच में इस हम नहीं जानता था ये इसे हैं लगा कौन वेराइटी है ये है आमरपाली और वनराज के बीच वनराज भी एक वेराइटी है आमरपाली और किसके बीच है वन्राज के बीच वेराइटी है जिसका नाम क्या है अरूनिका साई सुगंदा साई सुगंदा है तोता पूरी और केसर के बीच केसर एक प्रोसेसिंग वेराइटी है गुजरात में बहुत पोपलर है ये केसर तो इसको आप ध्यान दखना भाई साई ये बहुत इंपोटेंट है नोट कर लिए अपने बुक में दो तीन ही लिखे होंगे तीन दो और लिखना है और इसी सिक्वेंस से लिखना बुक वाले सिक्वेंस अभी भूल जाना खास करके इसके लिए इसको आप फोटो ले लेना इसको ऐसा है लिखना इसमें आप जैसे ट्रीक बनाना है बना लेना अरुन पहले फिर पुनीत अनमूल अम्विका चार तो यह याद रखना फिर अरुनी का याद रखोगे अरुनी का पांच चले आप आगे अब हमें एक और वेराइटी की बात करेंगे जिसका नाम क्या है रुमानी कौन है रुमानी अच्छा इदर हैं क्या अच्छा किसलिए यह लाया जरा बताओ तू हसरे वह हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगा क्यों लाया ना रुभिया हसाने के लिए रुमानी यह कौन सी वे सेब के जैसा का सदिख रहा है सेब के जैसा यह इम्पोटेंट है यह पूछेगा एपल आपको लगता है ना एक स्लाइड बनाने में एक पीपी ती में तीन घंटे लगते हैं पिछली साल का वीडियो देख ले, इस साल का वीडियो देख ले, दोनों में चेंज है, तो मैं हर साल करता हूँ चेंज, इस बात देखना, इंसेक्ट का इतना अच्छा ला रहा हूँ, होटी कल्चर पेस्ट, कोई ने पढ़ाते हैं, पेस्ट उस लगते हैं, आता ही नहीं, पर पेस्ट अपन और अच्छे पढ़ेंगे, यह कौन है, बताओ, कैसा कलर है यह, सॉरी, कलर नहीं, सेप, आकरती, एपल कलर तो अमरूद की वेराइटी है, एपल कलर, किसकी वेराइटी है, अमरूद की, लेकिन एपल सेप, अरे, सर हिंदी में तो लिखो सेप को क्या बो सर्टन कर रहे हो, अगर दो चार ले, इसी लिये देख, मैं सब लिखके लाता, एपल सेप, सेप याद रखना, सेप, एपल सेप, रुमानी है, कौन है, रुमानी, यह इंपोटेंट है, रुमानी, एपल सेप, रुमानी, और यही原 लिख लेना, एपल कलर, लिख देता हूं हुआ एपल कलर एपल कलर यह अम्रूत की वेराइटी कि एपल आजाए के वल पेर की वेराइटी किसकी आए बेर की तो दियान रखना है सब चले आगया यह जो लाया हूं मैडम को ना आज कल इन इमूबी हुई आ रहे हैं तो साधी नहीं करे तेरे इंतिजार करते रहे हैं तो साधी हो गए क्या तू इन वेटिंग में था साधी हो गए इनके तो करें नहीं रहे हैं तो नहीं करें अब सल्मान का नहीं साधी कर रहा है क्योंकि उसको पता है मार्केट में बहुत तरह के डेरी मिल्क है दूद है सरस ह अमुलका है खूब सरे जाता दूद मिल रहे हैं उसको तो गाई क्यों पाले गाई तो तुम लोग जैसे हम लोग जैसे लोग गाई फालते हैं कि भाई एक ही दूद पीना है उसको बिविन पर रहे कि दूद मिल रहे हैं क्यों गाई पाले फालतू गौर चारा दो कंसंट्रे हटाना, किसको हटाना सैपिंग का मतलब होता है रस किसते हटाना अरे मेरे फोड़े निकालोगे रस पागल आम से किसते निकालना है आम से तो ये रस निकालने के किरिया हम कहलाता है डी सैपिंग और इसका उप्योग होता है सलाइस बनाने में माजा बनाने में तो D-Shipping पुछेगा D-Shipping किसमें करते हैं बताओ आम में किसमें करते हैं आम में तो ये D-Shipping समझ जाओगे चले आगे रुमानी आपको समझ में आ गया अब हम बात करते हैं एक-एक important variety का और वो important variety का उन है Alphansos उन है Alphansos देखो एक्चुल में अगर Alphansos को देखा जाएना तो बहुत सांदार variety है मैंने आपको क्या बताया था Alphansos में एक ही कमी है बेचारे में विश्व में सबसे निर्यात किया जाने वाला variety यही है इसको export variety के नाम से जानते है कौन सा चीज बिदेश बहे जाता है बताओ जो अच्छा हो तो अच्छा कौन है बताओ Alphansos बहुत अच्छी variety है पर इसमें एक समस्या क्या है आपको मैंने बताया था spongy tissue कौन से समस्या है बताओ spongy tissue spongy tissue अगर आपको नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप disorder वाले वीडियो जरूर देखना क्योंकि यह तो लंबा हो जाएंगे आपको disorder वाले वीडियो में मैंने दिया है spongy उत्तक हलाकि यहाँ पे भी अब revision में करवा रहा हूं आपको यह देखो यह variety कौन है अभी आपको दिखाया Alphansos है Alphansos में यह समस्या जो है न spongy बीच बीच में सर जाना ऐसा यह समस्या सबसे ज़्यादा किसमें है बताओ Alphansos में किसमें देखने को मिलेंगे Alphansos में तो यह दियान रखोगे Alphansos आपको समझ में आ गया बताओ इसकी समस्या क्या है समस्या प्रोब्लम क्या है इसमें spongy लेकिन मैंने एक ट्रिक बताया था जिसके क्रॉस में क्या आ जाए Alphansos आ जाए आ जाए वह क्या होगा resistant होंगे किसके लिए spongy टिशू के लिए अभी आपने देखा 3-4 वेराइटिये इसे थे जिसके क्रॉस में ये था Alphansos किसका किसका मलिका में है M.N.D. याद किया भी आपने सोरी सोरी मलिका ने आमर रत ना में रत ना में रत ना में RNA ये किसका किसका है नीलम और Alfansos उसके बाद क्या आ जाता अरका नील कीरन ये किसका किसका है, अलफांसो और नीलम के बीच का क्रोस है उसके बाद उपर आते हैं, उपर कौन करवाया था, अरुना अरुना, किसका किसका है, ए, ए, बी, ए का क्रोस है तो बेगन पल्ली और अलफांसो के बीच, अरुना के नीचे हमने लिखा था, पुनित पुनित किसका है अलफांसो और वेगन पल्ली के बीच उसके नीची आ जाओ अनमोल जा है अनमोल अनमोल किसका किसका है अनमोल तो ये है अलफांसो और जनारधन पसंद के बीच ये इतनी सांदार ट्रीक है ना कि मज़ा आ जाएगा इन पाँच वेराइटी में स्पॉंजी टिशू नहीं लगते हैं रसिस्टेंट है कौन-कौन फिर से बता दो रतना और अरका निल कीरन अरका अरुना अरका पुनित अनमोल अनमोल किसके किसके बीच है अलफांसो एड जनार्धन पसंद जबकि इसके नीचे अंबिका है कौन है अंबिका किसका किसका बीच है आमरपाली एड जनार्धन पसंद के ठीक है आगे बढ़ जाओ इसका यही पॉइंट सबसे अच्छा बनता है और इसको आप नोट कर लेना क्या क्या नोट किये हो बताओ अलफान्सो से क्या प्रशना आएगा एक स्पोर्ट के लिए सबसे अच्छी वेराइटी कौन है अलफान्सो इसमें कौन से समस्या लगते है spongy tissue spongy tissue के लिए resistant कौन है बताओ spongy tissue के लिए रतना है अरका नेल किरन है अरका पुनित है और कौन है अनमोल है तो ये सब क्या है resistant वेराइटी है अब है Bombay green कौन सा वेराइटी है Bombay green इसका समस्या लिख लो क्या क्या है इसमें main जो समस्या आते हैं Bombay green में वो क्या आते हैं कोई लड़का बताएगा कि Bombay green में problem है तो यहाँ पर problem आते हैं माल फॉर्मेशन का किसका आएगा बताओ सबसे ज़्यादा इसमें mango माल फॉर्मेशन के लिए कौन है बताओ Bombay green जानतो ये Bombay green जिसको माल्दा के नाम से जानते हैं बिहार में माल्दा बहुत ही अच्छी वेराइटी अर्ली वेराइटी है एक तो ये विचारा आगेती पक जाएगा मेरे दर्मी के छुटी होते थे जून में और मेरे अंगल के पास ये दो पेड़ था बहुत खुबसूरत वेराइटी खानें भी बड़ा अच्छा टेस्ट तो ये मही में ही पक जाएंगे कब पक जाते हैं बताओ तो इसका बोलेगा अगर मार्केट में जल्दी कोन आ जाते हैं वेराइटी तो ये बॉम्बे गरीन क्या है एक प्रश्ण और इसका अच्छा बनेगा आप जानते हो आम में ना विटामिन ए पर चूर मात्रा में पाये जाते हैं पाये जाते हैं इसमें विटामिन सी पाया जाता है कौन सा है विटामिन सी अच्छा सर ए नहीं होंगे अरे पागल ए तो होगा ही तो major character क्या बनेंगे vitamin A तो ऐसा है नहीं कि होगा नहीं ये तो होंगे ही इसके अलावाज मात्रा किसकी ज़्यादा है vitamin C काता है एक प्रस्ण यहां से सारोली एक दिल्ली में कहा जाता है विल्कुल सही जवाब है सारोली दिल्ली में सारोली के नाम से जानते हैं इस आम की variety को चले आगया Bombay Green Malformation क्या है Susceptible Malformation की समस्या इसमें क्या होगी जदा होगी आगेती variety है उत्री भारत की लोगप्रिये variety में भी आते हैं ये लेकिन सबसे लोगप्रिये नहीं है सबसे लोगप्रिये आएंगे दसहरी कौन आएगा दसहरी चले Malika में सर सरवाधिक vitamin A पाया जाता है बिल्कुल सही जवाब है ये लिख लेना हर point देखो अपने दिमाग में आते नहीं Malika में सरवाधिक vitamin A पाया जाते है ठीक है चले आगया चिराग सरमाजी कह रहे है सर vitamin C ascorbic ascorbic लिखने नहीं आ रहा है नहीं चिराग चल कोईन है खिटनेस का चौसा पचेती चले अभी सब चर्चा कर लेंगे चौसा हो साज वेराइटी निप्टा दूगा तीन दिन से ज़ादा नहीं आम में समय लगते है कोई घवराना ने यह है चौसा यह चौसा ना सबसे मीठी वेराइटी यह हमारे जो भाई लोग थे ना पहले जैसे नानी घर में मुझे बहुत मन लगता था वहाँ यह वेराइटी अजो द्या से लोग आते थे साधूसंद यह आम खाने यह कहानी क्यों करता हूँ आरे सर आप क्यों यह सब में घुसेड देते हो मेरे घर में वो था ताकि ना आपको इससे कुछ रिलेशन याद आ जाए यह तो वेराइटी याद नहीं होते है नहीं होते है न यह तो दो मिनिट में पढ़ा के महीं चला जाओ आमरपाली उसका है यह उसका है लेकिन थोड़ी सी टाइम दो यह चौसा क्या होते है एक तो सबसे मीठी भेराइटी है क्या है बताँ? मीठा और साधूसंद को टाइम देर से मिलते है देखा होगा सब चिचकर कुरा के आएंगे तो यह कैसी भेराइटी है बताओ लेट और कौन साधूसंद को क्या पसंद है? मीठी वाला है एकदम स्वीट भेराइटी तो सबसे मीठी भेराइटी कौन है? चौसा और यह कैसी भेराइटी है? पचेती देखो मेरे को दोनों में नुकसान होते थे एक तो गर्मी के छुटी जानते होंगे हम लोग सरकारी एस्कूल के विद्यार थे जून में तो जून के पहले पक गया कौन? बॉम्बई ग्रीन और जून के बाद कौन पक रहा है? चौसा जब ये पकते थे तब तक स्कूल ओपन तो ये बड़ा मुस्किल था इसके पहले मई में ही कौन पक गया? बॉम्बई ग्रीन और जून के लाष्ट में जून लाष्ट या जुलाई लिख सकते हो जुलाई में कौन पकता है? चौसा ठीक है? आगे बढ़ते हैं अई ये सबसे प्यारी भेराइटिव है इसको सबसे अच्छा खाने में मज़ा आ जाते हैं ये क्या है ये भेराइटिव? ये दिखतु रहा है? ये राजस्तान में खुब मिलते हैं विए रहें सब राइस्थान की खुद की वेराइटी है ये को बैद तेली वेराइटी है इतर नहीं है यह कहा को मिलें अपको यू-पी में तेलök सब्सक्राइट की मेन खास बात बताऊ जैसे कभी पूछे में भाई इसकी एक खास बात क्या है इस वेराइटी इस आम को लेकर ऐसे आलू के जैसे छिलका एकदम निकाल सकते हो इसकी एक major character है इसका जो छिलका है आलू के जैसे जो छिलका निकालते हो ना इस तरह से उतार सकते हो तो ये एक important character है उत्री भारत की सर्वत्तम वेराइटी अगर पूछा जाए नौर्थ इंडिया की बेस्ट क्वाइलिटी की वेराइटी बेस्ट वेराइटी तो ये है भाई साहिव हमारे कौन दसहरी और सबसे अच्छा खाने में लगते हैं एकदम आलू जैसा छिल तो मज़ा आ जाएंगे इसको चाकू से काट के नहीं खाना चाहिए तुम लोग क्या है गिया इसे एक आम लाओगे चाकू से काटोगे फिर वही उसकी तीन भाग करोगे और वो भी एक के दो भाग और करोगे ऐसे नहीं तो ये नौर्थ अच्छा एक बात और बता देता हूँ ये दसहरी है और दसहरी का एक और भेराइटी आपको ध्यान में रखना है दसहरी 51 दोनों में अंतर क्या है गुरू जी तो ये जो यहाँ लिख देता हूँ दसहरी 51 दसहरी 51 ना regular भेराइटी है regular का मतलब समझ जाओगे कैसा है नियमित भेराइटी है हर साल फ्ल देंगे और ये कैसा है alternate bearing है ये कैसा है बताओ alternate bearing एक आंतरन फ्लन कौन है दसहरी 51 कैसा है regular अच्छा बताओ regular है तो ये उत्री भारत का होगा ये दक्षणी भारत का दक्षणी भारत का ये कहां लगाएंगे महराष्ट्रा, आंध्रा, तेलंगना, केरल, उधर लगेंगे और इधर इधर बिहार, यूपी, राइस्तान, एमपी, गुजराद ये सब कौन लगाएंगे alternate तो ये एक साल आएगा फल दूसरे साल बोलेगा भाई-भाई, फिर अगले साल आओंगा तो ये alternate वियरिंग, ठीक है ये नौर्थ इंडिया की popular वेराइटी दोनों बेस, एक और बता देता हूँ माल फॉर्मेशन की समस्या नौर्थ इंडिया मोते हैं या साउथ इंडिया अरे उच्छा रोग ज़्यादा हमारे तरफ लगते हैं तो माल फॉर्मेशन की भी समस्या किसमे होंगे? इसमे है और इधर माल फॉर्मेशन भी क्या देखने को नहीं मिलेगा तीन अंदर लिख लिए, क्या-क्या? दसाहरी और दसाहरी 51 में क्या अंदर है? दसाहरी 51 कैसी है? नियमिद वेराइटी और नियमिद है तो कहा की होगी गुरुजी? साउथ इंडिया की होगी तो क्या वहां माल फॉर्मेशन होते हैं? नहीं होते हैं एक ही पॉइंट तो याद रखना है कि दसाहरी 51 नियमिद है, रेगुलर है और रेगुलर है तो कहा की हो जाएगी? साउथ इंडिया इसमें जसाहरी भाँ, ब्लैक टिप लिख लें चले आगे बढ़ जाएं, उत्तर भारत में, ठीक है फजली, ये वेराइटी है, पछेती वेराइटी, लेट वेराइटी आप इसमें केवल लिख दो ये ज्यादा इंपोर्टेंट है ने फजली, बड़ा आम होता है, इत्ता बड़ा, कि तु आम चला दोगे तो एक केजी, ये छोटा बाले है, ये ऐसे लियान इमेज इसलिए, ये बहुत बड़े आम होता है, इतनी बड़े-बड़े, कभी-कभी तो एक ही आम एक केजी हो स केसर को ना प्रसंस्करन वेराइटी कहते हैं, प्रसंस्करन का मतलब प्रोसेसिंग वेराइटी, देखो ये, कैसा वेराइटी है बताओ, प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग के लिए इंपोर्टेंट, या तो हम कह सकते हैं केनिंग, केनिंग, दिबबा बंदी में, तो दिबबा केसर ना गुजरात की famous variety कहां कि यह बताओ गुजरात की famous variety कौन है केसर प्रोसेसिंग के लिए कौन सी variety उप्योग करते हैं केसर आगला दसारी 51 करवा चुका हूँ यह चर्चा दसारी आगला new variety जो याद करना है वो है पूसा सूरिया आगर आजाए केवल सूरिया तो सूरिया किसकी variety बताओ पपीता के किसकी है पपीता अगर इसमें आरका लिखा रहे है तो भी घवराना नहीं है आरका सूरिया भी किसका है पपीता और यह अरका लगा हुगा या सूरिया आएगा तो कहां से विक्सित किया गया है IIHR कहां से विक्सित किया गया है IIHR तो ये जो variety है ये तो आप किसका पढ़े हो बताओ पपीता का लेकिन पूसा सूरिया किसकी variety है बताओ पूसा सूरिया है आम की बड़ा confusion होते हैं बच्चों को पूसा सूरिया आम की है या पपीता की है देखो पसे पपीता पसे पूसा याद मत करना ये गलत हो जाएंगे पालक वालम करवा चुका हो यहां गड़वड हो जाएंगे मेरे से भी गलती हो जाते हैं तो पूसा सूरिया किसकी है? आम की है और सूरिया आएगा केबल या अरका सूरिया आजाए तो ये किसका है पपीता, रखोगे इसे ध्यान में चले आगे बढ़ जाएं पूसा आरू-निमा, आरू-निमा, अंबिका देखो अपने बुक में केभल ये लिखा हुआ था, अंबिका लेकिन आया था इसका क्रोस अंबिका किसकी क्रोस है अभी तो बताया अम्पिका किसकी क्रोस है आमर पाली और जनारधन पसंद अब नहीं दूँगा ये गलत होने आमर पाली और जनारधन पसंद के बीच अक्स है, एक वेराइटी और है जिसका नाम क्या है? अक्स है दसहरी से चैनित किया गया वेराइटी है जिसका नाम क्या है? अक्स है तोता पूरी, बहुत इंपोरे जूस हूस जो बनाते हो ना तो देखा होगा ये वेराइटी, ठेला पे जादा रखा रहता है बड़े वाले है अग्स है तोता पूरी, इसलिए कि इसका आगे का भाग तोता के चोच के जैसा है तो इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है? तोता पूरी ये कौनसी वेराइटी है? तोता पूरी वो आगे ऐसे और नोकिला देखी होगी न तो ये क्या है? तोता पूरी कहां पर बनाते हैं तोता पूरी तोता पूरी का रेसे रहे यह important है फाइवर less variety है इसलिए इसका important role होता है juice making में juice उसमें देखता होगा जादा यह सस्ता पड़ते हैं बड़ा variety है रेसा नहीं होगा तो juice बना के गुंग करके दे देगा juice बनाने में important कौन है तोता पूरी ड़ार variety होते हैं साइस सुगंदा में पढ़ा चुका हो किसका किसका cross है बताओ तोता पूरी और किसके बीज का है केसर केसर कहां की important variety है गुजरात की और तोता पूरी किसके लिए important है बताओ juice निकालने के लिए पेर तो बोना है फल बड़ा होते हैं पेर बोना है और फल क्या होते हैं बड़ा इसमें फाइवर होता है फाइवर की मात्रा कम होते हैं फाइवर क्या होते हैं फाइवर क्या होते हैं कम मधुलिका, वेराइटी किसका है बताओ, ओपसीजन, ओपसीजन का मतलग बीना मौसम के ये दिखेंगे, तो ये क्या कहलाता है, ओपसीजन, निरंतर, रेगलर वियरिंग वाले, तो ये तो खुब पढ़ा दिया, कौन है, वेगान पली है, नीलम है, तोता पूरी है, और बता रतना, कैसा होगा, रेगलर वियरिंग, अरे अरका लगा रहे, तो रतना, रेगलर वियरिंग, अरका नील कीरन कैसा होगा, रेगलर वियरिंग, एस आरे, एस आरे, ये भी कैसा है, रेगलर वियरिंग है, उसके बाद, अरका अरुना, कैसा है, रेगलर वियरिंग, अरका प फलन देने वाली वेराइटी है appealing south india की वेराइटी है शेट रुट यह साथ मलिकाँ गद कर शाथ इंपोर्टेन्ट आम का डिसोडर और डिजीज मैं अलग से पढ़ा दिया हूँ, पढ़ा दिया हूँ ना, यहाँ पर अगर चर्चा करना चाहोगे तो देखो समय उसमें तीन गंटा, एक गंटा केवल आम में लगा है, डिसोडर में, तो यहाँ हम बात नहीं करेंगे उसका, क्योंकि वो प्रिभियस दूसरा स्यामबर्ण में इस तरह के इमेज आते हैं, जिवानू के इंकर बता चुका हूँ, बीमारियों में यहाँ नहीं पढ़ेंगे, इस तरह के जिवानू के इंकर, रेड रष्ट की बात किया हूँ, किसे होते हैं, सैवाल से, एक बात नाम सुन लो, फिजियोलोजिकल की बात करें, तो गुच्छा रोग बता चुका हूँ, कि गुच्छा रोग का नियंतरन किससे करोगे बताओ, एन ए, फ्रूट ड्रॉप, फलो का गिरना, पी एश्टेज पे सबसे जादा गिरेगा, इसके लिए उपियोग हम करेंगे, टूफोर डी का, और ये है इसका वीडियो आपको देखना है पीछे, ये क्या है ब्लैक टिप, ब्लैक टिप किसे होते हैं, बोरोन की कमी के कारण, चिमनी के धुएं के कारण क्या होते हैं, ब्लैक टिप, आगला मैंने बात किया था जुमका, जुमका, जिंग के कमी के कारण क्या होते हैं, आम में इस अब आप नाप 4-5 पेश्ट की बात करेंगे इसका मैं अलग से वीडियो बना दूँगा जैसे आपको आम का डिसोडर फलो का डिसोडर अलग पढ़ाया हूँ फलो का डिजीज अलग पढ़ाया हूँ इसी तरह से होटी कल्चर के सभी कीट में अलग से पढ़ाऊंगा ठीक है? यहाँ आप केबल नाम सुन लो जैसे अभी इंगलिस में अभी ये सलाइड बनेंगे मीली बग एगा आपको ध्यान में रखना है आम का कीट में कौन याद रखना है बताओ? मीली बग और दूसरा कौन है? फ्रूट फ्लाए और तीसरा कौन है? होपर एक दो नाम और है यही वीविल लिखा हुआ है इसका नाम क्या है? वीविल तो यह important point है चार तो आपको ये कीट आपको ध्यान में रखना है अब पूछेगा आम का सबसे serious कीट कौन है? तो most serious कीट का नाम है होपर क्या है? होपर हला कि यह कहानी अब कल करूँ कल याद दिलाना कल अपने यहीं से सुरू करेंगे क्या करेंगे? कीट important कीट इसका image में लेकर आया हूँ बढ़या से एक तम आराम से चलेंगे तो एक बार image देखेंगे mango paste का देखो यह तो कल करेंगे mango paste तो कल करूँ खतम हो जाएंगे अपने आम उसके बाद हम सुरू करेंगे पपीता या केला अच्छा यह जो केला देख रहा है इसका उपर उपर का दो चार पॉइंट अगर केला को देख करके तुमें कुछ बताना रहे तो क्या बोल सकते हो बाई पांच लाइन बताओ केला को देख करके botanical name नहीं बताना है यह नहीं कि किसी पढ़ाना है तो इसका botanical name मुजापेरडेशिका होता है family मुशेसी होते हैं गुंसुत्रों के संख्यां 33 होते हैं डिपलॉइड होगा तो 22 होते हैं ऐसा ने बोलना चलो तो अपन पूरी कहानी समझते हैं फैमली क्या होगा मूसा, पेराडेसिका ये मूजेसी और ये उच्छे में लगते हैं तो इसका फल परकार क्या होगा पेरी, पीला रंग किसके कारण आएगा केरिका जैन्थेन के कारण किसके कारण है केरिका जैन्थेन अच्छा इसमें ये जो केला दिख रहा है इसको हम क्या बोलेंगे फिंगर, क्या बोलोगे और केला में ये जो आ रहे है उपर वाले भाग इसको बोलते angularity क्या बोलोगे और ये जो दिख रहा है इसको हम बंच बोलेंगे पूरी केला ये जो है इसको गुच्छा बोलेंगे क्या बोलेंगे तो ये सा point हमें जरूरत पढ़ने वाले है चलो आगे बढ़ता हूं next point ये क्या है बताओ एक finger कैसे लिखों ये सा black मैं लिख दूँ ये क्या है एक finger और ये वाले होते है angularity अब सुरू करते हैं कहानी को एक एक point की और इसे खुद से भी पढ़ ले ना Musa Pera Dishika ये इंगलिस वाले परिसान करते हैं सर हम लोग को लिखो चले एक दो point लिख देता हूं उसके बाद ये मुझे सी आप लिख लेना उत्पत्ति की बात करें origin की बात करें ये छोटा सा point है तो ये कहां है इंडिया और किसका किसका है पेल का उसके बाद acid lime 5-6 मिनट तो आपका ये basic point बनते हैं उसके बाद फालसा उसके बाद इंडियान blackberry जामून को क्या बोलोगे इंडियान blackberry यानि की जामून इन सब की उत्पत्ति कहां है भारत अगर और पूछा जाता सबजीयों में तो बेगन की उत्पत्ति कहां है भारत मैंने बोला था जो खाने उन्हें में जिनको टेस्ट नहीं आते है बेल को कौन खाते हैं बताओ काग जी निमू कुछ है फालसा कोई खाते है जामून भी कम यूज होते है लस्वा भारत की उत्पत्ति है कहा है लस्वा करूंदा की बात करू तो कहा है भारत की तो ये सब जिनका इंपोडेंस जादा नहीं है कटल की बात करू तो कहा है इंडिया की बात बेगन कोई ने खाते है करेला कोई ने खाते है इन सब के उतपत्य का ये हैं? भारत है ठीक है, ककडी की बात करो, फूट की बात करो इन सब को और कोई देना देना है ने सबजीयों से तो वो सब सब कहा हैं? इंडिया में अच्छी अच्छे जो सबजी थे, अच्छी अच्छे जो फल है जैसे अंगूर देखने मज़ा आते हैं केला की बात करूँ ये सब आये हैं बाहर से बाहर वालों ने लोगों ने दिखाया ये अंगूर है खाओगे तो हम भिखारियों जैसे मांग मांग के उसको खाए हैं बाद मैं चर्चा करूँगा अब हम बात करें क्रोमोजोम नंबर के किसकी बात करते हैं क्रोमोजोम नंबर तो ये कितना है बताओ इसकी चर्चा आप कर लेते हैं मैंने कल भी आपसे चर्चा किया था कि क्रोमोजोम संख्यां अगर आपसे बोला जाए पिलिख देता हूँ छोट क्रोमोजोम क्या है 2N बराबर 3X इक्वल 2 कितना है 33 तो X का मान कितना होगा दोस्ट X का मान होगा 11 जो केला डिपलॉइड होते हैं कैसा होगा बताओ डिपलॉइड डिपलॉइड का मतलब क्या बोलोगे तुई गुनित होते हैं जो डिपलॉइड होंगे उसमें क्रोमोजोम की संख्या 2N बराबर क्या बनेगा 2X ये N केबल पैरेंट्स को बताता है कि भाई कितने जनक है 2 तो इसमें क्रोमोजोम कितना होगा 2 into 11 एंसर कितना बनेगा 22 इसका वेराइटी पूछ लेगा तो वो कौन है लेडी फिंगर कौन से वेराइटी है जो डिपल वाइड है बताओ लेडी फिंगर ये important और जो खाने योग होते है जो केला को हम खाते है खाने योग जो केला होता है वो तो होते हैं ट्रिपल वाइड एडेबल बनाना कैसा होता है बताओ ये ट्रिपल वाइड होते हैं और ये बनाया गया है किस के द्वारा तो ये बनते हैं वेजिटेटिव पार्धेनो कारपी से डेबलब होते हैं किस से होते हैं वेजिटेटिव जिसको बोलते हैं बनस्पतिक अनिसेख फलन पढ़ा चुका हूँ जेनरल में बनस्पतिक अनिसे तो एक फलन, इसके दुआरा डेबलब किया गया है क्या? केला को. और जो diploid variety होते हैं ये wild होते हैं, जंगली होते हैं, यानि ये कहाँ पाया जाता है, जंगल में पाये जाते हैं, बंदर इसको आहार के रूप में ग्रहन करते हैं, diploid तो यह छोटा सा कहाने क्रोमोजोम की संख्या से आपको आना चाहिए गुनसुत्र की संख्या कितना होते हैं तो 33 अभी इसको सीडलेस बनाने के लिए केला को क्या बनाना है बताओ सीडलेस बीज रहित बनाने के लिए बीज रहित बनाने के लिए किसी केमकल का उपयोग करते तो वो रासायन मैंने बताया था क्या है 24D किसका उप्योग करते हैं यह सब लिखते जाना किसका उप्योग करेंगे 24D का उप्योग करते हैं किसके लिए केला को क्या बनाना है SIDLESS क्या बनाना है SIDLESS आप खुद notes बनाओगे तभी काम चलेगा ऐसे इंतजार में मत रह कि पीडी अप भेज देंगे सर अब भेजूंगा मैंने कहीं ने लग रहा है ने इसे कि बस सेवाओं में ही मैं लगा पीडी अगला जो important point है बताओ पुस्प करम जिसे हम क्या बोलते हैं inflorescence पुस्प करम बताया हूँ फूलो का करम तो केला में फूलो का करम ऐसा देखा होगा तो इसको हम क्या बोलते हैं पुस्प करम और मैंने बताया था जैसे जैसे यह हटते जाएंगे ना इसके उपर एक चादर लगे रहते हैं शुरू में देखोगे तो क्या लगा रहा हैगा चादर तो मैंने याद कराया था स्पैडिक्स किसका होगा जिसके ऊपर क्या दिखेगा आपको चादर यानि कभर जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखेगा ऐसा कि यार घिरा हुआ है जैसे भुट्टा मक्का देखेओ मक्का के उपर ये मान लिया जै मक्का है इसके उपर भी ये क्या लगा हुआ है चादर लगा हुआ है तो कहां कहां चादर दिखेगा आपको मेज में क्या दिखेगा बताओ चादर ये एक याद करने तरीका है कोकोनट में आपको दिखेगा चादर ऐसा केला में केला को भी ऐसे ऐसे हटाते हैं तो ऐसे आप समझ लेना बनाना ये कोई बुक में लिखा हुआ नहीं है और खजूर देट इन चार का इन फ्लोरोसेंस जो आप पढ़ोगे क्या होता है स्पैडिक्स और इंपोर्टेंट पूछते भी हैं कि बताओ इसमें इन फ्लोरोसेंस क्या होता है तो क्या होते हैं पुस पाये जाते हैं जिससे आपने कल बताया था ना कि गुरू जी आम में जो फ्लावर होते है ना अगर मेंगो में बात करों फूलो का तो वो कौन-कौन सा फूल आपने बताया था एक मेल होता है और दूसरा बाईसेक्स्वल इस से प्रशन पूछते हैं बार बार तीन फूल तो आपको याद ही रखना है दूसरा पूछ लेगा अगर केला की बात करें तो केला में पाया जाता है एक फिमेल पाये जाते हैं और दूसरा बाइसेक्सवल फ्लावर पाया जाएगा तो बताओ केला में कौन-कौन से पाये जाते हैं एक फिमेल और दूसरा कौन है बाइसेक ये लिख लेना कहीँ और अगर हम papaya की बात करें पी- अ- पी- अ- बाई- पाई- पाया तो इसमें polygamers पाई जाता है male भी पाया जाएगा female भी पाया जाएगा और bisexual भी पाया जाते हैं इसी लिए papita को हम polygamers कहते हैं क्या बोलोगे बताओ पोली गेमस, तो यह तीनों याद रखोगे, आम में कौन सा फूल पाए जाते हैं, तो मेल और बाइसेक्सवल पाए जाता है, केला में कौन पाए जाते हैं, तो केला में भीमेल और बाइसेक्सवल पाए जाएंगे, पपाया में कौन पाए जाता है, मेल, भीमेल और बाइसेक ठिक है तले आगे अब बताओ इसमें दो तीन पॉइंट और मुझे जूट गया ये जो अगर बनाना की हम बात करें केला की बात करते हैं बनाना तो इसमें परचूर मात्रा में उपर से चल जाएं फ्रूट टाइप की बात करें क्या क्या बात करेंगे बताओ बनाना का फ्रूट टाइप जिसे हम क्या बोलते हैं फल परकार तो फल परकार आप लिख लेना फल परकार जो केला का अगर पूछेगा तो आप क्या बोलोगे जो गुच्छे में लगते हैं उसका फल परकार क्या है दोस्त पेरी क्या है पेरी एकडम सिक्वेंस में है जो पहले पढ़ चुके है अब इसका हम बात करेंगे किसका प्रवर्धन का किसकी बात करोगे प्रवर्धन यानि की प्रोपागेशन का किसकी चर्चा करेंगे प्रोपागेशन की प्रवर्धन किसके द्वारा करते हैं तो आपने बताया था कि केला का जो नीचे वाले भाग होते हैं ना सर, जमीन के नीचे वाले भाग इसको तो हम बोलेंगे राई जोम, क्या बोलते हो बताओं राई जोम, राई जोम और उपर वाले जो भाग होते हैं केला का यह कहलाता है अवहासी तना कैसा तना है अवहासी तना जिसे हम कहते हैं pseudo stem क्या बोलोगे pseudo stem और इसी राय जोम से बिख्सित होता है सकर्स पढ़ा चुका हूँ सकर्स और इसी से बनेगा क्या sword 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 सकर्स तलवार के जैसा sword सकर्स अब इसमें अगर option रहता all तो क्या tick करते बताओ all करोगे ना ये ठीक और अगर रहता ऐसा तीनों अलग-अलग option रहता जैसे rhizome रहता सकर्स रहता ये करवाया हूँ और ये sword सकर्स रहता और ये कुछ और ले लो korm रहता तो हम क्या tick करेंगे sword सकर्स क्योंकि प्रवर्धन में क्या करना है एक plant से बहुत सारे plant बनाना है तो जो ज़्यादा जवान रहेगा उसको लेंगे हम और इसका बजन कितना होता है तो इसका बजन आपसे पूछ लेगा 500 से लेकर 750 ग्राम कितना 500 से लेकर 750 ग्राम यह basic point कुछ हुए जो हर लोग बताते हैं यहां तत तो हम सब पढ़े हुए हैं इसमें कोई नया चीज आज हम नहीं सीख रहे है कि भई यह कुछ नया यह तो पहले जेनरल में पढ़ा चुका हूँ नया क्या है देखो इसमें एक point है अब जो केला में आपको पूछेगा कि modern technique क्या है modern propagation technique क्या है केला में आधुनिक विधी बताओ प्रवर्धन की प्रवर्धन की आधुनिक विधी यह प्रस्ण अच्छा बनेगा कि आज कल आधुनिक विधी कौन अपनाते हैं पूरा लिखना मैं ठक जाता हूँ लिखते लिखते तो वो कौन है टिसू कल्चर आधुनिक विधी कौन है बताओ टिसू कल्चर तो यह important है टिसू कल्चर किस-किस में करते हैं अगर खेला की चर्चा हुआ तो दो important एक तो बनाना में आप ध्यान रखना कि टिसू कल्चर अपनाते हैं दूसरा कौन है स्ट्रावेरी क्या है स्ट्रावेरी यहां भी क्या अपनाते हैं टिसू कल्चर अब यह स्ट्रावेरी ऐसे लिखना है स्ट्रावेरी ठीक है इसमें क्या अपनाते हैं टिसू कल्चर आलू में भी करते हैं इस टिसू कल्चर के कारण केला में किसका प्रकोब कम हो रहा है केला में आप जानते हो पपीता केला में सबसे ज़्यादा आकर्मन होता है वाइरस का तो इसी टिसू कल्चर के कारण केला में वाइरस अटेक important प्रश्ण पूछेगा कि केला में किसका attack, वाइरस का attack क्या हो रहा है, कम, किसके कारण, टिशू कल्चर के कारण, और कौन सा भाग से जिसे हम बोलते हैं, मेरी same culture, कौन सा culture है बताओ, मेरी same culture, ये ध्यान दखना, जिसके कारण, वाइरस का आकर्मन क्या होता है, कम, तो कि सारी point आपको आने चाहिए, मेरी same केला की सबसे उपर वाले भाग, जिसमें क्या होता है, maximum cell division होते हैं, अगर ये केला है, इसके उपर वाली भाग हम बात करें, तो ये कौन सा भाग है, बताओ, मेरी same, मेरी same को हिंदी में कहते हैं, सिर्स भाग, केला का उपर वाले भाग है, सिर्स, और इसमें सबसे ज़्यादा होता है, कोशी का बिवाजन की छमता, किसमें होते हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं, सिर्स भीब जियोत्तक, क्या बोलते हो बताओ, सिर्स भीब जियोत्तक, कौन सा भाग है, आप लोग ना, क्लास में जो है, ये अभी देखते रो, य नोर्स आपको बनाना है यह नहीं सोचना कि सरसार में लिखे हुए है इसलिए मैंने लिखाना है ना पूरी जब PDF जाते है ना तो आप प्रोपर नोर्स बनाओ शुरू से उसी में घुसेड़ते मत जाओ जरीजगो जगह है छोटी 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 लिख रहे हैं ऐसे नहीं चले यह देखे तो यह क्या है मेरी है जिसे हम क्या बोलते हैं सिर्स विपजियो तक इसमें सबसे फास्ट क्या होता है सेल डिविजन जिसके कारण वाइरस का टैक क्या होगा कम यह important point है वाइरस का टैक कम अब देखो आगला point मैं बताता हूं क्या है एक सब्द और केला में सबसे अच्छा आज कल पर इंग्यानिक काम कर रहे हैं जिसका नाम है रेतुनिंग नाम सुना है रतून का नाम सुना है गण्ना में क्या होते हैं रतून आपको काटो फिर गण्ना यानि बारबर बुरह ही बुँआ यहीं करना पदेगा तो ये जो रतूनिंग बिधी है न ये कहां कहां अपनाते हैं देखो एक तो गन्ना में देखो कितना फाइदा होगा देश में एक तो गन्ना में अपनाते हैं दूसरा अगर अपने होटी कल्चर की बात करो तो सबजियों में एक यूज करते हैं जानते हो बैगन में किसमें यूज करते हैं बैगन में और इसका प्रस्ट भी आया हुआ है ARS में हिसार जामुनी किसकी वेराइटी है रतूनिंग वेराइटी है किसका है ब्रिंजल का अब ना आज कल बैग्यानिक सोच रहा है क्यों ना ये रतूनिंग की क्रिया केला में अपनाई जाए किसमें अपनाई जाए केला में देखो क्या थाइदा होगा क्योंकि केला को किसान को बिचारे को हर साल एक वर्स ये लगाएगा और केला को क्या करना पड़ता है यहां से पूरा काठना पड़ेगा हर साल इसको क्या करना पड़ता है बदलना पड़ेगा तो बैग्यानिक सोच रहा है क्योंने टिसू कल्चर के द्वारा ऐसा डेबलब किया जाए वेराइटी जिसमें कम से कम दो तीन वार क्या कर सकते हैं रेटोनिंग अपना सकते हैं कितनी वार बताओ तो से तीन बार यानि कि तीन बार आप केला को काट सकते हो एक बार केला का आपने सोइंग किया और कितनी वार हर्वेस्टिंग कर सकते हैं बताओ तीन बार इसकी क्या कर सकते हो कट आई तो ये बड़ा अच्छा होगा अब पूछा जाए ये किसके द्वारा डेबलब किया जा रहा है ये डेबलब किया जा रहा है किसके द्वारा टिसू कल्चर के बता दिया ये सारे पॉइंट बताओ टिसू कल्चर के कारण ही इसमें वाइरस काटाई क्या होगा कम टिसू कल्चर के द्वारा एक बार खेला ल और सबसे modern technique की अगर बात करें मेरे दोस्त तो कौन आया tissue culture कौन सा है tissue तो प्रवर्धन में इतना enough है खुब है इतना ठीक है तो chromozome होगे propagation होगे आपका अगला point जेंदल में हम क्या चलते रहते हैं बता दो origin की बात आपने कर दिया अब हम बात करेंगे फिर से वही कहाने पुस्प करम कर दिया inflorescence क्या हो गया spedics कैसा हो गया spedics इसमें fool कैसा पाया जाएगा female plus bisexual कैसा पाया जाएगा female plus bisexual ठीक है अब हम चर्चा करेंगे इसका climate का कहानी अब यहां से सुरू करेंगे कौन सी चर्चा ह है climate बोटनिकल ने मार तो कर लोगे न वो समझाने नहीं पागल उसमें सोचोगे टीचर कुछ करे बोटनिकल ने फैमली तुमें क्या करूंगा तेरा नाम अजे पालिवाल है तो है तो है तुम तोक के निवासी हो तो वहीं के रहोगे चेंज थोड़े हो जाओगे कितना व जलवायुक तो मैंने आपको बता दिया था कि केला कहां का है बताओ ट्रोपिकल क्लाइमेट का है कहां का है बताओ ट्रोपिकल क्लाइमेट यानि कि उस निजलवायुक है जो ट्रोपिकल का है अगर प्रशन आए क्या इसको सब ट्रोपिकल में लगा सकते हैं हाँ अरे उस नहीं चर्चा किया, आम लगा सकते हैं, पपीता लगा सकते हैं, लेकिन अगर अलग-अलग option रहे, कि केला, किस climate का है, ट्रोपिकल, सब्रोपिकल, टेम्परेट, एरिड, ऐसा रहे, तब क्या टिक करेंगे, ट्रोपिकल, लेकिन कई ऐसे प्रस्न पूछ लेते हैं, बड़े ए लगा सकते हैं, लगा सकते हैं ना, कहां लगा सकते हैं बताँ, सब्रोपिकल में, चलो ठीक है, अब ट्रोपिकल हो गी आता है, इसके लिए आपको मिर्दा कैसी चाहिए, तो मिर्दा में तो कोई चेंज करोगी ने, स्वाइल कैसा चाहिए, सैंडी लोंग चाहिए, अब इ केला को पानी ज़्यादा चाहिए तो इसकी pH आप इतना से यहां तक रख सकते हो 5.5 से लेकर कहां पे 6.5 के बीच यह pH रख सकते हो यह जो केला होते हैं इसमें chilling injury एक प्रस यह बढ़ा अच्छा आता है chilling injury केला में कितने degree पे होता है I N G U R Y chilling injury हिंदी में क्या बोलोगे ऐसा है chilling और freezing पढ़ा चुका हूँ कहां पढ़ायाँ गुरुजी disorder में chilling injury chilling छती chilling छती तो यह कितने degree पे होते हैं chilling मैंने बताया था 10 degree से कम लेकिन केला में chilling injury होंगे आपको 12 degree 10 से 12 degree से कम ता अपमान पे केला का लगभग प्रस आपको 10-12 वाले याद रखना है अगर आजाए केला का story आजाए कि केला में भंडारन कितने degree का करते हैं एक प्रशन याता है भंडारन तो मैंने याद करवाया था जो ट्रोपिकल होते हैं उसका भंडारन 8 से 12 degree और केला का exact मैंने याद कराया था कितने degree 13 degree तो यह 12-12 याद रखना यह दोनों प्रशन आते ह चिलिंग इंजरी किसमे होता है बताओ चिलिंग इंजरी किसमे होता है चिलिंग छती आप पूरा लिखना चिलिंग छती किसमे होता है ओप्सन ए लिख देता आम ओप्सन बी लिख देता केला ओप्सन सी लिखता पपीता ओप्सन डी लिखता आमला ओप्सन ए लिखता संत्रा ये सारे और option app लिख देता सभी तो क्या टिक करते बताओ सभी तई बात है ये मैं करवा चुका हूँ chilling injury सभी में होते हैं कौन-कौन सभी में sir फिर से बता दो एक बार तो वो जलवायू tropical हो या तो कैसा हो sub-tropical हो या तो वो फल कहां का हो एरिड का इन तीनों जलवायों में क्या देखने को मिलेगा chilling injury क्या देखने को मिलेगा अब इसी प्रस्न में आ जाए कि chilling injury सबसे ज़्यादा किसमे होंगे ये प्रस्ना सकते हैं तो इसनी में मैंने वो दात का खोंधर वाला उदारन दिया था याद है अरे आइस्क्रीम खाएंगे तो सबको सिलसिलाहट होगी हलकी हलकी सबको एक कपकपी लग रही है ठंड है ठंड है लेकिन सबसे ज़्यादा कापे काकन अरे बाप बहुत ठंड ये पपीता और इधर ध्यान दखना ये कौन है आमला ये आते हैं बोस्ट सेंसेटिव में सबसे ज़्यादा तो किस में है पपीता और आमला ये एक प्रस्ण आपके चिलिंग का बनते हैं हमेशा बनते हैं हर बार वही कौन सेप्ट आप लिखोगे तो ठीक है चले अब आगे अब यहां से कहानी को आगे बढ़ा दे अब एक प्रस्ण और बनता है देखो सारे प्रस्ण ही मैं लिख देता हूं ऐसे बोल बोल के कि एक और बनता है एक और यही कारण है और होटी कल्चर में सब चीज आपको इस नोट्स में ही मिलेंगे मैं खुद ही पढ़के आता हूं देखना पीछे वाले सलाइड में आज कम से कम पचीस पॉइंड और एड किया हूं कि ने भाई ये भी लिखा दे चलने दे बच्चे क्योंकि वो पीछे वाले सब पढ़ा है तो कुछ तो नया पढ़े अब तो पॉइंड बनेगा केला में कार्बो हाइडेड ये पढ़ा हुआ है आपका कार्बो हाइडेड होते हैं कितना परतिसद 26 परतिसद कितने होते हैं 26 और यही केला का तापमान पूछ लिया जाए तो होता है 26 परतिसद तीन 26 याद कराऊंगा ये एक ही बार तुम पूरा लिखोगे ये कार्बो हाइडेड एसा नहीं कि सलाइड तीन घंटे बाद तेरे मोगाल पे जाए ना तो तुम भूल जाओ ये क्या है रे कार्बो हाइडेड ये पूरा लिखना केला में कार्बो हाइडेड कितने परतिसद है 26 तापमान कितने optimum temperature कितना है केला का optimum temperature तापमान कितना है 26 और दूसरा important होते है world world share production share production यानि बिस्व में उत्पादन में share किसका भारत का चलो ऐसे लिख देता हूँ इंडिया का लिख देता हूँ यہا अब इसको ऐसे लिख दे भारत का बिस्व में उत्पादन share तो बड़ा अच्छा था है और अच्छा सके इसे लिखता है भारत का बिस्व में केला उत्पादन का share परतिशद क्या हो share का मतलब क्या होता है आरे मां दे जाए पूरा विश्व केला उत्पादन कर रहा है आपको पता हो आम केला इन दो में भारत विश्व में नंबर वन पे कितने पे हैं? नंबर वन पे तो पूरी विश्व में जितने केला होते हैं उसका भारत कितना परतिसद 26 परतिसद उत्पादन करता है कितना चजोड दिया ना 3.26 कौन कौन कार्बो हाइडर कितना 26 टेंपरेचर कितना 26 यह 25.7 होते हैं पर मैंने ब्रॉक्स ला दिया कहां 26 और भारत पूरे बिश्व में कितना परतिसद सेयर करता है 26 अब मैंने बोला था वर्ड में विश्व में वर्ड में किसमें अस आम और केला में किसका इंडिया भारत का पोजीशन कौन है फ़र्ष्ट कौन है फ़र्ष्ट चोटी चोटी यह सब प्रस्ण बनते हैं आम और केला का उत्पादन में पूरे विश्व में इंडिया क्या है फ़स्ट चलो भाई आगे अब यह फ़स्ट कर दिया तो आपसे यह भी पूछ लेगा कि एक यह भी बता दे नियार पहले तो विश्व में बता दिया भारत नंब लिडिंग अस्टेट किसमें बात किया गए प्रोडक्शन में आप इसको समझते हो लिडिंग अस्टेट का मतलब अरे इतना तो हिंदी वाले इंगलीस समझ जाओगे तुम्हें लगता है न मुझे कितने मुश्खिल काम होते है एक एक लाइन को हिंदी इंगलीस करना कौन है देको तमिल नाडो से दो प्रस्ण बहुत अच्छे बनते हैं अगर पूछा जाए कुल फल उत्पादन का सबसे ज़्यादा उत्पादता की बात करें प्रोडक्तिविटी की बात करें तो भी कहां जाता है तमिल नाडो सबसे ज़्यादा फल उत्पादन की अभी इस स पढ़ाऊंगा ना, डेटा कप पढ़ाऊंगा, सबसे लाष्ट में, जब डेटा अपन पढ़ेंगे तो फाल, सबजी, फूल, सब एक दिन, एक घंटम सब पढ़ा दूँगा यह अभी राने देना, तो इसका सही अंसर क्या जाएगा बताओ, तैमिल लाड़ो, पहिए होगे, जेनरल चर्चा, मिट्टी उट्टी तक अपने पहुच गया, अब इसके बाद फल परकार होगे, कुछ और जेनरल में टोपिक बचा हुआ है नारो भीया नहीं बचा हुआ है, तो मैं थोड़ा स्लाइट का मतलब क्या होता है, अब इसको आप ये मत लिखना, आप ऐसे लिख लेना, कल्प बरक्ष इतना तो समझोगे, ऐसा बरक्ष, जिसकी पूजा होती है, भगवान एकदम इस वर निकाल देना कहां पूजा करते हो, केला के पास कहां करते हैं, नारियल के पास कहां करते हैं, पीपल के पास और कहां, बरगद के पास और कहां, बेल के पास बेल पत्र, बेल के पास, भी तो पूजा होते हैं, इन तुलसी के पास, वहना रूवे इन सब को कहते हैं कल्प बरक्ष लिख लोगे, कितना पूरा लिखना पड़े इनको क्या बोलेंगे, कल्प ब्रक्ष यानि एक्जाम में देखो, ज्यारेप के प्रस्ण में ऐसा आया हुआ है Plant of Virtue Virtue का मतलब होता है, विश्वास का प्रतिक God का प्रतिक, तो वो कौन होता है, कल्प ब्रक्ष कौन सा ब्रक्ष कहलाता है, कल्प ब्रक्ष और इसमें प्रस्ण आने वाले कौन-कौन है, ये मैं आपको लिख देता हूँ एक तो नारियल पूछ लेगा, नारियल का देखा है न, पूजा बहुत होते है और दूसरा आपके एक्जाम में पूछा जाता है, केला जानतों ये केला प्रस्ण पूछा हुआ है, केला किस भगवान का प्रतीक है तो बिश्नु भगवान का, कौन सा है, बिश्नु, आप लोग अभी छोटे बिश्नु बाले स्टूडेंट्स हो, मैं जब सात्मी आठमी में था न, सेवन्त इट में तो बिरहस्पति वार की पूजा होती है, याद है, बिरहस्पति वार की कथा उसमें पीला पीला वस्त्र पहन के, बिश्नु भगवान की पूजा मैं पांच-छे साल किया हूँ उस समय, सात्मी, आठमी में, पूरा स्पूल में करता था, एक दम में पूरा बुक लाके पढ़ता था, व्रत, वो गोड़ा पे जा रहा है राज, आप तो भूल गे न, पंदर-भीश साल पूरानी कहानी, तो ये विश्नु भगवान की पूजा होते है, नारियल में कौन स मतलब समझ जाओगे अब, कौन सा ब्रक्स है, कल्प ब्रक्स, कल्प ब्रक्स का मतलब, ऐसा ब्रक्स जिनकी क्या होती है, पूजा होती है, स्वर्ग का पेड, विश्नु ठीक है, इधर भी पढ़ देता हूं, कोई-कोई ना, इधर से भी बच्ची अच्छे जवाब दे दे है, अंबाला, बेल, केला, ठीक है, खेजडी, खेजडी के, यह तो है प्रक्स है, पूजा भी होते हैं इसके, हाँ होते हैं, सूरज पोल पे यहां एक लगा हूँ है, उसमें औरत-औरत को देखा हूं, धागा हूँआ बान के जाते हैं, बच्चे को कुछ बिमारी होते हैं यहां पेड़, जो बाला जी का मंदिर है न, वहां एक पेड़ है, याद आ गया, तो खेजडी भी कैसा आएगा, कल्प ब्रक्ष में, ठीक है, अब इसमें आ सकता है, ऐसा कि कौन सा कल्प ब्रक्ष ताकतवर है, ताकतवर का मतलब, जिनके सामने ऐसे मांग लेना पूरा हो जाए, तो यह अजीब अजीब चीज है, चलो अब, प्लांटेन मिन्स क्या होता है, कल्प का मतलब तो समझ गया, कल्प पत्रू का मतलब समझ गया, यह लिखा हुआ है, ऐसा बनाना, जिसको पका के खाते हैं, कुकिंग बनाना, तो यह अपने काम का है न, अब बनाना यह सब कहां यूज करते हैं, केला की पत्ती, अरे देखे हो केला पत्ती, केला पत्ती, कुछ पॉइंट में लिख के लाए ताकि भूल न जाओ, consider as biological plate, जैबिक plate, जैबिक plate, वा, विल्कुल, जैबिक plate के रूप में, किस व्रक्स का पत्ती उप्योग करते हैं, केला, और यह करते हैं, साउथ इंडिया में, कहां करते हैं, भोज भंडारा जब करते हैं, यह तो हमारे तरब भी खुब होते हैं, लेकिन यह साउथ इंडिया में famous है, कौन, केला की पत्ती, इसको काट देंगे, इसी पर खाना देते हैं, कितने मूभी में भी आपने देखा होगा, तो biological plate, यह सब important, chilling injury, कितने degree, यह तो करवा दिया, अब banana is the most consumed fruit crop in India, इसको समझो, कहा जा रहा है कि कौन ऐसा फल है, जिसको सबसे ज़्यादा भारत में खाया जाता है, लिखना आप, सबसे ज़्यादा किस फल को खाते हैं, अच्छा कौन सा फल इंडिया में सबसे ज़्यादा हो सबसे ज़्यादा अगर उत्पादन बोला जाए, तो भी किसका है, उत्पादन production की बात करें, तो first rank इसका है, केला का, और second rank किसका है, उत्पादन में, आम का, और third rank है, citrus का, निम्बु वर्गिये का है, और area की अगर हम चर्चा करें छेतर का, तो सबसे ज़्यादा किसका ह मैंगो का उसके बाद किसका है बताओ एरिया में उसके बाद है निम्बू का और उसके बाद किसका है ये डेटा पुराना है लगता है मेरे हिसाब से केला है उसके बाद निम्बू ये डेटा हर साल ना एरिया चेंज होते रहते हैं मैं पढ़के कुछ और आता हूं साल भर में पता लग जाए तो बदल गया है बहुत दिक्कत है एक टीचर को यहां लिखना एक गलत लिख दो गया एक छोटी सी किलिप कटा गया है देख आरे रामसर गलत पड़ा रहे थे बहुत टेंसन होते हैं चलो यह यह देटा ऐसे क्या अब ही आया उसको बता देता हूं थाय कैलोरीफिक वैल्यू यह लिखो कैलोरीफिक वैल्यू फुरूट यह क्या होता है कौन ऐसा फल है जिसमें सबसे जादा कैलोरी वैल्यू मulने पाया जाता है कैलोरी का मतलबonge 100 ग्राम आप सेव खाओं 100 ग्राम केला खाओ, 100 ग्राम आम खालो और 100 ग्राम पपीता खालो सबसे ज़्यादा उरजा किसमें मिलेगा बनाना में तो इससे समझ जाओगे, सबसे ज़्यादा कैलोरिफिक वैल्यू कौन है, तो वो है केला अब भी पिछले साल ही आया हुआ प्रश्ण है, केला अब इसमें पाया जाता है लगभग 60 से 135 माइक्रो ग्राम के आसपास किलो जूल के आसपास इनर्जी लेकिन आपको ये केबल याद रखना है सबसे ज़्यादा कैलोरिफिक वैल्यू किसका है केला का किसका है केला का तो ये पॉइंट हो गया discussion केला ट्रिपलोइड बीज रहीत होता है केला आननास अंजीर सब किसके द्वारा डेबलब किया गया है बता दिया हूँ ये सब डेबलब किया गया है वेजीटेटीव इसके द्वारा वेजीटेटीव पार्थेनो कार्पी के द्वारा किसके द्वारा विक्सित किया गया है वेजीटेटीव पार्थेनो कार्पी के द्वारा कहां पढ़ाया हूँ पार्थेनो कार्पी में यहां पे हम बात नहीं करेंगे इसका next point है फ्रूट टाइप बता दिया हूँ इसका कि fruit type क्या होगा सरस विश्व में सरवादिक कहा है इंडिया भारत में सरवादिक कहा है तमिलाडो ये चर्चा कर चुका हूँ next अब केला में potas परचूर मात्रा में पाये जाता है start लगा लेना rich source of potas rich source of potas परचूर मात्रा में potas पाये जाती है केला की बुवाई के लिए उप्युक्त बिधी कौन है trench trench stowing method अगर बात करें तो वो कौन सा है trench ठीक है नाला बिधी चले आगया देखना बीच में क्या है इसमें ये इसके बीच में ये तो हित्ता मैंने देखा नहीं देखने से तो अमरूद लग रहे है ये वाले inter cropping के रूप में चले आगया ये क्या है उचित आप मान कितना पढ़ा चुका हूँ 26.5 सरकरा की मातरा बता चुका हूँ कार्बो हाइडर्ट कितनी होनी चाहिए सुगर परतिसद लिख लो इसको कार्बो हाइडर्ट से अच्छा सुगर परसेंटेज 26 से 27 केले को बीज रहित करने के लिए लिख दियाओ सिटलेस बनाने के लिए किसका उप्योग करोगे 24D का कितना PPM अश्टार लगा लो 25 PPM सिटलेस बनाने के लिए सिटलेस इसमें बीज एबॉर्ट सीड है मरा हुआ बीज है इसको आप लगा दोगे ना ये सब बीज को तो इससे प्रोपागेशन नहीं होगे प्रवर्धन नहीं होगा मरा होगा तो ये इसके सिटलेस बनाने के लिए किसका उप्योग करोगे 24D का अब हम पात करते हैं इसका बंच ये है बंच इस गुच्छा को बढ़ाने ये तो गुच्छा छोटा-छोटा है पागल ये चिनिया केला है प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् इस पे आप स्टार लगा लें important operation बात कर रहे हैं किसका केला का सबसे पहला हम पढ़ेंगे जिसका नाम है denabling denabling का मतलब होता है नर्भाग को क्या कर देना है हटाना है जैसे आपको ये image कहां पे देखने को मिला होगा इसमें तो नहीं है यहां से समझा देता हूँ यह यह कौन सा पार्ट है यह है नर्भाग क्या है यह male पार्ट है तो यह male पार्ट है female पार्ट तो इधर दिख रहा है female फूल तो इधर दिख रहा है तो यह कौन सा भाग है बताओ male और यह कौन सा भाग है female, female वाले पार्ट से क्या बन रहा है बताओ केला बन रहा है, क्योंकि female पार्ट से fruit का production होगा ये तो इधर से बन रहा है अब इसमें होता क्या है nutrients देखो, ये केला का पेड ऐसे है और इसमें बंच लगा हुआ, नर कहां है आगे तो अगर कोई nutrients आएगा पोसकता तो आएंगे इस पेड में तो उसको कहां से कहां गती करना पड़ेगा, बताओ, उसको बेचारे को move करना पड़ेगा यहां ये केला केला से यहां आना पड़ेगा यहां उच्छे लगे हुए हैं female वाले पार्ट लगा हुआ है और यह बड़कासा यहां क्या है नर यहां से पोसकता तो यह जा रहे हैं यह पहले मादा के पास गया उसके बाद किसके पास आ रहा है नर के पास यह नर यहां से खाकता रहे हैं पहले मैं खाऊंगा उसके बाद तेरे को मिलना चाहिए ये नारी बिचारी परिसान हो जाती है ये बोलती है यार हमें तो केले को बढ़ा करना है केला का मतलब भल बढ़ा होंगे तभी मार्केट में कीमत क्या मिलेंगे अच्छा मिलेंगे और ये बार बार यहां से नर्णा परिसान करता है बोलता है ने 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 पहले पोसत तो इधर ले आओ न्यूट्रियंट्स इधर ले आओ मुझे बड़ा होना है तो नारी बोलते है गड़े अब तेरे को बड़ा होने से क्या मतलब तेरी सेवाएं समाप्त हो गए है पोली नेशन की किरिया हो गए है इसकी सेवाएं क्या होगे समाव परागन के बाद इसकी क्रिया क्या है बैग्यानिक के पास जाके सिकायत की मादा बैग्यानिक सा है कुछ करो बोले क्या हुआ ये नर न बेरोजगार परहसान करके रखा है आते ही बोलता है जितना खाना है उसका 60% हमें दे दो बताओ हम इतने बच्चे को कहां से खिलाएंगे पुला है परिसान कर रहा है नर ऐसा कर इसको काट ही डालता हूँ हटाओ तो D का मतलब क्या होता है हटाना और नेवलिंग का मतलब होता है नर भाग नर भाग को ही आप काट दो तो इससे दो फाइदा एक तो बारबार इसको परिसान नहीं करेंगे मादा को चैन से अपनी पूरी केला को बढ़ाएगी बड़े बड़े करेंगी यहां पे तो यह सारे केला होगा बढ़ा क्योंकि नूट्रियंस कहां नहीं आएगा इस हाथ पे दूसरा यह नर कहां गिर गया नीचे और इसकी बजन है एक से डेड़ केजी कितनी है एक से डेड़ केजी और इसको उपयोग कर लेगा बेजी टेबल्स के रूप सबजी के रूप में बीच देगा पंदरा रुपय, बीस रुपय, बीस रुपय सारे पेड से काट करके यह पंदरा रुपय मंडी में बीच पिक जाएगा पंदरा रुपय, बीस रुपय है तो दो फाइदा हो गया नूट्रियंट्स का बचत हो गया किसानों को फाइदा हो गया इसे हम क्या कहते हैं क्या बोलोगे बताओ बताओ डीनेवलिंग किस में करते हैं केले में किस लिए करते हो नर भाग को हटाने के लिए कब नर को हटाओ पहले हटा देंगे अब हटा सकते हैं यह तो पहले का लिखा हुआ बुक से अब नर की तो कोई खीमत ही नहीं एक केला में हकीकत ना तो बोली नेशन होता है क्योंकि अब केला कैसे हो पार्थेनो कारपी आ निसेट फला है पिना निसेट निसेट करवाना ही नहीं तो ये तो फालतू नर बढ़ते हैं आप ऐसा सोच लो आज 90 परतीसत प्लांट ऐसे होगे फलका और सबजी का जिसमें बेचारे नर कोना उत्पन होने से पहले कुचल दिया जाता है बार दिया जाता है बताऊंगा मेल अस्टरलिटी एक ऐसा आता है रसायन जो पहले ही छिड़त देंगे छोटा वाला जो लिंग था नर का वो भी जलके मर जाता है बोलता है अभी बढ़ा भी नहीं होने दिया मार दिया पस्तेवाएं उसको बोलते है मेल अस्टराईल क्यों मारा जाता है बताऊंगा इसलिए मारा जाता है कि ये जो नर्ञ है ये जैसे जैसे पड़ा होगा उपद्रब मचाएगा उपद्रब मचाएगा का मतलब साम तो रहेगा ने कभी Dartmouth गरिन उस फूल पे भेग देगा कभी हवा के दौरा उस फूल पे चला जाएगा और फूल पे पICEOVER गरिन जाएगा क्योंकि उसकी demand क्या होगी कम seedless बनाना है और seedless के लिए मारना है किसको नर को मारने के लिए आज कल malic hydrogide का बहुत उप्योग करते हैं इसको हमने बोला था male हत्यारा याद कराया था ना image का पूरा नाम malic hydrogide नहीं क्या करोगे male का हत्यारा नर हत्यारा कौन है image तो हर जगा आब हार्मोन का उप्योग हो रहे हैं नर को विचारे को अस्त बेस्त कर दिया गया है ये सारे अच्छे topic ना पढ़ाऊंगा breeding में breeding आप लोग को कोई मतलब है ने लेकिन जो होटी पढ़ा रहा हो नो इसका कम से कम पांच गुन अच्छा तो breeding ज़रूर पढ़ेंगा अपन तीन साल में breeding से तयारे किया हूँ जी आरे फिर होटी में गया तो दीन ने अपने समझ लिया दी का मतलब हटाना किसको हटाना नर भाग को हटाना मनिसा सो रही हो ना आगे ही आगे ऐसे सोते रहो ड्राइवर जब कोई गाड़ी चलाता है और वहाँ तीन आदमें देखो ऐसे अगर सोते रहे हाँ तो ड्राइवर कान पर मारेगा हाँ मारते ना रुख है इसे एक मनिसा कब बलो मार क्या हूँ तो तू क्या कंड़क्टर है रहे हैं मैं ड्राइवर हो तो तू कंड़क्टर है रहे हैं वो खलासी होते हैं ना खलासी सुरेजबोल सुरेजबोल आ गया बटे पर आ गया ठीकट चले आप चले इसको खतम करते हैं पन्ना तो यह क्या है बताओं फिमेल पार्ट को इसको आराम से डी नेवलिंग का मतलब आपने क्या समझ जा नर पार्ट को क्या करना है हटाना है किसकी अवस्था को खतम होने पे तो फिमेल फिमेल अवस्था फिमेल स्टेज क्या हो जाए इंड हो जाए उसके समाप्त होने पे न तो फर्स्ट ओप्रेशन आप करोगे, दूसरा कौन है, दी सकरिक, दी का मतलब क्या होता है, हटाना, किसको हटाना, सकर्ष को, ये सकर्ष कहां बनेंगे गुरू जी, तो सकर्ष देखो, यहां ये डो सकर्ष दिख रहे हैं, हलाकि इमेज आपको प्रूपर नहीं दिख रहा ह होगा, पर अच्छा इमेज इसमें ने आया, यहां आया है, ये देखो, ये सकर्ष है, ये ऐसा तो देखा होगा ना गाउ में, तो इसको हम क्या बोलते हैं, सकर्ष, ये थोड़ा सा इमेज यहां गडबड उल्टा गया, कोई नहीं समझा लेता हूँ, तो सकर्ष का मतलब बहुत सारे सकर्स आजाए, आपको पता होगा, कि ये जो पार्ट है, ये केला का, इसके ये जश्ट नीचे वाले भाग, क्या कहलाएगा, राइजोम, क्या कहलाएगा, और राइजोम से ही बिक्सित एकजाम में पूछा जाए, तो बिक्सित क्या होते है, सकर्स, क्या बिक्सि यह क्या है सकर्ष अब इसको जाके दूसरे खेत में लगा उगे तो यह बच्चा है इस बच्चे के बोल दो जाओ उनकि नया प्लांट बना लूगा तो औरीजनल सकर्ष होते हैं उसकी डे कितनी होनी चाहिए 40 डे कम से कब एक महीना तो उसको रहने दो एक महीना 35 दिन ठीक है 40 दिन ठीक है तो ये एपरोक्स होते हैं किसकी आयू बता रहा हूँ sword suckers की किसकी आयू sword suckers अब तब तक इसकी बजन जो हो जाएगा ना वो कितना हो जाएगा 500 से लेकर कहां तक हो जाएगा 750 इसी लिए ज़्यादा तर commercial विथर कौन उप्योग करते हैं अच्छा अब बहुत सारे सकर्स आ जाए एक दो ऐसे से खूब सारे आठ नो सकर्स आ जाए इन सकर्स को हटाना है क्या कहलाएगा 10 सकरे क्यों हटाते हैं इस सकर्स को ताकि healthy sword सकर बन जाएगा अब एक ही घर में 9 लोग है कि हम भी पेड बनाओंगा तो सारे मरे मरे हो जाएगे एक घर में 50 बच्चा हो तो सब को पोसक तक्त्त मिलेंगे निउट्रेंट्स मिलेगा नहीं मिलेगा तो 57 को हटा तो औरंजेव ने यही काम किया सो भाई था बुलहत 99 को हटा दे मैं अकेला राज करूँगा तो यह होते हैं निउट्रेंट्स खाने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है पोसक तक्त्त्त की ही लड़ाई है पूरी जगा चलो यह हो गया आपको d-sakring समझ लिये हैं अब अगला है metaking कौन सा भाग है क्या होता है नर्भाग को हटाना d-sakring क्या होता है suckers को हटाना तो suckers को हटा दिया अगला हम बात करेंगे जिसका नाम है metaking metaking actual में होता क्या है देखो यह जो pseudo stem है आप हासितना है काट दो, अब इसको काट दिया, पूरी तरह से काट दोगे, तो condition कैसा बनेगा? कुछ इस तरह से बन जाएंगे, condition लो भाई, ऐसा बन गया, अब पोसक था तो ये पढ़ाया हूँ important operation में, उपर नहीं जाएगा, नीचे आजाएंगे, नीचे आएगा, तो यहाँ क्या बनने लगेगा? suckers, यह क्या बनने लगेंगे? suckers, और यह suckers अगले साल किस के लिए काम आजाएगा? बताओ propagation के लिए, किस के लिए काम आएगा? propagation, तो यह काट देंगे तो अब suckers, इसी कारण किसानों को बहुत ज़्यादा समस्या होती थी कि भाई, इस पेड़ को हर साल काटना है, फिर यहाँ से हटाओ फिर वहाँ पे नया सकर्च डालो तो बहुत मुश्किल टास्क हो जाते थे अब बैग्यानिक ने सोचा रतून क्रॉप लाने, कौन सा लाने? रतून, और रतून से क्या होगा? एक साल लगा देंगे, तीन साल के लाते रहेंगे तो वो किसके द्वारा संबब हो सकता है? टिशू कल्चर के द्वारा, किसके द्वारा? टिशू, तो इसी लिए उसको कहा जाता है मॉडर्न टेक्निक, किसको कहते हैं? टिशू कल्चर, तो में टॉकिंग क्या होता है? जमील से 40-60 cm उचाई पे क्या कर देंगे? काट देंगे, काटने के बाद वो निट्रियंट्स कहा हैगा? नीचे, और उससे ज़्यादा से ज़्यादा क्या बनेंगे? सकर्स, और इस सकर्स का उप्योग हम क्या कर लेंगे? प्रोपोगेशन, प्रवर्थन में, ठीक है? तो तीन पर लिया, तो ये कटा हुआ दिख गया, प्रोपिंग का मतलब होता है सहारा देना, ये तो छोटा बंच है, इससे भी बड़ा बंच होते हैं, उसको पास उस लगा करके कि केला को लेते हुए स्री राम की जै, नीचे गिर न जाए, तो उसको क्या देना है? सहारा देना है, जै स्री राम, जो जो बड़े बड़े चीज होते हैं उसको सहारा दोने, तो वो गिर जाएंगे, ध्यान दखना, तो बढ़े केला को आपको क्या देना है सहारा चले आगे प्रवर्धन करवा दिया हूँ सोड सकर्स बजन कितना पान सो से साथ सो पच्चास जयामिती की बात करें इसकी जयामिती कितना रखेंगे तो एक्च्वल जयामिती रखते हैं अब बढ़ती हुई जनसंख्या को देखते हुए ICR बोदा की नए भाई तीन इंटू तीन ने रखेंगे कितना रखेंगे दो इंटू दो मीटर अस्पायर रखेंगे जबकि राजस्थान वाले अभी भी कितना मान रहे हैं 3 इंटू 3 आपके बुक में कितना दिया हुआ है 3 इंटू 3 लेकिन अब हम कितना मानेंगे 2 इंटू 2 परतमान में हाइट इंसिटी प्लांटिंग की बात करें तो उसमें दूरी कितना रखते हैं 1.25 इंटू 1.25 जानते हो, high density जो planting होती है, उसमें ये केला बना दिया, sorry, गोल-गोल बन गया ये, केला बना दो, ये केला, बहुत सारे केला ना आपस में ऐसे टच हो जाएंगे, टच होंगे, तो क्या टच हो रहा है, केला के ये वाले भाग क्या कहलाएगा, फिंगर, क्या कहलाएगा, तो फिंगर आपस में क्या होते रहेंगे, टच, इधर का भी केला का ये वाले भाग क्या हो जाएगे, टच, तो ये काला हो जाएगा, इसका आगे का भाग क्या हो जाएगा, काला, इसको बोलते हैं, फिंगर टिप, यानि कौन सा भाग काला हो रहा है, टिप, किसका काला हो रह सगन बुवाई में यानि कि जब high density planting करते हैं तो एक बीमारी होता है उसका नाम क्या है finger tip कौन सा बीमारी है बताओ finger tip finger tip पूछेगा किस में होते हैं finger tip होते हैं high density planting में और कौन सा crop में होता है बताओ तो ये होते हैं केला में चलो अब हम बात करेंगे इसकी important किस के बारे बात करेंगे important किस बहुत important है इसकी चर्चा हम कर लेते हैं आज करो किस करें दो चलो कर देता हूं first नाम है इसका जिससे कहते हैं dwarf cavendis क्या नाम है बताओ dwarf cavendis dwarf cavendis जो है इसी का दूसरा नाम ये पूछ लेगा वसराई ये इसे लिख लेना द्वार्फ केवेंडिस का है नाम क्या है वसराई तो ये इम्पोटेंट है अब ये वसराई जो है ये अधिक उत्पादन देते हैं यानि वसराई हाई प्रोडक्शन वाले वेराइटी है तो यह आप first important श्टार लगा लेना द्वार्प के वेंडेस इसका ना genome, genotype यह सब छोड़ देना तेरे काम की ने नेंदरन chips बनाने के लिए यह important है chips making कौन है बताओ नेंदरन, यह robusta अलग है robusta यह अलग variety है hill बनाना बहुत important ज्यादा variety पे आप confuse मत होना कम ही याद रखना jelly बनाने के लिए jelly formation के लिए important variety कौन है hill बनाना hill hill बनाना बार बार बूछेगा winter बनाना किसकी variety winter बनाना यहीं लिखना winter बनाना यह save की variety है apple की apple की कौन सी variety बता winter बनाना इम्पोटेंट monthan m-o-n-t-h-a-n monthan यह important अमरत सागर अमरत सागर ठीक है cable मेंदरन इम्पोटेंट hill बनाना इम्पोटेंट जो जो आते हैं वसराई important है dwarf kevendis यह बहुत important variety है इंडिया में बहुत ज़्यादा एरिया में लगाए जाते हैं lady finger star लगा दो lady finger कैसी variety है diploid variety है 2n equal to 2x equal to 20 diploid variety है राजापूरी cold resistant cold resistant यानि ठंड के परति परतिरोध बराइटी clue tepard यह क्या है natural hybrid variety है hybrid variety इसका ज़्यादा variety आप ध्यान मत रखना राजापूरी यह तो ऐसे तो किस में बहुत सारे है gold finger यह भी पूछ लेते हैं चमपा है हरी हाल है poo one की बात करें तो poo one एक ध्यान में रख लेना poo one पनामा बिल्ट रसिस्टेंट वेराइटी पनामा बिल्ट रसिस्टेंट अब देखो हमारे तरफ से आप क्या याद रखोगे पांच गराइटी कर लेना जादा नहीं कौन कौन एक तो पास से पूवन पूवन और पास से पनामा ठीक है एक तो ये वेराइटी इंपोटेंट है दूसरा इसमें एक गोल्ड फिंगर याद रखना कौन है बताओ गोल्ड फिंगर एक तो ये पॉइंट तो hybrid variety में gold finger याद हो गया अब इधार आजाए तो chips बनाने वा एक lady finger तो तीन variety lady finger, gold finger और उसके बाद एक और मैंने याद करवाया था फूबन, ठीक है next, इसमें lady finger राजा पूरी ये रहने देना नेंदरन, चोठे variety जो है नेंदरन, हिल बनाना पांच और एक वस्त राई, छे variety आपस्टार लगाना ज्यादा तो ऐसे तो variety, 50-50 variety है कितना याद रखोगे, वो हमें उतना नहीं करना है चलें ये हरी छाल होगा, हरी हाल नहीं होगा हरा होता है ना छाल ये typing mistake है, इसको change करना हरी छाल उपर का जो screen होते हैं, हरी होती है ना हरी छाल चलें, उपज की बात करें, 30-50 ton प्रती हेक्टियर 32-50 ton प्रती हेक्टियर अब मैं फटा-फट करूँ, जो मैं आपको बता चुका हूँ, storage की बात करें तो storage आपको करवा चुका हूँ केला में, storage की बात करें तो ये आपका भंडारन 12-15 degree Celsius एक्जेक्ट प्रस्ण पूछे तो 13 degree Celsius और कभी भी भंडारन करते हैं जिसको आप बोलते हो Humidity Relative Humidity की बात करें Relative Humidity की बात करें जिसको आप RH बोलते हैं तो फलो में भंडारन के लिए RH Relative Humidity कितना होना चाहिए 85-90 ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है 85-90 कितना है 85-90 RH पूछेगा फलो की भंडारन के लिए RH का मान कितना होना चाहिए Relative Humidity क्या होते हैं बातावरन एक तो माना गया मान लग सूखी बातावरन तो उसको हम सापेक्स मान ले आरे भाई किसी को मेजर करते हो तो किसीने किसी के सापेक्स करते हो उसके सापेक्स वो अच्छा है पढ़ने में उसके सापेक्स वो कमजोर है पढ़ने में तो ऐसा है Relative होते हैं कि उसके सापेक्स कितनी नमी की मात्रा है जैसे पारिस में क्या होते हैं नमी की मात्रा ज़ादा होते हैं तो किसी भी फलों को भंटारण इसलिए रेफ्रिजिलेटर में करते हैं रेफ्रिजिलेटर में नमी क्या है जाता नमी क्या है जादा तो बातावरण में नमी जादा होंगे तो वो फल जादा दिर तक दुरक्षित रहेंगे या सड़ेंगे कम अब हम बात करें तरफ से आपको डिजीज पढ़ा चुका हूं, अलग से आपको डिजीज पढ़ा चुका हूं, फृूट डिजीज डिज़ीज डिचूर्डर, लेकिन यहां पे एक जल्दी-जल्दी डिजीज करेंगे, केला में सबसे पहले आपने देखा था पनामा स्पोरम से और यह कैसा है स्वाइल बॉन डिजीज है और एसिडिक स्वाइल में जादा होते हैं रसिस्टेंट वेराइटी कौन है पूबन और एम्यून कौन है बसराई अभी अपने नाम सुना और इसका नियंतरन के लिए हम डाले थे क्या लाइम चूना चूना का उपयोग और कहां करते हैं तो एसिड लाइम में कहां करते हैं एसिड लाइम में यानि नीमू बरगिये में ग्रेनूलेशन हो जाता है वहां पे भी हम किसका उपयोग करते हैं चूना का उपयोग एक जगा और करते हैं बताना कहां पे करते हैं अम लिए मिर्दा का सुधारक में कहां उप्योग करते हैं आम लिए मिर्दा सुधारक में तो लाइम का उप्योग करते हैं देखो एक प्रस्ण और अभी में पढ़ रहा था important हमने आपको एक दिन प्रस्ण बताया था कि लाइम जो होते हैं कागजी निम्बू होता है वो इंडिकेटर है किसका कौन सा बिमारी का केंकर का पहाया था ना अब केंकर ओप्शन ही नहीं था केंकर ओप्शन एरो का एकजाम कल की बात बता रहा हूँ कल यह पर्चू हुए थे ना एकजाम उसमें केंकर ओप्शन ही नहीं था ओप्सन था टिष्टेजा था एक जो स्टोरस था एक जो कॉटिस था उसके बाद गमोसिस था एक और नाम कोई था तो क्या आता है टिष्टेजा कौन सा जाता है टिष्टेजा वायरस टिष्टेजा को हम बोलते हैं सिट्रस डिकलाइन के नाम से जानते हैं तो ये भी वाइरस बहुत घातक है, चलो इसको करवा दूँगा, तो ये हो गया कबग, अगला जो है पनामा बिल्ट, पनामा बिल्ट किसके कारा है, किसके द्वारा होता है बताओ, तो ये होते हैं कबग के द्वारा गुरु जी, और कबग का नाम क्या था, फ्यूजेरियम Opsious Forum है, कौन से मिट्टी में ज़्यादा होगा Acidic Swirl में ज़्यादा होगा जिसका उपचार के लिए हम क्या करेंगे, चूना यह कैसे ही दिवीजत में अगर Teacher पढ़ देता है न तो लगता है नहीं भाई, करवाया है और इसका उपचार हम क्या करेंगे और यह होता है किससे वाईरस से और वाईरस को ले जाने वाला कौन है Aphid, Aphid का नाम क्या है Pentalonia Negronervosa यह जो बिमारी है सबसे पहले Kerala में देखा गया था Kerala में एक जगा है जिसका नाम है Pheji क्या नाम है Pheji अगर पूचा जाएगे सबसे पहले ये विमारी कहा उपजर्ब किया गया था फीजी फीजी कहा है बताओ केरला में जैसे रास्थान में एक जगा का नाम है उदेपूर रास्थान में एक जगा का नाम है बिकाने रास्थान में एक जगा का नाम है भरतपूर राहस्थान में एक जगा का नाम है हाइटेक क्लासेश सेवासरम दूरे नगर तो यह राहस्थान में एक जगा का नाम है वैसा ही केरल बहुत बड़ा है तो केरल में यह सब छोटा करून नर्विया क्यों यह बड़े में क्या दिक्कत है तिखने रहा है ठीक है तो यह बहुत हो गया Pentalonia Negro Nervosa सबसे पहले इसे केरला में देखा गया खतरनाक विमारी है किसका North India को और आपको रोकना पड़ेगा किसको कीटो को, किसको रोकना पड़ेगा कीटो को, कीटो को रोकने के लिए आपको कीट नासी दलना पड़ेगा अगला है ब्रेक्स मोजाइक ब्रेक्स मोजाइक की बात करें तो विशानू के दुवारा होता है और इसका वाहत कौन है बताओ एफिड अगला ये ब्रेक्स मोजाइक का इमेज आप देख रहे होंगे ये breaks मोजाइक है कोकन की बात करें तो ये भी किसे होता है वाईरस से और इसको ले जाने वाला कॉन है ए फ्लिट मोको की बात करें तो ऐसा-एसा केला सड जाता है ये जिवानु से होते हैं जिवानु का नाम क्या है सुडो मोनास सोलनी सेरम तो यह होते हैं बैक्टेरिया के द्वारा सीगा टोका लीफ फस्पोर्ट्स की बात करें तो यह भी किसे होता है कवक से और इसका क्लोन लिखा हुआ ABBA जो होते है रसिस्टेंट क्लोन है और ससप्टेवल जो है AAA खgoing कि प्लाड बिके कि बहुत सारे बिपश्फवाट्स प्लाड बिडिंग की बहुत सब्सक्राइबगा अलगरने की होती है यह सब बड़ाँ समझ प लोगो क्लोन क्या होते है जीनो-टाइप क्या होते है अभी आफके λिए यह है वहां का बंच इस एक बंच का बजनन लगभख 35 से 50 kg के बीच भी होते हैं तो सोचो एक केला में अगर एक केला में दो बंच लग जाए मैं एक केला हूँ और एक बंच इधर 50 kg का इधर 50 kg का तो बैलेंस रहूँगा लेकिन एक तरफ अगर 50 kg इधर अधर कुछ नहीं त यह बास को यह तेन आदमी अशे लगे रहे गाए कर देचान पर जायेगा तो यह पास को ले जाएगा तो यह ज्या उप्ता चला जाएगा बास को भी नजोडते हैं भई मैं अब तीन चार बिमारी मैं एक्स्ट्राब को बता रहा हूं जो हो सता है जये अलो पल्प गुदा है कैसा हो जाए पीला हो जाए तो बहुत ज़्यादा पीला भी हो जाना वो हमारे लिए कोई काम करने आरे केला का गुदा कैसा होनी चाहिए सफेद, जब ऐसे केला को निकालो तो सफेद सफेद दिखे, पीला दिखे तो वो ये क्या है, विकार है पीला गुदा, क्या लिख दूँ इसको पीला गुदा, ये नया आपको बता रहा हूँ, पीली गुदा दूसरा है, गूज़ फ्लेश फ्लेश का बतला भी क्या होता है गुदा, बोटल ने तो ये गूज़ फ्लेश एक याद रखना किस से इसका इमेज अभी ने डाला कल दलबा देता हूँ वाइट लिब पत्ती सफेद हो जाना सफेद पत्ती तो यह भी एक disorder है सफेद पत्ती यह blue disease तो यह भी केला से संबंदित है कौन सा disease है blue disease नीर बजाई आपको बता दिया हो संबेदन सील का न से नीर न से नेंदरन पसे पूबन पसे पनाना पसे पूबन पसे पनापा न से नीर न से नेंदरन नेंदरन एक ऐसी वेराइटी है जिसका चिप्स बनाया जाता है क्या बनाया जाता है बता जेनरल होटी कलचर आप जोरदार पढ़ना जेनरल पढ़ोगे तो क्रॉप में देख रहे हो कुछ भी नहीं है, बस उसी चीज को मैं लम्मा कर रहा हूं के बल कि आपको लगे यार केला में कुछ पढ़ाई है सरने कुछ नहीं, नया क्या देखा कोता का मतलब घकाम कब मुझा और काने के पट ही इसको पूँभन इसका क्या है ससर्थेवल सीड बनाना के नाम से जानते हैं इसे पंच बनें गे तो उत्व पादन क्या होगा आपका वरेक्व इसकी कम कमी के का अठीक है अब हम बात करेंगे कुछ पेस्ट के बारे में पेस्ट का वीडियो मैं अलग आपको बता दूँगा जैसे फ्रूट डिजीज का बनाया, फ्रूट डिसॉडर बनाया वैसा है फ्रूट पेस्ट भी आपको बना दूँगा अभी आप केवल तीन चार पेस्ट का नाम सुन लो जैसे अस्टेम बोरर, आम में हमने चार पेस्ट बताया था एक तो मिली बग, दूसरा होपर, तीसरा फ्रूट फ्लाए, चोठा वीवील चारों के चार कोशन आते हैं फिक्स है अगर कॉरिंटीन के लिए पूछा जाए कि किसका रोक थाम करते हैं तो बिवील का करते हैं, फ्लों के गुदा में एक अलग तरह के खुसूँ आएगे जैसे आम सड़ जाएगा, एक दम तो इसको सूंग होगे तो आप बताओ कौन सा उसमें कीट होगा जो इंफेक्ट किया होगा जिससे गुदा सड़ सड़ लगेंगे अभी मैंने बोला उसका नाम ही है फल मक्खी ऐसी मक्खी जो कहां रहना पसंद करती है फलों के गुदे के भी अगर जैसे होता है ना कुछ लोग पसंद करते हैं कि हीली एस्टेशन में जाके रहना कुछ लोग पसंद करते हैं जैसे मेर में जाके अपने आपको आनंदित करना कुछ लोग हिमाचल प्रदेश जाते हैं कुछ लोग होते हैं गुदा के अंदर रहके अपना परजनन पसंद करते हैं, वो कौन है, fruit fly, fruit fly बोलता है, सबसे अच्छा आनन्द आता है, खेलने में, कब, गुदा में, कहाँ, गुदा में, तो फल के गुदा के बीच, कौन enjoy करता है, fruit fly, तो जहाँ enjoy करेगा, वही अंडा देगा, तो अंडा भी कहाँ देगा, बताओ, गुदा के अंदर, पर गुदा के अंदर, जब अंडा देगा, तो सारे गुदा सर जाएंगे, तो उससे अलग तरह की बदबू आते हैं, चलो ठीक, अगला STM बोरर, नाम से पता है, बोरर का मतलब छेद देना, किसको छेदोगे, तना को छेदना क्या पढ़ाओं इसको, तना छेदक कहते हैं, इसको क्या बोलते हैं, तो भगबान ने इसको छेदने के लिए अलग अलग इंस्ट्रूमेंट दिये, कि बेटा तु जा रहा है, तेरा काम छेदने का होगा, तो छेदने के लिए अगर तुझे पलेन बना दूँगा, तो छेदोगे, तो नाक तूट बनाना एफिट, केवल नाम सुन लो आप, इसका हम कहां करेंगे, फ्रूट के पेस्ट में, पहला नाम आपने क्या बताया, पीछे बाले सुरू करते जाएंगे, पहला कौन है कीट बताओ, स्टेम बोरर, केवल नाम लिख लेना आप लोग, तना छेदक, कौन है, तना पपीता में बंची टॉप किसके कारण होता है, तो पपीता में बंची टॉप होता है, यह में लो कोई कारण, किसके कारण होगा, माइको पलाजमा के कारण क्या होगा, बंची टॉप, यह नेचर अप डेमेज आप छोड देना, रोजिट लाइक अपियरेंस होता है, देख से ज्यादा हार्मफूल अगर इफेक्ट कर रहा है आज केला में तो ये निमेटोड कर रहा है गोल्डन निमेटोड किससे संबंदित है बताओ गोल्डन निमेटोड आलू से संबंदित है मिलेडो गायनी किससे संबंदित है तो जड़ गार सुत्र करमी ये किससे भिंडी से स प्रांच बनाया गया है जानते हो निमेटोलोजी, क्या बनाया गया है? निमेटोलोजी, आज भारत की एक परमुकश समस्या अभर के आ रहे है निमेटोड्स. कौन आ रहे है? निमेटोड्स. तो बरोईंग निमेटोड्स एक ध्यान में रखना. nature of damage इसका बाद में करेंगे nature of damage control सर में कार्वो फ्यूरों के द्वारा क्या करता है control और एक दो बिमारी और हमने लाया है एक तो राइजोम जो राइजोम होते है ना उसका नाम है corn bubble तो इसका ये है major paste है कौन किस नाम से जानते हैं राइजोम वेबल के नाम से यानि ये किस पे attack करेगा राइजोम पे किस पे करेगा राइजोम पे pseudo stem bubble भी लिखा हुआ है और ये banana borrowing तो ये लिखा हुआ है ये most destructive निमेटोड्स है इसमें तो तीन निमेटोड्स इसको अभी मैं अच्छा कर दूँगा pseudo stem बताओ तीनों याद रखोगे तो pseudo stem अभासी तना पे लगेगा राइजोम पे लगने वाला और एक क्या याद रखोगे stem borer कौन है stem borer सबसे पहले मैंने बताया और निमेटोड कौन है वरोइंग निमेटोड कौन सा निमेटोड है वरोइंग फिर से बताओ pseudo stem अब हासी तनाप पे लगने वाला pseudo stem, हलाके उसी को हम कहते है suit borer, क्या बोलते है suit borer, तो यह important है major paste कौन है बताओ rhizome baby अगर पूछा जाए तो क्या बोलोगे, rhizome baby इसको आप खुद से लिख सकते हो rhizome baby यह और मैं करा दूँगा तो यह होगे आपके complete केला की सेवाएं समापत दो बार में बनायो और नरंदर भी है पपीता में बेसिक जो point है आपको मैं बता देता हूँ 5 मिनिट अपन सुनते रहें हलाकि यह लंबा chapter है 2 class हमें लगेंगे इसमें पर अच्छे से पढ़ेंगे देखो सबसे पहले अगर हम पपीता की बात करें तो botanical name नाम तो तुझे मैं कुछ करने सकता हूँ क्या नाम होगा केरी का पपाया और इसकी फैमली होगी केरी केसी क्या होगा इसका फैमली केरी केसी यह important पपीता को जब हम बाहरी दुनिया से हम देखते हैं तो actual में यह पपीता हमें देखने में लगता है ट्रोपिकल कैसा लगता है बताओ ट्रोपिकल अगर इसका जलवायू पूछा जाए कि बताओ जलवायू कैसा होता है तो आप बोलोगे यह उसन जलवायू का फल है क्या है उसन लेकिन मैं फिर प्रस्ण पूछ रहा हूँ अगर पूछा जाए क्या यह ग्रोग कर सकते हैं समसितोष्ण में यानि सब ट्रोपिकल में तो आपका एंसर क्या आना चाहिए यह ग्रोग कर सकते हैं अब पपीता का एक दो पॉइंट यह जो पीला रंग है या लाल रंग पूछेगा तो यह किसके कारण पीला रंग होते हैं केरी का जन्थीन के कारण किसके कारण जैसे पीले पीले पपीता देख रहा है यह होते हैं किसके कारण केरी का जन्थीन के कारण लाल रंग अगर पूछा जाए, एक ले लेता हूँ, ये लाल रंग पूछा जाए, तो ये लाल रंग किसके कारण होते हैं, ये होते हैं, एंथोसाइनीन के कारण, किसके कारण, एंथोसाइनीन, ये अच्छा प्रस्ण है, अगर उपर का भाग पूछा जाए, ये पीला वाल तो ये किसके कारण है केरिका जैन्थीन के कारण किसके कारण केरिका जैन्थीन के कारण लेकिन अगर गुदा का लाल रंग पूछा जाए तो ये किसके कारण है एंथोसाइने तो दो तो डिफरेंस ये समझ में आ गया हमें तो पपीता में ये जो बीज आपको दिख रहा है ये बीज ये बहुत कीमती बीज होते हैं क्या होते हैं बताओ इसकी कीमत ज्यादा होते हैं इसके उपर एक कभर लगा हुआ है और इसी को बोलते हैं सार को टेश्टा क्या बोलते हैं बाद में पढ़ेंगे इसका क्या है सार को टेश्टा पपीता का बीज कोस्टली होते हैं पपीता के बीजों का भंधारन से ARS में कोस्टन आया हुआ है कि इस बीज को कितने डिगरी पे भंधारन करोगे अगर मैंने नहीं भी पढ़ाया तो भी आप जवाब दे सकते थे क्योंकि हमने बोला था उसन जो फल होते हैं इसका भंधारन हम कितने करते हैं 8 से 12 अगर पपीता का स्टोरेज पूछ लेता तो भी हम करते 11 से कितने डिगरी पे 12 अगर इसका बीज का भंधारन पूछ लिया तो भी हम करते हैं 10 से 11 डिगरी पे कितने डिगरी पे इसके नाइन मन्त तक तो यह सब महत्पूर्ण प्रस्ण है कि पपीता के बीज का जो आयू होते हैं यह कितने माह तक हो सकते हैं नो जबकि हमने आम के बारे में बताया था वो कितने माह तक एक माह, कितने सपता चार सपता, पपीता के बीच कितने माह तक अगर बोतल में बंद कर दिया जाए तो बताओ, नो माह तक तो यह important है, इसके उपर एक पतली सिपरत होती है, जिसका नाम क्या है सारकोटेश्टा, अब हम कहानी को आगे बढ़ाते हैं, यह एक introduction है, अगर बिसु में हम बात करें, पपीता उत्पादन का, तो बिसु में सबसे ज़्यादा अगर पपीता उत्पादन की बात करें, प्रोडक्शन की बात करें, कहां पे, वर्ल्ड में, वर्ल्ड प्रोडक्शन की अगर हम बात करत बिस उत्पादन में तो अगेन इंडिया फुर्ष्ट रेंग है भारत कौन सा रेंग है बताओ फुर्ष्ट रेंग अभी तक आपने जो दो क्रोप पढ़ाये हों कौन-कौन एक तो हमने आपको मैंगो पढ़ा चुका हों और दूसरा कौन पढ़ाया हों बताओ बनाना केला क की बात कर चुके हैं केला की चर्चा हो गई आम का चर्चा इन दोनों में और एक आज पढ़ रहे हैं अपना पपीता पपीता में तीनों में इंडिया कौन सी अस्थान है फश्ट तो ये पॉइंट अपने लिए इंपोटेंट है भारत कौन सा अस्थान रखता है फश्ट अगर आपसे पूछ लिया जाए कि 20 में संसार में गुरू जी वर्ल्ड परतीसत बता दो प्रोड़क्शन परतीसत कितना होगा 20 में कितना तो अगर आम की बात करें तो पूरे 20 में जितनी आम होती है ना उसका आध़ा 50% इंडिया में होते हैं कहां होते हैं तो ये डेटा ह पर साल फ्लक्चुएट करते रहते हैं, उपर नीचे बढ़ते रहते हैं, इसको याद ने रखना है, एप्रॉक्स मैं कितना लिख रहा हूँ, पूरी बिसुका, एप्रॉक्स कितना परतिसत, पचास परतिसत आम कहां होते हैं भारत में, एक्जेक्ट अभी का डेटा अगर ग से 43% होते हैं, पूरे बिसु में जितना परतिसत, इसका 43% कौन उत्पादन करता है? एंडिया. एक तो बेसिक पॉइंट ये बना, अब हम बिसुके बादा आ जाते हैं कहां भारत में? कहां आ जाते हैं बताओ, अगर हम भारत में बात करें, तो सबसे जाता कौन सा राज्य है अग्रणी अस्टेट है जो पपीता का प्रोडक्शन करता है तो इसमें आ जाएगा मेरे दोस्त उत्पादन में कौन आ जाएगा आंधर प्रदेश किसकी बात करेंगे आंधर प्रदेश का और सबसे जादा पी डी बाई पी डी वाई को बोलते हैं उत्पादक्ता उत्पादक्ता प्रोडक्टिवीटी की बात करें तो ये प्रोडक्टिवीटी है तमिल लाडू में ये प्रशन पूछा गया है अगर आपको पूछा जाए कौन ऐसा फ़ल है जिसका सबसे जादा उत्पादक्ता होता है सबसे तो केला का किसका होता है केला के बाद कौन है बताओ पपीता और ये प्रशन अभी हाल खिलाल एक्जाम में आया था कि पपीता के सबसे ज़्यादा कौन सी राजजी की उत्पादकता समझते हो ना परती ही काई छेतर पे कितना production हो रहा है उत्पादन हो रहा है उसको हम क्या कॉलते हैं उत्पादता और ये एप्रोक्स तमिल लाडू में जानते हो 200 मैट्रि टन प्रती हेक्टेरसHer đây कि इतना होते हैं 60 से 65 या 70 टन के आसपास रख सकते हो इसका क्या होते हैं उत्पादन कितने होते हैं 60 से 65, 60 से 70 टन के आसपास उत्पादन होते हैं लेकिन तमिल नाडू में इसका उत्पादन कितना होता है बताओ 200 टन का 190, 195 के आसपास तो ये प्रॉक्स लिख दिया मैंने 200 टन तो तीन प्रस्ण तो ये अच्छा बन जाएगा विश्व में नंबर वन कौन है भारत भारत में नंबर वन कौन है आंधर प्रदेश सबसे ज़्यादा उत्पादता कहा है बताओ तमिल नाडो में तो बेसिक पॉइंट आपको किलियर इसकी उत्पत्ति की अगर हम बात करें तो इसकी उत्पत्ति लिखा हुआ होगा कहा है बताओ ये सब पढ़ाता नहीं हो ये सब तो क्या है इसी फालतों चीज़ें तो देख के तुम पढ़ लोगे उत्पत्ति कहा है मैक्सिको मैक्सिको जानते हो मैक्सिको की अगर हम बात करें तो ये कहीं कहीं आपको लिखा आएगा ट्रोपिकल अमेरिका भी बेबी लॉब ने जब इसको अलग किया था ना तो ये सारे एक ही रीजन में थे पहले आठ रीजन को अलग किया बेबी लॉब साहिब ने फिर एक ग्यारह रीजन को बताया तो उसी से अलग हुआ है जिसका नाम क्या है कहीं अगर आजाए ट्रोपिकल अमेरिका तो घबराना नहीं है पहले के वरगी करण में मैक्सिको ट्रोपिकल अमेरिका और पेरू एक ही मानते थे ये सब सारे क्या था एक ही था तो जब भी सब ऐसा आए ना मैक्सिको आजाए ट्रोपिकल अमेरिका आजाए पेरू आजाए तो ये समझना एक ही कौंटिनेंट में है पहले उनकी अनुसार एक ही जगा थे अब ये सब अलग-अलग हो गे ट्रोपिकल अमेरिका अगर custard apple की बात करे custard apple जिसको सीता फल कहते हैं इनकी भी उत्पत्ती यहीं है कहां है बताओ tropical America कहां है tropical America चलो अब ठीक है दो प्रस्न एंथोसाइनिन आपके important हो गये, केरिका जन्थेन important हो गया, सारको टेस्टा important हो गया, बीजों को कितना डिगरी पे भंडारन करेंगे 10 डिगरी पे, कितने महीने तक कर सकते हो, 9 माह तक कर सकते हैं इसकी origin की बात करे कहां है, Mexico उसके बाद हमने क्या discussion किया general point की बात करे production में इंडिया क्या है, number one कितना परतिसत सेयर कर रहा है 42 से 43% राची में कौन है, आंध परदेश productivity में कौन है तो तमिलाडू, अब ही इसके बाद हम छोटी सी चर्चा कर लेते हैं इसका chromosome number की किसकी बात कर लेंगे बताओ, chromosome number तो chromosome number जो पपीता में होता है न, 2N वरावर जिसको आप बोलते हो, गुनसुत्र संख्या, कौन सी संख्या गुनसुत्र, 2N वरावर, कितना होता है 18, कितना होगा 18, अब कौन-कौन से crop ऐसे हैं, जिसके 18 होते हैं बताओ, तो अगर आप नीम्बू वर्गिये की बात करोगे किसका बात करेंगे, नीम्बू वर्गिये देखो, एक्जाम में क्या प्रस्ण पूछे गए हैं, मैं आपको share कर देता हूँ नीम्बू वर्गिये तो हर लोग पढ़ा देंगे यार, नीम्बू वर्गिये तो संत्रा, मौसमी और कागजी नीम्बू, कौन-कौन लिख देगा बताओ संत्रा, जिसको हम मेंडरीन बोलते हैं, उसके बाद क्या लिख देगा, मौसम मी उसके बाद क्या लिखेगा, कागजी नीम्बू, जिसे हम एसीड लाइम के नाम से जानते हैं, कागजी नीम्बू को कौन सा लाइम बोलते हो, एसीड लाइम कौन है रंगपूर लाइब मुझाए उसके बाद हमने बताया था जाटी-खटी याद आ गया ना जाटी-खटी का पोट निकल रेम जसे-जाटी जसे-ज़ंबरी आपको याद करवाया हो सिट्रस जंबरी किन्नों के लिए लगाये जाते हैं उसके बाद करना खटा की बाद करें सिट्रस करना इसका नाम था तो ये भी क्या है अठारा गुनसुत ट्राइफॉलियेट ओरेंज ये बताया हूँ बौना होते हैं सबसे बौना का नाम लिया था मैंने फ्लाइंग ड्रेगन क्या नाम लिया था फ्लाइंग ड्रेगन इन सब का क्रोमोजोम की संख्या कितनी होगी मेरे दोस्त अठारा अगर एक एक्जाम और देखोगे सिट्रोन पूछा गया है सिट्रोन का भी कितना होता है अठारा अगर आपको ताहती लाइम पूछा जाए तो भी इसकी क्रोमोजोम कितना होंगे 18 अगर ग्रेप फ्रूट पूछा जाए जिसे नास्ते का फल कहते हो इसके भी क्रोमोजोम संख्या कितना होगा 18 एक और पूछा जाए पुमेलो तो इसके भी क्रोमोजोम की संख्या कितने होंगे 18 इसके ब पत्ता गोबी की बात करें, जिसे हम कैबेज कहते हैं, उसके बाद ब्रॉकली की बात करते हैं, उसके बाद ब्रूशलस स्प्रॉट की बात करते हैं, ब्रूशलस स्प्रॉट, इसके भी गुनसुत्र की संख्यां होते हैं, अठारा, केल की बात करें, तो इसकी संख्यां अठा और गाथ गूबी नॉल कॉल की बात करें तो इसकी भी संख्या कितनी होगी 18 इसके बाद हम अनार की बात करें देखो एक्ष्वल में ना बेल के भी होते हैं डिपलॉयड वेराइटी बेल एक्ष्वल में 2N ब्रावर क्या होता है 36 लेकिन ये होता है चतुर्ध हो नित क्या होते हैं चतुर्ध तो X का मान कितना आएगा 9 अगर बेल कोई डिपलॉइड वेराइटी होंगे तो भी इसकी क्रोमोजोम की संख्यां कितना होगा 18 पालक की बात करें दोस्त तो निम्मू वर्गिये की बात करें इन सबकी क्रोमोजोम की संख्यां कितनी होती है 18 कितनी होंगे 18 तो यह एक आपने क्रोमोजोम का संख्यां का नाम बता दिया जिसका होगा कितना 18 एक प्रस्न यहां से ही important बनते हैं जिसका common name कि भाई पपीता का common name क्या है common name की बात करें पपी मेलाउं ट्रे किसे कहते हैं कल पत्रू वरक्स किसे कहते हैं बताओ केला को बाथरूम का फल किसे कहते हैं आम को राश्टिय फल कौन है आम प्राइट फ्रूट किसे कहते हैं आम को किसको कहते हैं आम को स्टेब इसी तरह से इसको क्या नाम लिया गया है मेलाउं ट्रे वॉंड पैक यार्ड पपीता में पीला रंग ये करवा दिया किसके कारण केरी का जन्थेन के कारण क्रोमर जोम नंबर आपका हो गया है इसमें इसका इड़बल पार्ट कौन सा भाग खाते हो पपीता का तो कौन सा भाग खाएंगे ये वाला जिसका नाम क्या है मीजो कार्ब कौन सा भाग खाएंगे बताओ मीजो कार्ब, जबकि केला का कौन सा पीछे का रिवीजन भी करते जाएंगे केला का कौन सा भाग खाएंगे इंडो और मीजो और आम का कौन सा भाग खाते हैं मीजो कार्ब, आम का कौन सा भाग खाओगे मीजो कार्ब, चलियाब आगे इंडिया इसे लाजज़ेस्ट प्रोड्यूसर ये सारे चीज करवा दिया प्रोडक्टिवीटी तमिलाडू का होता है सबसे ज़्यादा उत्पादत्ता की अगर बात करे प्रोडक्टिवीटी की बात करे किसी भी फल में सबसे ज़्यादा प्रती इकाई उत्पादन कौन देता है बताओ केला के बाद कौन है पपीता अब आते हैं समझने वाला पॉइंट ये तो जेनरल पॉइंट आपके समाप्त होगे जो जेनरल पॉइंट जहां से कहानी को सुरू किया जाता है अब कहानी को आ किस पे बताया था बताओ ये डंधल पे और ये डंधल को क्या बोलते हैं पे डंकल यानि अंकल पे क्या है फूलो का क्रम है अंकल पे फूलो का क्रम है तो जानते हो ये तो एक हो गया पेनिकल ऐसे बहुत सारे पेनिकल बहुत सारे पेनिकल देखो बहुत सारे पेनिकल लग पापीत हम और यह लंबा है। नारू भहिया वला। यह क्या है? मेल फ्लावर देखने से ऐसा गया कैसा दिखा? सारे फूल कैसा दिख रहे हैं। लंबे लंबे.. इसका मतलब यह कौनसा फ्लावर है? आप पहचान जाओगे ये कौन सा फूल है बताओ मेल, एकदम इजी है पहचानना मेल फ्लावर और मेल फ्लावर जो होते है न दोनों का इन फ्लोरोसेंस अलग याद रखना आज पपीता में बता रहा हूँ मेल का अगर पुस्प क्रम आ जाए तो ये तो होता है पेनिकल मेल का क्या होता है पेनिकल और फिमेल का होता है सोले ट्री साइमोज हिंदी में लिख लेना साइमोज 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 ये ऐसे आप नोट कर लेना मेल का पेनिकल उसके बाद क्या है सोले ट्री साइमोज अब मुझे एक पॉइंट और बता दो मैंने कहां कहां आपको मेल पढ़ाया हूँ मेल कहां कहां पढ़ाया हूँ जिसका पुस्प क्रम मेल है कहां कहां पढ़े हो बताओ तो आपने मेल पढ़ा है किसमें आम में पढ़ा है पेनिकल पेनिकल कहां कहां पढ़े हो बताओ एक तो आम में और आम का ही फैमली आम का फैमली क्या है एना कार्ड ये सी तो काजू में भी होता है जानते हो एना कार्ड ये सी तो ये दोनों याद रखोगे काजू में भी फूलो का करम क्या होगा पेनिकल और उसके बाद लीची में आपने देखा इसमें क्या है पेनिकल एक और हमने बताया था धान में क्या है पेनिकल अंगूर की बात करें तो क्या हो गया बताओ पेनिकल और एक और आज से अब ध्यान में रखोगे जिसका नाम क्या है पपीता और पपीता मे किस फूल की हम चर्चा कर रहे हैं दोस्त मेल फ्लावर का जिसका पुस्प करम क्या है पेनिकल तो ऐसे आप पढ़ते रोबस क्लास में ही होटी याद करना है घर पे जाके नहीं मैं ही इतना वार रिवीजन कराता हूँ तुझे क्या जरूत इन सब का क्या हो गया पेनिकल अब हम बात करेंगे किसका भीमेल फ्लावर तो देखो भीमेल फ्लावर में यह लंबे-लंबे आपको नहीं दिखेंगे मोटा-मोटा दिखेगा यह आगे का भाग ना स्वेलिंग होगे याने कि मोटा उभरा हुआ ये पहचानने का बड़ा easy तरीका ये क्या होगा मोटा और male flower नोकीला होते हैं कैसा होगे नोकीला एक तो जैसे पेन का आगे वाले भाग नोकीला और ये आगे वाले भाग फुला हुआ दिखेगा कैसा दिखेगा फुला हुआ तो ये किसको पहचान लोगे बताओ female को और female का क्या होता है Solitary Simoj क्या कहते हैं इसको Solitary Simoj ये Solitary Puspakram कहां पाये जाते हैं देखो ये पाये जाता है सपोर्टा में ये पाये जाता है हालसा में ये पाये जाता है स्ट्रावेरी में ये पाये जाता है सिट्रस में तो ये सारे Hindi English आपके लिखे हुए हैं ये सपोर्टा आपके आया हुआ है भाई साहिब इम्पोर्टेंट है एक कमेंट करके आप लोग बताना जो चीकू होते हैं चीकू का परागन किसके द्वारा करते हैं ये अभी का प्रस्ट रात को मैं जब कोशन चाड़ता हूँ न तो मुझे कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं तो मैं पूछ लेता हूँ चीकू का परागन किसके द्वारा करते हैं पोली नेशन किसके द्वारा करते हैं हवा के द्वारा करते हैं, पानी के द्वारा करते हैं, कीटो के द्वारा करते हैं, जंदूओं के द्वारा करते हैं, पक्षियों के द्वारा करते हैं, सभी के द्वारा करते हैं, ऐसा option आ सकता है तो चीको का पोलीनेशन जो होता है दोस्त हवा के द्वारा, मैंने बोला विश्व में सबसे ज़्यादा अगर पोलीनेशन की चर्चा करें, पूरी क्रॉप में तो हवा के द्वारा, फल व्रक्ष में हम चर्चा करें तो कीचो के द्वारा, किस के द्वारा हम बात करें, कीच के द्वारा उसमें भी किस के द्वारा हनी बी के द्वारा और हवा के द्वारा किस में होते हैं जैसे ऐसा ब्रक्षना जो डायोसियस होते हैं एक लिंगी होता है एक लिंगी का मतलब बेचारा अब एक लिंगी एक लिंग तो उद्यपूर में है एक लिंग बीकानेर में या जेसल मेर में हो, मेल यहां है और मादा कहा है, जेसल मेर मेर में, तो यह बेचारा मिलन करेगा कैसे, तो आपस में पोली नेशन कैसे करेंगे, तो इसका प्रकृतिक रूप से किसके द्वारा होता है, हवा के द्वारा, यहां से पोलेन गरेन निकल जाता है, और एक मैसेश दे देता है चल जा पीका नेर तो पीका नेर अब जाता है तो पीका नेर ले जाने वाला कौन है हवा हवा में ऐसे उड़ता रहता है हन्वान जी के जैसा पोलेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरे और वो हवा में बोलते रहते मैं यहां हूँ तो pollen grain वहाँ पे धेरे धेरे क्या है उतरता है ऐसे pollination को हम कहते हैं एनीमो फिली क्या बोलते हैं एनीमो का मतलब क्या होता है हवा और यह generally होते हैं किसमें खजूर में किसमें होते हैं खजूर में और किसमें होता है नारियल में औ और किसमें होता है पपीता में, इनका नेचर कैसा है डायोसियस, और किसमें होते है चीकू में, और किसमें देखने को मिलेगा अनार में, और किसमें देखने को मिलेगा बीट में, बीट का मतलब चुकुंदर में, ये सब जल्दी जल्दी लिखते जाओ, आप एक घंटा रहत पर आज जो नारू भाया का ट्रिक है उनके लिए मैं चार वारे इनको थैंक्स कहना जाता हूँ, मुझे भी ग्यान, सत्तिका ग्यान हुआ आज भाई, ऐसा, चले, अब हम बात करें, फ्रूट टाइप, फल परकार के, किसकी बात करेंगे बताओ, फल परकार, फल परकार में म देरी या सरस, इसके बहुत सारे रूपांतरन है, गुच्छा में कौन लगेगा, टमाटर लगेंगे, और कौन लगेगा, बैगन लगेगा, और कौन लगेगा, मिर्च लगेगा, और कौन लगेगा, आलू लगेगा, और कौन लगेगा, अंगूर लगेंगे, और कौन लग कि नीम्बू भी गुच्छा में लगते हैं, आनार भी गुच्छा में लगते हैं, आमला भी गुच्छा में लगते हैं, तो ये सब भी इसी का रूपांतरन है, ये सब भी किसका है, इसी का रूपांतरन है, इसको हेस्पेरिडियम कहते हैं, इसको बेलाष्टा बोलते हैं, ज इसलिए डूप कहते हैं, केला पढ़ दिया, बुच्छे में लगते हैं, उसका फल परकार बेरी है, पपीता का फल परकार क्या कह लाएगा, बेरी, चलते हैं आगे, यह देख लो, अगर आपने देखा नहीं, तो इस तरह के पपीता, अब हम आगे बात करते हैं, पपीता का अगला पॉइंट बहुत इंपोटेंट है, पपीता की अब हम बात करेंगे फलावर से, जहां से प्रशन आते हैं, इंपोटेंट, पपीता की फूलों की बात करें, तो पपीता में तीन तरह के फूल पाये जाते हैं, कौन-कौन, एक का नाम है नर्फूल पाये जाएगा, दूसरा इसमें क्या होते हैं? मादा पाये जाते हैं, और तीसरा जो फूल है, इसे उभाय लिंगी करते हैं, क्या बोलोगे बताू? उभाय लिंगी यानि की बाइसेक्सवल फ्लावर पाया जाता है. जो male होते है न, तो अभी आपने बोलवा male लंबा होते हैं, male क्या होते हैं, लंबा, तो इसका genotype आप से पूछ लेगा, तो इसका M1 और M होते हैं, क्या होते हैं, M1 और M, और उभय लिंगी का genotype पूछा गया है, M2 और small M होते हैं, जबकि मादा छोटी होती है, तो इसको याद रखेंगे MM, क्या याद रखोगे MM, बताओ नरका जीनो टाइप लिख दिया हूँ, इसे स्टेमिनेट कहते हैं, यानि मेल के यूनिट को हम स्टेमिनेट कहेंगे, यह हर्माफोडाइट है, बाइसेक्स्वल फ्लावर, जिसका M2M होता है, और पिस्टिलेट यानि फीमे लेकिन जिंदगी में आपको दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं, ऐसा नोट्स बना लेना, छोटका जो एकजाम दोगे ना, उसमें सार पढ़ लेना, पीस बार सार को पढ़ लेना, पढ़का एकजाम कभी लगे कि नई सर, बैंक दूँगा, आईपी पियस दूँगा, तो बार-बार कोचिंग धोड़ी करेंगे पागल, दो साल के बाद तुझे पढ़ाने का मूड कर जाए, तो ऐसा मैटेरियल बना के दे रहा हूं तुझे कि जीवन भर तु बेरोजगार तो नहीं रहो गये, यह लिखित ले ले, कहीं पढ़ाएंगे दो पैसा कमाएंगे बेरोजगार रहने नहीं दूगा, तो इसको बढ़या मस्त बनाना है, और हमें भी देना है नोट्स ताकि एपलिकेशन पे चड़ा दू, अभी आप देख लो कि पीछे वाले सलाइट जो पिछली साल पढ़ाया उसमें अभी में, बहुत अंतर मिल जाएंगे वीडियो में तो नर का मिल गया, फिमेल का मिल गया, सोरी फिमेल, हाँ, मादा का कैसे याद रखोगे मादा, छोटी होती है तो एमेम, यह जीनो टाइप पूछते हैं, कहीं मैंने जीनो टाइप नहीं लिखा, इसमें जीनो टाइप लिखा, और तीन तरह के फूल पाये जाते हैं ना, इ धैगन में पैंटामेर एहीं लिख देता हूं अच्छा पहले इस इमेज को देखो इसमें में बताया यह कौन सा फूल है लं लं नंबा आ रहा है दिख रहा होगा तुझे कम यह लं फ्लाबर आ रहा है नोगीला आ तोग्याई है इसमें यह धिखो अगे के मैंने हम महिने बो बोलते हैं polygamers, क्या बोलोगे, polygamers, जेनरली तीन तरह के ही sex बनेंगे, male, female और जिसमें दोनों हो, यही बन सकते हैं, तो यह polygamers हो गए, important है, चले आगे हम बात करते हैं, next point की ओर, अगला important है, इसका sex form, क्या है, sex form, sex form को हम बोलते हैं, link group, क्या बोलते हैं, अब आपको बतान है, पपीता में कैसा link group होता है, तो पपीता में link group, देखो, अब आपको समझना है, किसी पेड़ को आपको देखकर बताना है, कि यह पेड़ कैसा है, यह पेड़ कैसा है, तो इसके लिए concept आपको मैं समझाने जा रहा हूं, जरह देखना point को अच्छे से, अगर हम plant की बात क परेना दोस्त, दो तरह के plant पपीता में देखने को मिलते हैं, कौन-कौन, एक का नाम है, डायोईसियस, क्या नाम है बताओ, डायोसियस, इसको आप मेरे हिसाब से इंगलिस में ही पढ़ना, हिंदी में कहते हैं, एक लिंगी पर इसको आप छोड़ देना, इसे आप पढ़ गाइनो डायोईसियस, देखो, यह दो तरह के, अगर इसका लिंग पूछा जाए, कि भाई एक पेड़ है, इसका रूप क्या है, तो एक्शुल में अगर टिक करना होगा, तो हम करेंगे डायोईसियस, क्या टिक करेंगे, लेकिन गलती अभी भी लड़के करते हैं, आप सम पपीता में लिंग रूप पाया जाता है, ओप्शन ये डायोईसियस, ओप्शन बी गाइनो डायोईसियस, ओप्शन सी बोथ, ओप्शन डी नन, अगर ऐसा ओप्शन आता, एक तो ऐसा ओप्शन, दूसरा आता, डायोईसियस, मोनोईसियस, और गाइनो डायोईसियस, अग गल्दी कहा होगा, यहाँ पे हम टिक करेंगे बोथ, दो तरह के किस्म पाए जाते हैं, किस्म का मतलब किस्म होता क्या है, आमरपाली एक वेराइटी है, तो आपके दिमाग में क्या आया, अच्छा गुरुजी आमरपाली एक आम का पेड़ है, यही तो आया मन में, मैं टायोसियस एक वेराइटी है, टायोसियस जैसे एक नाम ले लेता हूँ, पूसा नन्हा, तो आपके मन में क्या आया, पूसा नन्हा एक पपीता की किस्म है, जो कैसा नेचर होता है, बताओ, टायोसियस नेचर होते हैं, कैसा होते हैं, अब मैं नाम बोलो, संगाई सोलो, सं तरह के प्लांट पाए जाते हैं एक का नाम है डायोसियस और एक का नाम है गाइनो डायोसियस क्या नाम है डायोसियस और एक का नाम क्या है देखो डायोसियस का मतलब होता है डायोसियस का मतलब होता है अच्छा कितने लिंग होते हैं सेक्स की चर्चा किया है ना, तो सेक्स का मतलब लिंग, यानि दो लिंग होंगे, कौन-कौन, मेल और फिमेल, तो ये पॉइंट बताता है, कि ये जो दो लिंग है ना, दो लिंग, ये दो पेड़ पे पाया जाएगा, दो लिंग, कितने पेड़ पे पाये जाएगे, दो अच्छा करेंगे, यानि एक प्लांट पपीता का है, जो केवल क्या रख रहा है, नर, और एक प्लांट ऐसा है, जो केवल क्या रख रहा है, मादा, इधर बताओ, गाइनो डायोशियस, जब दो सब्द आ जाए, गाइनो डायोशियस, अच्छा इसमें फूल कैसा होगा, तो फूल या तो फिमेल होंगे और या तो क्या होगा मेल यहां क्या होगा जब दो सब्दा आजाए तो एक फूल तो पक्का है जब दो सब्दा आजाए एंड्रो मोनोशियस आजाए जो मन में है बोल दे गाइनो मोनोशियस आजाए एंड्रो डायोशियस आजाए कुछ भी आज लिख रहा हूं एंड्रो आपना सेक्स जो मैंने पढ़ाया जंडल में वो आप देख सकते हो वीडियो साइद यूटूब पे होंगे एंड्रो मोनोसियस पूछ लेता अब पूछता बताओ यह एक पेड़ है इसमें कितने तरह के फूल पाये जाएंगे जब दो सब्दा आ ज पता है गाइनो सब्द किसके लिए उप्योग करते हैं मादा के लिए तो मादा यानि इसमें कौन-कौन फूल होंगे एक तो फिमेल होगा और दूसरा कौन होगा बाइसेक्सवल होंगे अगर आपसे सब्द बोला जाए एंड्रो मोनोसियस क्या है दोस्त तो एंड्रो का मत होगा बाइसेक्सवल अब मुझे बता दो जो मैं पढ़ाना चाह रहा हूं जल्दी जल्दे एक variety किसान के पास क्या है टायोसियस और दूसरे का नाम क्या है गाइनो डायोसियस बताओ डायोसियस जो होते है यह एक नर है दूसरा क्या होगा मादा हो जाएंगे यानि कि अगर सो बीज आपने लाया सो सीड तो इसमें संभावना क्या है पचास तो होंगे मेल और पचास क पूछा जाए कि सेक्स रेशियो कितना होता है मेरे दोस्त तो एक अनुपाद एक बड़ा अच्छा प्रश्ण है यानि 50 क्या होगा मेल और 50 क्या होंगे फीमेल जेनरल सो बीज लाओगे तो 50 हो सकता है मेल हो और 50 क्या हो फीमेल हो बदल अच्छा और इसमें उत्पादन कौन देगा अब यहां आते हैं अच्छा अगर आपसे पूछा जाए कि हमें मेल से उत्पादन लेना है सबसे अच्छा पपीता में समझने का यही टोपिक है जिसको हम बोलते हैं सेक्स रिवर्सल सेक्स रिवर्सल का मतलब होता है लिंग परिवर्तन तुमसे एकजाम में परिवर्तन करता बोलता कि भगवान लिंग बदल दो तो नर्ज से क्या हो जाता माता जब परिवर्तन आतंगवादी उतंगवादी घेर लेता चोरूर रात को देखते हो लड़का को बहुत बेरहमी से मारते हैं लड़की थाले रो देगा इतने भाया मुझे छोड़ दो छोड़ देगा बोलेगा चल ठीक ठीक नहीं छोड़ेगा हाँ मने थोड़ा एक दो दिन के बाद छोड़ देगा वो लेकिन लड़का को है ना भ्याना तरीके से मारेगा मारेगा अगर वहाँ पर रहता लिंग परिवर्तन तो लिंग परिवर्तन ये गुन अपने में नही बैग्यानिक चाहे कि नहीं, अब नरंदर भाईया से मैं बच्चा चाह लूँ, आप पताओ इसको कैसे कर सकते हैं, यह सेम चीज आ रहे हैं, कि लड़का बच्चा पैदा करें, तो बैग्यानिक जो सोचता है ना, इसको अभी आद चर्चा करूंगा, बड़ा इंपोर्टें हो, और इससे चाहे लड़का पैदा करते हैं, मनि फल उत्पादन हो, तो क्या यह संबब है, किसी टीचर से भी पूछो मज़ा आ जाएगा, क्या है गुरु जी, एक पपीता है जो मेल फूल रखता है, और मैं चाहता हूँ उससे उत्पादन होना, क्या यह संबब है, तो आज के प्रश्ण यही है, आपको कमेंट में बताना है, क्या यह एक नर्पूस्प जो होते हैं, क्या यह प्रॉड़क्शन दे सकता है? मैं तो बताऊंगा है, इसको अब सोच नहीं है, तू सोच थोड़ा दे. एंसर है हाँ, दे सकते हैं एंसर क्या है, हाँ, मेल भी दे सकता है लेकिन condition एक बनेगा, क्या general condition में, ना general condition का मतलब जैसे है, क्या वो ऐसे change हो जाएगा, नहीं होगे इसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा, जिसका सबसे अच्छा प्रश्ण बनता है कम तापमान पे, low temperature पे, male full बदल जाते हैं किसमे, female में किसमें बदल जाएगा, female में, ध्यान लखना तो अब जो female में बदल जाते हैं, कब बदलते हैं? low में लेकिन ये point किसमें होता है? cookder witness में गलत मत करना, लेकिन पपीता में क्या होता है? कम तापमान अधिक तापमान पे हमेशा अधिक तापमान पे कुकरविट्स में क्या बनेगा नर और यहां क्या होते हैं हमारे धर्मियों में अधिक तापमान पे पपीता में बनता है फिमेलनेस क्या बनते हैं फिमेलनेस तो यह दोनों पॉइंट में डिफरेंस है जिसके कार करेंगे अब गाईनो डायोसियस बताओ पेर कैसा होगा पेर तो पूल रहा है गुरू जी डायोसियस है डायोसियस का मतलब प्लांट तो अलग होंगे एक प्लांट ऐसा है जिसमें के swords ये वाले female flower है कौन सा है और एक plant ऐसा है जिसमें male और female दोनों है तो इसको कौन सा फूल बोलोगे bisexual उभेलिंगे और ये क्या है female बताओ उत्पादन ये देगा कि नहीं फल देगा bisexual वाले फल देगे क्योंकि इसमें भी मादा है तो इसका अगर 120 आप लाओगे तो 100 के 100 बीज क्या करेगा बताओ उत्पादन देगा देगा तो किसानों को कौन सी वेराइटी आप सलाह दोगे कौन सा वेराइटी किसानों को सलाह देगे किसानों को हम देगे मेरे दोस्त कौन सा वेराइटी तो किसान को भारमर को सलाह किसान सलाह हम कौन सी वेराइटी के लिए करेंगे बताओ गाइनो डायोशियस अब पताओ इसका 20 दर क्या होगा सी डेट इसमें 20 दर जादा लगेगा क्योंकि आधा तो नर बन जाएंगे तो इसका 20 दर कितना है? 400 से लेकर 500 ग्राम और इसका आधा करदो इधाई तो इसका 200 से लेकर थीन सो ग्राम भीजदर किसका होता है? गाइनो डायोशियस का तो यह याद रखोगे गाइनो डायोसेस का बीज दर कितना रखेंगे बताओ 200 से 300 क्यों क्योंकि इसका 100 के 100 प्लांट क्या बनेगा प्रोडक्शन देगा क्योंकि इसमें भी मादा है इसमें भी मादा है उधर क्या है आधा मादा है आधा नर है तो आधा बीज तो आपका बरबाद हो जाएगा तो इधर बीज दर क्या याद रखोगे जादा और इधर बीज दर कम और पपीता का बीज दर बहुत महगा होते हैं पपीता कभी लाए हो उसका बीज काफी costly होता है गिन गिन के देगा बीज बहुत costly होते हैं तो इसी लिए scientist ने बोला कि किसान को अगर हम सलाह देंगे तो कौन सी variety देंगे gyno diocese कौन सी बेराइटी gyno diocese, चलो आप ठेक अब है sex reversal जो होते हैं जिसको बोलते हैं link reversal, परिवर्तन link परिवर्तन जो होता है ये link परिवर्तन तो link परिवर्तन किसके कारण होगा, अगर कारक लिखा जाए कि sex reversal का factor बताओ, कौन कौन सा factor है तो एक तो होता है temperature क्या होता है मेरे दोस्त temperature, पपीता जो है ना, ताप के परति संबेदन सील है, एक प्रस्ण और पहले लिख देता हूँ, एकदम समझदार, पूछेगा पपीता एकदम पढ़िया प्रस्ण, एकदम ऐसे तीन अश्टार लगाओं मेरे साथ पपीता संबेदन सील है संबेदन सील है पपीता संबेदन सील है यानि sensitive है sensitive है किसके परति sensitive है temperature, ताप के परति दूसरा, frost frost को बोलते हो, पाला के परति संबेदन सील है तीसरा, हवा wind के परति संबेदन सील है wind के परति संबेदन सील है, option all सभी कितना अच्छा प्रस्ण है, एक ही प्रस्णापन रखते रहते हैं सोनम बर्मा गुरु जी सुनो, बताओ क्या सुनो मन की बात सुनने के लिए तो तुझे जप नाम करना पड़ेगा दे चले आगे क्या है temperature अगर temperature के परति संबेदन सील होगा, तो इसे हम बोलते है thermosensitive यह बड़ा easy question है, थर्मो सेंसेटिव का मतलब ऐसा पेड़ जो ताप के परति क्या हो संबेदन सील, थर्मो सेंसेटिव से कभी प्रस्णाइ आएंगे, दो याद रख लेना एक तो याद रख लेना पपीता, पीए पीए बाई जिसको temperature बहुत नुकसान कर देगा temperature चाहेगा तो इसको male बना देगा temperature चाहेगा तो इसको क्या बना देगा female, तो किस से regulate हो रहा है बताओ, कोई भी पेड़ पोधा जिसको बाहर कारक ना परभावित कर दे, वो प्रसन अच्छा बनते हैं, तो अगर पाला है, तो मैंने वो कहानी बताई था आहा, तो सबसे ज़्यादा पाला किसको परभावित किया था पासे पाला, पासे पपीता अगर ऐसा ही पूछे, उसन परदेश में पापीता को सबसे ज़्यादा परभावित कौन कर रहा है टेंपरेचर भी, अगर क्योंकि पाला कब होगा, जब टेंपरेचर क्या हो जाएगा कम हो जाएंगे, तो वो भी इसको परभावित करेगा, और तीसरा क्या है हवा, क्योंकि इसमें लकडी है नए बेचारे में, तो हवा तेज से आता है तो पापीता इसे गिरे हुए है, सारा पेड इसे गिरे रहे है क्योंकि इसकी मजबूती क्या है, कम तो ये तीनों के परती ये क्या होते हैं ग्रहन सील, उसनी को हम बोलते हैं संबेदन सील और संबेदन सील को ही हिंदी में बोलते हो ग्राही क्या बोलते हैं तो यह answer क्या जाता बताओ all क्या जाता तो यहाँ पपीता और फुल गोबी यह दोनों ना बहुत अच्छा प्रश्न बनते हैं किसका और फूलों में एक याद रखना गुलदावदी का किसका याद रखोगे गुलदावदी अंग्रेज लोग इसको बोलते हैं क्राइसेंथमम क्या बोलते हैं बताओ क्राइसेंथमम बताओ थर्मो सेंसेटिब के लिए कौन कोन याद रखोगे पपीता दूसरा हम क्या याद रखेंगे बताओ दूसरा फूल गोवी सबजियों में और फूलों में क्या याद रखोगे गुलदावते तीन याद रह जाएंगे तीन ही प्रश्ण बनेंगे आपको कि कौन है टेंपरेचर के परती तो ये हो गया पपीता का अच्छा अब ये टेंपरेचर है यहाँ क्या चेंज हो जाएगा तो आपको क्या याद रखना है टेंपरेचर का एक प्रश्ण अधिक तापमान अगर टेंपरेचर बढ़ेगा तेंपरेचर बढ़ेगा और टेंपरेचर कब बढ़ेगा समर सीजन में गर्मियों में तो यहाँ पे देखो ये अजीब लगता है, रिसर्च पेपर मैंने बहुत देखा, कई लोग होते हैं जो पढ़ा देते हैं, अधिक तापमान पे नर्पुस्प बढ़ते हैं, पपीता में क्या लिखा देंगे? नर्पुस्प, तो ये ध्यान रखना अधिक तापमान पे पपीता में मादा बढ़ता है, पपीता में कौन सा फूल बढ़ेगा? मादा, जबकि कुकर विट्स की हम बात करें, किसकी बात करेंगे? कुकर विट्स का, तो वहाँ पे बढ़ता है नर्पुस्प, याद रखोगे? कौन सा फूल बढ़ जाते हैं? नर्प, फ्रोस्प के लिए इसका कंट्र आपको पूछ लेगा, तो control के लिए क्या डालते हो, एक तो sulfur का उप्योग करें, huge sulfur, और दूसरा 0.1 परतिसत tanoo, tanoo का मतलब बोलते हैं dilute, किसका उप्योग करना है, H2SO4 का, किसका उप्योग करेंगे, tanoo H2SO4 का उप्योग करेंगे, अब हवा है, तो हवा को तो हम रोक नहीं स परतिरोध किस्म लगा देंगे, resistant variety लगाएंगे, जिसका नाम है Pusa Jant, क्या नाम है, Pusa Giant, लिखना इसको Pusa Jant, resistant variety किसके परती है, हवा के परती, एक ऐसी variety है, जो लंबी होती है, Jant का मतलब क्या होता है, लंबा, लेकिन ये किसके है resistant, हवा, यह एक ब्रस्त, अब ना धीरे धीरे जब तुम पढ़ोगे ना, तो किसी भी crop का ना प्रस्त तुझे पता लगने लगेगा, कि बंता क्या है प्रस्त, हम जब B.S.E.R. में पढ़ते थें, सच बताओं, तो मुझे कुछ नहीं पता लगता था, अपर अभी तुझे नहीं लगता होगा, जो गुरु जी प धरसल होता है, लिंग परिवर्तन होता है, आप जानते हो, हर एक चीज कंट्रॉल होता है, क्रोमोजोम के उपर पाये जाने वाले जीन पे, बिरिडिंग में ये डिसकस हम करेंगे, जैसे यह है क्रोमोजोम है, ऐसे से हमारे सरीर में, एक सेल की बात करूँ, एक कोशिका में इस तरह के कितने क्रोमोजोम पाये जाएंगे 46 और अगर जोड़ की बात करूँ तो जोड़ा में पाये जाएगा कितना 23 तो 23 यह उपर वाले मुझे दिखाना था कि सबसे उपर वाले जो होते हैं न यह गाट के उपर इसको हम बोलते हैं सेटेलाइट कौन सा क्रोमोजोम है बताओ सेटेलाइट और यही भाग जो बुनसुत्र का है क्रोमोजोम का यह कंट्रोल करता है किसको नर को इसको कंट्रोल करता है तो क्रोमोजोम के सबसे उपर वाले भाग जो गांठ लगे हुए है इसको हम बोलते हैं इसको टीलो मेर बोलते हैं क्या बोलते हैं टीलो मेर इसको सेटेलाइट क्रोमोजोम बोलते हैं कौन सा क्रोमोजोम सेटेलाइट और यह satellite chromosome किसको control करता है बताऊ मेल को तो मेल को control करता है यह सब point बड़ा अजीब point है और sex reversal जो पपीतम होता है वो एक ही gene control करता है सब को सब gene control करते हैं यह तो breeding का बड़ा मज़ेदार चेप्टर है इस क्रोमोजोम के जब खोलोगे न भाग तो खोलेंगे तो इसपे बहुत सारे जीन पाए जाते हैं बहुत सारे जीन अभी गाउं की भासम पढ़ा देता हूँ ऐसा ऐसा खूब जीन पाए जाएंगे suppose that यह जो जीन है यह फलों के आकार को बढ़ा रहा है यह जो जीन है सकेंड वाला suppose that यह फल की लंबाई को पेड की लंबाई को कंट्रोल कर रहा है कोई जीन ऐसा होगा जो फूलों के रंग को बना यह आपस में इंट्रेक्शन नहीं करेंगे यह जीन की घुसके जाके बोलेंगे और तेरे फूल का रंग लाल नहीं हो रहा है जादा रहे ऐसे इसे नहीं करेगा जैसे मैं काला हूँ तो इसके लिए कोई अलग जीन जीम में दार किसी का बाल घुंगरीला है तो उसके लिए कोई अलग जीन है जो घुंगरीले बाल केवल देखेगा और कुछ नहीं करेगा प्यानिक लोग यही करते हैं इस जीन को अगर पता लग गया कि यह जीन भलो की आकार को बढ़ा कर रहा है बढ़ा कर रहा है ना कुछ दिखते हैं और वो लोग कैसे यह काम करता है कि एक केंदर के अंदर नुकलियस के अंदर 46 क्रोम जो उसके अंदर जाकर के क्या देखता है DNA चोटे टुकडे जीन और जीन को कारता है और यह कैसे पता कर लेता है कि यह लंबाई बढ़ा रहा है यह चोड़ाई बढ़ा रहा है यह फलों की गोलाई को कोई फल देखा होगा गोल होते हैं सीता फल देखा होगा उबर खाबर होते हैं नारियल जो होता है ऐसा होता है उसमें मोच होते हैं रेसे होते हैं इन सब को बनाने वाला कोई ना कोई अलग अलग जीन है क्या है जीन अगर यकीन ने करो तो जो नारियल के फल बना रहा होगा ना उस जीन को काट लो और आम में डाल दो तो आम के उपर भी फैवर आने लगेंगे धीरे धीरे क्या आने लगेगा बैग्यानिकों के बहुत अच्छा लेकिन सरी सकसेज होगा नहीं होगे क्यों नहीं होगा कि हाइबिडाइशन में मैंने बताया है इंटर अस्पेस्फिक इंटर जेनरिक ये सब बहुत सारे फेक्टर काम करते हैं तुम छोड़ देना है दिमाग मत खा इधर आजा जीन कौन सा जीन है बताओ सिंगल जीन ठिक है अब आजाते हैं ये आपको फूल दिखा दिया मेल और ये देखो ये पहचानने का बढ़ाई जी क्या मैंने बोला फिमेल फ्लावर कैसा होगा बूल नोच कर सकते हो जैसे गुलाव में एक disorder होता है जिसका नाम है बुल हेड क्या नाम है साणव के माथे के जैसा जिसमें सिंग ने होते हैं वो वाले साणव की बात किया हूँ वैसा बुल हेड चलो ये कर दिया अब आते हैं आगे की कहानी की ओर important इसके root stock से प्रशना आते हैं मूल बरंद से तो एक मूल बरंद आपको बड़ा अच्छा याद रखना है केवल एक मूल बरंद कर लेना कौन सा एक मैंने अमरूद में आपने बात किया था कि अमरूद में पाला को रोकने के लिए ठंड में उसका नाम था Cdm Cdm Prat Rich Phalinum और चार बार बोला था Cdm Prat Rich Phalinum कहां बताया हो root stock सबसे पहले क्लास आम के पहले मैंने लिया था मूल बरंद का उसमें मैंने चर्चा किया यहां हम दो बात करेंगे जो हमेशा आते हैं देखो यह प्रश्न पार बार पूछता है ठंड परतिरोध root stock जो है इसका नाम है Mountain Papaya कितने एक्जाम में आया हुआ क्या नाम है तो इसको तो गुरु जी याद कर लेंगे Mountain जो होता है वहां पे ठंड होते हैं Mountain जो होता है बड़ा important है केरिका कार्डे मैंसिस क्या नाम है केरिका केंडा मैंसिस नहीं कार्डे मैंसिस यहां लिखा होगा कहिना यहां केंडा मारेंसिस गट लेना भाई अच्छोड़ देना ने तो ऐसे हम तो ऐसे पढ़ते थे केरिका पपाया और C4 केंडा केंडा का मतलब cold केंडा का मतलब क्या है cold कैसा resistant में यह काम करेगा cold तो इसी को नाम क्या है mountain papaya कौन सी papaya के नाम से रहे बता mountain papaya एक तो यह याद रखेंगे और दूसरा important जो अपना प्रश्न बनेगा virus resistant पपीता में सब से जादा क्या होता है वाइरस, चलो, वायरस से एक पॉइंट और याद आ गया, यानि फ्रोस्ट रसिस्टेंट तो ये ध्यान दखोगे, और रीवर स्पोर्ट या वाइरस स्टेंट में ये याद रखना, कॉली क्लोरा, कौनसा? तो याद रख लेना, कॉली क केरिका कॉली फ्लोरा केरिका कॉली फ्लोरा या वैस कोनेला कॉली फ्लोरा यह दोनों याद रख लेना चलो कोरिसी फोलिया जो होते हैं यह हाडनेस कह यानि कि कोल्ड हाडनेस यह भी हाड होते हैं थंडे में इसको कुछ नहीं हो सकता है पर आप तो कॉली फ्लोरा याद रख यह दो point आप याद रखते हैं इसको हम mountain papaya कहते हैं क्या बोलते हैं बताओ mountain papaya अब इस papita से याद आ गया मुझे एक point जो इसका अच्छा प्रस्ण बनता है वो भी करा लेता हूँ जिसका नाम है inter cropping क्या नाम है बताओ inter cropping एक प्रस्ण यहां से बनता है जो आप लोग रट लेते हो कि आम के साथ filler crop के रूप में क्या लगाते हैं papita क्या लगाते हैं papita तो हमने एक बाग लगाया ध्यान से समयना यहां वो प्रस्ण नहीं discuss करेंगे जो हम बाग लगाने में करवा चुका हूँ यह एक आम का पेड़ है किसका पेड़ है बताओ आम का और यहां पे हम कोई और पेड़ लगा रहा हूँ जो कैसा प्लांट है यह वाले इसको हम बोलते हैं filler क्या बोलोगे इस प्लांट को इसको हम बोलते हैं filler पादप और यह कौन सा प्लांट है आम आम कैसा है बताओ यहा भाग लगाया हूँ तो asthai है asthai को क्या बोलोगे permanent क्या बोल देंगे दोस्त out permanent और ये कैसा है asthai कैसा है asthai asthai को हम बोलते है temporary कैसा है temporary जिसको समय के अनुसार आप बदद सकते हो, change कर सकते है अब आम के साथ पादब कौन-कौन लगा सकते हैं तो एक तो लगाएंगे पी ए, पी ए, बाई ये, ये पपाया एक ऐसा वेराइटी, एसा प्लांट है ना, जो सबसे जादा इकोनोमिक देता है किसानों को, सबसे जादा इकोनोमिक कौन देगा, किसानों को कौन देगा, पपाया, तो ये इंपोर्टेंट है, क्या इसके साथ गार्लिक लगा सकते हैं, लहसन लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं, क्या इसके साथ देखना आप क्या नहीं लगाएंगे वो भी आज बोलोगा, पाकी दिन मैंने केवल पढ़ाया यह लगा सकते हैं, तो गार्लिक लगा सकते हैं, इसके साथ आम के साथ इंपोडेंट ह पपीता लगा सकते हो, गादलिक लगा गया, ओनियन लगा दियो, ठीक हाट, करॉंदा लगाते हैं सुखे परदेश में, क्या लगाते हो, करॉंदा और कौन लगाते हैं, फालसा ये चर्चा कर चुका हूँ, ये हो गया, ये सब सुखे परदेश, एरिड रीजन में पूछा आम के साथ, इंटर क्रॉप, फीलर क्रॉप के रूप में किसका उप्योग करेंगे, तो करॉंदा और फालसा, प्रस्न ये नहीं, ये तो मैं आम में करवा चुका हूँ, प्रस्न मेरा ये है, कि पपीता के साथ क्या लगाओगे, समझो आप मेरी बात को, उधर मैंने क्या ब पपीता, ये क्या है पपीता, अब पपीता के साथ यहां फीलर क्रॉप, जल्दी से कोई कमेंट में बताओ, मजा आ जाए, अरे सर, ये तो बताया ही नहीं कोई, इसके साथ पपीता के साथ फीलर क्रॉप में रूप में हम रखते हैं, सबसे अच्छा प्रस्न बनेगा और कौन नहीं रखेंगे, कौन नहीं लगाएंगे, कौन सा प्लांट पपीता के साथ नहीं लगाएंगे, तो ये नहीं लगाओगे मेरे दोस्त, मिर्च नहीं लगाओगे, कभी भी पपीता के साथ, क्यों नहीं लगाएंगे, गुरु जी इसका एंसर तो दो, तमाटर नहीं लगाना कभी भी पपीता के साथ क्यों नहीं लगाएंगे क्योंकि इसमें से एफिड का अटेक आलू नहीं लगा सकते हो क्योंकि इसमें एफिड यानि वाइरस अटेक क्या होता है इन सब पे जादा वाइरस का आकरमन क्या होगा ज्यादा और वाइरस और किसको आकरमन करेगा बताओ पपीता में पपीता में ज्यादा सिर्यस बिमारी कौन है बताओ वाइरस अगर वाइरस पपीता को भी नुकसान कर रहा है और मिर्च को भी नुकसान करेगा या तो कभी क्या होगा मिर्च में वाइरस लग जाएगा तो यही वाइरस किसको इंफेक्ट कर देगा पपीता को और पपीता में वाइरस है तो वो किसको इंफेक्ट कर देगा मिर्च को क्योंकि दोनों का परजाती क्या पाए जाएंगे सेम आराम से धोंग मचा के एदम गरदा मचा देगा यह फिर तो यह दोनों आपस में इंटर लगाएंगे तो Sir Papita के साथ क्या पूछेगा कौन intercrop लगाते या कौन नहीं लगाते हैं तो एंसर आएगा सब ही पपीता के साथ कौन intercrop में उप्योग नहीं करते हैं कौन नहीं करेंगे मेर्च टमाटर आलो क्यों नहीं करेंगे क्योंकि इसमें वाइरस का अटैक क्या होता है जादा चले आगे बढ़े तो अभी तो जंडल जंडल है न रोगे या टाइम है होगे चलो जो परहाया हूं उसको बता दो ये तो करवा दिया फपीते के बीच में बीच में एक आवरन होता है जिसका नाम क्या है सारको टेश्टा इसके बीच के ऊपर देखा होगा पतली पोलोथीन के जैसा होता है उसको क्या बोलते है सारको टेश्टा सीड को कितने डिगरी पे अस्टूर करोगे 10 डिगरी पे कितने मन्त के लिए करेंगे 9 मन्त सीड ट्रीटमेंट बीज उपचार किस से करते हैं श्टार लगा के लिख लेना बीज उपचार जो पपीता में करते हैं ये करते हैं थायो यूरिया से किस से करते हैं थायो यूरिया अरे बुरुजी ये थायो यूरिया तो बहुत जगा पढ़ा चुके हो सर कहां कहां पढ़ाए हो आलू में सुसुपता वस्था को क्या करेगा तोड़ेगा और सुसुपता वस्था को तोड़ने के लिए किसका उपयोग करते हैं बताओ थायो यूरिया का किसका उपयोग करेंगे थायो यूरिया और सुसुपता वस्था को बनाए रखने के लिए किसका उपयोग करते हैं डॉर्मेंस तो थायो यूरिया, यह हम उपयोग करते हैं किसका GA3 200 PPM, किसका उपयोग करोगे? GA3 जिबरेलिक एसीड 200 PPM, वन ग्राम जो पपीता, आपने कोई इसा फलो का बीज नहीं देखा हुआ जो ग्राम में मिलते हैं, केवल पपीता का बीज किसमें मिलता है? ग्राम में, क्योंकि यह costly होते हैं, एक ग्राम पपीता के बीज में, कितने बीज आते हैं, बताओ 20, और इसको tight bottle में इस तरह से pack करोगे, तब यह कितने महीने तक, बताओ, store रहेंगे? 9 माह तक, कितने तक रहेंगे? 9 माह तक. दिवस निर्प्यक्ष है, और यहां से कहानी मैं कल स्टार्ट करूंगा, क्योंकि 24 स्लाइड, अभी 58 स्लाइड तक जाना है, तो पपीता में 2 दिन लगते हैं, लिखा के पढ़ाता हूँ, तो 4 से 5 दिन की क्लास है. लेकिन जीवन में एक ही बार पढ़ना पढ़ेगा, दुवारा आपको जरूरत नहीं पढ़ेंगे, तो वीडियो आपको कैसा लगा? कमेंट में जरूर बताएं मेरे दोस्त, बहुत मेहनत करता हूँ आपके लिए, नए नए स्लाइड, 3 घंटा, 9 बजे से लेकर स्लाइड फिर पहले कि डिजीज डिसोडर आपको अलग करवा दिया, इसमें एक पॉइंट और करेंगे, सारे फ्रूट क्रॉप का कीट अलग करूँगा, बहुत सारे लड़के बोल रहे थे सर, एंटोमोलोजी का कोई समरी वाले, तो समरी भी कर रहा हूँ, एंटो का सारे कीट एक स पत्ति कहां हुई, एक्सिक, एंटोम नंबर कितना है, 18, अलग परकार की बात करें तो इसका क्या है, गुच्छी लगता है, इसी तरह के फूट लगेंगे, तरह के लगेंगे, और बाइसेक्स, अब पुस्पक्रम अगर पूछा जाए तो क्या बोलोगे, इसका पूछा ज होगा, क्या होंगे, इसमें अधिक तापमान पर इस बढ़ते हैं, जबकि कुकरवीट्स क्या होता है, हाइट तेमपरेचर पर क्या बढ़ता है, मिलनेश, बनेगा इलनेश, इसका कौमन नेम क्या था, इसे मिलाण ट्री की नाम से जानते हैं, वंडर ट्रॉपिक्स की नाम गा सब्सक्राइब करते हैं अगर बात करें तो 양थर कि पर्डथन तू राजी सब से तोक प्तव थो आपको कौन दिख रहा है आंध प्रदेर सबसे जादा-उतपादक्ता की बात करें oso नाडो में है ृणो में अगर सबसे जादा हमुड़ प्लाइकता की बात करें को है कॉन है इन फ्लोरोसेंस पताया था कि अगर male की चर्चा करेंगे तो पेनिकल और इसमें लमबे तरह के फूट पाए जाते हैं पूलेटरी ताइमोच के पाए जाता है भीमी के फाए जाते हैं पॉइंट फूर्ट टाइप इसका क्या होगा बेरी तरह के प्राबर होते हैं इसका नाम क्या है मेरे दोस्त पोली गेमस जो होता है लंबा होता है नर इसका जीनो टाइप जो गा क्या होगा और हर्मापोडाइट में होगा क्योंकि किसे कहोगे तो मेल होगा इसलिए बड़ा वाला से बड़ा वाले तो एम टू और क्या होंगे एम अगर फेमें जीनो टाइप क्या था स्मॉल और ठीक है रात को चार वजे तक हमने स्लाइट को किया है क्योंकि बाद मंडे से आपकी जन्राइट का सुरू है टांट बेड़ा है एक लिंक होते हैं और कौन-कौन होता है खजूर पपीता नारियल और पान कि स्क्स-रीवर्सलि के पाया जाता है कि समें पपाया में एट अलाइट क्रोमो जूम जो आक्रो वाले प्रोजओंचों क क्लेम करते है eco क्या करता है कट्रोल करते है Reno है होता है कि या सार क रेच्ट मैंने बताया था क्या कॉलीफ डिलोरा को याद रखना है किसके अबरण को हम क्या दे सब्सक्राइब है कित में स्टोर करते हो 10 नौमान्त कि पोटेंड काहनी अब हमend कहाणी को सुछ करते हैं क्या है बता हो यह दे न्यूनल प्लांट किसकी बात करेंगे आगर हम पापाया की बात करें प्लस वावा की बात करें अमरूर की बात करें तो ये दोनों कैसा है चल दान अगर हम सब्जीयों के बात करते हैं कौन होता है बताओ हम फल खाते हैं का फल खाते हैं तारे क्या है बताओ अगर वेज़ेवल्स में बात करें तो तैसे तमाटर हो गया इसका फल खाते हो पैगन का फल खाते हो का फल खाते हो अगो ओकरा की बात करें भेंड़ का फल खाते हो पर बीट से तब का आप क्या खाते हो फल पंद्रा सब्जिबल तो इसे होगे 15 सबजी 5 इस अपने लिखा और कौन है पपीता अमरूत ये सारे होते हैं और अगर आपको बात करें तो इसे याद रखोगे जिस अखाते हैं वो सब क्या होता है अपीता में स्ट्रेटिंग क्या होता है आपस में क्या होते हैं जोज Iggy मान लिये जाए पने संबंधी जैसे मान लिया जाए चचेरी बहन चाछा का कहलाएगा चचेरी बहन अपनी किया कर रहा है? कि अपने ही गा परिवार में खूंत पारे होते हैं? किसे होगे बताओ ये बार-बार पूछते हैं close relation सगे संबंधी के बीच साधी कर लेना कि अधिक करते हैं बताओ अधिक तापमान पे कौन सा फूल जादा आएगा तो अधिक तापमान पे कौन आते हैं कौन सा फूल जादा आएगा इमेल प्रवर्धन की बात करें प्रोपागेशन तो प्रोपागेशन की सपारा करते हो प्रोपागेशन की बात करें पपीता में प्रवर्धन की सपारा होता है तो के द्वारा और बीच सपारा कौन-कौन है तो और हम करते हैं आलसा में और किसम करते हो बता इस टाइम में और किसम करते हैं एंगो च करते हैं मैंगो च करते हैं और महेंगोश्टी में हम कहते हैं फलो के रानी कभी कभी आपको याधिकान जिगा लाइटी से कौन लिखा रहेगा रानी में बता इन सब का प्रवर्धन जो हम करते हैं परा करते हैं परा आपके सारवाली बुक परते हुए हैं पपीता में जो सिचाई करते हैं अगर पपीत हम करते हैं रिंग बारा किसके बारा बता ये रिंग और परचलित कि परचलित है यहां देखो यह रिंग कारों तरफ ये सिराई में अपीता में TSS मैंने पताया था आपको करवा चुका हूँ अ से आम अ से अंगूर कोनों का TSS बोला था और अगर हम अमरूत चर्चा करते हैं करोगे आठ से दस डिक्स करेंगे आठ से दस डिक्स वैस्ट कि आने वाले हैं तो कि चैले कितना है आठ से दस डिक्स अब हम बाकी की बात किये थे बाकी जो फल होते है उसका कितना है 11 से 13 डिक्स ठिक है याद हो जाएंगे जिंग फलेस स्वीट में कितना होता है 12 से 14 तो यह छोड़ देना इस कितना है पपीता में 11 अनार की बात करें तो 11 से 12 के आसपास 20 दर आपको मैंने कल बताया था दो तरह के आपने देखा था वेराइटी एक का नाम क्या था गाइनो डायोसियस यादा रहा है गाइनो डायोसियस में कैसा होगा गाइनो का मतलब फीमेल और एक कैसा होगा बाइसेक्सवल ठीक है और यह प्लांट कैसा होगा डायोसियस का म तो इसको हम बोलते हैं bisexual लेकिन प्लांट कैसा होगा अलग अलग प्लांट कैसा होगा अलग अलग तो इसमें सारे क्या होंगे productive यानि यह भी उत्पादन देगा यह भी उत्पादन देगा तो इसका बीजदर हम कम रखेंगे कितना रखेंगे दाई सो से लेकर 300 ग्राम के आस Gramm ३ड़े निख ते हैं 200 से 200 Gramm अब है Dioces जो होते हैं इसका 20 दर्ध इसका आधा कर देना अपने समझ जओगे न लग वग ईह प्रॉक्स कितने 400 से लेकर कितने 500 Gramm 400 से लेकर 500 Gramm किसका है Dioces का किसका है Dioces तो यह important point आफ याद रखोगे चले आगे अब एक प्रस्न यहां से भी अच्छा बनता है वो कौन है बताओ नॉर्माल सीडरेट गुरू जी चार सो से पांसो ग्राम ठीक है सर बॉइस सही नहीं आ रही है मादा पुस्पो में गोल फल लगते हैं ठीक है अच्छा कल वाले ट्रिक बता रहा है यह सही आरे निरंदर रवाज है तुझ चोबिस गंटा रहता यहीं है रेकरता क्या है तुझ ठीक है बढ़िया है परफेक्ट चले अब हम बात करेंगे किसका पेपेन का किसका बात करेंगे इस से प्रस्न देखो अच्छा बनते हैं पपीता है जो दिख रहा है न तुम लोग को क्या दिख रहा है उदर से पपीता है और यह सफेद वाला क्या है पपेन है क्या है पपेन अब इसमें जब चीरा लगाओगे न इसमें चीरा लगाया तो इस तरह के लेटेक्स निकलते हैं इसको हम क्या बोलते हैं लेटेक्स ये latex का रंग कैसा है बताओ, सफेद, अब ये latex किस से निकलते हैं, तो ये latex निकलेंगे कच्चा पपीता से, किस से निकलेगा, कच्चा पपीता, और इस जो कच्चा पपीता का आयू पूछ लेगा, कि unripe जो fruit होते हैं, green fruit होते हैं, इसका age कितना होना चाहिए, तो ये age ह होना चाहिए तीन माह का या तो आपसे दूसरे सब्दों में प्रश्ण पूछेगा कि पेपेन का प्रोडक्षन कितने दिन में करते हैं ट्रांस प्लांटिंग के बाद तो 80-90 दिन के बाद इसका क्या करेंगे बताओ चीरा लगाएंगे लेटेक्स को क्या करेंगे प्राप्त करेंगे कितने के दिन के बाद 80-90 तो ये कितने माह हो गया तीन माह तो पूछेगा कौन से पपीता से तो तीन माह के कच्छे पपीता से हम क्या प्राप्त करते हैं लेट पेपेन अब हम बात करते हैं इसका पहले आप सुन लो इधर कहानी पाज से क्या हो गया बताओ पापाया पाज से क्या हो गया पापाया पापाया से क्या प्राप्त करते हैं तो पापाया से प्राप्त करते हैं पपेन और कारपीन दो इंपोर्टेंट केमिकल हो गया यानि लेटेक्स पाज से पापाया पसे पपीता और सोरी पपेन में पाया जाता है एंजाइम और इस एंजाइम का नाम क्या है पेपसीन क्या नाम है पेपसीन और जामते हो कि एंजाइम जो बने होते हैं वो किसके होंगे प्रोटीन के बने होंगे तो पेपसीन में प्रोटीन का प्रतीशत कहीं कहीं पूछेगा आपको पपेन में प्रोटीन का प्रतिसत तो ये होते हैं कितना 72% कितना होते हैं बताओ 72 अब ये जो पेपेन है ना जो लेटेक्स है जिसका नाम हम क्या बोलते हैं बताओ पपेन इस पपेन का उप्योग कहां है यूज कहां है तो इसका उपयोग हम करते हैं जो कच्चा पपीता है न ये छोटा सा मान लिया जाए देखो ये कच्चा पपीता है इसका उपयोग हम करते हैं कि भाई मांस बनाते हैं न मीट तो देखाओगा मीट बनाने में लगते हैं टाइम बहुत ज़्यादा अगर बकरा को काट दिया अब इसका बना रहे हो तो इसमें लग जाएंगे 4-5 घंटे, तो थोड़ा सा कच्चा पपीता उसमें डाल दो, तो मीट को क्या कर देगा, जल्दी पका देगा, क्या करेगा ये, जल्दी पकाएगा, इसका मतलब ये जो पपीता, कच्चा पपीता का टुकड़ा है, जिसमें क्या है, पपेन है, वो किसका काम कर रहा है, वो काम कर रहा है बाचन का, यानि कि डाइजेशन का, तो ये डाइजेशन का भी काम करता है, इसलिए पपीता सबसे अच्छा फ़ल माना जाता है, खराब हो उसको क्या खाना चाहिए बताओ पपीता क्या खाना चाहिए पपीता या तो पूछ सकता है पेपेन में कौन सा एंजाइम पाए जाते हैं तो डाइजेस्टिव एंजाइम पाए जाते हैं कौन सा एंजाइम पाए जाते हैं डाइजेस्टिव दूसरा और इसका उप उपयोग होता है चियूंगम में, खाते हो ना उसमें भी पेपेन डाला जाता है, और कहां होता है बस्तरूद्योग में, टेक्स्टाइल इंडस्ट्री में भी इसका उपयोग किया जाता है, कपड़े को कलर करने में भी रंग में मिलाया जाता है वो लेटेक्स, ठीक है, तो ये तो उपयोग हो गया, किसका बताओ, पेपेन का, किसका उपयोग हो गया, पेपेन, बताओ पेपेन क्या है, कौन से पपीता से प्राप्त करोगे बताओ, पेपेन कचे पपीता से प्राप्त करते हैं, ठिक है, और इसमें प्रोटीन कितना परतिसत है, 72 परतिसत है, इसमें के रोग का उप्योग में लेते हैं सरवाधिक पेपेन ये पूछेगा किस से प्राप्त होता है तो CO5 इधर इन लिख दूँ किस से प्राप्त होते हैं CO5 यहां लेख देता हूँ अगर सरवाधिक पेपेन की बात करें सरवाधिक पेपेन की बात करें कि किस से प्राप्त होता है तो ये होते हैं CO5 एक वेराइटी है इससे CO लगा हुआ है इसका मतलब क्या है कोयमपडूर और ये कहा है तमिलाडू में और इसका कितना होता है इससे प्राप्त करते हैं तो 1500 से 1600 केजी पपेन यालि लेटेक्स प्रती येर प्रती हेक्टेर प्राप्त किया जाता है ऐसे लिखना है कितना 1500 से 1600 केजी अगर जेनरली हम बात करें देखो जेनरली भी यहां पर मैं लिख कि लाया कि जेनरली आपको कितना मिलेगा 250 से लेकर 375 सामानिता अगर पूछा जाए पेपेन उत्पादन क्या है सामानिता जेनरली अगर बात किया जाए तो जेनरली प्रोडक्शन पेपेन का कितना है ऐसे याद रखो 350 से 375 केजी प्रती हेक्टेर प्रती येर इतना उत्पादन होते हैं कितना है बताओ, 350 से 375, तो यह आप important point है, इसको धियान में रखना, सामानिता कितना पेपें, 350 से 375, CO5 से कितना प्राप्त करते हैं, 1500 से लेकर 1600 केची, कौन सा महीने में इसको निकालेंगे बताओ, तो इसको अब प्राप्त करोगे, जब पपीता का पेड कितने महीने का हो ज अब जो important point है कि देखो, पपीता का तो यह जो बना रहे हैं, आपने बोला बीजो के द्वारा लगाओगे, तो यह इसका बना दिया आपने नर्सरी, क्या बनाया बताओ, नर्सरी, तो नर्सरी आपसे पूछ लेगा कि कब लगाते हैं नर्सरी भाई, तो नर्सरी जो लगा इसका अप्रेल और मैं में, अप्रेल मैं में क्या लगाते हैं बताओ, नर्सरी, अब यह नर्सरी जो होंगे, कितने दिन में ट्रांस्प्लांटिंग करोगे, यह पूछ लेगा, कि ट्रांस्प्लांटिंग कितने दिन में करेंगे पपीता का, तो ट्रांस्प्लांटिंग का मतलब इसमें पौधे बन जाएंगे पौधा कितने दिन में तयार हो जाएगा जेनरली आपको हमने पढ़ाया है नरसरी में फलो का ट्रांस्प्लांटिंग किसका समानिता फल का ट्रांस्प्लांटिंग आपने बोला था गुरु जी एक से डेड़ साल में करते हैं कितने का रूट अस्टोक आपको बताया था ना पेंसिल के आकार का हो जाना चाहिए और ओर रूट अस्टोक कितने साल का होना चाहिए एक से डेड़ साल तक तो जेनरली जो होते हैं हलो में ट्रांस्प्लांटिंग जो हम नरसरी से लाते हैं पौध है तो वो कितने साल का होता है चाहे निम्बू का ले आता है अमरूद का लाता है वो कितने साल की होनी चाहिए देड़ साल की होनी चाहिए लेकिन पपीता में ध्यान रखना पपीता में ट्रांस प्लांटिंग कर देते हैं 45 से 60 दे आफ्टर सोईंग यानि कि 45 से 60 यान तो पपीता के कुछ इस तरह के बनेंगे पत्ती ये क्या है बताओ इसका पत्ती है और ये पत्ती है इसकी हाइट तो ये हाइट भी पूछते हैं कि इसकी हाइट जो होना चाहिए वो होना चाहिए 15 से 20 सेंटीमेटर कितनी हाइट होनी चाहिए बताओ 15 से 20 सेंटीमेटर और आ से दो माह का होना चाहिए अब जब आप जानते हो कि अगर हम नरसरी मेनेजमेंट बहुत अच्छा से मैं आपको पढ़ा चुका हूँ और इस में इस से बहुत अच्छे प्रश्ण बनते हैं नरसरी से तो नरसरी में एक इसमें बिमारी लगेगा, डिजीज लगेगा इंपोर्टेंट और वो बिमारी का नाम पहले भी अपन पढ़ चुके है बिमारी, उस बिमारी का नाम क्या है, टैंपिंग ओफ क्या है, टैंपिंग ओफ तो ये आपका अच्छा प्रशन बनेगा कि गुरुजी टैंपिंग ओफ जिसे हम कहते हैं आद्र गलन क्या बोलोगे, आद्र गलन आपको पता है कि ये जो आद्र गलन है जो होता किस से है, कवक से यानि कि फंजाई से होते हैं ये आद्र गलन किस से होगा फंजाई से, और इस फंजाई का नाम है दोस्त Pithium क्या नाम है Pithium FNA Dermatum यानि कौन सी Aspices है तो ये है Pithium Aspices तो Pithium आपको ध्यान में होना चाहिए Pithium FNA Dermatum तो Aspices लिख देता हूँ आपको Pithium Aspices ठीक है ये जो फंगस होता है ये कहां होते हैं मिट्टी में होता है मैंने बताया था कहां होगा ये मिट्टी में होंगे तो ये बीमारी भी आपको पूछा जाए तो ये कैसा है Swalbond disease है कैसा disease है बताँ Swalbond अब इसका नियंत्रन देखो इसका यही प्रशन आते हैं नरसरी से एक अच्छा सा तो इसका control की अगर बात करें तो control में या तो ये seed को infect करेगा तो आपको करना पड़ेगा seed treatment क्या करना पड़ेगा बताओ seed treatment दिने सर आपको पढ़ाया होंगे बीजो उपचार बीज उपचार बीज उपचार किससे करते हैं तो इसका दो तीन नाम आपको याद होना चाहिए जैसे agroson हो गया agroson हो गया serason हो गया और एक और सबसे ज़्यादा उपयोग हम करते हैं किसका थीरम का किसका करते हैं थाइरम का इसका उपयोग करेंगे at the rate of 2 gram परती या 2% में जिसमें आपको उपयोग करना है इसका उपयोग करेंगे एक और हम करते हैं nursery bed का nursery bed जो होते है न nursery bed जो nursery bed लगाया गया है इसका हम करते है smile drenching क्या करते हैं बताओ smile drenching smile drenching का मतलब होता है न मिट्टी को भिंगो देना ठ्रेंचिंग का मतलब समझते हूँ आप, जैसे नर्षरी लगा हुआ है पूरा मिट्टी उट्टि, उसको क्या करना है, रसायन से घंगो देना है, तो कौन सी रसायन से हम करते हैं, जिरा नाम बताना कोई, क्या है स्वाइल ड्रेंचिंग, कोई कमेंट करके बताना है, नए, copper oxy chloride bodaks misran ये तो हम उपयोग करते हैं nursery bed का spray करते हैं nursery bed spray जो करोगे ना ये लिखा होगा एसे में कहिन-कहिन spray याने कि छिड़काब जो करते हैं पूरी nursery जैसे ये मान लेजे nursery है ये मिट्टी लगा हुआ यहां पे और यहाँ पे ये पोधे लग रहे हैं अब इनको पूरा से बचाना है इस बिमारी से तो स्प्रे कर देते हैं जानते हैं एक तो बॉडेक्स मिश्रन का किसका कर देते हैं बॉडेक्स मिश्रन ये तो सब जानता है लड़का और दूसरा हम करते हैं copper oxy chloride का oxy chloride का उप्योग ये दो chemical आप याद रखना नरसरी में हम उप्योग कर देते हैं कबक को रोकने के लिए क्या है एक तो bodex mission और दूसरा क्या है copper oxy chloride ये हर बार अपने chemical नहीं लिखेंगे कि बार बार इसको आपको लिखे ना है और soil drenching जो करते हैं देख नाम ही मेरे भोल रहे हैं पता नहीं या formal dehyde लगा नाम एकदम नाम भोल रहा हूँ formal dehyde किससे करेंगे soil drenching formal dehyde तो ये दो तीन point ही आपको याद रखना है हर बार थोड़े जैसे ये नरसरी नाम आप फुल गोबी में पढ़ोगे पता गोबी में पढ़ोगे गाठ गोबी में पढ़ोगे मिर्च में पढ़ोगे सब जगे नरसरी लगाएंगे तमाटर में पढ़ोगे तो हर जगा इतना थोड़े लिखोंगा एक बार हो गया काम खतम बार इसलिए आपने देखा होगा कहीं कहीं मैं डाइरेक्ट मिर्च में बोल देता हूँ डेंपिंग आउफ काम खतम हर एक बार अपने को पूरी बीमारी डीटेल नहीं पढ़ना है तो तुम खुद बोर हो जाओगे तो यह होगे यहां पपीता एक ही में बीच के द्वारा होते हैं इसलिए अपने पूरा इसका डीटेल पढ़ लिया नरसरी मैंने पढ़ा दिया नरसरी मैनेजमेंट पपीता में पढ़ना है 10 मिनट का लेक्चर हो गया क्या है बताओ कब करेंगे इसमें दो तीन प्रस्ण बनते हैं नर्सरी कब लगाओगे बताओ अपरील और मैं में और इस कितने दिन में ट्रांस्प्लांटिंग करेंगे ये भी प्रस्ण आया हुआ है कितना 45-60 दिन में इसकी हाइट कितना होना चाहिए दोस्त 15-20 इसमें कौन सा बिमारे घातक लगेगा तो जिसका नाम क्या है डेम्पिंग ओफ ये इंपोर्टेंट प्रस्ण बन गया अब डेम्पिंग ओफ हो गया तो ये किस से होते हैं कबक से होता है किस से होता है बताओ कबक से कबक कहा होंगे ये स्वाइल में होगा आचानक मिर्थ हो जाएंगे कौन सी एस्पिसीज है PTHM FNA Dermatum क्या नाम है FNA Dermatum PTHM FNA Dermatum Next point control में C treatment B जूपचार जो करोगे किसके द्वारा EGRESON, CERASAN और THIRUM के द्वारा, THIRUM के द्वारा करेंगे पूरी नर्सरी बेड में छिड़काब करेंगे छिड़काब करेंगे भाई, भंजी साइड का छिड़काब कर देंगे किसका Bodex Misran और Copper Oxychloride 0.1%, 0.2% इसका उपयोग करते हैं 0.1%, 0.2% इसका उपयोग करेंगे और Swild Ranching करेंगे किस से Formal Dehyde Swild Ranching का मतलब आपको यही समझना है कि sowing से पहले यह करना है यह ध्यान देना यह कहां कर देना है बताओ sowing से sowing से पहले जब भुआई करोगे ना उसके पहले ही आपको आरे Swild Ranching कोई नया सब्द नहीं है मिटी को नहलाना मिटी को नहलाना सनान करा देना है किस से करवाना है Formal Dehyde अगर वाँ टबब बस अब दिखाया हूँ, फॉर्मल्टि हाइट का, आगला ये बता दिया कारपीन प्राप्त होते हैं और प्रेपेन प्राप्त होते हैं, इसको सुखाते कितने डिगरी पर, ये जो लैटेक्स है, ये क्या है बताँ, लैटेक्स दिख रहा है ये लैटेक्स कमलेस नहीं ना रहे है न तेरे को तो फिर ऐसे एकदम आजीव सी नसिली आँखों से कैसे देख रहा है तू यह जो लेटेक्स है देखें आप यह जो लेटेक्स है इसको सुखाते हैं तो इसको सुखाएंगे कितने डिग्री पे बताओ 45 से 50 डिग्री सेल्सियस पे कितने पे 45 से 50 डिग्री सेल्सियस पे अब यह लेटेक्स है लेटेक्स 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 प्रिजर्ब इसको संरक्षित करते है संरक्षित नहीं प्रिजर्ब को परिरक्षित परिरक्षित किया जाता है किसको Latex को किसके द्वारा KMS के द्वारा किसके द्वारा KMS का पूरा नाम बोलना Potassium Meta Bisulfide क्या नाम है Potassium Meta Bisulfide इसके द्वारा परिरक्षित किया जाता है Latex जो होते हैं यह Latex सही करना यह टाइपिंग मिश्टेक होगे Latex obtained कितने दिन में करते हैं यहां लिखा हुआ है 80-90 दिन में कितने दिन में प्राप्त करते हैं 80-90 तो मुझे जल्दी बताओ कितने दिन में इसका चीरा लगा दोगे 80-90 दिन में कितने temperature पे इसको सुखाएंगे भाई Latex को 42-45 डिग्री पे किस से preserve करते हैं उसमें कौन सा केमकल डाल देते हैं कि लंबे समय तक इसको हम preserve कर सकते हैं KMS KMS याद रखेंगे KMS का उपयोग हम करते हैं रंग हीन फलों के लिए किसके लिए करते हैं रंग हीन जिसमें कोई color नहीं हो तो इसमें color नहीं है, तो इसमें उपयोग हम किसका करेंगे बताओ, KMS का, किसका उपयोग करोगे, KMS का, चले आगे बढ़ जाएं, तीन माह वाले कच्छे फल से निकाला जाता है, एंजाइम का नाम क्या है, बताओ, पेपसीन करवा दिया, जयामिती पहले करवा चुका आप 2 into 2, कितना रखेंगे, 2 into 1, और पूसा नन्हा जो variety है, उसका कितना रखेंगे, 1.25 into 1.25, तो अगर आप से spacing की बात किया, तो जंदली कितना, 2 into 2, 1.8 into 1.8 meter square भी रखते हैं, लेकिन पूसा नन्हा जो हमारी कैसी किस्म है, बौनी किस्म है, कैसी है, बौनी किस्म, पूस नन्हा, ये है ड्वार्फ वेराइटे, ड्वार्फ वेराइटे, कैसी वेराइटे है, ड्वार्फ, बौनी किस्म है, जिसकी दूरी हम रखते है, 1.25 into 1.25 meter square, किस पर रखोगे, 1.25 into 1., कितने प्लांट आएंगे, बताना जरा, कल्कुलेशन करके, रटा होगा, एक टम, 64, बाग देना तो मुश्किल पड़ जाता तुझे, ड्वार्फ इंटू ड्वार्फ नहीं दे पाते हो, तो ये तो वार है, 1.25, 100 को अगर मैं पूछ लेता हूँ, 100 को डिवाइड करो, 1.25 से, कितने आएंगे, नरू या, ये से कर लिया अब, हो गया न, भाग दो, तुरत मोबाइल निकालता है, मोबाइल कहारे, खोपी पर करना है, कितना आएगा, 80, कितना आएगा, और फिर इधर 80, 80, 80, कितना हो जाते हैं, बताओ, 64, कितने प्लांट आते हैं, 64, परती हेक्टियर प्लांट, ठीक है, अब हम बात करते हैं, नर्सरी ये सारे पढ़ा चुका हूँ, नर्सरी उर्सरी सब हो गए, एक बार देख लो, अप्रील मही में, दो महीने के पोधे, ए इतने परतीसत, 10 परतीसत, पाला जो होता है, फ्रोस्ट, अगला पॉइंट है, ये पूरी पढ़ना नहीं है, फ्रोस्ट, फ्रोस्ट के लिए किसका उप्योग करते हैं, पॉइंट 1 परतीसत, H2, SO4, बता चुका हूँ, कहां करवाया हूँ ये फ्रोस्ट, कि पपीता जो हो होता है, बताओ, संबेदन सीट, करवाया हूँ, यानि फ्रोस्ट के परती होगा, टेंप्रेचर के परती होगा, और किसके परती, विंड के परती, तो ये ही पाला को कंट्रॉल करने के लिए, नियंतरन करने के लिए, किसका उप्योग करते हैं, 0.1 परतीसत, किसका, H2, SO4 क या तो हम इरिगेशन कर देंगे, इरिगेशन का मतलब होता है, खेद में आपको क्या कर देना है, सीचाई, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो डिरेक्ट पपाया, अगर आप विडियो देख रहे हो, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, दिक्कत इसलिए होगा कि कल से मै एक्स्ट्रा मिला है, तो तीन पॉइंट ओर हम सेयर करना चाहते हैं आपके साथ, क्या है, हाई टेंपरेड़ जो होता है, अगर 35 डिग्री से बीद से ज्यादा टेंपरेचर ले लेगा, तो इसमे फीमेल जो होते हैं, वह बांच हो जाते हैं, फीमेल जो हो जाते हैं, यह कि high temperature में मैंने बोला कि femaleness बढ़ते हैं ज़्यादा आप बढ़ा दोगे तो female कैसे हो जाएंगे बांज sterile हो जाएंगे ये एक point आपको समझना है कारपे low light क्या है या कारपे lowडी क्या है देखो इसमें कुछ नहीं होते हैं कारपे lowडी क्या होता है इसमें male plants we are fruits यानि जो नर पौधे होते हैं न वो फ्हल रखते हैं उसको हम बोलते हैं कारपे lowडी ठीक है क्या है ये बताओ ये केवल लग यहां लिखना है नर पादब में फल का बनना कभी ऐसा संबभ नहीं है तो मैंने बोला था केवल पपीता में संबभ है नर पादब में किसका बनना फल का बनना केवल यह पौइंट इतना बागे कुछ ने अब इधर सब भूल जाना आप इसको इसको लो मैं इसे काट देता हूँ एक ही point रखना क्योंकि तुम इंगलीस में देखोगे तेरे दिमाग खराब होंगे 1 gram seed एक gram अगर आप seed खरिदने जाओगे तो पपीता के कितने बीज आएंगे तो इसमें आएगा 20 कितने आएंगे 20 एक gram अगर हम लेंगे तो कितना बीज आएगा 20 यह important है और बीज की हमने बताया जीवन काल बीज का जीवन काल याने बीज जीवन काल कितना होता है यहाँ देखो seed की viability कुछ नहीं करोगे तो कितना है 45 डे लेकिन अगर हम इसको स्टोर करेंगे कितना डिगरी पे 10 डिगरी पे कल मैंने बताया था ना टाइट बोटल में 10 डिगरी पे तब इसको हम कितने दिन तक रख सकते हैं 9 मन्द तर कहां तक रख सकते हैं लेकिन ऐसा ही रूम टेमपरेचर कितना दिन तक फिर भी जिवीत रह सकता है 45 डे का अगर उपज की बात करें कि पपीता का उपज कितना है तो कल मैं पढ़ा चुका हूँ 60 से 75 टन परती हेक्टेर कितना उपज होता है बताओ 60 से तो ये केवल 3 पॉइंट आपको लिखना है यहां पे कि 1 ग्राम जो सीड होत होते हैं बीच का जीवनकाल कितना है 45 दिन तक और उपज इल्ड कितना होता है 60 से 75 टन परती हेक्टेर ठीक है अब हम बात करेंगे किसकी वेराइटी की किसकी चर्चा करेंगे वेराइटी हो गया पपीता फर्ष्ट जो वेराइटी है जिसका नाम क्या है खल जो चेंज कराया वो वाले पीटी ने दिये क्या राजे सर इसी में तो दिये तो खोल दिये दूसरा क्या कि चले हैं दो तरह कि हम बेराइटी पढ़ेंगे कौन-कौन है एक का नाम है डायोशियस और दूसरे का नाम यह कहां यह तो मैंने कल चेंज कराया था वेराइटी रुपो रुपा तो यह तो रहरे वेराइटी देख वोगे कौन-कौन नाम है एक का नाम क्या था गायनो डायोशियस और दूसरे का नाम क्या है डायोशियस तो इसमें ना पपीता में तुमसे पूछेगा निमलिखित में कौन डायोशियस variety है निमलिखित में कौन gyno dioces variety है तो ये बड़ा confusion तो जो बाउना होते है ना और लंबा होते हैं ये दोनों variety याद रखना है dioces का क्या याद रखोगे trick बताओ क्या मैंने बोला दो तरह के variety होते है एक का नाम क्या है gyno dioces और दूसरे का नाम क्या है dioces तो जो variety बाउना होंगे dwarf होगा या tall होगा लंबा होगा ये होते हैं dioces जैसे पूसा नन्हा नाम ही है गमले में लगाए जाते हैं ये गमला है ना उसमें ऐसे नन्हा छोटा नन्हा तो इसको बोलते हैं pot garden यानि कि कहां लगाए जाता है गमले में अभी बताऊंगा पूसा जैंट जैंट का मतलब होता है न बड़ा यानि ऐसा पपीता जो लंबा हो देखो ऐसे लंबा हो तो ये लंबा है तो इसको हवा तुरत गिरा देगा अरे पपीता में दम क्या होते हैं विचारे में लकडी तो है नहीं तो ये इसे आएंगे हवा इसे सुला देगा इसको लेकिन फिर भी ये पूसा जैंट किसके परती हवा के परती क्या होते हैं रसिस्टेंट तो ये important प्रस्ण बनेगा wind resistant कौन सी वेराइटी है तो wind resistant वेराइटी है क्या नाम है पूसा जैंट क्या नाम है बताओ पूसा जैंट ध्यान रखोगे अब देखो नीचे पीछे आमने कर भिया नहीं किया अब हम बात करेंगे आप से पूसा डवार्फ ये देखो किती है छोटी सी वेराइटी है जमीन के जस्ट बगल से हैं पपीता शुरू हो गए तो ऐसे पपीता लग जाए तो गाउं में तो रहने ही नहीं देंगे गाउं में बकरी जानके यहां खोल देगा मेमे करके आजा थोड़ा इसके पास अब वो लेगा मैं क्या करूँ तो बकरी खा गई तो खा गई तो यह दिक्कत आते हैं इसमें तो यह कैसी वेराइटी है बताओ ड्वार्फ वेराइटी है क्या नाम है पूसा ड्वार्फ यानि बौनिक इसम है ड्वार्फ है इसको हम बोलते हैं पॉट वेराइटी भी कौन सी variety बोलोगे pot का मतलब क्या होता है गमले में, पात्र में बरतन में तो इसको लगा सकते हैं ऐसा गमला ले करके आराम से इसमें पपीता को लगा सकते हो ठिक गमला बनाया आ तो इसमें बना सकते हैं pot में ठिक है तो बताओ pot का दो variety बताओ एक का नाम क्या है पूसा ड्वार्फ और और गमले में कौन लगा सकते हैं एक है पूसा नन्हा क्या नाम है इसका पूसा नन्हा अच्छा आप बोला जाए कि दोनों में सबसे ड्वार्फ कौन है दोनों में सबसे ड्वार्फ कौन है तो कैसे करेंगे कमेंट में जल्दी बताओ सबसे ड्वार्फ कौन है पूसा ड्वार्फ या पूसा नन्हा कौन है पूसा नन्हा अजर सबसे बौनी आजाए सबसे बौनी वेराइटी तो वो कौन है पूसा नन्हा और पूसा नन्हा जो है म्यूटेंट के द्वारा किसके द्वारा विक्सित किया गया है उत्व परिवर्तन के द्वारा विक्सित किया गया वेराइटी है जिसका नाम क्या है पूसा नन्हा अगर आपसे एक्जाम में पूछा जाए कि बताओ निमलिखित में से कौन डायोसियस वेराइटी है option A, पूसा नन्हा option B, पूसा ड्वार्फ option C, पूसा जैंड option D, सभी तो क्या अंसर करोगे? सभी अब यह 99 पेज पूरा खुल भी ने पाएंगे यार हाँ, यह देखो नरसरी मैंने कल जोड़ा था, इसमें ठीक है अप्रेल मैं चलो यह तुम्हें सब करा दिया 0.1% एग्रोसान, फॉर्मल डिहाइड यह करा दिया copper oxy chloride करा दिया plant यह, हाँ, यह new slide है, मैं रोज change करता हूँ slide में, देख ले भाई कल कुछ और था, आज मैं कुछ और change कर दिया यह variety मैं खुदी चाहता हूँ कि हमेशा update एक teacher को update होना चाहेने तो वही एक ले करके रोज जुपते रहो तो तुझे कोई देखने वाला भी नहीं पूसा देलेशियस, कितने तरह की variety की बात किया मैंने, दो तरह के कौन-कौन, एक का नाम क्या है gyno-dioseous, दूसरे का नाम क्या है, dioseous अब हम बात करेंगे, अच्छा पहले तो आप दो समझा चुका हूँ, किसके बारे मैं समझा जा हूँ वो कर लेता हूँ, dioseous तो पूसा जैंट कैसा है, हवा के परती dioseous, ड्वार्फ बता दिया boni variety, पूसा नन्हा सरवाधिक boni, और ये कैसा है, mutant है कैसा है, mutant variety सबसे boni variety है, और सको pot garden बोलते हैं, किसके लिए उप्योग में किया जाता है, pot garden तो pot garden में ऐसा नहीं किया, अगर option आ जाता, बताओ, कि निमलिकित में pot garden variety कौन है अब option है, पूसा नन्हा नन्हा और पूसा ड्वार्फ ड्वार्फ का मतलब क्या होता है, बाउना और option आए both तो क्या टिक करोगे, both ये दोनों क्या है, pot garden pot garden कुछ नहीं, मैंने बोला न, गमले में लगाये जाने वाला, क्या कहलाएगा pot garden, इसे लगता है कि अजीब तरह के सब्द बोल रहे हैं pot garden अब हम बात करते हैं, इधर से dioces, gyno dioces चलो जल्दी से बता दो, gyno dioces में अगर पूछा जाए, फूल कैसे होंगे मेरे भहिया, तो क्या बोलोगे, gyno का मतलब गुरु जी, female और दो सब्द रहे तो bisexual, ये तो होंगे फूल इसमें, पूछेगा ये plant कैसा होगा, अभी just मैं पढ़ा क्या आया हूँ, एक में होगा ये मादा वाले, female और एक पेड ऐसा होगा, जिसमें female और नर, दोनों होगा जिसको हम बोलते हैं, bisexual plant ऐसा होगा, अलग-अलग और जो 100% क्या होगा उत्पादक होगा ये भी उत्पादन देगा production देगा, और ये भी क्या देगा production, तो कौन सी variety, 100% production देता है, बताओ, तो वो variety का नाम क्या है gyno-dioceus कौन सा variety है gyno-dioceus, अब इसका नाम सुन लेते हैं, पहला नाम है pousa delicious, क्या नाम है pousa delicious अब ये कैसा है, 100% productive, समझ जाओगे सो बीज लाया, सो के, सो बीज क्या होंगे, फल देंगे, पूसा majesty अगला है, मेजेस्टी क्या है, मेजेस्टी इससे पेपेन निकाला जाता है better keeping quality का मतलब होता है, इसका रख रखाव लंबे दूरी तक इसको ले जा सकते हो, इसकी self life क्या होती है, जादा स्वैंग की आयू क्या होती है, जादा अगला है कूर्ग हनेडियू कौन सी वेराइटी है, कूर्ग हनेडियू मैंने सार में एक ही लाइन में लिख दिया वो थोड़ा जीब सा लगता है, पढ़हाने लगे अग ये selection, chain किया गया पुर्ग हनेडियू का chain हुआ किस से, मधु बिंदू से किस से हुआ है बताओ मधु बिंदू से, किस से हुआ मधु बिंदू, मैंने बताया था मधु नाम आते हैं, समझना है वेराइटी है, मस्क मिलोन का किसका है, मस्क मिलोन मस्क मिलोन का मतलब क्या है तर्बूज या खर्बूज खर्बूज का मधूज सब्दाते हैं किसका समयना है खर्बूज का मधूज सब्दाते हैं किसका समयना है खर्बूज का ये मधूबिंदू है तो मधूबिंदू ये किसका है पपीता का और इसी को कहते है हनी ड्यू कभी कभी पूछे कुर्ग हनी ड्यू किस से चैन किया गया तो ये चैन किया गया था हनी ड्यू से क्योंकि मधो बिंदू का ही नाम क्या है हनी ड्यू क्या नाम है हनी ड्यू याद रहेगा कुर्ग हनेडियू किस से चैन किया गया हनेडियू से हनेडियू का नाम क्या है पर ये सब कुछ ने पूछेगा अगर पपीता में वेराइटी आते है न तो ये इंपोर्ट है पूछ लेगा मधू बिंदू किसकी वेराइटी मधू बिंदू किसकी वेराइटी है तो मैंने क्या बोला आधिकांस्ता मधू किसके होते हैं मासे मधू मासे मस्क मिला लेकिन दूरगापूर आ जाए दूरगापूर मधू तो दूरगापूर सब्द यूज करते हैं सब्जियों में पढ़ाऊंगा तर्बूज के लिए अब और एक और कौँ मधू आ गया मधू बिन्दू तो यह बिन्दू आ जाए तो यह किसके है पपीटा का बित्दू किसके है पपीटा की ताइवान राजस्थान में उगाये जाने वाले वेरियरिटी क्या है ताइवान ताइवान रक्त जैसा गुदा ऐसे फार दोगे ताइवान को न तो लगेगा अच्छा रक्त ही बाहर आ रहे हैं तो किसके जैसा गुदा है बताओ लाल रक्त गुदा किसका होता है ताइवान गुदा से दो ही प्रस्ण बनते हैं एक तो गुदा लाल होंगे एक तो गुदा गुलाबी होगा गुलाबी गुदा होते है सन्राइज सोलो का किसका होता है सन्राइज सोलो का गुदा कैसा होगा गुलाबी और गुलाबी को अंग्रेज लोग बोलते हैं पिंक फ्लेस फ्लेस का मतलब होता है गुदा pinkless कैसा है तो pink और ये P से pink P से pier नासपाती के जैसा किसके जैसा नासपाती के जैसा अच्छा एक variety अपन पढ़ रहे थे किसमें आम में सेब सेब एपल सेब सेब के जैसा कौन सी variety थी रुमा में अमरूद सेब के जैसा variety पूछ रहा हूँ आम में क्या है देविलाल बोल रहा है अमरूद समझ में आ रहे हैं ये वाते एपल कलर किसकी variety है अमरूद की लेकिन आम की ऐसी variety बताओ जो सेब के जैसा दिखे तो वो है रुमानी कौन है अब एक बार में तो देख याद होगा ने जितना तुझे पढ़ना था उसका तीन गुना डोज दे रहा हूँ तो थोड़ी सी दिक्कत तो होंगे जब कोई चीज एक तम है भी जाते है तो थोड़ा तकलीफ तो होता है लेकिन धीरे धीरे आपको आदत बढ़ जाएंगे लगेगा ने ठीक है चले ये वेराइटी बहुत इंपोर्टेंट है जिसका नाम क्या है सूरिया क्या है मुरली को कॉलेज मिला है तो मस्कूराता मस्ता अब तो और मोच बढ़ा कर लेगा मुरली इससे मिठाई ने खाया इसको कभी उमीद ने था कि गोवर्मेंट कॉलेज मिलेंगा ठाया कर भई ये इसी पागल बना रहा है आज कल आज कल करके आपके इतने अच्छे रिजल्ट हुआ आज इसलिए संथा ने सुंदर कांड का प्रोग्राम रखा है आज क्लास नहीं है कोई दो बजे के बाद हाँ आज सुंदर कांड होंगे चार बजे से लेकर आठ होजे तक तो सब को आना है घर के नीचे ठीक है परसाद उर्साद वहीं विवस्था किया गया जो मांगना है भगवान से मांग लेना हमें सदेख यहां कराता हूँ क्लास कितना साब सुथरा आनन दाते हैं एक बार होना चाहिए यह सब महौल ठीक रखते है संदाई सोलो क्या है नासपाती से पिंग फ्लेस रेड लेडी यह इंपोर्टेंट है रेड लेडी तो रेड लेडी किसकी वेराइटी है बताओ ट्रांसजेनिक किसम है कैसा है ट्रांसजेनिक वेराइटी है यानि जिसमें जीन का क्या किया गया है ट्रांसफर तो इस वेराइटी को क्या बोलेंगे ट्रांसजेनिक लेकिन रेड लेडी तो है पपीता का लेडी फिंगर किसकी है lady finger किसकी variety है lady finger lady finger variety है किसकी kela की और kela की कैसी variety है 2N वरावर 2X यानि की diploid variety है कैसी variety है diploid जिसमें chromozome की संख्या कितनी होगी 22 कितना होगा 22 तो ये important है बताओ मुझे जल्दी जल्दी बताओ तो गुलावी गुदा किसका है सन्राइज सोलो का अच्छा लाल गुदा किसका है ताइवान का ट्रांसजेनिक वराइटी कौन है red lady कौन सा है red lady निमलिकित में से कौन गाइनो डायोसियस वराइटी अगर एक्जाम में आ जाए गाइनो डायोसियस दो वराइटी आपको याद रखना है एक तो पूसा मेजेस्टी और पूसा डेलेसियस जानते हो अब तुम लोग पढ़ने लगा CO5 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 में सबसे जादा पेपेन होता है सबकी मदर मानी जाती है पूसा मेजेस्टी पेपेन का उत्पादन में अगर किसी से हुआ तो किसी को न किसी को तो मा तो मानेंगे न कि भाई किस से किस का चेन किया गया तो सबसे जादा पेपेन अगर देखा जाता था पहले तो मेजेस्टी से किसे मैजेस्टी से इसलिए मैंने उसमें पेपेन सब्द लिख दिया लेकिन होता है ना जो बाप है बाप से भी ज़्यादा उसका बच्चा कभी देखा होगा उत्पादन ज़्यादा देने लगता है यह हेटरोसिस में पढ़ेंगे ब्रिडिंग में बाप तो अपने आपको बहुत ताकतवर मान रहा था उसका बेटा उससे भी ताकतवर हो जाए तो वही हो गया CO5 बिचारा चेयन किया गया था किसे मैजेस्टी से अब मैजेस्टी का नाम सब बूल गया अब किसको लोग जानने लगे बताओ CO5 तो यह है हेटरोसिस यानि बाप से भी बड़ा हो गया कौन बेटा चलो आप आगे जल्दी करवाद दोता हूँ यह होगे आपके वेराइटी का पूरा कहानी CO5 सरवादिक पेपेन लिख दिया हूँ 1500-1600 पंजाब स्वीट्स हत्रस गोल्ड यह 347 आतंगवादी आरे 247 चलाते हैं है ना आप क्या याद रखोगे 347 यह संगर वेराइटी है CO3, CO4, CO7 इल्ड कितना है यह केजी में अगर बात करें तो इतना अगर टोटल बात करें इसका 40-50 कीलो देखो प्रती पोधे होते हैं इल्ड कितने हैं 40-50 केजी अब पपीता में हमने कुछ डिजीज के बारे में बात किया था कॉलर रॉट पहले ही बात कर दिया हूँ कॉलर और तना का मतलब कॉलर जमीन से उपर क्या कहलाता है कॉलर अगर नरसरी की बात करेंगे तो नरसरी में कौन सा बिमारी लगेगा बताओ जल्दी से आद्र गलन तो ये भी स्वाइल बॉर्ण डिजीज है सबसे खतरनाग पीठियम अस्पिसीज ये पीछे पढ़ा चुका हूँ जमीन से उपर इस तरह से तना गल जाएगा इसको हम क्या बोलते हैं कॉलर रॉट अगला है आद्र गलन अभी हमने खूब चर्चा कर दिया आचानक मर जाना नरसरी खतम हो जाना ये क्या कहलाएगा आद्र गलन लीटिल लीफ कर्ल क्या है लीफ कर्ल ये किससे होते हैं वाइरस से और इसका ले जाने वाला कौन है वाइट फलाई तो ये सब आप डिजीज में देखना जहां अपना फुल डिटेल किये इस तरह से पत्ती क्या हो जाते हैं मुड जाते हैं यहां मुजाइक किससे होता है वाइरस से और इसका वेक्टर कौन है एफिट मुजाइक का वेक्टर कौन है फिर तो ये डिजीज में दुबारा फिर तुझे पढ़ने की जरुवत नहीं कि उसी को अपन रड़ते रहें ये केवल हमने कर दिया एक रिवीजन रिंग धबा ये भी किससे होता है वाइरस से होता है रिंग स्पोर्ट्स इसको कहते हैं वाइरस से अब इसके बाद जो है न थोड़ा सा पॉइंट देखो मुझे कुछ-कुछ न इसमें से हटाना पड़ेगा सलाइड को ताकि पेज लिमिट जो है न ये खतम हो पाई ये लोग दो मिनट और है कैसे खोलो रहे अब तो ना तो पेज खुल रहे हैं इसमें सेलेक्ट कैसे होंगे कुछ-कुछ हटाने दो इसमें ये मेन तो कीट दिखाना था तुझे दो-चार कीट कैसे पता लएगा कि कौन-कौन आज में पढ़ा रहा हूं चले एक मिनट और आगे तो दिखाना कर दो तो कर दो इस संतालिस है फिर खोलूंगा तो उतना ही हो जाएंगे चले तीन कीट मुझे दिखाना था इसके लिए आपको इतना मेहनत करना पड़ा पर देख लेते हैं कोई ने लास्ट उसी में लिख लेना आप एगरिकल्चर वाले बुक में सार में हैं लिख लो परमुख घाट तक कीट क्योंकि बिमारी कर चुके थे अपन पहले पहला लिखना रेड स्पाइडर माइट गुरू जी डवल ओ के कोर्स में जेट वाले जेट वाले ने रे ये तो पड़ा रहा हूं मैं मान ले जेट में तु बता दे न तिरे M.S.E. में भी कोई तपड़ा दिया होगा पागल जेट फेट तो एक मन में बनाये वे जेट वाला ये जेट किसी लिवस है जेट में बचारा है इसके आदा भी नहीं पड़ा है आदा क्या पचीस परसेंट नहीं पड़ा है जेट में उसमें देखना डवल ओ में क्या पहले वाले होटी तो नहीं डाला है उसको चेंज कर देना चले कीटों की बात करें तो कीट में कौन है पहला देखो Red Spider Mite तीन कीट हमें दिखाना था यह कीट है क्या है इसका नाम बताओ Red Spider Mite इसको ध्यान में रखोगे अब इसमें देख पापीता में यह बहुत वड़ा समस्य आप देखते हों जाओं में ऐसा कि फल के ऊपर ना ऐसा सफेद सफेद और उसके बाद काली-काली से मिट्टी के जैसा जम जाए तो यह होते हैं कीडे के जैसा और इसके पत्ति ना आपको ब्लैकिस ब्राउन कलर का ऐसा दिखेगा कैसा दिखेगा तो इसके लक्षन में अगर बोला जाए तो पत्ति आपको कैसा दिखेगा बताओ पत्ति तो पत्ति आपको एक तो पीला दिखेगा कैसा दिखेगा बताओ पीला और जो फल होते हैं यह आपको भूरा दिखेगा कैसा दिखेगा भूरा और फल खुरदरा हो जाएगा रफ भूरा तो यह इसका में लक्षन है अब स्प फर के द्वार्ट एक एक लाइन लिख लो इसमें ज्यादा डिटेल अपने कुछ करना नहीं है आप तो बहुत ज्यादा पूछेगा पपीता के परमुक कीट कौन है तो नाम याद होना चाहिए लाल स्पाइडर माइच ठिक है अगला रूट नौट निमे टोड जिसको हम बो और कहां टमाटर में पढ़ चुके हो और कहां पढ़े हो बैगन में पढ़ चुके हैं ये देखो निमे टोड है जो क्या करता है जडों में गाट करते हैं जड़ गाट इसमें पपीता इस तरह से होंगे संटेड ग्रोथ का मतलब होता है ना पपीता में ग्रोथ दिखेगा ही ने और आप जानते हो निमेटोड आज देश की बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है इस तरह के पपीता आपको दिखेगा लग रहा है यार तिन चार फल लगे हैं छोटी मोटी तो इसमें क्या होता है plant growth is sunted and dry यानि कि पादब क्या हो जाएगा बताओ सूख जाएगा कैसा हो जाएगा सूख जाएगा और पूरे व्रधी इसकी क्या हो जाएगी रुक जाएगा plant कैसा हो जाएगा सूख जाएगा और व्रधी पादब की रुक जाएगी जिसे हम क्या बोलते हैं अंग्रेज में sunted growth यानि growth इसका रुख जाएगा तो इसके लिए control के लिए आप क्या डालोगे फ्यूरा डाउन 3 ग्राम पर प्लांट 3 ग्राम पर प्लांट इसको बान के ही रखो इतना यहां बान दे बस ले तू भी ऐसे करते रहते हैं बस इतना खुब है गुमते थोड़ा सा और दे तो बस मैं maximum खुब है ऐसे है ठीचर को ही बान दे आगला रेनिफॉर्म निमेटोड वरोइंग निमेटोड हमने किसमे चर्चा किया था आम में, केला में या पपीता में किसमे किया हूँ केला में किसमे किया हूँ रेनिफॉर्म निमेटोड रेनिफॉर्म इसका रूट आर डैमेज यह किसको डैमेज करेगा जड़को जड़को नास करेगा दूसरा पत्ती कैसा हो जाएगा इसमें पीला पत्ती कैसा होगा इसका पीला दूसरा important point तीसरा विर्धी क्या हो जाएंगे, रोक जाएंगे, ये तो सब में लिख सकते हो, विर्धी क्या होगा, रोकेगा, विर्धी को ये रोक देगा, और पत्ती और सूख जाएंगे, पत्ती कैसा हो जाएगा, सूख जाएगा, तो ये लक्षन है, इसके लिए भी किसका उप्योग करोग फ्यूराड तो दो important उससे ज़्यादा ये important याद रखना root not papita में नहीं पूछेगा आप से पूछेगा rainy form nivetode तो rainy form nivetode किसका important आप याद रखोगे papita का एक last है metagenia परभाब पाया जाता है metagenia क्या होता है देखो ये genia परभाब है ये क्या है दोस्त जीनिया एक बार दिखा दिया तो खूब है जीनिया और जीनिया परभाव ये देखने को मिलता है मक्का में जीनिया परभाव कहां देखने को मिलता है बताओं मक्का याद रखोगे जीनिया जीयमेच जीनिया जीयमेच जीनिया जीयमेच तो मक्के में इस जो दाने हो जाते हैं ना लाल पीला नीला इसको हम बोलते हैं जीनिया तो जीनिया होता क्या है पराग कन का परभाव किसका परभाव परता है पराग कन का परभाव सीड पे अगर पड़े बीज पे पड़े बीज पे किसका परभाव पोलेन ग्रेन का इफेक्ट अगर पड़ आगर पेरिकार्प पे पड़े, तो उसको हम बोलते हैं मेटा जीनिया, क्या बोलोगे हैं मेटा जीनिया, तो देखो यह फल ऐसा, कभी कभी आपने देखा होगा, यह मेटा जीनिया परवाव खजूर में भी देखने को मिलते हैं, यह मेटा जीनिया ना अंगूर में देखने को मिलता है जहां फल लग रहे हैं यह मेटा जीनिया आपको करेला में देखने को मिलेगा वीटर गाड में यह मेटा जीनिया आपको खीरा में देखने को मिलेगा कुकूंबर में देखने को मिलेगा ये मेटा जीनिया भी आपने बोला पपीता में देखने को मिलेगा तो यानि कि किसका परभाप देखो इस तरह कि फल न लगेंगे चेंज ऐसे तो इसको हम बोलते हैं क्या मेटा जीनिया क्या बोलोगे मेटा जीनिया कभी-कभी आपने करेला देखा होगा ना लटके रहते हैं पीला लाल ऐसा हो जाते हैं तो किसमे परभाब पढ़ रहा है पेरिकार फल भित्ती पे जो परभाब पढ़े उसको हम क्या बोलेंगे बताओ मेटा जीनिया मेटा जीनिया किसमे होते हैं खीरा में होते हैं और किसमें करेला में और किसमें अंगूर में और किसमें खजूर में देखने को मिलेगा और अभी किसमें बता रहा हूं बताओ पापीता में जबकि जीनिया ऐसा परभाब किसमें देखने को मिलता है जीनिया परभाब मक्का एक पर ऐसा इमेज जरूरी है गाउं के लोग हैं अच्छा यह जीनिय परभाब है तो पोलेन ग्रेन का परभाब किस पर पढ़ गया था बीजो पर तो वो क्या याद रखोगे जीनिया लेकिन फलों के उपरी भाग पर पढ़ जाए तो इसको हम बोलते हैं मेटा जीनिया तो आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे मिलेंगे कल आपके साथ कहते हैं अमरूद तो कहानी फिर उसी तरह से सुरू करूँगा जैसे हर क्रॉप में हम करते हैं सबसे पहला इसका बोटनिकल नेम इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं आपसे क्या नाम है सीडियम इसमें पी साइलेंट होते हैं ध्यान रखो आप टीचर बनोगें कभी-कभी सी सीडियम गवाजावा इसमें समय बरवाद होंगे तो जल्दी अल्ली लिख देता हूँ इसका फैमली इंपोर्टेंट है फैमली क्या होता है कुल तो ये कूल है इसका मिर्टेसी ये इंपोर्टेंट है ये और किसका होता है माटेसी तो ये होते हैं जामुन का किसका होता है बताओ जामुन को इंग्लिस में क्या कहते हैं इंडियान ब्लैक पेरी तो यह जामुन अच्छा इसके अलावा और कोई है तुम्हारे नजरों में जिसकी फैमली होती है मेटे सी अच्छर दिमाग लगाओ जो बच्छा बताया पांसो रुपया नगदेवाड सर्च कर ले तू कहें ओनलाइन वाले भी चैलेंज को स्युकार कर सकते हैं कि और कोई आपके लगते हैं क्रॉप जिसका फैमली है बिटेसी जामुन तो लिख दिया इसके अलावा बेर में तो नहीं है बेर का बेर हम रैम ने सी चिकू का भी नहीं है लीची में सैपने डिये सी अभी तक इंसर नहीं आया कुछ बोल रहे हो आलू पागल आलू तो सो लेने सी आलू भुखारा रोजे सी टेंपरेट फुरूट जितना है वो रोजे सी मिर्च तो वो गदे सोलेने सी है मिर्च इधर काजू एनाकार्डिये सी क्लोब बिलकुल इधर भी एंसर आया क्लोब का देखना क्लोब का क्या है फैमली आपको पढ़ना नहीं है यह स्पाइसेज में नटमेग का देखना नटमेग इस सब का क्या है मिर्टेसी चलो अब मैं बात करूँ इसके ओरिजिन की बात करें तो ओरिजिन कहा है उत्पत्ति हलाकि यह पॉइंट ना आपको लिखा हुआ है इसमें समय बरबात नहीं करेंगे कूल क्या होता है मिर्टेसी फैमली मिर्टेसी गुनसुत्रों की संख्या कितनी है यह प्रस्ण भी बनते हैं अच्छे और कौन सा भाग खाते हैं इसका ध्यान रखना स्टार लगाना पेरिकार्प पलस इसका खाते हैं थैलेमस क्या क्या खाते हो पेरिकार्प पलस थैलेमस तो यह भी एक स्टार लगाना पेरिकार्प पलस धेलेमस इंपोडेंट अब आते हैं गुनसुत्र की संख्या यानि 2N वराबर कितना होता है 22 कितना होता है 22 अब हमें बताओ 22 किसकी किसकी क्रोमोजोम की संख्या है किसका है पलक तक याद रखोगे कुछ-कुछ पलक तक ऐसे आपका एक तो याद है अमरूद पर से क्या होता है परवल कुकरवीट्स में पढ़ते हैं केवल यही एक कुकरवीट्स ऐसा है जो डायोसियस होते हैं डायोसियस का मतलब एक लिंगी होता है इसमें नर अलग रहेंगे मादा अलग बाकि सारे जो कुकरविट्स है ना उसमें नर और मादा साथ साथ रहते हैं और है स्पाइन गार्ड है स्नेक गार्ड है पर वो सब तुझे पढ़ना नहीं लग का मतलब होता है लोकी और लोकी को अंग्रेज लोग बोलते हैं बोटल गार्ड क्या बोलोगे बोटल गाड परवल को बोलते हैं पॉइंटेड गाड कौन सा गाड है ये पॉइंटेड गाड किसे कुकरविट्स में गौड का राजा भी कहा जाता है किंग अफ गौड किसे कहा जाता है पॉइंटेड गाड को कभी खाये हो राजस्थान में पॉइंटेड ग जाते होना उससे बड़ा भाई है थोड़ा सा बड़ा होता है कर से क्या हो गया बता कर से तर यह सारे देखो कुकरविट्स चल रहा हूं तो कुकरविट्स में याद हो जाएंगे कर से करेला कर से क्या है करेला जिसे हम कहते हैं बीटर गार्ड कौन सा गार्ड है पीटर गार् तर से क्या हो गया तर्बूच तर से क्या हो गया तर्बूच जिसे हम क्या कहते हैं वाटर मिलोन पलक तक चल रहे हैं न अग का से हो गया करउंदा का से क्या हो गया करउंदा तो करउंदा कभी क्रोमोजोम की संख्या कितनी है बाइस तो अमरूद को कहां तक जाना है बताओ पलक तक, कहां तक जाना है, पलक तक, याद हो जाएंगे, कुछ और है, अगर आपको लगता होगा, अच्छा, यह होटी वाले तो तुरत तुरत लिख देते हो, तो और है, जैसे, लोविया की अगर हम बात करें, कौपी की बात करें, तो इसके भी क्रोमोजोम की संख्या कित बोलते हो, red gram और green gram, black gram, sorry, green gram और black gram, red gram तो हो गया अरहर, नहीं, तो अरहर भी लिख देता हो ले भाई, यह तो बड़ा अच्छा है रे, सारे gram इधर है, gram को छोड़ कर, gram का मतलब चना, जिसका 24 होता है, कितने होते हैं, 24, सारे gram को छोड़ दो, तो कौन-कौन gram बचा इधर प्लैक ग्राम यह तो बड़ा अच्छा देख कॉंसेप्ट बन रहे हैं रेड ग्राम और कौन है ग्रीन ग्राम कौन सा ग्राम ग्रीन ग्राम इन तीनों का क्रोमोजोम भी कितना हो गया 22 तो यह हो गे सारे आपके 22 क्रोमोजोम याद रह जाएंगे इस तरह से तो अभी हमने किया क्रोमोजोम की संख्या क्रोमोजोम की संख्या के बाद important आएंगे इसका fruit type fruit type पूरी revision करते जाओगे इसलिए मैं बोलता हूँ होटी होटी घर पे मत जाके पढ़ना कोई और subject पढ़ो फल परकार 20 वार तो मैं ही revision करा दूँगा तुझे फल परकार क्या होगा जो गुच्छे में लगते हैं तो ये भी कहा लगता है बताओ गुच्छा में अच्छा अम्रूद गुच्छा में लगते हैं सर हाँ गुच्छा में लगेंगे, कौन-कौन इसके पहले बता चुगा हूँ, टमाटर गुच्छा में लगे थे, पैगन गुच्छा में लगा था, मीर्च गुच्छे में लगे थे, आलू गुच्छा में लगा था, अरे सर आप तो फलो की चर्चा करुन गुरुजी, तो फलो, अ इधर कौन गुच्छे में लगे थे अंगूर गुच्छा में लगा था पपीता पढ़ाया हूं गुच्छे में लगे थे केला कहां लगा था गुच्छे में लगे थे अब कौन लग रहा है गुच्छा में अमरूद गुच्छे में लग रहे हैं उसके बाद अगर बात करू तो चीकु कहां लगता है, गुच्छा में इन सब का फल परकार होते हैं क्या, बेरी क्या कहोगे लेकिन बेरी तो सब जगह पढ़ भी लोगे, चलो ठीक है बेरी पढ़ लिया, पर बेरी से आप गलती करोगे तीन प्रस्त देखो आप क्या क्या एक तो आएगा एक BGA बेरी क्या आएगा बताओ एक BGA बेरी ये प्रशना आते हैं एक BGA बेरी जिसे हम बोलते हैं Single Seeded बेरी तो Single Seeded बेरी की अगर बात करें तो इसमें मैंने आपको बताया था That खजूर किसका एंसर जाएगा खजूर गुच्छे में लगते हैं पर खजूर के अंदर कितना बीज होता है एक या दो एक इसलिए इसका नाम है एक बीजिये बेरी क्या बोलोगे एक बीज अच्छा अरे गुरुजी खजूर में अगर बेरी नहीं रहे तो जिसमें गुठली होता है उसको डूप कहते हैं क्या बोलोगे उसको तो इसका एंसर क्या जाता डूप अप्सन ही नहीं है तो हम करेंगे एक बीजिये बेरी और एक याद रखना बहु बीजिये बेरी बहु बीजिये अच्छा सा दो उदाहरन याद रखना एक तो फालसा और अब जो लिखने फालसा और एक लिख रहा हूँ अमरूद टाइरेक्ट भी लिख सकता था लेकिन इतना भासन देना पड़ा मुझे बताओ अमरूद में क्या लिखोगे multi-seeded बेरी, अब confusion नहीं अगर option रहा बेरी तो बेरी टिक कर देंगे अमरूद को खाया बहुत सारे बीज मिले उसमें तो हमने क्या टिक किया बताओ उसका बहु बीज ये बेरी किसका रखोगे बहु बीज ये बेरी अमरूद का किसका है तो ये होगे इसका फल परकार अब हम बात करेंगे इसके फल परकार के बाद अमरूद का तुझे दिखाता हूँ फूल एक तो ये सारे चीज बेरी एक एक पॉइंट इधर से कराते हुए जाओं ये कौन सी वेराइटी है बताना और ये कौन सी वेराइटी है सफेद है इसलिए ये वेराइटी मैंने लिया इलाहवाद की बहुत प्रोपर वेराइटी है पोपलर वेराइटी है इलाहवाद सफेदा जो उक्टा रोग के परति क्या है परतिरोज सर अभी नाम ले रहे है उक्टा रोग इसलिए लेता हूँ कि तेरे मन में ये बिमारी चलते रहे, बाद में ये बिमारी पूरा पढ़ना है, इसलिए पहले ये क्या है ललित वेराइटी, ये बहुत important वेराइटी, CISH से निकाला गया है, जिसका नाम पूछेगा, ललित कहां से निकाला गया है, तो ये वेराइटी निकाला गया है, कहां से CISH, क्या पूरा नाम होता है, Central Institute of Sub-Tropical Horticulture, ये कहां है उत्तर परदेश में, और उत्तर परदेश में एक जगह है जिसका नाम है लखनो, क्या है, लखनो, अच्छा, ये कौन सा वेराइटी है, ये मुझे भी ने पता है, पर ये बताते हैं, ये क् एपल कलर, कौन सा कलर है, एपल कलर, एपल कलर पूछेगा कहां की फेमस वेराइटी है, इलाहवात की, कहां की है, और मैंने बताया था, एपल सेप किसकी वेराइटी है, एपल के जैसा सेप, कौन सी वेराइटी है आम की, रुमानी, कौन सी है, रुमानी, ठीक है, बहुत सा इस त्रामदार प्रस्ण है, फूल के बारे में हम चर्चा करेंगे, अमरूद का फूल आप लोगोंने सब देखा होगा, ये अमरूद का फ्लावर है जिसमें आपको मधु मक्षी दिख रहे हैं, क्या दिख रहे हैं? मधु मक्षी, तो परागन किसके दौारा होगा बताओ, पोलीनेशन अगर हम बात करें तो मैंने बताया था अधिकांस फ़लो का पोलीनेशन किसके द्वारा होगा तो ये होंगे गुरुजी किसके द्वारा honeybee के द्वारा जिसे हिंदी में आप कहते हो मदु मख्री और मधु मख्री का मुख्ञ कारी मैंने बता दिया हो कि इसका मु मध का उत्पादन, मध का उत्पादन करना, ये तो दूसरा है, पहला फंक्सन है इसका परागन, कौन सा कारी है इसका परागन, यानि मधु मख्य का मुख्य कारी क्या है, पोलिनेशन, अब इसका एक बात और कर लेते हैं, फूलों की चर्चा किया हो तो, पुस्प करम के बार जी देखो रेसी मोज और साइम में बेसिक अंतर क्या है ये मैं बता चुका हूँ आपको मेली जो पुस्पकरम होते हैं ये दो तरह के ही होते हैं कौन-कौन एक को कहते हैं रेसी मोज क्या बोलोगे रेसी मोज और दूसरे को हम बोलते हैं साई मोच क्या बोलोगे साई मोच तो इसमें होता है साई मोच अमरूद में क्या होते हैं साई मोच रेसी मोच में क्या होते हैं पूराना फूल जो है इधर लगेगा ऐसे लगेंगे ऐसे लगता जाएगा इस तरह से इसका छोटा फिर इसका छोटा ये पेड़ ऐसे इस तरह के फूलों का अरेंजमेंट आप सरसों में देखते होंगे देखते हो ना तो जो चीज हम गाओं में देखे न उससे compare करें तो पूछेगा ऐसा जो फूलों का करम होता है इसमें old flower जो होते हैं पूराने फूल होते हैं वो कहा होंगे नीचे अब देखो इसके माथे पे फूल नहीं आया तो ये पेड़ ना बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा ऐसे नीचे से देखो ये क्या लगा हुआ है, फूल, अब इसी से क्या बनेंगे बाद में, फल अगर ऐसा कोई वैराइटी तुम बिखसित कर 도 बाद में, जैसे टमाटर में होता है तो टमाटर में ये फूल लगे, इसमें फल लगेगा टमाटर, तो ये टमाटर दो, तीन, चार ले लो, पहली बार चार टमाटर लिया, तब तक ये छुटकिनिया बोलेगा मैं अभी बड़ा हो रहा हूँ, फिर ये बड़ा होगा, फिर एक बार को इतना ले लेना, फिर ये जो variety होते हैं न, word denote करते हैं indeterminate को, किसको करते हैं बताओ, indeterminate, हिंदी में बोलते हैं asimit, कैसा है बताओ, asimit, जिसकी कोई सीमा नहीं है, यह बढ़ते जाएंगे, और ऐसे variety हम लगाते हैं green house में, कहां लगाते हैं, तो tomato में चर्चा करूँगा, अभी तो हमें दोनों मांतर क ही आएगा, और इसमें क्या होते हैं न, यह भूल माथे पे ही आजाएगा, लोग, अब माथे पे आ गया न, तो इसका विकास ज़्यादा नहीं होंगे, क्योंकि माथे पे आ गया तो यह signal हो गया, कि अब बिर्धी नहीं करूँगा, तो basic अंतर क्या होते हैं, रेसी मोज, स कह लाएगा, सिर्शस्त फूल, किस में पाये जाते हैं, साइमोज में, और यही पाया जाता है, अम्रूद में, कहां पाये जाएगा, अम्रूद में, चले अब next point की ओर चलते हैं, उत्पत्ती की बात करूँ तो वो कहा है, मैक्सिको, और şu मैक्सिको, आपको उत्पत्ती मिल तो इंडो वर्मा कहां पढ़ चुके हो इंडो वर्मा केला की अगर पूछा जाए तो भारत कौन सा है भारत और पपीता का पूछा जाए तो पपीता का हमने बताया था मैक्सिको या ट्रॉपिकल अमेरिका ओप्सन आ जाए तो भी हम टिक करेंगे क्या ट्रॉपिकल अमेरिक क्या टिक करोगे ट्रोपिकल अमेरिका उष्ण अमेरिका और यही सेम रिपीट हो रहे हैं किसमें अमरूद में अमरूद को कहीं कहीं पेरू भी लिखते हैं तो घवराना नहीं है क्योंकि एन आई वैविलोब साहिब के जो क्लासिफिकेशन था पहले पूरे 20 को 8 वर्गों में बाटा फिर उन्होंने बाट दिया 11 वर्गों में इसलिए बच्चों को न यह बहुत कन्फ्यूजन होते हैं अरे सर कहीं अमरूद आप लिखा देते हो ट्रोपिकल अमेरिका कहीं मेक्सिको कहीं पेरू तो जैसे जैसे बात में क्लासिफिकेशन अलग होता गया ना जैसे पहले तो आठ भागों में बाटा तो आठ भागों में बटा ना तो मैक्सिको और ये और ये तीनों एक ही में आते थे तीनों कहा आता था एक में जब एक ग्यारा भाग में बटाया तो पेरु को उन्होंने अलग कर दिया पेरु को क्या कर दिया अलग इसी लिए ये variation आपको देखने को मिलते हैं कई बुक में आपको ये देखने को मिलेंगे अलग-अलग इसका common name की बात करें तो इसे हम बोलते हैं apple of tropics क्या बोलोगे apple of tropics लिखा हुआ है इसे गरीबों का सेव भी बोलते हैं तो ये important point है कि गरीबों का सेव किसे कहते हैं poor man's apple किसे कहते हैं तो ये कहते हैं जैसे देखो गरीब लोग तो सेव खाता नहीं विचारा 120 दिन, 150 दिन में तो हम लोग सेव देख लेते हैं आरे सेव जा रहा है, सेव जा रहा है तो हम अमरूद जब खाते हैं ना दूसरे को बोलना चाहिए, यह सेव है, क्या है, सेव, तो गरीबों का सेव कौन है, अमरूद, अब आते हैं, यह अच्छा प्रस्त, क्या है, अमरूद में पाया जाता है, पेक्टीन, अगर चाहूं तो इसमें भासन देड़, दो घंटा दे सकता हूं, पर तुम्हारे लिए क्या मतलब बनेंगे रहे, केवल यह लगता है, इसे पढ़ता हूं, तो लगता है, रट रहा हूं, अमरूद में पेक्टीन पाया जाता है, फाइवर की मात्रा 7 परतीसत होते हैं, अगर ऐसे ठीचर पढ़ाता है, तो मुझे बहुत गुसा आते हैं, 7 परतीसत, तो यह तो कौन कौन सा एक अमरूद आपके सामने बना रहा हूं, जो है कच्चा अमरूद, कैसा अमरूद है, और एक अमरूद मैं यहां बना रहा हूं, जो यह कैसा अमरूद है, पका हुआ, तो यह अमरूद है कच्चा, कच्चा, और यह अमरूद बना देता हूं, पीला से हैं, यह कैसा बना दिया पका आप मुझे ये बताओ सबसे important अमरूद में प्रशन आता है पेक्टीन से किस से आता है पेक्टीन तो जो कच्चा अमरूद होते हैं इसमें पेक्टीन 1.5% से जादा होते हैं समझना इस बात को मैंने क्या बोला जो कच्चा होते न देखता होगा कच्चा अमरूद से किसी के सर पे मार दो तो सर फूट जाएंगे उसके कारण ये जो कठोरता होते हैं वो किसके कारण आ रहा है पेक्टीन के कारण अब ये सारे कहानी अपन समझेंगे पेक्टीन पे अब ये अमरूद में धीरे धीरे इसके अंदर एक गैस का होगा संसलेशन और वो गैस है इथाईलीन क्या है बताओ इथाईलीन समय के साथ इस गैस की मात्रा बढ़ेगी किसमें बढ़ेगा अमरूद में तो ये इथाईलीन जो होते हैं पेक्टीन को घुलाएगा घुला देगा किसको घुलाने की कोशिस करेगा बताओ पेक्टीन को कौन घुला रहा है बताओ इथाईलीन जब पेक्टीन ये घुलने लगेंगे जिसको आप बोलते हो फल न मुलायम होने लगा जैसे इसको हम सुरू में टच करेंगे अरे यार अभी कड़ा है अमरूद पका हुआ नहीं है फिर ये पियरका को इसे टच कर आहा मुलायम लग रहे हैं इसका मतलब ये फल क्या हो रहा है बताओ पक रहे हैं तो पकने का मतलब आप क्या बोलते हो गुरू जी इसमें इथाइलीन जो है न वो ज्यादा हो गया एक प्रस्ण तो यही बनेगा इथाइलीन क्या हो गया ज्यादा इथाइलीन ज्यादा होगा तो आपको याद रखना पिला से लिखता हूँ पेक्टीन की प्रतीसत बढ़ेगी या घटेगी ये important प्रस्ट अब आप समझो मैं क्या बताना चाहरा हूँ हम लोग रट लेते हैं कि जेली अभी आपके एक्जाम में पिछली भरती में आया था जेली बनाने के लिए पेक्टीन का प्रतीसत होनी चाहिए कितनी एक प्रतीसत या एक प्रतीसत से ज़्यादा एक प्रतीसत से कम अगर ऐसा प्रस्ण हो तो आप निश्चित गलत करोगे एक परतिसत से होना चाहिए कम 0.9 हो जाए 0.85 हो जाए तो अब देखो होगा क्या जैसे जैसे ये तो है 1.5% कितना है 1.5 और ये मैं बना रहा हूँ अभी ऐसा परतिसत ले लेता हूँ जिसमें अभी एक परतिसत अब बताओ एक ऐसा अमरूद ले रहा हूँ इधर एक अमरूद और बना रहा हूँ जो पूरी तरह से और पीला कर रहा हूँ और पीला समझो ये ऐसा अमरूद देखा है ना बिलकुल पीला हो गए जिसको अगर थोड़ा सा और दबा दोगे तो एक दम पिचक जाएंगे पुछ ऐसा निकल जाएगा तो ये पूरी पकी हुए आप बताओ इसमें तुम बताना मुझे पेक्टीन जादा या कम इसमें पेक्टीन एक परतिसत से भी कम यानि बना लेते हैं 0.7 परतिसत 0.5 परतिसत अब समझो हमें तीन तरह के अमरूद मिला एक कच्चा वाला एक बीच वाला जो पका हुआ ये पूरी पका हुआ इसको फुली राइब बोलता हूँ फुली राइब अब आपसे प्रस्न पूछे कि जेली बनाना है तीनों में किसका बनाओ गया इसका बनाना है अब बताओ जेली किसका बनाना है देखो तुम कित्ते रठते हो फिर भी प्रस्न गलत होगा 100% लिख लो इसका बनाना है गुडिया दिमाग लगाना तुम लोग तो ग्रहनी हो घर में भी बनाती हो जेली बली ज्यादा पका हुआ चीज कभी फाइदे मंद नहीं होते हैं ध्यान दखना बीच वाला है अब आपको पता लग रहा है न कि प्रस्न क्यों पूछता है अब आप अधिकारी बनोगे जेली बनाना है अच्छे उत्तम किस्म का जेली तो आपको ध्यान देना है इसी के लिए ले पागल हम यूज करते हैं पेक्टीन मीटर इसी के लिए यूज करते हैं ने तो हमें क्या ज़रूद जो फल पक गया डारेक्ट लाता ले भाई जेली बनाओ ले भाई जेली बनाओ लेकिन अगर उसमें प्यक्तिन की परतिसत कम होते जाएगा ना तो जेली पूरी तरह से जमेगा ही नहीं तो जानते हो पोलो थीन में जेली बंद कर दोगे और चारो कोने पे थोड़ी थोड़ी जेली लगा रहेगा बोलेगा मैं जमा ही नहीं तो कारण पूछेगा क्यों नहीं जमा भै बोलेगा प्यक्तिन परतिसत कम था क्यों कम था क्योंकि इथाइलीन की मात्रा ज्यादा थी क्यों ज्यादा था इथाइलीन क्योंकि आपने समय से तुड़ाई नहीं किया तासपति खेलने में रह गे कहीं घूमने चले गे तो ये सा तो इसमें citric acid भी पाया जाता है क्या पाया जाता है बताओ citric acid तो ये भी जेली बनाने के लिए important है और दूसरा important मैंने बोला fiber क्या है बताओ fiber fiber की मात्रा इसमें बहुत ज़्यादा पाये जाते हैं अगर पूछा जाए कौन ऐसा fruit है जिसमें fiber ज़्यादा पाये जाते हैं तो अमरूद tick करोगे कौन tick करेंगे अमरूद ये important है fiber की percent क्या पाये जाते है अमरूद में cut hole में भी ज़्यादा होते हैं तो इन सब के कारण इसका हम उपयोग करते हैं जेली बनाने किसमें बनाने में करोगे बताओ जेली तो ये point आपके clear होगे जेली अब हम आगे बढ़ते हैं next point कौन सा टिक करोगे exam में कौन सा percent लेना है अपने को एक परतिसत कौन लेंगे एक परतिसत अभी आपको ये हटा देता हूँ केवल तुम भी वही याद रखो एक परतिसत जादा कम नहीं अब चलें next point की ओर चलते हैं ये जेली है जेली को कहा जाता है ना कि ये पूरी तरह से ठोस नहीं है semi solid है क्या है ये semi solid है तो ये जेली बनाने के लिए सर्वोत्तम खुब ऐसे फल दोंगा जिसका किस से जेली बनते हैं jam बनते हैं तो post harvest में ज्यादा अच्छा पढ़ाओंगा यहाँ पे समय बरबाद हो जाएंगे रहने दे आप ये क्या है इसका जेली को major करने के लिए jail meter तो jail meter अच्छा घर में किस से test करेंगे बताओ घर में jailी बना रहा हूँ तो ऐसा थोड़े है कि जेली बनाने के लिए हमें सबसे पहले jail meter उठा के लाओ खरीद के लाओ jail meter कैसे check करोगे पानी वाले बरतन में जेली को डालेंगे जेली नीचे अच्छा नीचे चली जाएगे तो नीचे तो खूब सारे डाल को डालो नीचे चली जाएगे घूलेगे नहीं अच्छा चलो एक बात तो यह आद मैं शिखा कि वो घूलेंगे नहीं तुम लोग कभी जेली उली नहीं बनाई कुछ बनाती हो घर में कुछ नहीं ऐसा है जीवन चल रहा है कुछ बनाया कर हाँ भै जेली में चलो ठीक आरे चाय बनाये हो कभी चाय को कैसे टेस्ट करती हो कैसे करते हैं चाय को टेस्ट कुछ करते होंगे सर प्लेट में डाल करके ठीक है सीट टेस्ट खुद जीब से चाट करके ठीक है मज़ा है जीब से चाट ले तो यह सबसे अच्छा घरेली उपा है, चाट ले भाई ठीक है चाई को कैसे करते हैं, देखता होगा चाई बनाने वाले भी ऐसे हाथ पे रखते हैं, तो जेली जब बनाते हैं ना तो यह एक seat होता है देखो जब बुक में लिखा रहाता है ना seat test जब हम लोग पढ़ते हैं, सच में कोई पढ़ाया है नहीं था बैचार है seat test का लगता था कि कोई अलग से चीज आता होगा जिस पे हम test करते होंगे कुछ नए seat test, seat का मतलब होता है, यह seat है पेपर का बना, इसलिए पेपर seat बोलेंगे, प्लास्टिक का बना होता, प्लास्टिक seat बोलेंगे अलमुनियम का बना होता, अलमुनियम seat बोलेंगे, तो हो गया, seat तो समझ में आ गया अब seat ले लिया, अब इस seat पे क्या डाल देंगे थोड़ा सा, जेली अब जेली को नई, इस seat को ऐसे bend करोगे हलका जुकाएंगे देखेंगे कि अगर पानी पानी बाहर निकल रहा है तो बोलिगे अरे रे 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 रुक रुक अभी तो जेली बेचारी रो रही है क्या कर रही है? रो रही है तो इससे पानी निकल रहा है और पानी निकल रहा है, तो पानी को निकलने से रोकना पड़ेगा, और आपको गरम करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, गरम, यह जेली में पड़ोंगा इधर ने, तो सीट टेस्ट होते हैं, सीट टेस्ट का मतलब हतेली पे या किसी पे ले करके, मम्मी को देखा होगा कि वो जो बरतन होते हैं उपर जिस पे ढखते हैं ना पलेट जो होते हैं चाबल उवल बनाते हैं उसी पे लेकर थोड़ा सा इसे टेस्ट कर ले तो वो भी सीट टेस्ट हो गया अलुमिनियम की वरतन है, अलुमिनियम की सीट टेस्ट हो गई, तो घरेलू उपाय कौन है बताओ, सीट टेस्ट, तो ये आपको चेक करना है, अब इसका TSS मैंने पूरा बता दिया था, TSS में मैंने बताया था, A से आम, A से अंगूर, इनका TSS तो होता है 20, और इसका आधा कर पूछते हैं, उसका आपको 11 से 14 डिग्री ब्रिक्स, जैसे अनार पूछ ले तो हमें रटना नहीं है, TSS याद हो गया, आप किसी का भी केला का पूछ ले तो 11 के आसपास हो जाएंगे, तो आप ऐसे बता दोगे, A से आम, A से अंगूर, अमरूद का कितना 8 से 10 और बाकी का 11 से 14, ठीक है, Optimum Temperature, बताओ तुझे पढ़ने की जरूरत है, मैंने बता दिया था, वो सारे उश्न फल, चाहे आम हो, केला हो, पपीता हो, अमरूद हो, पाइनेपल हो, चीकू हो, कटहल हो, ये सारे क्या है, उश्न फल, जिसके लिए तापमान हम कितना रखेंगे, 24 से 28, कि Violin C का अच्छा स्रोत है, बिल्कुल सही बात है, इसके पहले कौन-कौन से फल पढ़ लिए, आपने बताओ, इसके पहले आपने आम पढ़ लिया, आम में परचूर मातरां में कौन से विटामिन पाय जाएंगे, ए, उसके बाद आपने पपीता पढ़ा, पपीता में भी इसमें कितना पाया जाता है 4800 आई यू प्रती 100 मिली ग्राम सोरी मिली नहीं ग्राम पल 100 ग्राम अगर गुदा लोगे तो उसमें International Unit इसे कहते हैं कितना पाया जाना चाहिए 4800 ये इकाई का नाम है कभी पूछता है विटामिन A को किस से मेजर करते हैं आई यू से किस से मेजर करेंगे आई यू और इसमें पाया जाता है 20-20 किसमें पपीता में तो ये दो पॉइंट होगे केला से क्या प्रशन बनता है nutrient का प्रशन अगर बनेगा तो कार्बो हाइडरेट कितना पाया जाता है 26% सुगर की मातरा कितना है 26% और इसमें अभी प्रशन आया था high calorie peak value लिख चुका हूँ सबसे ज़्यादा अगर 100 ग्राम आम को खाया 100 ग्राम पपीता खाया 100 ग्राम केला खाया तो सबसे ज़्यादा उर्जा आपको किसे मिलेगा केला इसी लिए एक केला रोज खाना चाहिए एक तम फिक्स बना दो सुगा उठते ही एक केला खाकर आना है high calorie peak value किसमें होते हैं केला में अब हम बात किसका कर रहे हैं बताओ अमरूद तो अमरूद में कौन सा बिटामिन पाया जाएगा आपको बिटामिन C C किसमें पाया जाता है ये रटने वाली बात है किस से पारबेडस चेरी में सबसे ज़्यादा पाया जाएगा जमू कस्मीर में मिलेंगे ये सब पारबेडस चेरी उसके बाद आपको मिलेगा किसमें? आमला में, उसके बाद किसमें मिलेगा? अमरूद में, फिर किसमें मिलेगा मेरे दोस्त? नीमू में, इन सब में क्या मिलेगा? बिटामिन C, इसको एसकॉर्विक एसीड के भी नाम से जानते हैं, क्या बोलोगे इसको? एसकॉर्विक, सब बिटामिन A और कौन बिटामिन C अगर option आता बोथ तो टिक क्या करेंगे बोथ अगर अलग-अलग option आएंगे तो टिक क्या करोगे बिटामिन A क्या टिक करेंगे बिटामिन A तो यह चर्चा कर लिया हमने किसका बिटामिन का और यह सकर्वी बिमारी से हमें क्या करता है सुरक सकर्वी क्या होते हैं समय से पहले जुर्यां पढ़ जाना तो उसको क्या बोलते हैं सकर्वी ऐसे लोग जैसे कि 35-40 साल का हो जाया और 14 उरा में जुर्यां पढ़ने लगे तो समझो वो विटामिन C की क्या है कमी मसूडों में देखता होगा कि प्लड आने लगे गम्स कमजोर होने लगे तो वो किसके कमी के कारण होते हैं बिटामिन सी आपको बिटामिन उटामिन मैंने खुब डिटेल पढ़ाया हूँ इतना डिटेल है ना कि UPSC एक्जाम तक में आपको दिक्कत ने हो बिटामिन फाइवर प्रोटीन बहुत ज़्यादा डिटेल पढ़े हुए है अपने चले आब आगे Next अब आते हैं प्रवर्धन किसकी बात करेंगे प्रवर्धन एक पॉइंट पहले ये देख लो बाकी हम चर्चा करने वाले हैं आपसे प्रोपगेशन का किसकी बात करेंगे प्रोपगेशन तो यह important point है, अमरूद में propagation किसके द्वारा करते हैं, तो यह करते हैं, tooling के द्वारा, किसके द्वारा, tooling, यानि कि प्रावर्धन की अगर हम बात करें, तो यह होता है tooling, tooling का दूसरा नाम एक्जाम में पूछ लेगा, इसे हम mound layering के नाम से भी जानते हैं, कौन सा layering है बताओ, mound layering, mound layering, सबसे पहला तो गुरू जी हमें ये सब्द बता दो, कि ये layering होते क्या हैं, layering का मतलब होता है, यह एक mother plant है, देखो, mother plant का मतलब, इसी plant से हमें 8-10 plant बनाना है, एक, दो, ऐसे ऐसे plant बनाना है, तो इसको हम बोलते हैं, mother plant, क्या बोलेंगे, mother plant, mother plant पे ही, इसको मात्र पादब बोलते हैं, मात्री पादब, मात्री पादब पे ही, किसका निर्मान होगा, पादब पे, जड़का निर्मान, किसका निर्मान होगा, जड़का निर्मान, अगर एक line में बोलें, कि layering क्या होते हैं, तो आपको बोलना है, mother plant पे ही, जड़ बने हैं अमरूद में जिसे हम गुटी बोलते हैं क्या बोलते हैं गुटी तो गुटी को हम बोलते हैं हवाई दाब ये हिंदी में तो परिसान हो जाता हूँ हवाई दाब कहीं हवाई दबा लिखे रहते हैं क्या है यानि कि अगर यहां अपने घेर दिया ये स्पैगनम गास ये सब लगा दिया और जड निकलने लगे तो ये कौन सा प्लांट है बताओ मदर प्लांट में क्या निकल रहे है जड और वो जड कहा निकल रहे है हवा में निकल रहे है इस inquiry इसका नाम क्या दोगे air layering क्या देंगे अब जितनी साखा है उन सबसे ऐसे ऐसे जड़ निकलने लगे यहां भी आपने कर दिया यहां भी जड़ निकल रहे हैं यहां कर दिया यहां जड़ निकल रहे हैं यहां आपने डाला यहां जड़ निकल रहे हैं कुछ और टहनी ऐसे गया इसमें कर दिया तो कितने plant बन जाएंगे एक ही plant से बहुत सारे plant बन सकते हैं अब इसको सब को यहां यहां काट लोगे ऐसे plant बन जाएंगे तो यह नया नया plant बन गए अब अस tooling क्या होता है यह समझो यह तो air layering हो गया basically air layering जो हम करते हैं pom granite में करते हैं pom granite अनार में करते हैं mound layering क्या होता है यह एक अमरूद यह अमरूद है अब इस अमरूद में suppose that इसका फल का आकार जो है न यह छोटा है फल आकार क्या है छोटा fruit size छोटे है fruit size क्या है छोटा अब इसमें बीमारी बहुत जादा लग रहे है बीमारी जादा लग रहा है heat का प्रकोब जादा है तो आप ऐसे अमरूद को कुछ मत करना पूरी तरह से काट दो घर में तो ऐसे समस्य आते हैं न कुछ अमरूद ऐसे हैं जिसमें देखता होगा बीमारी जादा लगते हैं तो उसको आपको क्या करना है पूरी तरह से काट दोगे तो काट दोगे तो कैसा condition वनेगा ऐसा कितने हैं उचाई से काट दो गुरुजी 15-20 cm से उचाई से क्या कर दो काट दो यानि जमीन से इतना ही उपर से आप काट दो जब काट दोगे तो क्या होंगे काटने के बाद जो nutrients उपर जा रहे हैं वो सोचे गा रहे यार रास्ता तो पूरी बंद हो गए तो चले rest करता हूँ नीचे ही आता जाएगा ये सारे nutrients का जमाव इसी पे हो जाएगे पेस पे हो जाएगा आधार पे हो जाएगे अब ये सारे पोसक तत्त जब मिल रहा है तो यहां की कोशिकाएं चाहेगी कि यार इस पोसक तत्त को करूं क्या तो बोलेगा चल देखा होगा इंसान जब बैठा इंसान होता है ना कुछ काम नहीं होते हैं तो उसको एक ही काम सूजता है चलो परजनन कर लेते हैं क्या करेगा पर ये हमेशा एक मनुष्य की रीथ है आप अपने आप में बीजी रखो तो गंदे चीजे मस्तिक्स में आएंगे हिने रात उत्को ऐसा है बैठा हुआ है बारी सो रहे हैं तो तुम सोचेगा है चल थोड़ा सा कहलाती क्या है स्टूलिंग क्या कहलाएगा बताओ स्टूलिंग तो बहुत सारे इससे निकलने लगेंगे छोटका अमरूद इसको बोलता है छोटा अमरूद क्या निकलने लगेंगे बताओ छोटा अमरूद आपने देखा होगा इन सारे स्टूल को अब अमरूद बनेगा यह, छोटा-छोटा यह स्टूल बन रहे हैं, छोटा-छोटा यह अमरूद बन रहा है, छोटा-छोटा अमरूद बन रहा है, यह भी छोटा अमरूद बन रहा है, ऐसे ऐसे 10-15 अमरूद का पेड़ आपको एक ही पेड़ से मिल जाएगा, फाइदा क्य होगा अगले साल पता लगेगा क्योंकि अमरूद जो होते हैं नई साखा में फल लगते हैं किसमें लगता है नई साखा में इसलिए अमरूद में करते हैं ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग क्या करते हैं बताओ ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग क्योंकि इसकी फल जो लगते हैं फल उत्पादन, फल उत्पादन अमरूद की अगर हम बात करें, तो वो कौन सी साखा में लगेगी बताओ, न्यू ब्रांच में, किसमें लगते हैं, न्यू ब्रांच, जितना जादा आप अमरूद को काटोगे, जैसे ये साखा है, इसको हमने यहां से काट दिया, लगेगा, और बदले में तुझे 10 प्लांट और मिला, इस 10 प्लांट को मार्केट में बेच लोगे, और नहीं भी बेचोगे, तो अगले साल तुझे, प्रावर्धन में क्या करेगा, प्रोपगेशन में ये करेगा सहायता, ये होगे स्टूलिंग, तो स्टूलिंग किसमें, अब एक लाइन का था, स्टूलिंग किसमें करते हैं, बताओ, अमरूद में, कितने संटीमीटर से काट दोगे, 15 से 20 संट, क्या निकलेगा उससे, स्टूल निकलेगे, इस स्टूल को या तो नरसरी में, 100-100 रूपया में बेच देंगे, तो अगर 100 रूपया में बेचोगे, तो एक अमरूद से कितने भाइदा, 1000 रूपय, बतले में हमारा पेड भी क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, और नहीं तो इसी 10 स्टूल को 10 जगर लगा सकते हैं, तो यह फाइदा हुआ किसका, स्टूलिंग का, सही है, चलो, तो आपने स्टूलिंग समझ गया, अब इसका अगला जो पॉइंट है, वो क्या है, जड़ा देख लेते हैं, स्टूलिंग प्रवर्धन हो गया, नेक्स्ट पॉइंट इसका, भंड़ारन भी आपको मैं करवा दिया, देखो यह स्टूलिंग है, इसको यहां से काट दोगे, इस मांड लेरें, भंड़ारन क्या होता है, भंड़ारन मैंने बताया था, जो ट्रोपिकल फल होते हैं, उस्ट होते हैं, इन सब का भंड़ारन आपको याद करवाया हूँ, आठ से बारा डिग्री सेल्सियस, कितना कराया हूँ, आठ से बारा, उस्ट में कौन कौन है बताओ, आम, और कौन है, पपीता, और कौन है, केला, अभी क्या पढ़ रहे हैं, अमरूत, अमरूत का कितना है, आठ से बारा, केला का, तेरा, पपीता, दस से, एक ज्यारा या बारा, आम का, आठ डिग्री, एक्च्वल में पढ़ूंगा, तब तो ऐसे, जनरली जब हम याद कराते हैं, तब कैसे, आठ से बारा, और पीछे एक्दम, रिवीजन भी करते जाएंगे, तो ये सब का होगी, आपका, भंदारन, भंदारन, आम का, आठ डिग्री, पपीता, दस से, ग्यारा, एक, ग्यारा से, बारा, केला का, तेरा डिग्री, अमरूत का, आठ से, बाहार, ट्रीटमेंट, क्या नाम है इसको, बाहार, ट्रीटमेंट, सबसे पहला सब्द आते हैं, किसे कहते हो, बाहार, और ये क्रॉप, कहां-कहां आपको पढ़ना है, बताओ, तो ये तो आपको पढ़ाऊंगा, अमरूत में, और कहां पढ़ना है इसको अनार में और कहां बहार ट्रीटमेंट पढ़ते हैं नीमू में तो सबसे पहले इस हेडिंग को हम समझते हैं कि क्या होता है बहार नियंतरन किसे कहते हो बहार नियंतरन बताओ जल्दी से बताओ किसे कहते हैं बहार नियंतरन पहले बहार किसे कहते हो अरे गदे तू लोग को तो पढ़ाया रहे है पूलो का नहीं अंतर इसका मतलब बहार का मतलब तुम लोग में न तीन बार पढ़ा दू चार बार मुझे कोई अंतर नहीं पढ़ता है knowledge तो उतना ही रहना है जितने आप लेके आए हो फूल फ्लावर, बहार को क्या कहते हैं अगर नहीं यकीने तो देखा होगा पहले के मूवी में जितने गाना आते थे बहार आया मौसम आया, सावन आया उन सब में दिखाना किसको है फूल को, किसको दिखाना है फूल को, हीरो हीरोईन देखता हुगा सरसों के खेत में इसे लोड़े हुए हैं गोलटे हुए हैं, तो यह सब बहार आया तो याद रहेंगे बहार किसे कहते हो बताओ फूलों का आना क्या कहलाता है बहार और देश में सबसे ज़्यादा फूल जो आते हैं, वो कौन सा महीना है? फरवरी मार्च कौन सा महीना है? फरवरी मार्च, इस टाइम आते हैं बहार, तो कहानी समझो आपको मैंने concept क्या बताया हूँ, कि अगर यह एक पेड है, तो इस पेड में सबसे पहले तो लगेंगे पत्ती क्या लगेगा पत्ती इस पत्ती में आएंगे इसकी साखा पे कली क्या बनेगा ये कली इसको बोलते हैं कली यानि बड और इस बड से बनेगा क्या फ्लावर यानि फूल और इस फूल के अंदर बनेगे फल और फल के अंदर होगा क्या बीच यानि की फ्रूट प्रारंबी का वस्था क्या है, कली, हम लोग सब्स юज करते हैं आरे जारे, इसको छोड़ देता है, यह तो अभी कली, उसके बाद भूल, उसके बाद भल, उसके बाद बीज, उसके बाद बीज, क्या बनेगा, पीज, हमें कहां तक आना है बताओ, इस फलावर में, अब अगर फूल बन गया, तो निश्चित है फल का निर्मान होंगे, क्या बनेगा बताओ, फल बनेंगे, तो अमरूद में क्या होता है, कि एक बार तो फूल आ जाते हैं, फरवरी मार्च में, कब आते हैं फरवरी करें तो दूसरा फूल आ जाएगा इसका जून जुलाई में कब आते हैं बताओ जून जुलाई में और तीसरा फूल आने लगेंगे यहां अक्टूबर और नॉम्बर यानि इस अमरूद में एक साल में कितनी बार फूल आते हैं तीन बार कितनी बार आएंगे यह केवल अमर में भी होते हैं और किसमें निमू तो जानते हो क्या हुआ देखो हम तो किसान हम किसान क्या चाहते हैं जितना से जितना अमरूद को नोच डाले इंसान एक ऐसे जीव है ना जो किसी को नहीं छोड़ता इसको बस अपनी आवसकताएं पूरी होनी चाहिए किसी को नहीं पहाड को बेचने से फाइदा है बेच दिया पहाड को नदी को बेचने से फाइदा है सारे बालू बेच डाले और बेच रहे हैं तो ये किसी को ने छोड़ेंगे वाई साहिब ध्यान रखना आई ये विचारा अमरूद क्या चीज़ है अमरूद डर रहा था किस से इनसान से बहुत डर लग रहे थे तो अमरूद का महीना चल रहा था फरवरी मार्च पहली वारिस ने फूल दिया अब फूल दिया तो क्या बनेगा फल और फल लेना सुरू कर दिया इनसान जानते हो मई से जून के महीने में जून लास्ट में अगस्त क्या कर दोगे जुलाई 15-20 दिने मार्जिन हो सकते हैं तो यहां पे दिया फल और इस समय हो रहा था वर्सा क्या हो रहा था वताओ वर्सा रेनी सीजन हो रहे थे अमरूद में क्या लग रहे थे फल यहां पे बरसा हो रहे थे अब इस वर्सा के समय एक कीड़ा यहां पे बहुत ज़्यादा अटैक कर रहा था जिसका नाम था फ्रूट फ्लाई यानि फल मक्खी कौन सा मक्खी है बताओ तो आपको पूछेगा फल मक्खी का आकर्मन कब ज़्यादा होते हैं वर्सा रितू में किस रितू में होते हैं क्य क्योंकि जब बारिस होगा तो यह पेक्तीन जो थे यह घुल गए थे और यह मुलायम हो गया तो आराम से फल मक्खी कहां परवेश कर जाएगा फलों के अंदर और फल के अंदर अपना अंडा देगा यह किसका अंडा है बताओ फ्रूट फलाई का अंडे हैं तो सबसे ज़ बाहर को क्योंकि तीन बार फूल आ रहे हैं तो इसे हम बोलते हैं अंबे बाहर अंबे ए बी सीडी सुरू करते हैं वर्स का नया साल जो आता है फरवरी मार्च में हिंदी में सुरू होते हैं होते हैं चैद बैसाक जेट असार तो यह इसी टाइम सुरू होते हैं सुरसती प उसके बाद ये आया M से मिडिल, पीछ वाला और M से मरग, तब ये मरग, M से मरग, M से मडल, जैसे याद रखोगे, और ये हो गया हस्त बाहर, कौन सी बाहर है, हस्त बाहर, तो तीन बाहर आपने पढ़ा, सबसे पहले अंबे बाहर, दूसरा कौन है म्रिक बाहर तीसरा कौन है हस्त बाहर अम्बे बाहर में फल मख़्ी का अटैक क्या होगा जादा तो सबसे खराब अगर बाहर खराब किस सेंस में हम किसान है वाई और किसान का अमरूद बेचने के लिए गया तोकरी ले करके मार्केट में अमरूद ले लो, अमरूद ले लो सारे अमरूद ना पानी में भिंगे हुए थे बारिस में तो बोल लगेगा पनसोर गाउं की भासा में कहते हैं पनसोर पनसोर का मतलब जिस फल को खाने खाने पे पानी जैसा टेस्ट आए अंदर मीठापन कम और क्या दिखे पानी पानी तो उसको हम बोलते हैं पनसोर पनसोर का मतलब पानी उसमें ज्यादा है तो बताओ इसकी कीमत क्या होंगे कम और ये बाहार होते हैं खराब इस बाहार कैसा है बताओ खराब कौन सा बाहार खराब है आपके तो ये अंबे बहार क्या है? खराब, कारण में बताओगे, तो क्या लिखोगे? फल मक्खी का अटेक क्या होता है? जादा, और फल की गुनवत्ता क्या होगी? गुनवत्ता, फ्रूट क्वाइलिटी भी क्या होता है? इसका खराब, क्या होगा? खराब, मीठापन क्या होते हैं? इसमें मेरे दोस्त, मीठापन कम तो अगर पूछा जाए, जैसे बड़े एकजाम दोगे ना तो उसमें तुम्हें इसी प्रश्ण को ऐसे पूछ लेगा इन तीनों बहार में किसका TSS कम होगा? तो जो मीठा कम होगा, उसकी TSS भी क्या होगी? बताओ, TSS क्या होगा? कम, एक नया प्रश्ण तो TSS इसका क्या होता है? कम, कौन सी बाहर का? अम्रूद बिचारा क्या था? बहुत मुश्किल से अभी फल दिया किसान चंडाल ऐसा चीज है मानव है न, ये न, मई जून का महिना जून में फल दिया अम्रूद किसान जुलाई में जाके बाग में इसे फिर देख रहा है अरे यार, अभी तक फूल उलाया? नहीं, ग्यानिक आके बोला था कि तीन बार ये फूल देंगे तो ये अभी तक फूल, फिर ये आर किसान, किसकी उमीद में बैठे हुए बताओ, अम्रूद का फूल तो दूसरा फूल कब आएगा? जुलाई अगस्त में तो अम्रूद को जाके किसान बोला अरे, फूल आया ने पागल जुलाई का महीना चल दा अगस्त का अम्रूद कुसा के बोला पागल तु खुद ही तीन बार फूल दे के दिखाओ मुझे तब समझ में अभी जश्ट जून में दिया हूँ फूल फिर मुझे जुलाई में बोल दा है कि फूल दे भाई इतना जल्दी अल्दी थोड़े ये जुलाई अगस्त हुआ ने देख तो इसका फ्ल कब पकेंगे याद नहीं करना है पहला जनवरी फरवरी में तीन महीना बढ़ा दिया यहाँ जुलाई अगस्त में तो जुलाई में आया अगस्त, सप्टमबर, अक्टूबर अक्टूबर में या नॉवंबर में इसके क्या लग जाएंगे फ्ल आ जाएंगे इसको 15-20 दिन पढ़ा देना इसको नॉवंबर, दिसंबर भी कर सकते हैं अपन ऐसे नहीं कि एकदम रट लेना है तो ये अक्टूबर में क्या जाएगा इसका फ्ल और फिर अक्टूबर के बाद 15-20 दिन के बाद इसमें फिर फूल आना है तो इसमें फिर किसान देखने आ गया कि अरे यार फूल आया नहीं अभी तेरे में अमरूद ये अमरूद गुसा कर गया बोला पागल मेरे को मसीन समझ लिया तू साल में एक महीना भी रेष्ट ने दे रहा है अभी जस्ट फल दियाओ फिर बोल रहा है फिर फूल लाओ फिर फल दे फिर फूल लाओ फिर फल दे पागल होगे आमरूद बोला भाई और फाल की गुणवत्ता क्या हो जाएगा? तो वो छोटे छोटे फाल मिलेंगे तो ये सिकायत अमरूद ने किया जाके बैग्यानिक से बुला भाई साहिब आपने ये चीज बनाके गलत किये हो कि अमरूद लगाओ, अमरूद लगाओ ये तो किसान छोड़ते ही नहीं तीन तीन बार फल ले रहे हैं भाई हमें इतनी ताकत नहीं कि तीन बार तुझे दे दू तो बोला चल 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 इसका कुछ उपाई करता हूँ तो बोला अब मैं जाके ऐसा समझाऊंगा किसान को कि तुम तीन की जगा अब दो बार लोगे कितने बार लोगे बताओ दो बार कितने दिन में एक वर्स में एक वर्स में जो तीन बार फल लेते थे अब कितनी बार लेना है दो बार तो किसको कम करना है फूल को अगर फूल लगेगा ही नहीं तो फल बनेंगे ही नहीं तो हमें किसको रोकना है बताओ फूलों को लगने से रोकना है तो फूल बहार का मतलब फूल तो नियंतरन किसका करना है बताओ फूलों का नियंतरन इसलिए इसको हम कहते हैं बहार नियंतरन क्या बोलोगे बहार अब आते हैं जो जो ब्रश्न बनते हैं उस पे सबसे अच्छ होता है कौन सा रितू का बताओ विंटर का वेश्ट फ्रूट कहां मिलेगा सबसे अच्छा मुरूद कहां मिलेगा आपको विंटर में तो ये पूछेगा म्रग बाहर क्या है सबसे अच्छा अब म्रग बाहर में फल मख्य का प्रकोब क्या होगा कम फल मख्य का प्रकोब तो इन तीनों बहार में फ़र्ष्ट रैंक किसको दोगे अगर आप अधिकारी बन जाओगे तो बताओ सबसे पहला रैंक कौन देंगे कि भाई साइ मरेक बहार अपनाओ कौन सा बहार अपनाना है मरेक बहार और सकेंड जो रैंक देंगे इसका फूल आ जाएगा फरवरी वाले महीना में ये देंगे सकेंड रैंक इसका फल मीठा होता है लेकिन कम मीठा होता है मीठा कम सबसे खराब तो कौन है अम्बे बहार सबसे अच्छा कौन है म्रग बहार सकेंड रैंक आप किसको रख सकते हो हस्त बहार तो हमें बोला जाए कौन सा दो बहार अपनाना है तो दो बहार कौन कौन है मेरे दोस्त एक तो अपनाएंगे कौन सा दो बहार में एक तो म्रग बहार और दूसरा कौन सा बहार हस्त बहार कौन सा दो बहार हस्त बहार इसको अपनाना है अब हमें करना है नियंतरन देखो इसमें प्रश्न क्या क्या आएंगे मैं एक बार बता जेता हूँ नो कोशन बनते हैं अंबे बाहर में फ्लावरिंग कब आते हैं रटोगे नहीं भाई हिंदी का महीना कब से शुरू होते हैं फरवरी मार्च इतनी कहानी करता हूँ इसलिए कि जीवन में दुबारा नहीं पड़ो तो कौन है फरवरी मार्च तीन महीना बढ़ा देंगे फल लग गया उसके पंदरा दिन बढ़ा दोगे फिर फूल आएंगे फिर तीन महीना बढ़ा दिया फल लगेंगे फिर पंदरा दिन बढ़ाओगे फूल आएंगे फिर तीन महीना बढ़ा दिया फल लग गया तो सबसे पहला बाहर कौन है अम्बे बाहर, अम्बे बाहर में फूल कव आएंगे भरवरी और मार्श। तो तीन तीन महeana बढ़ा दोगे तीन महeana तो ये बाहर का टाइम आ गया और इधर हो गया फूरुटिंग का टाइम, किसका टाइम हो गया? फ्रूटिंग, सबसे अच्छा बहार कौन है? मरेक बहार, सबसे बेकार कौन है? अमबे बहार, बीच वाला कौन है? हस्त बहार, अब इसका करना है क्या? नियंतरन क्या करना है इसका? अब हमे करना है नियंतरन, नियंतरन क्या होते तीन की जगा आपको कितनी बार लेना है, दो बार, तो एक के फूल को हटाना है, किसके फूलो को हटाना है, अम्बे वहार के फूलो को क्या करना है, हटाना है, कैसे हटाओगे, सबसे पहला नियम, या तो नियंतरन करने के लिए फूलो को जाड़ना, फूलो को क्या करना है ब अब तो हम कुछ नहीं करेंगे, पेड़ पे चड़ करके हिला देंगे, उतर सब, सब फूल को गिरा देंगे हिला हिला के, लेकिन मान लिया जाए, एक हेक्टेर में अमरूद है, तो पूरी परिवार पेड़ पे चड़ के हिलाते रहना, ठाक जाओगे, एक हेक्टेर को छे मह किस गिरादे मेहीन लगेंगे? सारे फूल को गिराने में 6 महीना इसका मतलब हाथों के द्वारा जो बिधी है ये कम पेड़ पे लागो हो सकते हैं भाई एक पेड़ हो, दो पेड़ हो तब तो जा करके आदा एक गन्टा में फूल को जाड़ सकते हैं धीक है? परसेंट आप यूरिया का छिड़काब कर दो अराम से सारे फूल गिर जाएंगे एक तो ये विधी है तीसरा विधी है या तो NAA का उप्योग करें NAA का उप्योग करो 600 PPM पलस आप इसमें यूरिया भी जोड़ दो तो किसका उप्योग करेंगे बता NAA बहुत बड़ी बाग है तो अस्प्रे कर देंगे तो हम तैरेक ये सब सारे फूल क्या हो जाएंगे गिर जाएंगे और लाश्ट बिधी है या तो सिचाई रोक दो सिचाई क्या कर दे बताओ रोक दे irrigation को रोक दो irrigation को क्या कर दे बताओ रोक दो, कम कर दो आप देखते होंगे अगर पानी रोक दो किसी भी भाग में तो फूल अपने आप क्या हो जाएंगे गिर जाएंगे तो ये चार विधियां है जिससे आप क्या कर सकते हो बहार का नियंतरन, एक्जाम में ये दोनों ही पूछते हैं आपको, कि बताओ बहार नियंतरन के लिए किसका उपयोग करते हैं, NAA का, किसका उपयोग, अब मैंने बोला था कि फूलों को गिराने के लिए किसका उपयोग क करते हैं इसे हम थिनिंग हार्मोन के नाम से भी जानते हैं कौन सा हार्मोन थिनिंग तो यह हो गया complete आपका बहार नियंत्रन कर दिये बहार जैयामिति की बात करें तो वो कितना करोगे 6 से 6 एक और याद रखना है अमरूद में मीडो और चेडिंग कौन सा है बता मीडो और च मीडो सब्द आया है कहां से बताओ मीडो सब्द कहां से आया है इसराहिल से मीडो का मतलब ही होता है गहन एक तो सब्ध होता है सघन भई एक बयंच पे 5 लड़गा बिठा रहा हूं अती सघन बोलूँगा 10 बैठ जा भई जैसे बैठना है आधा हैं रखना है तो ये 10 बैठना है ये अती सघन सुपर डेंसिटी, अल्टरा डेंसिटी अती सघन एक तो है डेंसिटी यह है ultra high density ultra high density अब इसमें पूछ लेगा आपको spacing तो यह spacing रखते हैं 2 into 1 यह याद रखना मीडो और चेडिंग किसके लिए अपनाते हैं अमरूद के लिए कहां से आया है इजराइल से दूरी कितना रखते हैं 2 अनुपात 1 कितना रखोगे 2 अनुपात 1 तो यह important प्रस्ण आपको बन जाएंगे propagation आपने करा दिया मीडो और चेडिंग करा दिया बहार नियंतरन आपको यहां लिखा हुआ है best fruit quality किसका होता है फल मक्षी का परकोप इसमें नहीं होते हैं मिरिक बहार सर्वोत्तम है only naa तो इसके मात्रा रखेंगे 600 ppm कितना रखेंगे लिखा हुआ है देख उपर यह है ना वहीं लगा कहा only naa करेंगे तो कितना है 600 और yuria के साथ मिला के करोगे तो कितना करोगे 100 पीछे अगर उल्टा लिखा होगा तो उसको change कर लेना यह सही है only naa करोगे तो कितना 600 और yuria के साथ याद रहेगा कि आधाई effect यह भी तो डालेगा 10% yuria डालोगे तो इसकी मात्रा कम इसकी मात्रा कितनी 600 तो ऐसे ध्यान रख लेना अब आते हैं मूल बरंत किसकी बात करेंगे बताओ मूल बरंत का चलने दूँ अभी मूल बरंत इसका भी कीट बचे हुए है बिमारी बचा हुआ है बिमारी तो पढ़ा चुका हूँ पहले डिजीज और डिसोडर में फिर भी ये थोड़ी सी लंबी हो जाएंगे जल्दी जल्दी करा दू 10 मिनट में निफटा दू, कल कराओ कल कराओ पढ़ेंगे ऐसा की दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं हो आप इसलिए नहीं पढ़ोगी केवल इसलिए आपको सबको टीचर बनना है इतने ओटी कलचर का टीचर बन जाना कि हमारा है केरियर समाप्त हो जाए अललड़की लोग टीचर बन जाएगी मेडम पढ़ा रही है तो कौन हरे राम सर से पढ़ना चाहेगा मेडम ना केवल ऐसे लिख भी दे ना केवल मेरे सलाइड उतार उतार के तो भी भीड जादा रहेंगे और यार चल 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 मेडम में देखता हूँ मेडम होने के बहुत फाइदे हैं पर अगर भगवान बोले ना जैसे पपीता में बोला था कि लिंग परिवर्तन सेक्स रिवर्सल के पसिटी पपीता में गुण है कि कभी मेल हो जाता है कभी फेमेल मैंने बताया था अगर आप लोगों में ये गुण होता तो भगवान से क्या बरदान मांगता मेडम तो बोले 4999 फिर भी लड़का बोलेगा नहीं मैं तो सिवानी मेडम का ही पढ़ाऊंगा तो यह अंतर आ जाते हैं तो यह है थोड़ा लेडिस का फाइदा उठाएं आप लोग जितने भी नारी है आने वाले दुनिया मैं हमेशा बोलता हूँ कि नारियों का है हम लड़का तो पहले भी मैं आपको बताया हूँ बायों में भी पढ़ाता हूँ हम धर्ती के बोज गदहें हैं हर जगा आपको देखाऊँगा किसको हटाना है सबसे पहला बैग्यानिक टारगेट करता है नर को हटाओ सब कोई तुझे रखने वाला नहीं एक लड़की टिप टाप पहन के जिंस पहन के में आई कमीन सर तो टोकरा बैठाओ आओ बेटी आओ मैं तेरा ही एक लड़का कितना भी आप पिएचडी करके घूम जाओ कोई पूछने वाला नहीं है बोल देगा गेट आओ अभी फुल है बाद में आना तो ऐसे ऐसे समस्या होते हैं पर आप क्या करोगे पपीता जैसा हमारे में लिंग परिवर्तन का है नहीं केपसिटी में तो हम सारे नारी होते नार में कुछ ने बचा है अभी भी आपको ध्यान इसलिए आज की कहानी से सारांस ये है हमें नारीयों की सापेक दस गुना ज्यादा मेहनत करना है अगर सक्सेज होना है तुम चाहते हो कि पिर्थवी पे मैं रहूं लड़का तो आपको दस गुना मेहनत करना पड़ेगा नई तो जानवरों में आपने देखा युवराज का नाम सुने हो न भैसा वो भैसा अकेला युवराज आया और आठ दस राजजी के जो भैसे थे ना उसका कैरियर बरबाद वो सारा भैसा देख रहा है रहे आजकल मेरे को कोई पूछते नहीं है तो वो सारा युवराज से जल रहे है क्योंकि हर को अगर ब्रिये चाहिए तो किसका चाहिए युवराज का तो युवराज आगया तो छोटे मोटे जो हमारे जिसे कमजोर भैसे थे वो तो ऐसे गूमर रहे है उसकी कोई कीमत नहीं इसलिए जानवरों से नरविलुप्त पादप से नरविलुप्त अब आई मानव, हम भी जानवर हैं, हम भी क्या हैं, जानवर, आज नहीं तो 50 साल बाद ये सावित हो जाएगा सत्य, कि हम लोगों की कोई कीमत, ये तो भूक रहा हूँ पागल, अब कोई काम नहीं है, गधे ही हूँ, तो क्या करूँ कुछ न कुछ काम कर रहा हूँ, ये धर पुरवजों ने सताया, अब किसकी देन है, नारी की, खुस हो, तो मिठाई खिलाओ, वाशी, नारी की सम्मान करें, चले मिठाओगे, जुड़ जाओगे, फटा-फट, देखें, पहला हमने अमरूत का क्या किया था, बोटनिकल नेम क्या होता है, सीडियम, ये सही करवाना पी, यहां होगा पी, साइलेंट है ना, पी, एस, आई, डी, आई, यू, एम, सीडियम, ये सही करना, ग्वाजाबा, फैमली क्या है इसका, बेटेसी, इस पे दिख क्यों ने रहा है, बेटेसी, गुनसुत्रों की संख्या कितना है, बाइस, और इसको याद किया था, पलक, याद आया, पलक तक, चिक है, उसके बाद उड़त भी थे, इसमें, और ग्रीन ग्राम, जितने ग्राम थे, उन सब की आपने चर्चा कर दिया, इडिवल पार्ट आपने बता दिया, पेरिकार, फल परकार क्या होगा, बेरी, जो गुच्छे में लगेंगे, उसको क्या बोल करें तो कहा है, उसन अमेरिका या मैक्सिको, ट्रोपिकल फ्रूट्स कहा जाता है, इसको गरीवों का सेव कहते हैं, यह सब सब करवा दिया, पेक्टीन का मात्रा, जेली बनाने के लिए सरवोत्तम फल है, और जेली को मापते हैं, किस से बताओ, जेल मीटर से, किस से होता है, तीन सो के आसवास, इसमें मिली ग्राम बिटामिन सी पाये जाते हैं, सबसे ज़्यादा बारवेड़ा, चेरी, आमला, अमरूत, और बिटामिन सी की कमी से होते हैं, क्या सकरवी, क्या होते हैं, सकरवी, प्रवर्धन हमने करवा दिया था, किस के द्वारा होते हैं, स्टूलिंग के द्वारा ठीक है जिसको मांड लेरिंग के नाम से जानते है भंडारन कितना दिगरी करोगे बताओ भंडारन आठ से दस है कितना है यह आठ से दस तो इसको सही करोगे अपन बंडारन आठ से दस पांच से आठ डिगरी पे भी करते हैं अमरूत का तो इतना ठीक है यह Next जैयामिति कितना रखेंगे 6 into 6 लेकिन आपको बताया था मीडो और चेडिंग जो होते है इजराइल से लाया गया था उसकी जैयामिति कितना रखते हैं 2 into 1 यह important है बाहर नियंतरन समझा चुका हो क्या होते हैं बाहर नियंतरन अमबे बाहर क्या होते हैं मरिक बाहर क्या होता है हस्त बाहर क्या होते हैं सबसे बेकार कौन था अमबे बाहर सबसे अच्छा कौन था मरेक बाहर किसके फल मीठे कम होते हैं किसको हटाना है तो अम्बे बाहर को आपको क्या करना है हटाना है हटाने की बिधी क्या था हाथों के दौारा या तो आप सिचाई को रोख दो या तो NAA का उप्योग करेंगे कितना 600 ppm और 100 ppm अगर NAA का उप्योग करोगे तो 10% आपको डालना है यूरिया क्या डालना है यूरिया तो ये बहार कर दिया और इसमें सबसे ज़या जो प्रकोब होते थे वो fruit फ्लाइ का किसका होता था बता fruit फ्लाइ यानि की फल मक्ही का अब हम आज की class को शुरू करते हैं दोस्त और आज की class जो है जिसका नाम है ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग उसन फलों में जो आब आप समझो उसन फल की अगर हम बात करें तो उसन फल में ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग नहीं करते हैं यानि जो ट्रोपिकल फ्रूट्स होते हैं, कौन सा फल की बात किया मैंने, ट्रोपिकल उष्ण फल जो होता है, इसमें क्या नहीं करते हैं बताओ, तो इसमें नहीं करते हैं हम ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग, ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग क्या होता है, तो ट्रेनिंग मैं प्रूनिंग पेड़ पोदे में फूल आ जाए तो प्रूनिंग और प्रूनिंग का मतलब मैंने बोला था हलकी कटाई कैसी कटाई करोगे हलकी light हलका हलका छुट छुट काटना है और इसमें heavy भारी कटाई पूरी डाली ही काट तो तो क्या कहलाएगा बताओ ट्रेनिंग और प्रूनिंग अमरूद में जो करते हैं अच्छा प्रस्न बनेगा ये करते हैं स्प्रिंग सीजन में स्प्रिंग समझते हो नहीं समझते हो तो बोलवा करहान नहीं समझता हो वसंत रितू में कौन सा है वसंत लिक्फू कैसे वसंत रितू में क्या होता है बताओ ट्रेनिंग and pruning तो यह important है मैंने बताया तीन तरह के फल आपको मिलेगा अंबे, मरग और हस अंबे में flowering कब आएंगे फरवरी और मार्च में तीन-तीन महिना बढ़ा दो गए यहां क्या आजाएगा जुलाई अगस्त में और यह क्या आजाएगा October और November में तो इसमें फूल आगए है यह सब अब इसमें करते हैं जो main season होता है वो कौन है फरवरी और मार्च spring का मतलब क्या होता है फरवरी और मार्च लेकिन इसमें बोलाए कौन सा training system अपनाते हैं देखो यह chapter अपना एक बचा हुआ है जो तेरे topic में जोड़े हुए है nursery management और training and pruning यह सारे तो यह जो training system है यह generally तीन तरह के होते हैं आप एक बार image देख लो इसको बाद में पढ़ा दूँगा आमला में भी आपको पढ़ना है अमरूद में भी पढ़ना है तो हर जगर training यह तीन विधी आपको ध्यान में रखना है एक तो है open system open का मतलब पेड़ को खोल दो तो पेड़ कब खुलेगा यानि पेड़ को ऐसे पूरी फैला दो तो सुरी की किरन पूरी आएगी इस पे तो इसको कौन सा system बोलोगे open बस ऐसे ध्यान में रख दूसरा है central इसको याद रखो open का मतलब क्या करना है पूरी खोल देना है central का मतलब यह बीच वाले भाग को परिपक बनाना है यानि side by side काटते जाएंगे और main साखा को आपको रखना है तो यह कौन सा system बना center तो इन दोनों को जोड करके पीच वाला एक system बना जिसका नाम क्या है modified central leader क्या नाम है बता है modified तो modified में क्या है देखो यह वाले भी आ गया open वाले भी आ गया और कौन सा आ गया center भी आ गया तो इस सबसे अच्छा अगर training system अगर आपके exam में आ जाए कि best training system कौन है तो हम क्या answer टिक करेंगे बताओ modified central leader system क्या है बताओ modified central leader system तो यह important है training method आपको ध्यान में रखना है एक line cable ध्यान में रखना है बताओ open का मतलब क्या है पेड़ पूरी तरह से खुला हुआ है center का मतलब क्या समझोगे बताओ center का मतलब यह कौन सा leader system है center अब आपको modified समझ में आना चाहिए modified का मतलब center और open दोनों है कब करेंगे यह कब करोगे और बैठने तो दो लड़ रही है तु लो कि उदर ही जा यह सब तो छोरे उरे करते हैं पर आप छोरियों भी बहुत देखने को मिलने लगा नहीं मैं यहां से नहीं हटूंगे कोई नहीं ठीक है चले दो तीन पॉइंट और बच गया है जिसको अपन डिसकस कर लेते हैं फटा फट बताओ important point में महतपुर्ण बिंदू में आपको क्या बच गया है कहीं कहीं यह लड़का नहीं बोलता रहे सर इंगलिस स्लाइड ले आए ले इसको भी लिख देता है महतपुर्ण बिंदू गदेडे इतना ही रह जाओगे जीवन भर और ऐसे बच्चे जो बोलते हैं इंगलिस में लाए हिंदी इसका मैसेज देखो एक लड़की को मैसेज करता है तो लड़की को ना बोमेटिंग आजाए इतने खराब मैसेज करेगा कोई-कोई लड़का मुझे पूछता भी है कभी मैसेज करके तो अजीव लिखते हैं इंगलिस यार उसको पता ही नहीं लगता है आप क्या एक सोच तो किसको एर लिखा हुआ था इसे कमेंट आते रहते हैं बाद मैं बोलूँगा ने तो बेजती हो जाएंगा उसके लिडिंग ग्वाभा प्रोड्यूसर यानि कि अग्रणी सबसे ज़्यादा ग्वाभा का उतपादन उतपादन वाले राजजी कौन है ए छोटी मोटी प्रशन है कौन है MP अब आप बताओ सुरू से मैंने कितने क्रोग पढ़ लिया उसका रिवीजन भी कराते जाना है यहने कि हैसा ही देखते रहना है आम में सबसे ज़्यादा किस राजजी में होता है बताओ यूपी में उसके बाद हमने कौन सा क्रोग पढ़ा था केला केला सबसे ज़्यादा कहा है बताओ तमिल लाडू में कहा पढ़ा तमिल लाडू में उसके बाद हमने केला के बाद क्या पढ़ा पपीता, पपाया पपाया कहा था बताओ, आंध प्रदेश में उसके बाद क्या पढ़ रहा हूँ, गौआभा क्या पढ़ा हूँ, गौआभा और गौआभा सबसे ज़्यादा कहा हैं बताओ, MP में कहा हैं, ऐसे हम गौआभा ना ये MP new data उत्तर प्रदेश में भी गवाबा है ये ध्यान तक ना ये डेटा बदलते रहते हैं आपस में अब है highest fiber परतिसत बोल रहा है रेशा की मात्रा रेशा परतिसत कितने होते हैं अमरूद में ये आप change करना कल 7.6 पर एक चेक्ट जो होते हैं 7 परतिसत रेशा की परतिसत कितने होंगे? 7 और vitamin C पर चूर मात्रा में होते हैं आपको पता है vitamin C कितना है? 300 miligram पर 100 gram पल अगर गुदा आपको लेना है 100 gram अमरूद लिया उसमें major करोगे तो कितने vitamin C मिलेंगे? 300 कितना मिलेगा? कैसे याद रखते हो बताओ यह सब तुम लोग रट जाते हो एक दम कहीं कहीं कोई teacher 299 लिख दिया ना तो तुम मेरे मात्रे पर आ जाओ राम सर गलत पड़ा रहे हो कोई 270 लिख दिया तो भी आ जाते हो मात्रे हैं, सब सही है और सन जो बना रहा है नो वेवकोग है जो लिख दिया वो गलत नहीं है सब जगा विटामिन सी एक हो सकते हैं बताओ, कोई बैग्यानिक महराष्टरा में विटामिन सी मेजर कर ले उसका अलग आजाएगा कोई... विक़ानेर में कर ले उसमें अलग अलग इसले लगा सकते हैं, इसमें इसले के इतंग चड़ जाना है चाती पे, किए नैं, उसमें सुनदा वालिम तो ये लिख दिया सर, सार वालिम आप ये लिख रहे हो, अरे भाई साहब कुछ भी हो सकते हैं, विटामिन बदल सकते हैं, चले आगे बढ़ जाता हूं, आप आजात स्रिजन क्या नाम है बताओ पूसा स्रिजन इसे हम कहते हैं एन इपलॉइड 82 क्या नाम है बताओ एन इपलॉइड 82 इसी लिए कहा जाता है न कि इसमें गुनसुत्र की संख्यां अमरूद में कितनी होनी चाहिए बताओ अमरूद में गुनसुत्रो की संख्यां कितनी होनी चाहिए बाइस कितना होना चाहिए बाइस अमरूद में कितना होना चाहिए बाइस अच्छा ये 26 लिखा हुआ है 24 आएगा पर इसमें गुनसुत्रो होते हैं 2N पलस 2 2N पलस 2 और 2N पलस 2 को हम कहते हैं टेट्रासोमिक क्या कह लाता है ये बताओ जेनेटिक्स में थोड़ा सा सब्द है इसका नाम क्या है टेटरास कुछ नहीं याद रखना है दो और दो कितने होते हैं चार को हम क्या बोलते हैं टेटरासोमिक अगर आजाए 2N-1 इसका कहने का मतलब है गुनसुत्र तो होना चाहिए था 22 लेकिन माइनस 1 का मतलब एक कम है अगर ऐसा कंडिशन बनता अमरूद में तो गुनसुत्र की संख्या कितनी हो जाती एकीस इसमें कितना है 22 तो होना चाहिए था दो और एक्स्ट्रा है इसमें तो गुनसुत्र कितने हो जाएंगे ये इसकी खासियत है तो ये पूछ लेगा गुनसुत्रो की संख्या कितनी होती है इसमें 24 आप गलत कर दोगे बाकी जगह क्या पढ़ते अमरूद में गुनसुत्रो की संख्या कितनी है 22 लेकिन इसमें एक कंडिशन है दो क्रोमोजोम भगवान एक्ष्टरा दिये कि बेटा तुम बवने हो तुझे जरूरत पढ़ेंगे लोग तुझे सताएंगे ले जा दो एक्ष्टरा किसको दो एक्ष्टरा मिला पूसा सरीजन अब देखो ये नाम है पूसा तो पूसा का मतलब ये विक्सित किया गया होगा I-A-R-I ये लिखा नहीं हुए इतना निव देली से कहां विक्सित किया गया होगा निव देली से विक्सित किया गया होगा इसकी नहीं अब ये उप्योग कहां किया जाता है तो ये जो root stock है ये किस variety में उप्योग करते हैं तो इसका उप्योग होता है इलाहाबाद सफेदा में कहां उप्योग होता है बताओ इलाहाबाद सफेदा तो अपने कोना सर ये सब पूरा याद रखना है तुम तो पूसा स्रीजन याद कर लिया ना ये बहुत बड़ी बात है बताओ पूसा स्रीजन कभी कभी आ जाए किसकी variety है इतना में मस्त रहना अरे सर बहुत डिटेल पढ़ लिया इसके अंदर तो जाना है नहीं पागल जितना अंदर जाओगे तकलीफ उतना ही जाता होंगे तो इसलिए अंदर नहीं जाना है कैसे मूलवरंथ है बताओ बाउनी किसमे लगाया जाता है बताओ इलाहवाद सफेदा में किसमे है अच्छा इलाहवाद सफेदा क्या है अब तो 10 मिट वेराइटी की चर्चा चलेंगे इलाहवाद सफेदा क्या है किसम है क्या है और नाम ही है इसका सफेदा तो जब अंदर काटोगे तो कैसा दिखेगा सफेद कैसा दिखेगा अगला है चाइनीज गवाबा क्या नाम है चाइनीज गवाबा इसका पूरा नाम तुम बोल ही नहीं पाओगे इसलिए याद ही नहीं करना है क्या है पूरा नाम जिरा पढ़के बताना बहुत मुस्किल से याद करता हूँ चार-पांच वार में इसको बोल पाता हूँ पहले तो ट्राइ करता था कि यह होता क्या है तुम छोड़ देना यह बड़ा वाले जो नाम है और यही आते हैं क्या थे हर वार इसलिए आते हैं अमरूद में सबसे घातक जो बीमारी है ना उसका नाम है उक्टा क्या नाम है और यह वील्ट जो होते हैं इसमें देखा होगा गाउं में भी अमरूद एकदम सूख जाएंगे एक आएक अमरूद है दो वहिनाग बाद पता लगा पूरा सूख गया तो यह सबसे ज़्यादा समस्या सागवान में सिसम में जो पेरेनियल क्रॉप होते हैं ना जो हमारे देश में एक आधार बन रहा था टिम्बर का फोरेस्ट लगाओ सोसल फोरेस्टी लगाओ तो सरकार का बहुत बड़ी योजना चल रही थी एक बार कि हर गाओं वाले ना सागवान लगाओ अमीर बन जाओगे पढ़ने की जरूरत नहीं आए एक एक पेड़ एक एक लाख में बिकेगा गाओं में ऐसा भासन दिया सब लोग सागवान सिसम लगाए लेकिन अब समस्या क्या आते हैं ये बीस साल तक सिसम सही रहते हैं बिहार उत्तर प्रदेश के आदमी परेशान है इवेन मेरे पास भी हजार पेड़ है सिसम के जानते हैं उसमें सो डेड़ सो तो सूख गए ये बहुत बड़ी समस्या आये उक्टा बीस साल तक बच्चे को लाड़ प्यार करके बढ़ा करो अरे बाई लड़का जवान हो गया हमारे बिहार यूपी में न लड़का मानो लड़का नहीं है माल है माल एक लड़का न पचीस लाख का माल है अगर मान लिया जाए उसका नौकरी लग गया जैसे मैं था कोडिनेडर ओफिसर डिश्टिक 2018 जोएन किया छे दिन मेरे 46 सो ग्रेड पे थे जो आपके डबल एओ में बी आलिस सो ग्रेड पे होते हैं तो मेरे तनखा 45,000 बनता स्टार्टिंग 46,000 अभी एक मेरे गाउं का जोएन के वाए 56,000 अभी मिल दे तो मेरे मम्मी को ये दुखित बात करता था ना कि हरे राम ना 45,000,000 का नुकसान करा दिया दहेज लेता दहेज लेता तो कितने आते हैं 45,000,000 और एक असकारपियो तो पक्का तो ब्यार में पूछ ले किसी से है और खास करके मैं राजपूत हूँ तो इसमें तो और पैसे दमा दम चलते हैं पूरा पंडित राजपूत के दो बेटी हो जाएना हमारे ब्यार में साधी करना मुस्किल है 18,000 का अगर लड़का डोंडना है इतना तो देना है सोना उना अलग से दोगे तो दो बच्ची हो जाए इसका मतलब वो परिवार खतम अब आप पूछ ले ना कोई दोस दोस मैं जूट बोल रहा हूं तो तो ये उक्टा रो क्या है हाँ तो मैंने साधी किया ना तो पैसा नहीं लिया ये ओनलाइन बोल रहा हूं बिल्कुल भाई मेरे साधी है ये उदैपूर में हुए तीन वार साधी हुआ और यार सर मेन पॉइंट पे आओ न ये उक्टा बाद में पढ़ लेंगे अब उसी को बताओ तीन वार हुआ चिराग ऐसे क्या देख रहा है मज़ा जादा नहीं हुआ है एक ही से हुआ है एदा हम ऐसे कंबीर रूप से देख रहा है एक ही से चले आब आगे बड़े भाई ये ड्वार्फिंग यानि कि ये रूट अश्टोक है ये कैसा है बताओ बोना ये भी कैसा है वील्ट समझ में आ गया अमरूद की सबसे घातक विमारी पूछा जाए तो क्या बोलोगे वील्ट और दूसरा निमेटोड जिसको आप क्या बोलते हो सुत्र क्रमी तो सर एक बतादोन की कोई एक रूट अश्टोक याद रखो अगर इससे भी जादा इंपोर्टेंट आता है ये चाइनेज बावा हला की दोनों याद हो जाएंगे अब तुछे बता आप पूसा स्रीजन किसका है कभी वेराइटी पूछ ले पूसा स्रीजन तो किसका है अमरूद का ये सब छोड़ दे ना बीच वाले पॉइंट तो आप छोड़ दो तो आज अमरूद का क्या बनाया जाएगा ग्राफ्टिंग किया जाएगा और उसमें कौन सा रूट अस्टोक उप्योग किया जाएगा सीडियम फ्रेड रिच थेलेनियम ठीक है चले आगए ये सब जो रूट अस्टोक है अपने किसी काम का नहीं देखो रूट अस्टोक और होते हैं अमरूद में जैसे पाइनेपल होता है माउंटेन गौवा है ब्राजिलियन गौवा है स्ट्रावेरी गौवा है इसको आप छोड़ देना ठीक है ये हमारे काम की नहीं अब हम आते हैं अगर लगता है कि नहीं सर कुछ और छूट गया है हलांकि जैन्दल में पढ़ा चुपा हूँ पी एच कितना होता है अमरूद का सारे फ़लों की अगर बात करें तो बीना आख बंद किये हुए तुन टिक करके आ जाना गलत हो तो यहां आ जाना 6.5 से लेकर 7.5 के बीच क्योंकि जो एक्शुल में जो फ़ल होते हैं ना देखो यह फ़ल सर यह फ़ल और सबचियों का पी एच क्या सबका याद करूँगा पहां गल याद करेगा फिर यहां क्यों आया रहे वेजी टेवल्स यह जो फ़ल होते है ना इसका नेचर जैसे एक फ़ल ले लो आम ले लो तो आम को ऐसे रस को खोल के देगा अरे आम इधार आना इधार आना तेरे पी एच कितना है तो आम बोलेगा मेरे निचोड दे तो निचोडोगे तो रस निकलेगे आपको केटरीना कैफ याद आ रहा होगा इमेज में रस निकलेगा उसको डी सेपिंग बोलते हैं क्या बोलोगे डी सेपिंग तो ये जो रस निकाला ना अब इस रस का पी एच देखना देखना कॉंसेप्ट कितना लाजवाब है इस फल के रस का जब पी एच देखोगे किसका पी एच देखोंगा बताओ उसमें जो पल्प है गुदा है उसका पी एच देखोगे तो ये आएगा अमलिये हलका क्या आता है बताओ अमलिये जैसे कैसे याद रखोगे वेजी टेवल्स का जो गुन होता है ना वो होते हैं सारी ए किसको छोड़कर टमाटर टमाटर का गुन टमाटर के रस टमाटर का जूस भीते हो ना रस वो अमलिये होते हैं 5.5 उसका पियच होता है तो टमाटर होता है कैसा अमलिये इसी से याद रखना अब बाद में कौन याद रखेंगे टमाटर टमाटर अमलि तो फल क्या होंगे अमलिये फल क्या होगा और फल जो अमलिये होते हैं ये अधिकांस्ता आपने देखा होगा फल जो राजस्थान में लगाते हैं सुखा परदेश में बेर हो गया आमला हो गया खजूर हो गया करौंदा हो गया फालसा हो गया निम्बू हो गया अमरूद हो इन सब को high pH पे लगा तो मने साथ से ज़्यादा वाले इसको आठ तक भी ले जाओगे तो दिक्कत नहीं पेल हो गया, पेर हो गये, जामून हो गया इन सब, यानि फल चाहता क्या है कि हमें हलका साथ से ज़्यादा pH दो तो कोई दिक्कत नहीं तो बताओ, इसका गुदा में क्या है, आमली ये तो हर आदमी क्या चाहता है, उदासीन होना अरे जो आमल है वो किसके परती, सार के परती है जो सार है वो आमल के परती इसलिए फलो का अधिकांस्ता pH साथ से ज़्यादा रख सकते हो नहीं दिक्कत आएंगे और सब्चियों में देखना अधिकांस्ता सब्ची की pH आपको मिलेंगे साथ से कम कितना मिलेंगे 5.5 से लेकर 6.5 के ये इतनी जवाब कौन से तुझे बता रहा हूँ ना क्यों? क्योंकि सर सब्ची का अंदर का गुण लोकी को निचोड़ दो उसका रस का देखोगे पीएच तो आएंगे 8.2 मैं इसे ही बता देता हूँ किता आएगा करेला किसी का भी देखोगे भिंडी कैसे रस निचोड़ देना उसका पीएच देखना मेजर करके पीएच से रस में देख रहे हैं तेरा तो यार एसेडिक नेचर है तो बोला मुझे थोड़ा सा सारी ये देना क्या देना ये कॉंसेप्ट है इसी पे पीच काम करते हैं एक दो अपवाद के रूप में चलते हैं वो तो लाश्ट में मैं लिखा दूँगा तो ये होगे लेकिन अमरूद एक ऐसा है जिसमें ब में लगते हैं इसका स्टोरेज पांच एद की बाथ करे उपज की बात करे अमरूद का तो इतना होता है 100 kg प्रति パदब प्रति एयर क्लाइमेटरिक है मैं ने बता दीया ऐसा फलं जो क्या लगते हैं मीठे क्या लगेगा अ क्लाइमेटरिक अरे गुरुजी जब हीक तक त आज आ रहा हों कि एक ही चीज को हरी रामसर ने डस बार पड़ा दिया, आप सुनते रहो, लिख लेना बाद में जाकर, केला, अच्छा गुरू जी, मीठा लगा, क्या है, क्लायमेंट्रिक, पापीता मीठा लगा, गुरू जी, तो क्या है, क्लायमेंट्रिक, आज आमरूद मीठा लगता है तो क्या है क्लाइमेटरी कुछ पच्चे इससे होंगे राजस्थान के जो इस आम को सोच रहे हूंगे यार मैं हरे राम सर गलत पढ़ा रहे हैं यह तो खटा लगते हैं तो यह केरी जो आपके यहां हो रहे है ना वो राजस्थान में उगना नहीं चाहता है यह आम को कितना चाहिए चोबिस से अठाइस उसन जो फल होते हैं इसको कितना चाहिए चोबिस से अठाइस और यह आम फल देगा कब मई के महीना में मई के महीना में राजस्थान में मिनमम मिलेगा उसको कितना पैतिस से पैतालिस पैतालिस तक जाते हैं मई जुन राजस् लाया और देर आये कितना 50 डिग्री उसके बाद तुम उम्मीद करोगे कि आम मीठा हो मीठा होंगे तो वो लेगा तुने मेरे साथ दोखा किया मैं तेरे साथ कर रहा हूं क्या दिक्कत है तो उसमें होता है actual condition देखो क्या है आम अगर खटा है तो खटा किसके कारण लगा इस में acid होंगे citric acid होगा जब ethylene proper बनते है ना तो इस citric acid से ना हाथ जोडता है citric acid तु अपना translation कम कर दे बोलेगा इसा क्या हो रहा है रे पागल मैं अब पक रहा हूं ना तो तु अपना translation कम कर देगा ना तो citric acid का मान क्या होगा घटेगा और किसका मान बढ़ेगा बताओ ethylene तो ethylene जब बढ़ेगा ना तो फलो में सुगंध जादा आएगा यानी aroma क्या आएगा खुस्पू जादा आएगे और sweetness जिसका tss ये सब मान सब पढ़ाता है कौन ethylene और फल हरा है तो हरा से क्या करना है पीला तो chlorophyll का नास भी कौन करने जा रहा है बताओ ethylene ये सारे काम होते हैं फलो के पकने के समय तो ये सब काम कौन करेगा इसलिए राजस्थान में अगर और अंदर से प्रस्ण कैसे बनते हैं अगर high temperature हो जाए अधिक तापमान हो जाए तो बताओ क्या citric acid का निर्मान कम होगा या जादा आप कोई भी फल देत लो जो अधिक गर्मी में होते हैं concept इसको चाहे आप बेर की बात कर लो करोंदा की बात करो फालसा की बात करो जामूल इन सब को गर्मी ठूस के दे दे किसको खजूर को छोड़ कर खजूर केवल गर्मियों में मीठा फल देते हैं बाकी अधिकांस्ता कैसा देता है खटा कैसे देते हैं खटे तो यह सब सारे क्या हैं बताओ क्लाइमेट्रिक तो क्लाइमेट्रिक मीठा और खटा वाले कैसा लगता है कड़वा और कड़वा और खटा आमला उमला अभी पढ़ेंगे बाद में कैसा अच्छा यह तो हो गये अब हैं मैचूरिटी इंडाइसेज जिसको बोलते हैं परिपक्ता अवस्था तो यह उपर वाले अच्छा क्लाइमेट्रिक का मतलब किसानों को किसे समझाओगे सर्क्लाइमेट्रिक मतलब ऐसा फल जो कच्छे पर भी तोड़ लोगे न तो यह घर में आके पकता रहेगा स्वास लेता रहेगा पकता रहेगा 57 साथ दिन में पकेंगे, लेकिन इसी अमरूद को महराष्टा भेज़ देना है तो इस अवस्था पे, किस अवस्था पे है, इसको बोलता है हाप मैचोर क्या पूरी तरह से मैचोर है, ना, ये कैसा है, अर्ध मैचोर तो अर्ध परिपक अवस्था पे कब तोड़ना है बताओ जब अमरूत को कहा करना है लम्बे दूरी तक अगर परिवहन करना है तो अमरूत कैसी होनी चाहिए अर्ध परिपक लेकिन लोकल मार्केट में भेजना है यहीं तो green firm जैसे green से just change होने लगता है इन अवस्था उस अ अभी नहीं आएंगे परिपक्तावस्ता, अब हम बात करेंगे important किसमे के, किसकी बात करेंगे, किसमे, कल से अगर इसी अमरूत को लिखा के पढ़ाता ना तो पांच घंटे, कितने घंटे, पांच, लखनौ 49 important है, इनका नाम सरदार गौवा है, इसको L49 के नाम से जानते हैं, दूसरा नाम क्या है बताओ, सरदार, देखते जाओ, दुवारा नहीं पढ़ेंगे, लिखना नहीं है, क्या नाम है बताओ, L49, नाम क्या है, common name, सरदार गौवाभा, और ये चैन किया गया, चैनित है, किस से चैनित किया गया है, तो ये किया गया है, इलाहा बाद सपहेद से, अगर चैनित का प्रशना है ना, तो मेरे हिसाब से तुम तो इस वेराइटी को टिक कर देना, अमरूद में ये वेराइटी क्रांगती लाया है, इतनी सांदार वेराइटी, क्या नाम है बताओ, इलाहा बाद सपहेदा, कब बना था ये, तो लखनाव 49 कब बना, 1927 में, कहां बना था ये, पूने में, कहां बना था, पूने में, किसने बनाया था, चीमा एंड देश्मुक, नाम छोड़ दिया, इस सब छोड़ना, अगला, ये जो है, ब्राउंजिंग परतिरोध है, रसिस्टेंट किसके लिए है, बताओ, रसिस्टेंट है किसके लिए, सफेदबड शफेद का लिका किस में होते हैं। मक्का में। अभी आया था डबल ऐगो के पेपर में लीची में गुच्छा रो खुच्छा रो खुच्छा को arrangements समस्ते हैं। लड़कियों का जुमका देखते हो ना, एक ही में बहुत सारे गुच्छा लगे गए, वो किसके कमी के कारण, जिंग के, किसके कारण, जिंग, तो ये हो गए, बताओ ये जो वेराइटी है, इसका नाम क्या है, लखनाओ 49, अगला जो हम वेराइटी की नाम ले रहे हैं, वो क तिरोध वेराइटी कौन है, इलाहाबाद सफेदा, और सफेदा का मतलब इसकी गुदा कैसा होगा, सफेद, कैसा गुदा, तो दो वेराइटी हमने पढ़ा, एक का नाम क्या है, एल 49, इसी का नाम क्या है, सरदार गौबा, और इसी को बोलते हैं, लखनाओ 49, क्या बोलते ह बताओ, और ये variety किसके लिए resistant है, बताओ, brown jing, किसके लिए है, brown jing किसकी कमी से होते है, jing, second जो variety पढ़ा, उसका नाम क्या है, ilahavad सफेदा, और ilahavad सफेदा किसके लिए resistant है, बताओ, built, built होता है किस से, कवक से, किस से होते है, कवक, अपने इतना ही काम करेंगे, क्योंकि ब बहुत important है, चित्तीदार, ये जो किसम आपको दिख रहा है, ये कैसा है, चित्तीदार, ऐसा variety आपने देखा होगा, यानि फल के ऊपर, लाल रंग के दाने होते हैं, फल के ऊपर ये दाने दिखेंगे, कैसा दिखेगा, लाल लाल, छोटा छोटा, तो ये कहलाता है, चित्त है, बच्चे को सबसे ज़्यादा confusion क्या होते हैं नागपूरी में, ये लगता है ना संत्रा की variety, नागपूर किसके सबसे ज़्यादा नागपूरी संत्रा फेमस है, तो तुम गलत करोगे, अगर आजाए नागपूर सिडलेस, और option आजाए संत्रा, अंगूर और अमरूद, तो अधिकांस बच्चा कर देगा संत्रा, क्या कर देगा, तो अपने को यहाँ बचना है, जहाँ बचना है वहाँ श्टार लगा दूँगा, कि ये जो नागपूर सिडलेस है, ये variety किसका है, अमरूद का, किसका है, अमरूदेने कि नागपूर होला तो आख बंद करके संत ये आया हुआ प्रश्चन है, IBPS में important प्रश्चन है, बेहद coconut किसकी important variety है, और ये जो दिखरा इमेज आप बेहद coconut का है, ये सिटलेस variety, बताओ हमने केबल तीन वेराइटी अभी याद रखना है, क्या-क्या, मैं फिर से याद दिला देता हूँ, L49, उसके बाद दूसरा व तुभारा नए पढ़ने दूगा इतना तो विश्वास रख कोई भी एक्जाम जो भारत में होते हैं ना चाहे अभी डिडियो की एक्जाम आएगा दिल्ली डेवलप्मेंट ऑथेरिटी जो बियसी किया है तुम हमारे नोट्स पढ़के चले जाना ज्यादा कुछ भी मत पढ पढके जाना इतना पढ़के चले जाना pierws दे qualcिया तुम ये मत सोचना कि हमें मैं इसके लिए पढ़ रहा हैं तेरे लिए मैं अस्टार लगा देता हूँ हम ये के पढ़एंगे बस नाकूर शीटलेस कवी पढ़ने नाकपूर बेह तको नड्चोड देना यह ऐलो होता है उ प्राउंजिंग के लिए रसिस्टेन्ट है ये उखता रोग के लिए रसिस्टेन्ट है और ललित का ये प्रस्ण बहुत सांदार आएगा कहां से विक्सित किया गया है तो बच्चों को न एक बार ये बोला करो कि भाई ये प्रश्ण ये इंपोर्टेंट है कि CISH और CISH है कहां बताओ ये है कहां Central Institute of Subtropical Horticulture ये है लखनव में कहां है लखनव में जहां सबसे पहला आपको बताया था मैंगो का हारवेश्टर जो प्रश्ण पूछा गया है वही बोल रहा हूं यानि आम को तोड़ने वाला यंत्र बनाया गया था कहां CISH में आम अनुसंधान केंद्र अगर पूछा जाए तो भी कहां एंसर जाएगा CISH में जो मीडो और चेडिंग आपने अभी पढ़ा ना मीडो मीडो और चेडिंग किस में अपनाते हैं अमरूद में कहां से आया था सबसे पहला इसराइल से इसकी दूरी कितना रखे थे दो इंटू वन और सर अमरूद का तो छे इंटू छे रखते हैं तो ये सघन है क्या है सघन आर्सिये में भी लगा हुआ है इतना उचा-उचा अमरूद होते हैं आराम से इसको तोड़ ले हुए हार्वेस्टिंग में क्या होता है कटाई में आसानी होते है और ये भी सबसे पहले कहां आया था इसराइल से CISH में कहां आया था बताओ CISH तो ये प्रस्ट इसका बह कैटी पहचान लोगे अगर कभी भी आपको किसी भी अमरूद का गुदा पूछ ले और एक्जाम में हमें आता ही नहीं सपोज दै कि हमें नहीं आ रहा है कि सर पूछ लिया कि भाई कोहिर सफेद नामी है सफेद इलहाबाद सफेद तो गधे होगा जो एसा पूछेगा कि इलहाबाद सफेद का गुदा कैसा होता है अरे नामी है पागल इलहाबाद सफेद तो सफेद होगा कोहिर सफेद नामी क्या है सफेद तो उसका क्या होगा सफेद तो आप से गुदा का रंग भी पूछेगा केबल तो ललित का किसका पूछेगा बता ललित और इसका बहुत बार पूछते हैं एपल कलर क्या पूछेगा अगर आपसे पूछा जाए एपल से तो मैंने बताया था एपल आकिरती तो एपल आकिरती का जो वेराइटी है आम में वो आम की वेराइटी था रूमानी कौन है बताओ लेकिन आपको आजाए एपल कलर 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 तो यह है एपल कलर ठीक है यह दिख रहा है ना दूर से लग रहा है यह क्या है सेव लेकिन सेव नहीं है क्या है यह अमरूद और यह वेराइटी ज़्यादा फेमस है किस रीजन में इलाहवाद रीजन में इस रीजन में इलहाबाद आप ट्रेन से जब गुजरोगे ना तो ऐसा खुब दिख जाएंगे वहां के स्टेशन पे स्वेता अब ये इंपोर्टेंट आपकी वेराइटी तो हम छे वेराइटी पर श्टार लगाऊंगा वेराइटी ज्यादा नहीं पढ़ना वो लास्ट मे पूछेगा आरका मिर्दुला देखो आरका मिर्दुला तो ये नाम नहीं लग रहा है बढ़ा लिख रहे हो सर आरका मिर्दुला तो ये होता है अमरूद के वल मैं बोलू मिर्दुला इधर आना बेटी मिर्दुला तीन सब्द की मिर्दुला बोले गया लेकर आ रहा हूं पापा अनार मिर्दुला अनार तीन सब्द वाले तीन पड़ा नाम अमरूद अरका मिर्दुला नाम बड़े इधर भी बड़े इधर छोटा बेटी मिर्दुला तर मिर्दुला अनार की है तीन सब्द वाले जुड़ गे तो यह इसे थोड़ा सा एक मजात में अरका मिर्दुला किसका है बताओ अमरूद मिर्दुला किसकी है अनार यह दोनों प्रशन आये हुए है भाई सहर तो यह याद रखोगे मिर्दुला किसका है अनार का अरका मिर्दुला किसका है अमरूद दोनों आज से सुरू हो रहे हैं उधर भी अमरूद है उधर भी अनार है द्यान रखना तो याद कैसे करोगे बड़ा अरका मिर्दुला किसका है अमरूद का मिर्दुला छोटा है वो किसका है आना आरका पोम गिनर अब जो आरका मिर्दुला है ना ये ड्वार्प वेराइटी है कैसी वेराइटी है ड्वार्प वेराइटी है बोनी है जो सेलेक्षन हुआ है चैनित किया गया है ये भी चैनित हुआ है किसे इलाहवाद सफेदा से किस तीसरा इलहाबाद सफेदा, तीसरा ललित, ललित कहां से विक्सित किया गया है, CISET से, आगला जो वेराइटी है अगर मैं बोलू तो वो कौन है, एपरल कलर, चार वेराइटी, मिर्दुला और अर्का मिर्दुला, अर्का मिर्दुला किसकी है बताओ, अमरूद, मिर्दुल हम ध्यान में रखेंगे, हाइबरीड वेराइटी, संकर वेराइटी की बात करें कि कौन इसमें हाइबरीड वेराइटी है, तो अर्का अमूल जो है, क्या है, हाइबरीड, कोहिर सफेद, नाम ही है देखो, सफेद, इन दोनों का उल्टा कर दो, अर्का अमूल KISCAY किसके बीच का क्रोस है इलाहाबाद सफेदा एंड सिडलेस के बीच और ये देखो कोहिर और इलाहाबाद सफेदा के बीच कोहिर सफेद और सफेद जाम इसको याद कराता हूं ये तो छोड़ दे कोहिर सफेद और सफेद जाम दोनों में सफेद आ रहे हैं बताओ फिर से कोहिर सफ कोहिर और सफेद के बीच है नाम पता हो गया बताओ कोहिर सफेद किसका किसका क्रॉस है कोहिर और सफेद के बीच सफेद क्या है इलाहवाद सफेदा किसका उल्टा कर दो इलाहवाद सफेदा और कोहिर के बीच क्या हो गया सफेद एक ही याद रखना है कौन याद रखेंगे कोहिर सफेद किसका क्रॉस है एक हाइब्रिड में याद रख लेना कौन सा कोहिर सफेद और ये याद ने रखना है पताओ कोहिर सफेद किसका किसका है कोहिर और इलाहवाद सफेदा के वीच कोहिर सफेद किसका है कोहिर और इलाहवाद सफेदा के वीच काम खतम इधर रहने देओ हमारे महराना प्रताब से भी वेराइटी डेवलप किया गया है MPVT 5.1 और MPVT 5.2 कोई इसको याद नहीं करते हैं विचारेक लेकिन मैं जेल रहा हूँ इसको लेकर चल रहा हूँ कभी कोई एक्जाम में पूछ ले लेकिन अभी तक नहीं आया रहने देख्या इससे एक कौन है कोहीर सफेद चलो आब आगे बाते हैं अब हम बात करेंगे इसके बीमारी के बारे में बीमारी का आपको जो है मैं फलो की बीमारी अलग पढ़ा चुका हूँ विकार अलग पढ़ा चुका हूँ फिर भी यहां आपको रिविजन के तौर पे जरूर रूबरू कराना चाहूँगा यह दोस्त उसका नाम है विल्ट क्या है बताओ विल्ट तो यह है घातक बीमारी जिसका नाम क्या है विल्ट यानि पूरी तरह से अमरूत क्या हो जाते हैं सूख जाते हैं और यह विल्ट होता है किस से कवग दो बीमारी याद रखना एक तो विल्ट और दूसरा है केंकर दूसरा क्या है मैंने आपको याद करा है था कि जिनरली जो केंकर सब दाते हैं जैसे निबू का केंकर किसी का भी केंकर बूछ होगे तो वो होते हैं किस से, बैक्टेरिया से, लेकिन इसका केंकर ये किस से होता है, कवक से, यानि फंजाई से, किस से होते हैं, फंजाई से, तीसरा जो है, जिसका नाम है, स्यामवर्न, तीसरा बिमारी का नाम क्या है, स्यामवर्न, उसे हम एंथ्रेक नोज के नाम से जानते हैं, किस के नाम से ज जिनकर जेनरली होता है किस से बैक्टेरिया से लेकिन अमरूद में किस से होता है कवक से और तीसरा बिमारी का नाम है एन्थ्रेक नोज एक बार इस पे नजर डालते हैं सबसे जो इंपोर्टेंट बिमारी है उसी के बारे में पढ़ना है आपको सलाइड अलग से मैं बना दि क्या नाम है फ्यूजेरियम ओक्सियस फोरम वर सीडी और यह जो बिमारी है सबसे पहले इलाहवाद में देखा गया था कहां देखा गया था इलाहवाद में और परतिरोध किसम भी इसका कौन है रसिस्टेंट वेराइटी का नाम क्या है इलाहवाद सफेदा पढ़ा चुका हूँ परतिरोद मूल बरन तब ही पढ़ा दिया हूँ जिसका नाम क्या है चाइनीज गौवा बोल नहीं पाओगे चाइनीज गौवा क्या लिखेंगे सीडियम ठ्रेडड रिच थे, लीनियम ठीक है अब ये बताओ सारिय मिर्दा में अधिग परकोब यानि सेलाइन स्वायल में इसका परकोब क्या होगा ज्यादा सेलाइन नहीं, सोरी L के लाइन लिखो कौन से स्वायल लिख देता हूँ L के लाइन में इसका प्रकोब देखो लिखा हुआ है मोर और नियंतरन के लिए किसका उप्योग करोगे केबल आपको अमरूद में मेरे बात मान लेना दो ही पढ़ना है एक तो उखता और एक ब्राउन जिंग इसके अलावा ना तो कभी आया है ना कोसिस भी हो इस ये जिनकी कमी से और ये वताओ उखता विल्ड अमरूद सूख जाएंगे पूरी तरह से किस से कभक से कभक का नाम क्या है बताओ हुजेरियम औक्सियस पोरम वर क्या है सीडी सबसे पहले कहा देखा गया था इलाहावाद में परतिरोध किस में कौन है इलाहावाद सफेदा परतिरोध रूट अश्टोक कौन है चाइनीज गॉआबा किस मिट्टी में जादा होगा क्योंकि अमरूद को गर्मी पसंद है तो कहा ये सुखने की समस्या जादा गर्मी या गर्मी वाले मिट्टी सारीय और नियंतरन के लिए क्या डालोगे चूना और कहाँ डालते हैं पनामा वेल्ट में ग्रेनुलेशन आपको नीमू में बताया था कणि कायन ग्रेनुलेशन एक विकार है जिसका नाम क्या है ग्रेनुलेशन आपने गर्मियों में देखा होगा कि नीम्बू में जब रस कम निकलते हैं तो वर्फ मिला देता है क्या मिलाते हैं वर्फ तो ये बताया था वहाँ भी नियंतरन हम करते हैं किसे चूना से किसे नियंतरन पनामा विल्ट में चूना यहाँ पे विल्ट में चूना और कहाँ granulation में चूना चालो ये देखो ऐसा अमरूद पूरी तरह से सूख जाएंगे ये फ़लो में ऐसा symptoms तो आप जब अधिकारी बनोगे तो इसे देखके बोल सकता ना उक्टा है ठीक है चूना डाल भाई चूना डाल 20 से 25 कजी डाल पर हेक्टियर चूना ये ने कि डलवा देना पूरी मन माना 20 स्क्यूंटल डाल दे चूना कि पूरी और सूख जाए बैचारे ये केंकर केंकर भी किस से होता है कवक से किन से होता है कवक रहने देना ये देखो केंकर का symptoms है पूरी तरह से अमरूद इसे काला हो जाएंगे तो ये क्या है canker, केवल इमेज देखो इसका डिटेल तो स्याम बर्न, कुलेटो ट्राइकम, ये स्पिसीज है और ये है स्याम बर्न का तो तीनों बीमारी आपको बता दिया कौन को ने, लेकिन पढ़ना डिटेल किसका है बताओ पढ़ना डिटेल किसका है, विल्ट का, तो पहला विल्ट, दूसरा केनकर, तीसरा एन्थ्रेकनो, इम्पोटेंट आपको विल्ट, ये देख लो स्याम बर्न, अब हम बात करेंगे फिजियोलोजिकल डिसॉडर, जिसको हम बूलते हैं काईक विकार, और काईक विकार आप एक इम्पोटेंट ध्यान रखोगे, जो मैं बता चुका हूँ, कौन है मेरे दोस्त, ब्राउन जींग, ब्राउन जींग के लिए परतिरोध वेराइटी का नाम क्या हो जाएगा, एल फोर्टिनाइन, किसकी कमी से होते हैं बताओ, जी, बस यही दो पॉइंट अपने को याद ब्राउन जींग का मतलब आप सिम्टम्स दिखा देता हूँ, गुरु जी होता कैसा है, वो तो बताये ने, अमरूद अगर ऐसा दिखे तो इसको हम क्या बोलेंगे, ब्राउन जींग, तो मेन आज टेकनोलोजी का ना, यही चीज सबसे अच्छा लगता है, कि बच्चे साम लिख के भी देता हूँ, लिख के तो बुक दे दिया, लिखने के ज़रूवत है न, नोट्स भी बनाने ने देता हूँ, आराम से देखो, क्लासरूम में आओ, पहले एसी भी लगाये हुआ था, एसी यहाँ खोल दिया हूँ, आराम से सो, ठीक है, पढ़ना उनने रे पाग आपने आम में भी चर्चा कर रहे थे, बिल्कुल सही बात है आपका, यह फल मख्य कहां कहां पूछेगा, सर एक बार आप लिख दोगे, तो मुझे अच्छा लगेगा, ठीक, तेरे अच्छाई के लिए मैं जीवन भर काम कर रहा हूँ, देख, सबसे पहले यह लगेगा आ आपको कहां, आम में, दूसरा यह पूछा जाए, तो यह इंपोर्टेंट कीट किसका है, अमरूद का, तीसरा इंपोर्टेंट पूछा जाए, तो यह किसका है, बेर का, यही पूछते है, यह आया हुआ प्रश्न है, बेर की घातक कीड़ा कौन है, तो यह है फल पक्ये, त एकदम खा करके और रहसे रहसे जैसे बाहर निकाल देते हैं, नहीं समझ में आ रहा होगा, अब यह दिखाऊंगा इमेज, और तीसरा है स्केल इंसेक्ट, स्केल, तो यह तीन, तीन में दो इंपोर्टेंट है, वार्कीटर, केटर्पिलर जो होता है, यह दो जगा आपको मिल मिलेंगे, एक तो अमरूद में मिलेगा, तीन जगा मिलेगा, और कहा मिलेगा, निम्बू में मिलेगे, और एक जगा यह आपको ज़्यादा मिलेगा, किस में? अनार में, और इसका परकोप देखा होगा, जामुन में बहुत ज़्यादा, जामुन का पेड़ देखी हो, अत fruit fly है, यह सब छोड़ देना आपने काम में जाएंगे यह है न वार किटिंग, ऐसा देखा हो गए यह टहनियों पर ऐसे ऐसे निकल जाते है नहीं, जाली जाली जैसा बाहर निकल जाते है, तो यह कहां निकलता है कि खाली देखती रहोगी हाँ सब जेगह देखा हूँ कुछ नियंतरन भी तो करना है इसका क्या करना है, या तो पूरी परिवार मिलके इस तहनी के छाल को हटाओ पूरी हटा दो, क्या हटाना है पहला नियंतरन, यह नियंतरन जो याद करते हैं, मुझे पताने उस पे चीड़ाते हैं, नियंतरन याद करने एक चीज थोड़े, इसको लेके चाको को पूरा परिवार चल भाई, क्या करना है छाल हटाना है, छाल हटा दो क्या हटा दिया बताओ छाल हटाओ भाई, अभियान चलाओ चाल हटाओ, बार्क रिमूब करो, तो बार्क को आपने हटा दिया, दूसरा लेकिन आपना अगर बहुत ज़्यादा यह समस्या हो जाए, हर पेड में, ऊपर वाले टहनी में हो जाए, इतनी पतली टहनी है उसमें, तो हम तो चड़ने जाएंगे, तो हम ही नीची आ जाएंगे तब ऐसे में क्या करना है आपको कीरोसीन तेल किसका उपयोग करना है, कीरोसीन तेल का क्या करे, गलत लिखाओ, कैरोसीन मिट्टी क्या तेल कितना मज़ा आता है, जब टीचर गलती लिखता है पकड़ लूँ एक्टम मजा जीवन में लगता है ना कि ये पाँच घंटाम सबसे आनंद वाला समय गुजरा है क्या बोलते हैं कासलेट नरंदर वेया कुछ दिन में पढ़ा देना तो मजा जाए लड़का मरमर के पागल हो जाए सिलो सिलो चले कैरोसीन क्या डालना है आपको बताओ कैरोसीन आप जो छेद होते हैं चाल उसमें आपको रूई भिंगा करके थोड़ा थोड़ा कैरोसीन मिटी का तेल का उप्योग करना है जिससे ये नियंतरित हो जाएंगे ठीक है इसमें आपने देखा होगा सर वो जो थोड़ा सा पीछे आप इंगलिस में लिखके लाए थे ये सब बताते नहीं हो आगे बढ़ जाते हो तो ये मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें होटी कल्चर पेस्ट एक बार तो ये आपके एक्जाम के लिए नहीं जो प्री पीजिया है बिपियस है बड़े एक्जाम जियार एफ आइसी आर का एक्जाम की तयारी कर रहे हैं और HDO का एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, उसके लिए मैं अलग से लाओंगा, इसलिए मैं थोड़ा सा बाहर ऐसे फट सा निकल जाता हूँ, कि ये अपने काम की नहीं है, Scale Insect, Scale का मतलब होता है, देखो, रोएं रोएं के जैसा, पतियों पे, और किस पे, फलों पे, देखाओगा ऐसा, इस तरह से दिखे होंगे ना, ये अमरूद के पति है, सफेद सफेद तरह के, ये मत समझ जाना ये कबक है, ये कीडे, तो ये क्या है, Scale Insect, अब ये Scale Insect देखो, Found In Sticky On Lips, कहां पे ये दिखेंगे, पति पे, और कहां दिखेगा, तना पे, और कहां दिखेगा, फल पे, ये आपको दिखेंगे, इसके लिए स्प्रे कर देना, ये सब केम कल, कीडों के नश्ट करने वाले, तो ये होगे, आपके Complete अमरूद, और अमरूद हमने Complete कर लिया, आपको दो लेक्चर में आमरूद, कल एक Important Crop शुरू करेंगे, दोस्त, बहुत सांदार हर एक्जाम में इससे प्रशनाते हैं, बहुत सांदार है Citrus, पहले Major Crop हम कर लेते हैं, 10 Crop ऐसा Important पढ़ लूँगा, पीछे की सारी Revision आपको हो जाएंगे, फिर हम Vegetables के General शुरू करें फिर उसके Crop, फिर Post Harvest, फिर Medicinal, फिर Aromatic, तो अभी बहुत सारे कहाने आपके साथ सेर करना बाकी है, मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जै हिन, जै भारत, और आज रात की क्लास, 9 बज़े जो आपके करें इंपोटेंट है, बाकी 8-10 के बाद नहीं पढ़ोगे तो काम हो जाएंगे, उसका फैमली आते हैं, क्रोमोजोम आते हैं, वो सब कोई मतलब है ने, करवा देंगे एक दिन में हो सारा, टोटल अपन पढ़ेंगे 20 क्रोप, और बताओ, तुमारी एक्साय नहीं नहीं सर, थो होता है, स्मॉल काडमोम क्या होता है, लार्ज काडमोम क्या होता है, सिनमोन क्या होता है, नटमेक क्या है, तो ये सब भी देख लेंगे, ठीक है, लेकिन आज जो हम कहानी सुरू करेंगे, उसका नाम क्या है, पोम ग्रेनेट, क्या है, पोम ग्रेनेट, पोम ग्रेनेट में पांच मिनट हम समझते हैं इस concept को कि इसमें पढ़ना क्या क्या है बताओ, हमने आपको जब class का division किया था main important class है जो general में पढ़ चुके है उसमें हमने बताया था तीन तरह के crop बाटेंगे कौन-कौन एक का नाम आपने बोला था tropical दूसरे को आपने बताया subtropical और तीसरे को आपने बताया temperate tropical में हमने कौन-कौन crop खतम कर दिया जिसका नाम है उश्न तो इसमें आपने पढ़ लिया आम और क्या पढ़ लिया केला और क्या पढ़ा मेरे दोस्त पपीता और क्या पढ़ लिया अमरूद अब इसमें पढ़ना क्या-क्या था जो हमने नहीं पढ़ा कटहल अपने कोई काम का नहीं है चीकू जिसको हम सपोर्टा कहते हैं कोई मतलब नहीं है अनानास की बात करें जिसे हम pineapple के नाम से जानते हैं ये हमारे syllabus में है ने कोई मतलब है ने हाला कि इसको हम पढ़ाएंगे बड़े एक्जाम बाले बच्चे जो है इसका इंतिजार करते हैं pineapple इन सब को आपने देखा इसके लिए temperature हमने कितना लिया था बताओ 24 से 28 degree और इसका भंडारन कितना पे किया था 8 से 10 के आसपास 12 degree के आसपास 8 से 12 अब हम sub-tropical जो शुरू कर रहे हैं इसमें हमने पढ़ा किसके बारे में निम्बू के बारे में किसके बारे में निम्बू यानि citrus जो राजस्थान में होते हैं जो गर्मी में होगा उसके कहां चरचा करेंगे sub-tropical में और दूसरा जो crop ले रहे हैं वो कौन है बताओ अनार यानि कि पॉम गिरिनेट अब इसी में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं तो बेर जो पढ़ोगे वो भी किसके अंतरगत आएगा सब्ट्रोपिकल के अंतरगत उसके बाद आप बेल पढ़ोगे संकर भगवान को जो आते हो वो भी किसके अंदर सब्ट्रोपिकल के अंदर ग्रेप्स की हम बात करेंगे अंगूर का वो किसके अंदर पढ़ेंगे सब्ट्रोपिकल के अंदर उसके बाद एक crop और बचा हुआ है कौन है बताओ अपना important आमला कौन है आमला ये भी किसके अंदर पढ़ेंगे बत सब ट्रोपिकल के अंतर तो ये जब किसी बच्चे को ये एसपस्ट दिखने लगेगा कि हम किस जलवायू की चर्चा कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा बहतर करोगे अब इसमें टेंपरेचर हमें कितना आएगा 28 से लेकर 30, 32 ये तापमान हम रखेंगे किसको कम रखेंगे ग्रेप्स को कम रखेंगे लीची को कम रखेंगे इधा धंडे परदेस वाले में क्या क्या आ जाएगा सेव आ जाएंगे और कौन है नासपाती है एपल है, पीर है पीच है, पीच को बोलते हैं आडू, पलम है जिसे हम आलू, बुखारा कहते हैं चेरी है, पर एक छोटा सा चर्चा हम करेंगे, इसमें केवल स्ट्रावेरी के बारे हैं किसके बारे में? स्ट्रावेरी तो ये अपना कंडिशन है अब हम सब ट्रोपिकल के सकेंड क्रॉप हम करने जा रहे हैं इसका नाम क्या है? आनाद क्या नाम है? चलो भए बोटनिकल नेम इसका क्या होता है? तो ये तो चेंज नहीं होंगे, इसका नाम क्या होता है? पूनी का ग्रेनेटम, ये लिखा हुआ है इसमें समय बरबाद नहीं करूँगा ग्रेनेटम और इसका family की बात करें तो क्या होगा पूनी केसी ये सबको याद हो जाएगा पूनी का पूनी केसी केला का क्या है जरह एक family मुझे जल्दी से बता दे आम का क्या है एना का डिये से काजू का क्या होगा एना का डिये से गुरु जी आम के बाद केला पढ़ा, केला का मुझे सी, पपीता का खेरी के सी, उसके बाद अमरूद का मिटे सी, जामुन का मिटे सी, नटमक मिटे सी, उसके बाद हमने पढ़ा किसका रूटे सी, निमू भरगिय का रूटे सी, पेल का रूटे सी, उडे पल रूटे सी, ठी अनार का कितना? 18 कल बता दिया, कोल क्रोग कितना? 18 सिट्रस में निम्भू भर गिये कितना है? 18 पपीता की बात करें तो कितना है? 18 ये सारा 18 18 complete होगे अब हम बात करेंगे इसका fruit type का किसके बारे में बात करेंगे? fruit type, fruit type को हम बोलते हैं फल परकार कौन सा परकार है फल परकार तो ज़रा आप अनार को देख लो इधर से जो अनार होते हैं ये जो अनार है इसका बढ़िया इमेज नहीं मिला कहा है ये वाले है ये देखो ये लिखा हुआ है इसको हटा दे है ये जो अनार है इसके अनार के उपर वाले जिसके उपर ताज होते हैं क्या होता है बताँ ताज ये ताज किसके बने हैं ये ताज बना हुआ है फ्लावर के एक भाग है जिसको कहते हैं कैलिक्स क्या कहते हैं हिंदी वाले इसी को बोल देगा बाहे दल पुंज कौन सा पुंज है बाहे दल पूँज, तो ये ताज किसके बने है, ये कैलिक्स का, तो जिसके सर पे ताज हो, क्या हो, सर पे ताज हो, उसका फल परकार होता है, बेलाश्टा, क्या होता है बता, तो इसके फल परकार क्या होगा, ये बलाश्टुला लिखा हुआ है, बेलाश्टा पढ़ सकते हो यहां यूज किया हुआ है पलाश्टुला, कैसे लिखो हिंदी, लिखा है, सही है पलाश्टुला, अभी इसके उत्पत्ति की बात करें, तो देखो उत्पत्ति में कन्फूजन किसमें होता है जानते हो अनार और खजूर में ये दोनों में दिक्कत आएंगे तो आ से अनार आ से इरान याद हो जाएंगे अनार की उत्पत्ति कहा है इरान और खजूर की कहा है खजूर की है इराक तो ये याद रखोगे न न वाले हिंदी में लिखा हो न वाले सब्द न अनार का कहा है इरान और तो ये याद होगे, इसका उत्पत्ति आपने कर लिया, चले, next point जो आते हैं, इसका 2N हो गया, खाने युग भाग, कौन सा भाग खाते हो तो देखो, ये जो आनार है ना, इसके दाने, दाना को हम कहते हैं टेस्टा, तो टेस्टा का मतलब ही क्या होता है बताओ, दाना, तो क कौन सा भाग खाओगे, टेस्टा, कौन सा भाग खाते हैं, कहीं कहीं, कहीं एक्जाम में, टेस्टा लिखे गा ही ने, तो आपको ये टिक कर देना, इसी को एरिल कहते हैं, क्या कहते हैं बताओ, एरिल, कहीं कहीं, अब क्या कहूँ, बुक में लिखा रहता है तो आपने को पढ़ाना पढ़ता है ऐसे इसको हम क्या कहते है टेस्टा एरिल जो खाते हैं ये किसको खाते हैं जानते हो ये खाते हैं लीची में किस में खाते हैं बताओ लीची में तो ये अनार के ये वाले भाग क्या है बताओ कैलिक्स और कौन सा भाग खाते हो टेस्टा इसके जूस न अब इससे जूस निकाल लिया जाए तो ये कैसा टेश्टा हो गया बताओ रसदार टेश्टा अब इस अनार अगर खाते हैं तो हमें एक बिमारी होता है जिसका नाम है लेप्रोसी जिसको हम कुष्ट रोग बोलते हैं कौन सा रोग बोलते हैं तो इस तरह के बिमारी को भी य हमारी सही हो जाएगा तो एक तो हो जाएगा लेप्रोसी और दूसरा होगा कफ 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 को हम भ Letक खासी खासी तो पुछेगा खासी के लिए कौन सा खल important है बताओ अरे खासते रहते हो ना खासते छासते नहीं कि मरतें एनीमिया क्या होता है बताओ बलड की कमी तो बलड की कमी की भी समस्य आपको क्या हो जाएगा दूर तो कुछ चीजे याद रखना है मदुमेग के लिए कौन-कौन सा फल खाते हैं मदुमेग, डाइविटीच जामून बहुत अच्छी जामून और अनार जामून और करेला जामून के ना बीच को पाउडर बना देते हैं गाउं में और डाइविटीच के जो रोगी होते हैं उसको खाते हैं तो डाइविटीच के रोगी के लिए कौन है जामून और कौन है करेला और कप खासी के लिए अनार और एनीमिया खोन की कमी के लिए अनार और चुकुंदर जैसे जो होते हैं ना पिगनेंट महला जिनके बच्चे होते हैं तो देखते हो उनमें रक्त की कमी हो जाती है वैसे महलाओं को तो उनको अगर अनार देंगे जैसे हम गरीब आदमी हैं और बीबी को बच्चा हुआ तो रोज रोज तुम ऐसे अनार दोगे, बीबी तो घट घटा के पी जाएगी, पर जब तुम पैसा दोगे तो 200 रुपया, 1500 रुपया, तो हम गरीबाद में तो बरबाद हो जाएगे, उसको खिलाने पिलाने, तो हम क्या लाके देंगे, वैसे मेडम को चुकुंदर, क्या ल में हो गिया तो, जब अनार की खेती ना हो, हर्वेस्टिंग ना हो, तो ओप सीजन में बच्चा होगा, तो इस समय अनार आपको महगा मिलेगा, 180 रुपया, यानि 180 रुपया हम दो गलास बनेंगे, तो काफी वो कॉष्टली हो जाते हैं, तो आपने क्या देना है, बताओ, चुकुंदर का जूस, किसके जूस देना है, चुकुंदर तो, यह ध्यान रखना है अपने, ठीक है, तले फ्रोसे की चर्चा कर दिये, नेक्स पॉइंट आते हैं, यह फ्लावर, बहुत इंपोटेंट है, देखो, फ्ल परकार अगर पूछा जाए ना, तब तो कर दोगे बलाश्टूला, क्या कर देंगे, जिसके सर पे ताज है, तो क्या बोल दोगे, बलाश्टूला, इंपोटेंट है, एक दो बार और बोलो, क्या है फ्ल परकार, बलाश्टूला, लेकिन आपसे पूछ लिया जाए, इन फ्लोरोसेंस, अभी कितना अच्छा प्रशन आया है, बताओ, मैंने क्या बोला, एक छोटी एक्जाम होती है, जिसमें पूछा था, इन फ्लोरोसेंस, पुस्प करम, तो मैंने बताया था, फूलो का करम, ये फूल है, इसका करम, ये फूलो का करम, किसी न किसी डंठल पे होंगे, तो ये जो डंठल है, इसको अंकल, तो क्या है, पेड़ अंकल पांच बार पढ़ा चुका हूँ और ये जो फूल है ये फूल है फ्लावर ये फ्लावर के डण्ठल ये पूछा है इसको पेडि सील कहते हैं क्या बोलोगे पेडि सील अंकल बढ़ा होते हैं सारे फूल इस अंकल पे लदे हुए हैं तो ये कहलाया peduncle और फूल जिसपे है ये लग रहा है pedisil pencil पतली वाली pencil तो infloresens समझ गया infloresens क्या होता है इसका hypanthodium क्या है infloresens तो ये याद रखोगे बड़ा confusion होता है फल परकार अगर पूछा जाए तो क्या है बताओ फल परकार तो है blastula और इन फ्लोरोसेंस पुश्पकरम पूछा जाए तो है पन्थोडियम यह और किसका होता है गुरुजी तो यह होते हैं अंजीर का किसका होता है और अंजीर को बोलते हैं फिग क्या बोलते हो अचछा गाउं में आपने महुआ का पेड़ देखा है, महुआ, सराब बनाते हैं, देशी सराब, महुआ, पीपल, बरगद, इसका फ़ल देखे हो, उसके फ़ल ना खोलोगे तो ऐसा ही दिखेगा, रोई, रोई के जैसा, रोई के जैसा, पीपल के फ़ल, बरगद के फ़ल, महुआ, इन सब, तो इन सब का फ़ल परकार हो होता है जैसे पीपल हो जाए जैसे बरगद हो जाए और लिख देता हूं महुआ हो जाए देशी सराब सबसे जादा बनता है किसे महुआ से ध्यान दखना तो इन सब का फल परकार क्या होगा हाइपन थोडियम क्या कह लाएगा बता हाइपन थोडियम याद हो जाएंगे सर थ कि मैं हिंदी इंगलिस देख लिख के लिए आया हूँ ना कोई बच्चा को दिक्कत ना हो मुझे पता है कि हमारे देश में भीन भीन तरह के भासाएं चलते हैं और त्रीस उनचालिस वासा से भी जादा है अपन दो भासा पर बात करते हैं फिर भी दिक्कत है सर हिंदी लिख के लाओ देख आरे गदे तो बरगद को क्या लिखो हिंदी में अच्छा आज हिंदी दे तो उसमें बोलना है तो आप बोल देना नरंदर भी है नारू भी अभी हमारे बहुत फैमस होगे पता है ना पहले पैच में फैमस हुई थी एक लड़की क्या नाम था पर नाम ही भ पोलता था कि सर एक बार नेना को अस्क्रीन पे तो लाओ मैं देखना चाहता हूं नेना है कैसे नेना बिचारी कहा है मिला है एंप्यूटी बुला रहा हूं उसको चले अब अगला बात करें तो ये कैसा है बताओ क्लाइमेट्रिक या नॉन क्लाइमेट्रिक तो जो लगते हैं मैंने बताया था नॉन क्लाइमेट्रिक का ट्रिक क्या बताया जो खटा लगे आपको और कैसा लगे कड़वा लगे तो अनार के जब दाना खाते होना तो इसमें हलकी सी कड़वा हट होती है होती है इसलिए ये क्या कहलाएगा नॉन क्लाइमेट्रिक आमला क्या उख कभी गधह तो खाया इने तो टेस्ट कैसे पता लगे जैसे मैं पूछ Renee पर생 तो खाया इन्हें के रम बोला खाया है कीवी फुरूट अब तो किवी फ्रूट को मम्मी उम्मी के इलाइज करवाते हैं तो देखते हो किवी फ्रूट मम्मी उम्मी के भाग भी बतल गया भाई तेड़ सुर्वे हम तीन किवी फ्रूट किवी फ्रूट हो अब सब खाने लगे चलो तो यह क्या है बताओ अनार में प्रोटो गाईनी पाया जाता है जनरल में पढ़ा चुका हूँ प्रोटो गाईनी का मतलब क्या होता है जर समझो एक पॉइंट यह प्रस्ण हमेशा आते हैं प्रोटो गाईनी तो प्रोटो गाईनी आपको जनरल में पढ़ाया हूँ कब पढ़ाया हूँ, जब sex form पढ़ा रहा था link root, जैसे ये कोई अनार है अभी आपने इसका फूल देख लिया ये कौन सा भाग है बताओ, मादा कौन सा भाग है, और ये इसका कौन सा भाग है, नर तो ये नर है, और ये कैसा है, मादा, female है अगर किसी फूल में नर, मादा, दोनो एक साथ पाया जाए, तो इसे हम कहते हैं, bisexual flower कैसा flower है बताओ, bisexual को हम हिंदी वाले बोलते हैं, उभाय लिंगी, जिसमें दोनो लिंग पाया जाए, उसको हम क्या बोलेंगे, उभाय लिंगी अब इसमें बोलता है, proto, तो सब्धों को दोडो, proto का मतलब है, पहले, और गाईनी का मतलब होता है मादा, यानि ऐसा प्छूल, जिसमें मादा पहले क्या हो गया, परिपक, परिपक का मतलब क्या होता है, mature अब ये मादा क्या हो गई, mature, यानि ये मादा तो अब BSC अब कर ली और जो नर है इसी में ये अभी आठमी क्लास में 8 क्लास में मैचोर नहीं हुगा तो ये मादा इतना दिन तक इंतजार नहीं करेगी सगाई हुगाई सब हो गया था इसका एक ही फूल में है सब सगाई हो गया पर ये मैचोर हो गई BSC कर ली और ये लड़का भी कहाँ है आठमी क्लास तो ये मादा भी इंतजार नहीं करेगी ये दूसरे फूल में देखेगी ऐसा नर जो BSC कर रहा हो आई रे तुलो फूल को भी नहीं छोड़ता है इसमें भी आनंद ले लेता है जीवन इसी में निप्टा दे आज आरेस के बैच में ये समझा के आया हूँ सुवसुवा तो ये देखो ये फीमेल से कहां जाएगा नर के पास नर का पोलेंगरिन कहां जाएगा इसके तो जब भी ऐसा कंडिशन हो ना प्रोटो गाइनी प्रोटो एन्डरी तो ये हमेशा कौन सा पोलीनेशन कराएगा बताओ क्रोस पोलीनेशन हमेशा ये इंपोटेंट है हमेशा कौन सा परागन होगा बताओ हमेशा ऐसे फूलो में होगा पर परागन कौन सा परागन होगा पर परागन अब एक और important है अनार में परागन जो है ना अनार में जिसको बोलते हो polynation ये किसके द्वारा होता है तो ये होता है हवा के द्वारा किसके द्वारा होगा बता अब हवा के द्वारा और कहां कहां होते हैं तो ये होते हैं खजूर में यानि डेट में होता है किसके द्वारा ह चुकुंदर में, बीट में किसके द्वारा होता है, हवा के द्वारा, एक और लिख लेना, पपाया में किसके द्वारा होता है, हवा के द्वारा, ये चार याद रखना, जिसमें पोली नेशन किसके द्वारा होते हैं, हवा के द्वारा, कौन-कौन है बताओ, एक अनार भी पोलीनेशन पूछा जाए तो हवा के द्वारा होटी कल्चर में सबसे ज़्यादा पोलीनेशन कीटो के द्वारा कीटो में भी किसके द्वारा मधु मख्षी के द्वारा किसके द्वारा मधु मख्षी अच्छा आब एक रिवीजन करा लेते हैं आम में किसके द्वारा अब कुछ छोटी मोटी पॉइंट है भारत में सरवाधिक अनार कहां होते हैं महाराष्टा अब लेकिन ये प्रस नहीं आएगा आप पूछेगा अनार की वेवसाइक खेती कहां होती है वेवसाइक सोरी अगर आपको लगता हो हिंदी गलत लिख दिया तो आप सुधार लेना कॉमर्शियल कहते हैं इसको कौन सा कल्टिवेशन बोलते हैं कॉमर्शियल खेती कहां होती है ये आया हुआ प्रस नहीं दोस्त इसका भी एंसर टिक करना महाराष्ट किस राज्य में आनार को कॉमर्शियल रूप में मनें पैसा कमाने के लिए उत्पादन करते हैं कहां करते हैं महाराष्ट में और एक बढ़ा अच्छा प्रस्ण में आपसे पूछ रहा हूँ वेराइटी में मुझे एंसर दे के बताना कल रात को जब मैं चेक कर रहा था ना तो ये पूछा हुआ है जै महाराष्ट्रा जै महाराष्ट्रा किसकी वेराइटी किसकी important variety आज के बाद भोलोगे ने अरे तक क्या पढ़ा रहा हूं बस ता अनार की है किसकी है अनार की है जै महराश्च्रा किसकी important variety है अनार की और ये किसका नाम है अब ये teacher ने पढ़ाते है भगवा का जो आपके exam में आया हुआ है भगवा भगवा का ही दूसरा नाम क्या है ऐसे लिख दो तब खुस तो हो जाओगे अब तीन नामें इसका याद रखना पड़े अकेला एक भगवा का कौन-कौन एक तो भगवा दूसरा भगवा का कलर लाल अगर पूछा जाए इसका टेश्टा का रंग कैसा होता है उपर वाले जो फलो के बाहरी चादर जैसे इसको बोलते हैं सर्ट तो फलो के उपर छिलका को क्या बोलोगे कभर, बोलो थीन छिलका को कभर बोलते हैं क्या बोलते हैं? पेरी कार्प क्या बोलेंगे? बाहर वाली सतह किसकी कार्प का मतलब होता है भूल भल और पेरी का मतलब होता है सतह, बाहर वाली सतह किसकी भलों की क्या कहलाती है पेरी कार्प चलो भए ठीक है तो यह अनार अब राजस्थान में सरवादी कहा होता है बताओ जालोर तो यह important भारत में सबसे ज़्यादा कहा है महराष्ट राइस्थान में कहा है यह सब ना तुम हमसे ज़्यादा याद कर लेते हो यह तो मैं देखता हूँ हमसे ज़्यादा बच्चा इसको याद कर लेगा वो इसमें तो तुम किसी को बदने मत दोगे इन राइस्थान जालोर अनार में भल में कसैलापन कसैलापन को हम बोलते हैं सारनेस बने थोड़ा कड़वाहट लगे तो यह किसके कारण होते हैं तैनीन के कारण यह तैनीन और कहां पाये जाता है मैं बता चुका हूँ चाई में कड़वाहट किसके कारण टैनी, चना में देखे हो चना के उपर वाले निपिंग करके खाते हो खटा लगा, वो किसके कारण औप चेलिक एसीड के कारण तो ये चाई में, चना में और एक जगा लिख देता हूँ आमला में ताकि ये बार बार ने अभी आमला तक पढ़ाऊंगा तो ये एक बार और लिखोंगा इसलिए मैं बोलता हूँ होटी छोड़के पढ़तू बस सब रिवीजन हो जाएंगे तो ये हो गया टैनी आगले चलते हैं आगे की ओर अनार में टी एसे सोस एसीड रेशियो 70 इंटु वन ये अपने काम काने रहने देना अनार खजूर पपीता नारियल चीकू काजू मैं तो उधर ती नहीं लिखा था इधर और मिल गए है कौन-कौन फिर से बोलो अनार खजूर पपीता नारियल चीकू काजू तो ये हमारे एकजाम में कभी नहीं आएंगे जो आएगा अपन इतना एक naryal add कर लेना ये चार इसका pollination हमने लिखा दिया किस के दौरा हवा के दौरा किस के दौरा बताओ हवा के दौरा तो ये important हो गया कौन-कौन है बताओ naryal एक important जुड़ गया अच्छा एक मेरे को ब्रस्त बहुत अच्छा बताना पढ़ाओगा तुरत सोचेगा यार हवा के द्वारा इसका मतलब हवा इधर से इधर जाना होगा तभी तो हवा की जरूरत पड़ी कई टीचर ऐसे होते हैं जिनको बिचारे कभी तक भी दिक्कत है कि क्रॉस और सेल्फ में अंतर क्या है देखो मैंने आपको बताया था यह ए मतलब यह क्या है नर है तो यह तो कैसा फूल हो गया यह भी बताओ बाइसेक्सवल और अगर कोई फूल ऐसा है केवल यह मादा है और एक फूल ऐसा है जिसमें यह केवल क्या है नर है तो यह कैसा है यूनिसेक्सवल एक ही लिंग है इसमें यूनिसेक्सवल अब हमें यह काड देता हूँ, मिटाना मुस्किल हो जाते हैं हमारे लिए, यह बाइसेक्सवल और युनिसेक्सल में बताओ, सेल्फ पॉलिनेशन किसमे होंगे, स्वोपरागन, स्वोपरागन, स्वोपरागन यहां से पॉलिन ग्रेन, यहां पे आ गया, परागन, इसके लिए, यहां स दिक्कत है हमारे लिए, उदर वाले सही है, अगर मान लिया जाए जैसे कुकर बीट्स की बात करते हैं, किसकी बात करोगे बताओ, कुकर बीट्स, तो कुकर बीट्स में जानके हो, ऐसे ऐसे लथ होते हैं, होते हैं न, अब न यहाँ इसकी नर है, sorry मादा है, suppose that, और यहाँ न जो केवल के लेके बैठा हुआ है, नर, और यह फूल ऐसा है, जो क्या है, माधा, अब यह प्लांट कहलाएगा, जानते हो, क्या, यह प्लांट क्या कहलाएगा, यह एसे पेड को, जिसमें दोनों लिंग हो, इसको तो बोलोगे monoseous, क्या बोलते हैं, monoseous, तो इसको धिहान कई जगा आप confused हो जाओगे अब यहाँ से pollen grain उड़के यहाँ आया तो बताओ स्वपरागन है या परपरागन यह है पर अभी सर निकल रहा था नमूंसे ऐसे निकला ना अधिकांस्ता 90% यही confusion में होते हैं एक पेड में अगर pollen grain इधर से इधर आया तो सर निकलने लिए अईसे निकल जाता ना लेकिन यह क्या है पर परागन क्या है बताओ cross pollination इसका एक ही ट्रीक याद रखना फूल बदल गए फूल बदल गया परागन बदल गया फूल बदल गया क्या बदल गया बताओ परागन बदल गया अब एक ही भूल में है तो ये होगा self pollination, ये अलग है तो ये क्या होगा cross pollination, ये क्या होगा cross pollination, तो ये सब किसको बढ़ हवा दे रहा है बताओ cross pollination, अब हवा के द्वारा अगर हो जाए, हवा के द्वारा तो ये हमेशा परमोट करेगा किसको cross pollination, किसको cross, तो हमें ये रटन पपीता क्या है? नर याणि पहले कौन परिपक हो गया नर और प्रोटो गाइनी का मतलब क्या होता है बताओ गाइनी का मतलब होता है मादा यानि पहले कौन परिपक है मादा ये दोनों भी किसको परमोट करेगा क्रॉस पोलिनेशन एक और आता है नर बंधता क्या आता है जिसको आप बोलते हो male esterility नाम तो सुना है कभी ने सुना आज सुन ले इसमें बोल रहा है नर बांज है फूल में एक ही बाद देखो ये मादा है और यहाँ पे ये नर है इसका जो परागकन है ना ये कैसा है बांज है इसका परागकन यहाँ जाता है बारबार सब्द लिखता हूँ SI SI को बोलते है Self-Incompatability नाम करने में ही एक सब्दा लग जाते हैं याद करने में इसको इसको बोलते है Swa-A-Ni-S-C-E-T-A एक कैसे लिखते हूँ Swa-A-Ni-C-T-T-A ऐसे करके Self-Incompatability क्या है Self का मतलब होता है Incompatable Compatable का मतलब आपस में जैसे कभी-कभी मैं पूछता हूँ और गुडिया Comfortable हो हाँ सर ठीक है रूमूम सब सही है हाँ सर Comfortable लेकिन कभी मैं पूछो और ठीक है नहीं सर Incomfortable Incomfortable सब्दों को तोड़ दो आपस में Comfortable नहीं है आपस में Comfortable नहीं है तो किसके साथ Comfortable नहीं हो आप तो पती के साथ Comfortable नहीं हो पती और पतनी यानि मेल और फिमेल किसके साथ Comfortable नहीं हो पती पतनी आपस में Comfortable नहीं है इसको हम बोलते हैं अब पती पतनी आपस में comfortable नहीं है तो बताओ निसेचन करने देगी ना नहीं देगी तो बाहर वाले और बाहर वाले जैसे फूल आते हैं यह देख यह इतना अच्छा breeding चेप्टर है अब मैं शुरू कर रहा हूं इसको मान लिया जाए इसका genotype S1 S1 है और यहां पे कोई फू है ना एक मिनट इसका S1 S3 है genotype का S का मतलब spore भीजानू pollen grain तो इसका pollen grain है अगर इस फूल का इसके पास गया एक ही फूल में देखो फूल कितनी संबेदन चीज है तो यह पहचान जाएगी अच्छा है S1 S1 आया सेम ना वाय तेरे को तो गरहन नहीं करोंगी यह है स्वा न इस चित्ता सेल्फ इनकमभर्टेवल अब लेकिन दूसरे का गया S2 S3 जीनोटाइप दूसरा पेड़ दूसरा किस्म दूसरा ब्रीड जो दूसरे खेत में लगे हुए है उसका pollen grain उड़ता हुआ इस फूल के पास आया यह इसका जीनोटाइप पहचाने गा अंदर का अच् कौंसा pollination हुआ बताओ Cross pollination कौंसा तो यह एक छोटी सी कहानी है फूल भी जानता है कि हमें उत्थपादन अगर जादा देना है तो कौंसा pollination करना है बताओ Cross pollination तो बताओ अनार में कौंसा Pollination होंगे Self है a Cross cross pollination कौन सा pollination cross चलो ठीक है pollination वाइब बिंड ये किसमे काजू में बीट में स्पिनेच में ये सारा लिख दिया कौन सा बिमारी के लिए बचाएगा देखो लेप्रोसी और कप कप को क्या बोलते हो खासी और ये लेप्रोसी अभी लकवा आपको बताया इनके लिए क्या करेगा ये बचाव अब आते हैं आगे की point की ओर चलते हैं full detail आपके class अब propagation की बात करें दोस्त प्रवर्धन तो मैंने प्रवर्धन आपको बता दिया था प्रवर्धन में देखो ये कलम काटा हुआ है हिंदी में बोलते हैं कलम cutting को हिंदी में क्या बोलते हो कलम सही मैं बताओं मैं इंगलिस मीडियम से था मुझे लगता था ये कलम से कब होने लगे प्रवर्धन नहीं पता है आप English Medium में कभी बच्चा कलम सुना ही नहीं तो कलम का मतलब हम तो लिखने वाले कलम समझते हैं तो कलम से क्या होता है प्रवर्धन कलम का मतलब यह समझो यह कलम है कलम का मतलब अनार का यह पेड़ है और इसको काट दो यह काट दिया ये कैसा काटना है कलम का मतलब कलम के जैसा काटना इतनी अच्छी सब्द दिया है बैग्यानिकों ने लेकिन हमारे गुरु जी इसको समझाए ने अच्छे से कलम का मतलब कैसा काटना है कलम के जैसा तो कलम कितना मोटा होता है बताओ पेंसिल के जैसा कैसा तो इसकी मोटाई कैसी होनी चाहिए पैंसील तिर्चा काटोगे और एंगल ये एंगल पूछ लेगा कितने डिगरी का एंगल बनाते हैं मेरे दोस्त 45 ये दो ही प्रस्ट इंपोडेंट बनते हैं बाकी ये बोला है हाड उड कटिंग तो ये इसके आयू के आधार पे अगर को कोई कलम मुलायम है एकदम मुलायम सॉफ्ट है तीन से छे माह का है तो इसको हम बोलेंगे सॉफ्ट उड कटिंग क्या बोलेंगे प्रोपागेशन में पढ़ा चुका हूँ क्या बोलेंगे सॉफ्ट उड लेकिन कोई कलम नौ से बारा महीना का है नौ से बारा महीना का कलम क मतलब समझ रहे हो मैं अनार का पेड़ हूँ 10 साल से ऐसी लगा हुआ तो मेरे में नई साखा तो आएंगे अब आपको मैं भेज रहा हूँ कि बेटा मैं तुमको पढ़ाया हूँ कटिंग तुम जाओ अनार से कलम काट के लाओ कलम का मतलब क्या काट के लाना है कटिंग तो पहला तो इस कलम की लंबाई पूछ लेगा कितनी सेंटीमीटर होनी चाहिए 22 20 सेंटीमीटर ये पेन कितना लंबा है तो ये 20 सेंटीमीटर का है छोटा वाले स्केल जो होता है वो कितने सेंटीमीटर का है पंदरा सेंटे तो उससे थोड़ी सी क्या है बड़ा है तो ये पंदरा से बीसी ये कलम की लंबाई होगे समझ में आ रहे ये बाते अब अगर आपने एकदम मुलाइम जिसे चाई में गया और चाई में हाड उड कटिंग जिसकी आयू कितनी होनी चाहिए नौ से बारा अब एक से तेड़ साल वाले आयू ले ले इसी को कहते हैं हाड उड कटिंग समझ में आया क्यो नाम रखे हाड हाड का मतलब क्या होता है कथोर क्या कथोर होगा उड उड का मतलब लकडी लकडी कटोर होंगे उसकी आयू कितनी होनी चाहिए एक से तेड़ साल वैसे तना लेंगे जिसकी आयू कितनी है एक से तेड़ साल समझ में आई ये ने कि ऐसा तना ले लेना जो आठ साल पुराना है हमारे पेट इतना मोटा ऐसे को ने तोड़ना है इतनी पतली पतली वाले तो यह होगे hardwood cutting तो यह बेपसा एक बिधी आच्छा आजकल modern बिधी क्या है इसमें एक बिधी और अपना रहे हैं आजकल air layering कौन है बताओ air layering जिसको हवाई दाब करें किसे में अपनाते हैं आना चलो अब जल्दी करता हूँ जो कलम आपने लिया कलम लिया कहां से कलम लिया मार्केट से नहीं लिया कलम कहां से लिया है पेड से लिया कितने लंबाई का लिया था मोटाई कितने थी पेंसिल क्या कार और कितने एंगल से आपने काड़ दिया था यानि कि ये एक कोई डाली था उसमें आपने एंगल लगा दिया था कितना इस तरह से ये एंगल एक्जेक्ट नहीं रठना है ये एंगल ठीज से 45 ऐसा ने कि कोई बच्चे को आपने भेज़ दिया बिटा कलम लाकर दिखाऊ तो वो बच्चा रटके गया 45 डिग्री समझ में आ रहा है ऐसे भी तो होंगे कही अधिकारी 45 डग्री इन ही समझ में आ रहा है कि किसको कहते हैं 45 यह पूरा खणा हो गया 90 डिग्री किता है और ये कितने डिग्री है 90 डिग्री तो 45 डिग्री अब जब ये कटेगा कलम तो देखना ये ऐसा बन जाएगा बन जाएंगे ना तिर्षा बनेगा अब इसको ट्रिट करना है एक हार्मोन से जिस हार्मोन का नाम क्या है IBA आपका जब चैन अच्छे कॉलेज में होगा तो इस तरह के प्रेक्टिकल मिलेंगे IBA IBA का पूरा नाम क्या है Indole 3 Buteric Acid Oxygen है जिससे क्या होगा जड़ का निर्मान अब मैंने बताया था कितनी मात्रा लोगे 3000 तो किसानों को कैसे बताओगे 3000 किसान तो जानता है इने PPM तो आपको मैंने बताया था 1000 से भाग दे देना है तो कितने आएंगे मेरे दोस्त 3 अगर तरल पदार्थ होगा तो ML में और पाउडर होगा तो ग्राम में तो ये पाउडर के रूप में होते हैं 3 ग्राम प्रती लीटर पानी हार्मोन में आपको दिखाया होँ आई बी ये कैसा होता है पाउडर के रूप में कैसा होता है सभेद पाउडर देख जो चेहरे पे लगाते हो वह ऐसा समझ तो उसमें जड़ों को ऐसे डबा डबा के जल्दी जल्दी से निकाल देते हैं आई बी है जिससे क् का बताओ, root initiation, जड़ निकलेगा, एक और है जिसका नाम है गुटी, गुटी किसे कहते हैं, प्रपागेशन में बहुत अच्छा समझाया हूँ, गुटी, लेरिंग कहते किसको हैं, तो मात्री पादब पे जड़का निकल जाना, क्या कहलाएगा, लेरिंग, अब उसमें भी हमें कौन सा सलेक्ट करना है, बताओ, वैसे पेड़ को करेंगे, जिसकी मोटाई कितनी हो, बताओ, पेंसिल के जैसा, पेंसिल जैसा, इसकी छाल को उपयोग, पर्थम भी स्युत्व में किया गया था, जब सिपाही उपाही घायल हो जाते थे न, तो उस समय रूई नहीं था, कोटन नहीं था, ये प्रस्न पूछते हैं, तो घाव को भरने के लिए इस घास का उपयोग करते थे, आपने पहले का मूवी में देखा होगा, तो बैद जी ऐसा ही घास लाते थे, और क्या पहले रूई थोड़े मिलता था पागल, कि कोटन मिल रहे हैं, 1914-15 की बात है, तो कोटन इतना था ही नहीं, तो सिपाही जब घायल होते थे, तो रूई का काम कौन करता था, स्फैगनम, दो प्रसन इसके अच्छे आते हैं, गुटी लगाने में कौन काम आता है, स्फैगनम, और इसकी पावर क्या है, इसको एक बार पानी में भीना दो, तो ये बोलेगा हरे राम अब तुम 25 दिन के बाद आना, 25-30 गुना पानी एक्द लगाते हैं, सफैगन, क्यों लगाते हैं सफैगन, कारण, कुछ कारण, बीना कारण के तो चलते नहीं, तो देखिए जड़ आ रहे हैं, दिख रहा है न जड़, अगर काला पूलो थिन लगा देती यहां पे, काला, तो क्या होता, काला सट पहन के आता हूंने, तो गर्मिय को बनाने के लिए suppose that तापमान चाहिए 24 से 28 अब पोलो थीन आप कैसी लगा दियो मुझे बताओ यह दम पूरा रीजन काला वाला तो यह सुरी की किरन को और खीच के लाएगा बोलेगा वाव वाव तो यहां का टेंपरेचर बढ़ेगा और कितना हो जाएगा टेंपरेचर बताओ 35 से लेकर कितने डिग्री तक हो जाएगे? 40 जिससे जड़ जलदी आएगा या लेट से आएगा? लेट से आएगा देर से आएगा काले पोलो थीन से जड़ क्या आएगे? देर और क्या समस्या है? अब आपको डेड़ महिना पताने लगेगा तो बार बार इतना महिनत से इसको बांधे हो इसको खोलेंगे और देखेंगे इसे अरे जड़ इलो रहे है नई इलो लाओ बान अभी हमेशा जाओगे इसको उगार उगार के इसे खोल खोल गए इसे देखना पड़ेगा जड़ आया कि नहीं सफेदे देख लूँगा दूर से अच्छा जड़ आ गया ठीक है वै अब काट दो इसको जब काट दूँगा तो यह है एक नया पलांट बन गया क्योंकि जड़ तो आये हुए है तो यह क्या बन गया नया पलांट इसी को बोलते हैं एयर लेरिंग क्योंकि मात्री पादब पे जड़ का आरंभन यही कहलाता है लेरिंग क्या कहलाएगा और यह लेरिंग कहा हो रहे हैं हवा में इसी लिए इसको क्या बोलेंगे एयर लेरिंग बताओ ये भी आपके इस साल आये हुए प्रस्न मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन से क्रॉप पढ़ना है भारत के आप कोई भी एक्जाम दे दो होटी कल्चर में अगर तूने प्रस्न नहीं किया तो कोई ने करेगा इतना हमबे तो भरोसा करना अगर आपको लगता है सर ये तो मेरे में लिखाया है नहीं आपने तो समझो वो प्रस्न कोई ने करेगा तुक्का लग जाए वो अलग बात है मैं बहुत डिटेल आपको समझा रहा हूँ जयामिती इस साल का आया हुआ प्रस्न सर राजस्थान में कौन सा क्रोप से प्रस्न आते हैं थोड़ा सा आइडियत होगे गुरुजी सब ट्रोपिकल से किस से आएगी जयादा प्रस्न है सब ट्रोपिकल जो राजस्थान में होगा आप देख ले ना एक जाम में कौन-कौन बेर से आएगा प्रस्न अनार से आएगा, आमला से आएगा, खजूर से आएगा, जुआर से आते हैं, बाजरा से आएगा, मक्का से आएगा, करउंदा से आते हैं, जो सूखे परदेश में होते हैं, तो इन फसलों को डिडेल में पढ़ना है, ये आया हुआ प्रसन है, दूरी कितना रखते हैं ये अनार लगा हुआ है पांच इंटू पांच की दूरी पे लगी हुए अच्छा बताओ ये दूरी रख लिए तो पिट साइज कितना रखोगे अरे गुरुजी पिट का मतलब वो गड़ा वाला साइज हाँ मैंने कितना चट्रिक बताया इधर पांच मीटर तो इधर सेंट सेंटिमीटर पचास सेंटिमीटर और पचास सेंटिमीटर गड़ा खोदेंगे अगर आप इधर दस मीटर रखते हो जैसे आम में तो इधर गड़ा रखेंगे सो और सो सेंटिमीटर को एक मीटर लिखते हैं तो बुक में देखी होगी कैसे लिखा रहता है वन मीटर वन एकदम हीजी है यहने कि तुम गढ़ा भी रटने लग जाना आप कितना रटोगे है इतना छमता पागल सब रट के पढ़ ले अगर मान लिया जाए कोई आमला में पूछे कि गढ़े की साइज क्या है तुम भी रटना सुरू कर अरे पागल का रटेंगे अब आमला होता है कितने पे आठेंटू आठ पे तो इधर हमारे अनुसर कितना होता 80 सेंटिमीटर लेकिन आपसन आएगा कितना जानते हो 75 कर लेंगे टिक कौन सा कर लोगे 75 तो यह अपनी आप दिमाग लगाना आप जैसे पपीता पूछा तो पपीता में साखा क्या होती है बताओ कम एकदम पतला हमारे जैसा पपीता बनेगा और भाई जब इसमें साखा ही नहीं है तो दूरी क्यों बढ़ाएंगे इसकी दूरी कम रखते हैं कितना रखेंगे दो इंटू दो तो गड़ा कितना रखोगे पचीस सेंटीमीटर होना चाहिए था कितना बीस लेकिन कितना रखते हैं पचीस तो कर लेंगे गड़े साइज गड़ा कंप्लीट आगे बढ़ते हैं ये जियारेव का कोश्चन हमारे डाइम 2013 बहुत इंपोर्टेंट अब आ रहा है ट्रेनिंग कि भाई अनार में ट्रेनिंग कैसे करते हैं ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है बताओ training अब pruning मैंने बता दिया initial अवस्था में क्या करते है training और जब cool आजाए तो क्या करेंगे pruning training का मतलब होता है कस के कटाई और pruning का मतलब हलकी कटाई 50 बार बोला हूँ अब इसमें ये जो तना है इसको multiple तना एक एक तना नहीं काटेंगे एक लाएंगे ऐसे काटने वाला सीजर और पूरी तरह से इसे काटते चले जाएंगे तो उसको बोलते हैं बहूत तना क्या बोलते हैं तो बताओ इसकी training एक एक पकड़ पकड़ के काटेंगे या एक बार छटाक सा सब हटा देंगे एक बार छटाक सा हटा दोगे वो कौन सी तना हो गई है बस और इसी को अगर नहीं दिखाता इमेज तो लगता है यह नया सब्त है कुछ नहीं है बहुत तना हो गई अब आते हैं मिर्दा तो मिर्दा कैसे रखोगे बताओ बलूई दोमट कैसा रखेंगे सब के लिए यही रखते हैं और पीच मैंने बताया था ऐसा भल जो सुस्क परदेश में हो सकते हैं जिसको गर्मी पसंद है उसका पीच साथ से क्या होगा जादा क्या होगा जैसे बेर का पीच साथ से जादा खजूर का पीच साथ से जादा आमला का पीच साथ से जादा अनार का पीच साथ से जादा ऐसा क्रोग जो पानी जादा चाहे जैसे केला केला राजस्थान में नहीं होगे उसको पानी चाहिए पांच दिन साथ दिन में जिसको पानी चाहिए उसकी pH कम, जैसे धान राइस्थान में नहीं होंगे, आलू राइस्थान में कम होते हैं, जिसको पानी जादा चाहिए उसकी pH कम, जिसको पानी कम चाहिए उसकी pH जादा, कैसा चलवाई होगे बताओ, सब ट्रोपिकल, भंडारन के लिए मैंने बता दिय कितना 5 लेकिन लंबे समय तक रखना है लॉंग टाइम भंडारन करना है तो ये कर सकते हो 8 से 10 डिगरी सेल्सियस कहां करेंगे 8 से 10 लेकिन 5 याद रखो 60 से 70 केजी क्या होता है इसका पती पादप इसका इल्ड होते हैं उपज होते हैं बहार में अंतरन आपको समझा चुका हूँ सांदर तरीके से पढ़ा चुका हूँ ना कहां पढ़ाया हूँ बताओ अमरूद में कौन कौन से बहार एक बार जल्दी से बता दो अम्बे बहार, म्रिक बहार, हस्त बहार अम्बे बहार का फल कैसा होगा बेकार क्या होगा और म्रिक बहार का क्या होगा बेस्ट, अम्रूद की पहले बात कर लेते हैं किसकी बात कर लें, अम्रूद अंबे बहार में सबसे पहले आएगा फल, फूल, फरवरी और मार, यहां तीन चार महिना बढ़ा देना है, जुलाई और अगस, यह अक्टूबर और नॉमबर, यह तीन महिना बढ़ा दोगे तो यहां क्या हो जाएगा, फ्रूटिंग टाइम, कौन सा टाइम, फ्रूटिंग फलन की समस्या, सबसे अच्छा कौन है, मरीक बहार, सबसे खराब कौन है, अंबे बहार, कारण क्या है इसमें, फल मक्खी, कौन सा मक्खी, फल मक्खी को अंग्रेज लोग क्या बोलोगे, फ्रूट फ्लाई, किसका टैक जादा होता है, फ्रूट फ्लाई, और हस्त बहार सक पहार नियंत्रन का मतलब तीन फूल की जगह हम साल में एक साल में कितने फूल लेंगे दो यानि तीन फ़सल नहीं लेकर कितने फ़सल लेंगे दो फ़सल और कौन सा फ़सल बेकार था अम्बे तो इसके फूलों को हमें क्या कर देना है हटा देना है इसी को हम बोलते है पहार नियंतरन क्या बोलोगे अब इस फूलों को हटाना कैसे हटाएंगे सबसे पहला हाथों के द्वारा बताया हूँ ना सारे फूल को चड़कर ऐसे दोला दोला के हिला हिला के गिराते रहो दूसरा हमने बोला था इसमें सिचाई रोक दो बाग में क्या रोक देना है बताओ सिचाई देखता होगा कि कोई पेड एकदम सुखा में है तो फूल अपने आप गिर जाएंगे अगला मैंने बोला था किसका उप्योग करोगे NAA at the rate of कितने PPM 600 PPM और लास्ट बोला था NAA at the rate of 100 PPM पलस 10% किसका उप्योग करेंगे यूरिया ये हो गया बहार नियंतरन का कंट्रोल एक ही पॉइंट याद रखना है आज भी अनार में फलो के फटने की समस्या किसकी समस्या फलो की फटने की समस्या सबसे ज़्यादा देखी जाती है राजस्थान में किस बहार में ये एक अच्छा प्रस्ण बन जाएगा क्योंकि हम अभी तत्तो रटवा रहे थे बच्चों क वो कौन सी बहार अच्छा है मरेक बहार कौन सी अच्छी है मरेक बहार पर अनार में फलो की फटने की समस्या कौन सी बहार में है मरेक बहार लेकिन राजस्थान वाले पास कोई option ही नहीं है विचारिक तो वो कौन सा बहार अपनाते हैं बताओ मरेक बहार कौन सा बहार जब अंबे बहार की अधिक मांग होती है, कौन सी बहार, अंबे बहार, कौन सी बहार टिक करोगे, अंबे बहार, लेकिन मैंने बोला, मिरिक बहार में किस की फटने की समस्या है, फलो की फटने की समस्या क्या पाई जाती है, ज्यादा, अब आ जाते हैं, नेक्स पॉइंट में, अ कौन सा बहार अपनाते हैं बताओ मरिक बहार, कौन सा बहार मरिक बहार, ठीक है? चलो अब हम बात करेंगे इसके important variety के बारे में, किसके बारे में बताएं? variety, चलो जल्दी जल्दी बतादे, मरिक बहार, मरिक बहार बोरेक्स डाल दो सर बिल्कुल फल फटेंगे तो बोरेक्स डालेंगे बोरॉन की कमी के कारण फटा फट करता हूँ अनार दाना बनाने के लिए दो तीन कटिंग कर देते हो नरिंदर भी है कि एक ही लंबा बना देते हो जैसे अब वेराइटी है तो इसके बाद अलग करती हो हाँ एपलिकेशन पर अलग डाल दे है अनार बनाने के लिए इंपोर्टेंट कौन है वाइल्ड वेराइटी जिसका नाम क्या है दारू अगर पूछा जाए दारू किसकी वेराइटी है तो तुम यह मत समझना अंगूर की वेराइटी है दारू किसकी वेराइटी है आनार की जो कैसा लगेगा खटा तो यह याद हो जाएंगे दारू खटा लगते है तो दारू किसकी वेराइटी है आनार की वेराइटी अगला, अमली दाना, important अष्टार लगाना, अमली दाना, किसकी important है, गनेश और ननहा के बीच का cross है, तुम्हें तीन point याद रखना है, गनेश किसकी variety है, अनार की important है अमली दाना किसकी विराइटी है अनार, असे किस फल में दाना पाये जाते हैं बताओ, अब उस दाना को हम क्या बोलते हैं तेश्टा, तो अमली दाना किसकी विराइटी होगी अनार की, अमली दाना किसकी विराइटी है दारू किसकी variety है आनार कैसा लगेगा वो खटा, अमली दाना किसके किसके बीच का cross है, गनेश और नन्हा के बीच, किसके बीच है गनेश और नन्हा, ये है अमली दाना किसके किसके बीच का cross है गनेश और नन्हा के बीच, कहां से बनाया गया है बिक्सित किया गया है I, I, H, R High Density के लिए important है अगला है Ruby कौन से variety है? Ruby जालोर seedless, important variety जालोर seedless, important है कहां से बिक्सित किया गया है? काजरी, C, A, Z, R, I काजरी, कहां है काजरी बताओ? जोदपूर में जालोर seedless डेबलप किया गया है? काजरी में और राजस्थान के मिट्टी कैसी होगी? Alkaline या Acidic Alkaline सुखे परदेश के मिट्टी Alkaline गीला परदेश के मिट्टी Acidic, जहां पानी जादा वहाँ आमली है मिर्दा जहां पानी काम, वहाँ सारी है मिर्दा दोल का, जैसे ढोकला कहा खाते हो, गुजरात में, ऐसे ऐसे कुछ चीजे अपन वेराइटी याद कर लेते थे, तुम यकीन करना एक वेराइटी तक नहीं दूँगा याद करने, डोल का, धोकला, किसकी है, गुजरात की परचली, तो मुझे जल्दी से बता दे, गनेश किसकी वेराइटी है, आना सा रूवी, ग्रीन हाउस में लगा ये जाने वाली सर्वुत्तम वेराइटी है, हाँ तर लिखी दिया तो पढ़ने में क्या है पागत, टमाटर की, किसकी है, जोदपूर रेट, किसकी वेराइटी है, राजस्थान के लिए इंपोडेंट, गनेश, इसको तीन अश्ठार ल गनेश, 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 तो करांती का कारण कौन बना था, गनेश, कौन है, गनेश, अब जै महराष्टा किसकी वेराइटी है, अचाए एक और बताओ, मुस्कूराती, लिखा हुआ है कहें, पढ़ नहीं रहे है, हाँ लिखा हुआ है, पहले वाले में, मुस्कूराती भी एक variety है किसकी अनार की गनेश हो गया G137, klonal selection है गनेश से chain किया गया, यह भी किसकी है अनार, आप तो start लगाना गनेश पर है मिर्दुला, important मैंने याद कराया था मिर्दुला तीन सब्द वाले अनार की, याद आया और एक सब्द हमने डाला था क्या अनार का, छोटा वाले अनार का, तीन सब्द वाले तीन सब्द का, बड़ा वाले अमरूद का, अमरूद का क्या है अरका मिर्दुला, मिर्दुला किसकी है अनार की, मिर्दुला हो गया complete, जोती यह भी किसकी variety है बताओ जोती किसकी variety है अनार की अब आते हैं भगवा ये important star लगा देना ये बहुत important एक तो सब्द इसी को कहते हैं सिंदूरी और इसी का दूसरा नाम है जै महाराष्ट्रा किसकी important variety ये बताओ भगवा की अच्छा ये सिंदूरी अब दूसरा है लाल सिंदूरी बड़ा confusion था लाल सिंदूरी किसकी वेराइटी है तो लाल सिंदूरी जो वेराइटी है ये है आम की कैसी है वेराइटी तो ये है powdery mildew resistant वेराइटी powdery mildew का मतलब चूरनिल आसिता प्रतिरोध वेराइटी है कैसा है चुरनिल आसिता प्रतिरोध वेराइटी कौन है जिसका नाम क्या है मेरे दोस्त लाल सिंदूरी कौन सा है लाल सिंदूरी तो ये वगवा ये है मुस्काती मुस्काती किसकी वेराइटी है मुस्काती तो ये ही भी है अनाहती ठीक है पांच वेराइटी का अगर नाम बोले कि एक कम इंपोर्टेंट बता दो सर तो गनेस याद रखना है रूबी याद रखना है जालोर सिडले सी याद रखना है जो इंपोर्टेंट है भगवा याद ये आते हैं कौन important है भगवा कम से कम ये चार तो याद होनी चाहिए जो अश्टार लगा बाकी तो चलो ठीक है चलते रहेंगे ये भगवा का variety है देखो बहुत important अब हम बात कर लेते हैं कांधारी बिदेशी किसमे रहने देना अरक्ता प्रोसेसिंग जूस उस निकालने में देखते हैं अनार का जूस आते हैं डबबे में बंद रहते हैं उसको प्रोसेसिंग के द्वारा निकाला जाता है अरक्ता पेपर सेल्स और सीडिड वराइटी है wonderful भी USA की किस्म है, पर यह सब आप ही छोड़ देना, यह सब तुम्हारे काम की नहीं, फलो को फटने के लिए सहनसील, जिसको बोलते हैं, fruit cracking tolerance, fruit cracking, C-R-A-C-K-I-N-G, fruit cracking tolerance, variety की बात किया जाए, तो वो कौन है, कांधारी और अलांदी, फलो के फटने की समस्या, फलो की फटने की समस्या, किसके कारण होते हैं, तो आप जानते हो किसके कारण है, बोरॉन के कमी के कारण, और इसके लिए क्या उप्योग कर दोगे मेरे दोस्त, तो उप्योग कर देंगे, बोरेक्स, किसका उप्योग करोगे, बोरेक्स बोरोन की कमी के कारण फटेगा और उपयोग क्या कर देंगे बोरेक्स किसका उपयोग करोगे बोरेक्स चले आब आगे बढ़ जाते हैं अब हम बात करेंगे अनार के बीमारी के बारे हलाकि ये सारे चीज मैं पहले पढ़ा चुका हूँ जेनरल होटी कल्चर में फिर भी आपको रिवीजन के लिए मैं एक बार पढ़ा देता हूँ पांच मिनट लगते हैं जादा समय लगता नहीं है अनार में सबसे इंपोर्टेंट बीमारी का नाम है जिसका नाम है लीफ स्पोर्ट्स क्या नाम है बताओ यानि पत्यों पे कैसा हो जाता है धबा ये जियारेफ का कोश्चन है बहुत इंपोर्टेंट और ये लीफ स्पोर्ट और कहां कहां पढ़ाया हूँ आपको भिंडी में कहां पढ़ा दिया हूँ भिंडी में और कहां पढ़ाया हूँ अंगूर में और कहां पढ़ाया हूँ बताओ फालसा में कहां पढ़ाया हूँ और कहां पढ़ रहे हो अनार में तो ऐसे ना याद हो जाएंगे आपको जितना बार बोलोगे मैं 50 बार लिखता हूँ ना फिर भी भूल जाता हूँ तो आप तो एक बार भी नहीं लिख रहे हो अभी नहीं लिख रहे हो नहीं इसलिए लिख के पढ़ना नोर्स जरूर बनाना अब यह नहीं किया इसे माला जैसा देख रहे हैं आपके लिए हमेशा मैं सलाइड हमेशा हर साल देखोगे मैं चेंज करके लाता हूँ केपटोन यह सब रहने देना किसका हो क्यों केवल अपने एक्जाम में होटी कल्चर आर्मेट उतनी डिटेल नहीं आती है पैथोलोजिया केवल नाम पूछेगा जैसे पाउड़ी मैल्डू किसकी अधिक समस्या है पत्ती धब्बा किसके बीमारी है पत्ती धब्बा किससे हो इस तरह के फल क्या हो जाएंगे सड़ जाएंगे आगे से ही क्या हो जाएगा सड़ जाएगा ये भी होता है किससे होते हैं फंजाईस ये इंपोटेंट है जिसका नाम है बैक्टेरियल ब्लाइट मैंने आपको बताया था अधिकांस तब बैक्टेरियल ब्लाइट किससे हो होते हैं, बैक्तेरिया से, अब आते हैं, ये किसे होता है, जिवानु से, जिवानु का नाम क्या है, जेंथो मोनास, एक्जन पोडिस, जिस पे अश्टार्ट लगा दिया, उसके पूरी पॉइंट लिखनी जा, पूरा महराष्टा में इसे किस रोग के नाम से जानते हैं तेलिया रोग कौन सा रोग तेलिया या नोडल ब्लाइट के नाम से जानते हैं तो एक ही पॉइंट इसको ये याद रखना जेंतो मुनास एकजेनो पॉडिस ठीक है तो बलाइट हो गया ये जुलसा रोग इसी को बलाइट इस तरह के फल आपको दिखेंगे बलाइट तो पहचान में भी आना चाहिए सबसे ज़्यादा आपको दो बिमारी याद रखना ए एक स्पोर्ट कौन सा लीफ स्पोर्ट कौन सा लीफ स्पोर्ट पत्ती धबबा अब हम बात करेंगे इसके डिसोडर की क्या बात करेंगे डिसोडर डिसोडर में एक इंपोर्टेंट आते हैं फलो का फटना कौन सा पढ़ेंगे बताओ फलो का फटना फ्रूट क्रेकिंग इ ये किसके कमी के कारण होते हैं, बताओ, बोरोन, और बोरोन के कमी के कारण किसका उप्योग कर दोगे, बोरेक्स, कहीं भी सब्द, देखो, अगर तुम सुरू से पढ़ोगे होटी, तो तुझे लगेगा होटी, खेलोने वाला चीज, ये 20 बार तो मैं पढ़ा दिया हूँ, बोरोन की कमी से क्या होता है, नेक्रोसिस, क्या होगा, नेक्रोसिस, कहीं भी सब्द, नेक्रोसिस आ जाए, नेक्रोसिस कहा सुनने को मिलेगा, आम में, असे आम, असे अनार, असे अंजीर, असे आमला, इतने जगह मिलते हैं सुनने को, नेक्रोसिस, अगला मिलेगा, में किस से होता है calcium की कमी अगर आपको कहीं भी सुने browning फुलगोवी में होता है beef for browning before boron और आएगा black tip आम में क्या होता है black tip ये भी किसके कमी के कारान boron और grabs का अंगूर का जितने भी विकार है वो किसके boron किसको छोड़ कर calyx in rod calyx in rod किस से होते है calcium c a c a c a c a ठीक है तो ये होगे आपके plight root cracking teen paste है teen paste का नाम हम समाप्त करते हैं ताकि आपकी पुर्णतह अपने दिल से कह सकूँ कि आपका अनार क्या हो गया समाप्त तो teen paste का नाम आपके सांग अरे सर ये पूरी sliding list में है इसमें हिंदी नहीं किये हो हाथ से लिखूंगा क्योंकि pom granite butterfly ये important है अगर हम अपने exam की बात करूँ ना तो ये slide important इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना pom granite butterfly जिसका नाम आपको याद रखना है जहां श्टार लगा दूँ ये याद रखना है दो नाम याद रखना इसके यही दो कीडे बारवार आते हैं कौन-कौन है इसको अलग से भी मैं पढ़ा दूँगा होटी कल्चर पेश्ट के अलग से जिंदल में पर अभी मैं आपको बता देता हूँ वीरा कोला आईसो क्रेटस तो ये तो इसका नाम है और ये और ज़्यादा आता है इंडर वेला ये याद रखना क्या नाम है इसका इंडर वेला इसको आप ऐसा ही याद रखना वार इट आपना है अनार बटर फलाई जो है इसके नियंतरन के लिए हम करते है एक पॉइंट है जिसका नाम है पैगिंग पैगिंग का मतलब होता है थैली करन अनार को थैला में बंद कर देंगे ताकि इस बटर फलाई जो है इसको दिखे ही नहीं बटर फलाई के जो लारवा होते ह भीप्सान करते हैं यह तो है बाटर फ़लाई यह क्या है अपना बाटर फ़लाई आप इसका नेचर औप डेमेज क्या होता है यह पढ़ लेते हैं यह लिखना नहीं है क्या कह रहा है यह ज्या शमझो तब हीमेल लेग एक याणि जो मादा है लिख देता हूँ, मादा अंडा देगी मादा का काम है अंडा देना देगी, किस पे देगी on calyx, किस पे देगी, तो एक तो देगी बाहि दल पुंज पे किस पे देगी बताओ, बाहि दल पुंज पे, और बाहि दल पुंज किसका भाग है flower का और किस पे देगी फाल पे पाली लाइन complete अब इसको क्या लिखोगे रहे है खीट आई अंडा देगी यह कोई नया चीज थोड़े है पागल जहां कीट रहेगी अंडा देगी यह एक लाइन हमारे हिसाब से फाल तो कहां लिखने के रहेगा कोलेज उलेज में वहाँ आपन खूब लिखते हैं अब on hatching the caterpillar जब caterpillar क्या करेगी अंडे से hatch निकलेगी बाहर तो bore inside the developing fruits अब यह जब निकलेगी बाहर caterpillar से तो यह फाल को क्या करेगी छेद देगी फाल को क्या करेगी छेद देगी दूसरा and feet inside और फाल के अंदर क्या करेगी फाल को खाएगी लिखना है सर नहीं समझा देता हूँ अगला rotting अब यह क्या होगा जब खाएगी अब अंडा देगी तो फाल क्या हो जाएगा सड जाएगा फाल क्या हो जाएगा बताओ सड जाएगा अब उसके बाद जब फाल सड जाएगा तो सडे हुए फाल क्या हो जाएगे फाल घिर जाएगा बस ऐसे हमारे सर हिंदी से इंगलिस करवाते थे यह चीजे मैं हिंदी में लिखके लाता लेकिन कोई मतलब इसका नई बनेंगे दोस्त आप इसको मत लिखना इसी लिए मैं इसको ऐसे कार देता कि हमारे लिए वो बस एक स्लाइड यह जरूरी है लेकिन क्या सब बैच को मुझे पढ़ाना पड़ता है तो यह ठीक है अब आते है नेक्स्ट पॉइंट आप इसका एक पॉइंट याद रखेंगे केबल कंट्रॉल बटर्फलाई का कंट्रॉल बताओ क्या करोगे हिंदी में कहते हैं थैली करन क्या बोलोगे थैली करन जिसे हम बोलते हैं बैगिंग यह दिख रहा है ना सारे आनार को किस से ढख दिये हो थैली से थैली से डखना क्या कर लाएगा थैली कर दिये थैली करन बता आप पूछेगा थैली करन किसके लिए करते हैं अनार बटर फलाई के लिए किसके लिए करते हैं बस एक ही अब अनार बटर फलाई का आपको साइंटिफिक नेम याद होना चाहिए ठीक है अब आते हैं दूसरा जो कीट है जिसका नाम है स्टेम बोरर क्या नाम है तो इसको हिंदी में क्या बोलोगे तना छेदक तो अब ही आपको बताया यह तना छेदक यह फल छेदक इसका देखो यह लारवा है यह क्या है किसी वी कीट में अगर बोला जाये सबसे ज़्यादा हार्भूल अवस्थान यह छोटकिनिया ही करते असले को इसे और अब आले में इसमस्या देखने को मिलते हैं हिंदी में याद हो जाएंगे असे आम, असे अमरूद, असे आनार, असे आमला हो गया काम खतम ये चारों में कौन है गातक? स्टेम बोरर कौन सा है? ये क्या करेगा? बोर तो कर दिया, छेद देगा अब छेद के अंदर जा रहा है, जा रहा है और ये जो अंदर का मेटेरियल है, देखा होगा, ये बाहर निकलते रहते हैं, इसको बोलते हैं माला आकार च्छाल, यानि अंदर तो ये जाएगा, पर ये बाहर से च्छाल के जैसे, माला माला को अंग्रेज लोग बोलते हैं, गारलेंड क्या बोलते हैं तो माले के आकार का ये छाल कहां निकलेगा बाहर की ओ ये main symptoms है किसका stem borer अब हम क्या करेंगे घरे लूप उपाए तो अब ऐसे देखोंगे अरे यार ये तो खोद के भाई छेद बना दलको छेद बना दलको तो की करमी बताओ तो छेद बनाने के बाद इसको यहां से हटाएंगे हटाने के बाद गाउं में देखते होंगे इस छेद को गोबर से किसे लेप लगा देते हैं बताओ गोबर से गोबर नहीं मिल आजकल गोबर मिलते कहा है गाई वैल ही नहीं है तो गोबर कहां मिलेंगे तुम लोग गोबर थोड़े करोगे तो गोबर भी नहीं मिलते हैं तो अब कहा मिलेगा मड मड को क्या बोलते हैं कीचड देखाऊ का कीचड से अब कीरो सीन भी नहीं मिलते हैं तो इसको और किस से बंद करेंगे केरो सीन से बंद करेंगे इन तीन से हम क्या करते हैं इसका उपचार उपाए अब देखो यह सारे पॉइंट यहां लिखे हुए तुम मत लिखने लगना चाल को खाएगा तो बोर थू दी में ट्रंक कहां है तना को छेदेगा उसके बाद क्या बना देगा छेदने के बाद क्या बनेगा तना में छेद बनेगा उसके बाद यानि जो बॉल अंदर गया कीट उसका इसक्रीटा का मतलब समझते हो एक्सक्रीटा का मतलब बेस्ट मेटेरियल उसका बेस्ट मेटेरियल जो है और वांशित पदार्थ जो है वो किस रूप में बाहर आएगा गारलेंड का मतलब माला वो जो माला देखे हो ना अभी हाथ में ये क्या है कीडे का एक्सक्रीटा है जो हम लोग जो नाइट स्वाइल बोलते हो ना तो मानव तो रात और दिन जब मन करें तब अपना एक्सक्रीटा निकाल सकता है ये इसका माला देखो है इसे माला बन ज और किसका उपयोग करेंगे ठीक है दो याद रखेंगे ये सेम उपयोग अपन पिछले क्लास में भी पढ़ा चुके हैं पढ़ा चुके हैं एक लास्ट एक मिनट और जहलो बस अंतिम कहानी जिसका नाम है पार्क एटिंग केटरपिलर कौन है बताओ तो तीसरा नमर बताओ पहला क्या पढ़े पहला बटरफलाई कौन सा बटरफलाई पढ़ा अगर निम्बू में लगेगा तो लेमन बटरफलाई अनार में लग रहे हैं तो कौन सा बटरफलाई पॉम ग्रेनिट बटरफलाई दूसरा आपने क्या पढ़ा स्टेम बोरर कौन सा है बोरर स्टेम बो ज्हाली जैसा संदचना, क्या करेगा, बाहर निकाल देगा, इसका scientific नेम, याद रखना मेरे दोस्त, इंडर वेला, क्वाडी, कैसे याद रखना, क्वाड, रीनो, टाटा, जैसे आपको याद रखना है, इसको याद रखना, या तो इतना तो जरूर याद रखना इंडर वेला स्पिसीच, कौन सा स्पिसीच, इंडर वेला स्पिसीच, तो यह आप कंपलीट कर लेना, इसको जो ढख देंगे तो ये हो गया आज की कहानी वीडियो कैसा लगा है एक बार जरूर कमेंड में बताना नन न श्टॉप एक क्लास इसी क्लास को अगर लिख के पढ़ोगे तो तीन क्लास कितने क्लास लगते है लेकिन आपको लिखना है आपके पास सार वाली बुख है ना सार है अपने लिए वो सफिसियंट है नोट नहीं भी बनाओगे तो चलेगा लेकिन ये कीड उठो सर आप ये जो छोटे बेच है उसमें भी डाल दिया करो ठीक है बड़े वाले में तो आप डालते हो अप्लिकेशन में सब में बाकी आज आपके होटी कल्चर और सुरू से सुरू करेंगे उधर अंकित सर ठीक है मैं होटी कल्चर ये इसी टाइम में आपको पढ़ाऊंगा जिनको पढ़ना होगा वो इसी वक्त मिलेंगे नए टोपिक शुरू करेंगे जिसका नाम है सिट्रस सिट्रस फुरू जो है अपने आप में काफी इंपोडेंट है जिस तरह से सब्जियों में एक बड़ा गुरूप पढ़ेंगे ना जिसका नाम है कुकर वीड्स सेम इसी तरह से निम्बू वर्गी है नाम क्या है बताओ पहले ही निम्बू वर्गी है इसका मतलब ये बहुत सारे फलों का ये क्या होगा सम्मू होंगे और ये काफी इंपोडेंट है इससे प्रसनाते हैं सबसे पहले इन फल में इन वर्ग में कौन-कौन से फल आते हैं इसके बारे में हम अध्यन करेंगे कि भाई इसमें क्या-क्या होते हैं जरह देखो एक बार नाम सुना देता हूं केबल ये है संत्रा संत्रा को इंगलिस में क्या कहते हो गता हो तो पहले छोटा छोटा पॉइंट भी लिख दूँ ताकि आपको confusion ना हो इसे बोलते हैं मेंडरीन मौसमी को क्या बोलते हो इसे बोलते हैं sweet orange क्या बोलोगे sweet orange निम्बू को क्या बोलोगे ये है acid lime और ये है lemon ये है sweet lime sweet lime ये है grapefruit grapefruit जिसको हम बोलते हैं महा निम्बू और ये है पुमेलो पुमेलो सबसे बड़ा निम्बू बरगिये में फल होता है तो उसका नाम क्या है चकोत्रा या पुमेलो सबसे बड़ा ये होते हैं तो मेंडरीन हो गया अपने syllabus में क्या-क्या है तीन के बारे में पढ़ता है एक कौन है संत्रा दूसरे कौन है मौसम्मी और तीसरा कौन है acid line कौन है acid line तो ये तीन important है जिस पे हम pieces study करेंगे अब हम आगे बढ़ते हैं इनको समझने के लिए कि भाई देखो आप ये संत्रा और ये क्या है basic अंतर क्या है दोनों में संत्रा tight होते हैं किस में tight होता है छिलका में tight होते हैं तो इसका जो छिलका होता है न वो loose होते हैं क्या होते हैं तो इसे बोलते हैं loose skin कैसा है इसका skinny और इसका कैसा है ये है tight skin तो ये basic अंतर है loose skin क्या होते है और do not a large skin क्या होता है और इन दोनों मेंków एंजिस का नाम ग्रिनिक क्या है एक बार पहले पूरा crop देख लेते हैं फिर अपने एक बार इसका general study करेंगे ये है acid lime इसको आप जानते होंगे सबजियों में निचोड के आप इसको खाते हो और ये क्या है lemon सबसे पहले difference तो पता होना चाहिए ये है sweet lime और ये क्या है महा निम्बू और इससे भी बड़ा निम्बू आने वाला है जिससे हम बोलते हैं चकोत्रा क्या बोलोगे इसको तो ये है चकोत्रा next point की अगर बात करें कुछ और हम देखेंगे इसमें router stock जो हम पिछले class में पढ़ा चुका हूँ आपको router stock क्या होते है पर फिर भी नाम यहां सुन लेंगे ये है रंगपूर लाइम क्या है ये अगर निम्बू की सबसे अच्छा मूल वरंत बोला जाए तो कौन है रंगपूर लाइम दूसरा इसके बाद हम देखेंगे जिसे हम बोलते है रफ लेमन और रफ लेमन का नाम क्या है जाटी-खटी क्या नाम है इसका जाटी-खटी और इसका scientific name की बात करें तो citrus जंबरी याद हो गया सबका citrus जंबरी तो ये important है ये देखो देखने से ही कैसा लगता है रफ तो ये है रफ लेमन next हमने बात किया था ये citrus जंबरी सबसे ज़्यादा उपयोग कहां होता है इसका किन्नों में कहां करते हैं किन्नों में, पंजाब में, सुस्क रीजन में इसका उपयोग करते हैं ये है करना खटा क्या नाम है इसका करना खटा भारी मिट्टी के लिए heavy soil के लिए important है पता है आपको heavy soil बूलोगे नहीं अब light soil और heavy soil में basic अंदर क्या है पता है न next है tripholiet orange क्या नाम है इसका tripholiet तो ये bonah होता है कैसा होते हैं ड्वार्फ होते हैं पर ये cold hardy होता है cold का मतलब थंड के लिए ये क्या होते हैं प्रती रोध होता है तो ये है tripholiet orange next बात करें सबसे bonah mool बरंद का बात करें most dwarf dwarfest root stock की बात करें तो वो कौन है flying dragon क्या नाम है इसका flying dragon और high density planting के लिए trier citrange तो ये citrus root stock कैसे development होता है ये भी आपको पीछे वाले वीडियो में पढ़ा दिया सबसे पहले इसका बीज लेंगे बीज की बुआई करोगे और इससे बनेगा क्या sidling और इस sidling से इसका मोटाई अगर आपको पता लग जाए तो मोटाई ये होना चाहिए pencil के आकार मोटाई होनी चाहिए आयू कितना एक साल होनी चाहिए कितना बताया हो एक से डेर साल इसकी आयू होना चाहिए जो पीछे क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ चुके है अब हम इसका general बात करेंगे क्या बात करेंगे बता general चलो अब इतने सारे जो नाम सुने हो इसके अलावा तीन चार नाम और अगर हम लिख दें आप से जैसे ताहती लाइं क्या नाम है बताओ तो छे क्रॉप तो आपको सुरू में बताया और छे रूट अश्टाओ कितना होगे बारह नाम आपने सुना और ये तेरह नाम क्या है आपको ताहती लाएं और चौदा का नाम है सिट्रॉन ये होते हैं मोनो इंब्रियोनिक क्या होता है मोनो इंब्रियोनिक यानि इसमें पाया जाता है एकल भुरुणिये गुन क्या पाया जाएगा एकल भुरुणिये एकल भुरून क्या है? suppose that यह एक बीज है मैंने पीछे फल बत बोल दिया था बीज है और इस बीज में अगर एक ही भुरून हो यह है इंब्रियो इंब्रियो जिसे हम क्या बोलेंगे? भुरून एक भुरून हो तो उसे हम क्या बोलेंगे? एकल भुरुन और कोई बीज है suppose that ये कोई सीड है और इसमें बहुत सारे भुरुन पाए जाते हो सीड के अंदर क्या होगा इंब्रियो और ये बहुत मल्टी भुरुन हो मल्टी इंब्रियो हो यानि अनेक भुरुन हो तो इसे हम कहेंगे क्या पोली इंब्रियोनिक ये एक अच्छा प्रश्ण बनेगा क्या बोलोगे इसको पोली इंब्रियोनिक यानि कि इसमें बहु भुरुन है तो इसको बोलते हैं बहु भुरुन नर्ता पाई जाती है अगर नेमू में कुछ नहीं बोला जाए तो कैसा भुरुन है बताओ पोली भुरुन और ये और किसमें मिलते हैं तो ये मिलते हैं आम में और कहां मिलेगा बताओ जामुन में और कहां मिलेगा आपको नीम्बू में ये तीन जगह पाया जाएगा पोली इंब्रियोनिक जिसे हम पहु भुरुनता के नाम से जानते हैं अब आपको सिट्रस की बात करेगा फैमली का तो कितने क्रॉप आप 15 क्रॉप का जो नाम लिए हो इन सब की फैमली होगी दोस्त क्या रूटे सी क्या कहलाएगा बताओ रूटे सी तो हिंदी में भी लिखूं की लिखा हुआ है रूटे सी इन सब के क्रोमोजोम की संख्या की बात करेंगे 2N बराबर 2X इक्वल टू कितना होगा 18 तो 15 क्रॉप तो होगे किसका सिट्रस का और 6 साथ क्रॉप हो जाएगा आपका किसका कोल क्रॉप का किसका कोल क्रॉप आप समझते हो, कोल क्रॉप में कौन कौन आएगा जैसे फुल गोबी, फुल गोबी, पत्ता गोबी, पहले भी पढ़ा चुका हूँ, पत्ता गोबी, गाठ गोबी और केल आ जाएंगे, बुसलस स्प्राउट आ जाएंगे, ब्रॉकली का नाम इसमें आएगा, इन सब की क्रो में हमने देखा था, अगर पॉम ग्रेनिट की बात करें, पानार की बात करें, तो इसके भी क्रोमोजोम नंबर कितना है, 18, पपीता की बात करें, तो इसके क्रोमोजोम नंबर कितना आएंगे, 18, चुकुंदर की बात करें, तो इसके क्रोमोजोम नंबर कितना आएंगे, 18, पालक की वाद करें, स्पीनेच की वाद करें, तो इसके क्रोमोजोम नंबर कितना आएंगे? अठा, शही है, तो ये पीछे की अपन जो पढ़ते हैं, उसमें अब देखो, 30, लगभग 8, 7, 18, कितने होगे? 15 और 15 साथ, 22, 22, 24, 25 क्रोप तो पनात होगे, इन सब की क्रोमोजोम की संख्यां कितनी है? अठा, ठीक है? एक और रूट AC में आप याद रख सकते हो, रूट AC और किसका कूल होता है? बताओ, तो ये होता है बेल का, किसका होता है? और आपको याद रखना है ना, तो एक रखना, बेल के ही रूट स्टोक है, जिसका नाम है बुडेपल, ये अच्छा प्रशन बनते हैं, क्या नाम है? बुडेपल, तो इसके भी फैमली क्या होंगे? रूट AC, तो ये रूट AC, एक जेनरल कैरेक्टर की बात किया, रूट AC, अब हम आजाते हैं, तीन जो हमारे महतपूर्ण क्रॉप पढ़ना है उसके बारे में, कौन-कौन है पढ़ना बताओ, एक तो पढ़ना है संत्रा, जिसको हम बोलते हैं क्या? मेंडरीन, दूसरा हम पढ़ेंगे किसके बारे में? मौसम्मी के बारे में, किसके बारे में? मौ acid line, क्या बोलोगे, acid line, सबसे पहला जो अगर अपना point बनेगा, तो वो बनेगा इसका botanical name, तो ये आपको तो याद होना चाहिए, क्या है, citrus reticulata, क्या नाम है, citrus reticulata, तो ये important है, इसका नाम क्या होगा, citrus sinensis, क्या नाम है, citrus sinensis, और इसका, citrus aurantifolia, क्या बोलोगे, citrus aurantifolia, ये होगे botanical name, botanical name में मैं कुछ कर सकता हूँ, आपको, कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, इन सब का family अगर पूछा जाए, तो क्या टिक करोगे, root ac, इसका भी root ac, और इसका भी root ac, ये होगे important, 2N की बात करोगे, तो कितना, 18, 18, और कितना, 18, अब आजाते हैं, important origin की, किस उत्पत्ति की, तो संत्रा और मोशम में, इसके उत्पत्ति तो होते हैं, चीन, और कौन सा चीन मैंने बोला था, South China, कौन सा चाइना, South China, लीची का पूछा जाए, South China, चाय का पूछा जाए, South China, सहतूत पूछा जाए, South China, तो ये होगे चीन, और इसके उत्पत्ति होते हैं कहां इंडिया क्या है बताओ इंडिया अब आपका प्रेश्ण बनेगा इससे प्रावर्धन का किसका प्रेश्ण बनेगा प्रावर्धन यानि propagation की बात करें तो इसमें हम करते हैं tea budding, कौन सा budding करोगे tea budding, इसमें भी हम क्या करते हैं tea budding, जबकि acid lime में हम करते हैं बीजो के दुआरा किसके दुआरा, बीजो के दुआरा तो यह important point बना आपका बीजो के दुआरा अब acid lime से दो-तीन प्रस्ण अच्छे बनते हैं क्या-क्या बनते हैं मैं इधर बात करूँ देखो अब एक-दो क्वाइंट हम केवल किसके लिए लिख रहे हैं बताओ Acid Lime के लिए जो आपको समझना है यहना Indicator है Indicator Indicator का मतलब यह बहुत अच्छा प्रस्ण बनता है सूचक है जैसे आप सूचक समझते हो ना सूचक किसे कहते हैं Indicator किसे कहते हो गाउं की भासा में सूचक गाउं में देखता हो कोई ख़बर होगा तो एक-दो आदमें इसे जो तंबाको खा क्या क्या है इसे कूंता रहता है पूरा गाउं उसको और कोई काम नहीं है वो सूचना इधर की बाते उधर करते रहेगा सबसे पहले ख़बर गाउं में उसी को आना है तो सबसे पहला Acid Lime को ही बीमारी का पता लगता है और वो बीमारी सबसे important निबू में कौन है Acid Lime होता है किस से वो तो छोड़ दो Bacteria होते हैं वो तो बाद में पढ़ेंगे अभी आपको जैसे आप पढ़ते हो Boron का Indicator कौन है Nitrogen का कौन है Phosphorus का कौन है ऐसा ही अगर Acid Lime आया तो जो 15 क्रॉप मैं बताया हूँ 15 में सबसे पहले कौन बोलेगा बैक्टेरिया आगया पागल बैक्टेरिया जन्तों मुनास आगया जन्तों मुनासे कौन बता देगा सब जगा चिला चिला तो बैग्यानिक ने पकड़ा किसको Acid Lime को बूला भाई ये सब बाते बताएगा अगर आप से पूछा जाए Tristeja ये दो Important इतने Important है क्या बताऊ Tristeja जो होता है बीमारी ये किस से होते हैं बताऊ Virus से इसका नाम ही है Tristeja Virus तो Tristeja का भी Indicator पूछा जाए तो क्या टिक करोगे Acid Lime क्या टिक करेंगे दो प्रस्द तो ये अच्छा बन जाएगा अपना अब इस Virus को इसको रोकने के लिए ये Important है रोकने के लिए हम इसे बेवकूप बनाते हैं कि भाई Virus इसमें नहीं लगे कि इसमें सबसे यदर डरता कौन है बताऊ Virus से Acid Lime भाई जो संबेदन सील रहेगा Virus भी तो उसी को देखकर अटेक करेगा Virus किसको अटेक करता है आपने देखा होगा जो जाता एकदम संबेदन सील रहेगा बाहर से आया तुरत हाथ हुद धोलेगा एकदम ऐसे बाहर से आया गाड़ी उड़ी चला का या हाथ हुद पैर उर धोके कितने लोग देखा होगा गाउं में इसे रोड पे खेलते रहते है इसा ही सोगे दोड़ रहे हैं भाग रहे है तो वाइरस भी सोचता है अरे यार पागल इसमें जाओंगा भी तो कोई मजा नहीं है तो उसको जल्दी एफेक्ट नहीं करता है वो रसिस्टेंट है लेकिन ये जो जितना ये जादा आप सहरों में देख लो लोग थोड़ा सा बच्चा बाहर गया अरे बाबू बाहर चल गया बिना बताए कुछ अटाइक हो जाएगा एक दो फुनसी हो गया कीट काट लिया डिटोल से ना हो डॉक्टर इसी का फाइदा उठाता है देखा होगा हर लोग ना समझते हैं पहले बेपारी लोग समझेगा कि अच्छा एक मम्मी बच्चा को लेके आया तो बेपारी वो समझ जाएगा कि बच्चा को रुलाओ पहले तो उसके सामने पांच साथ गुप आ रही है ऐसा ऐसा खेलोना रख देगा बच्चा रोएगा मैं यह लूगा यह वाले कार चाहिए अंदर ही अंदर बेपारी खुस होता यह कस्टमर आया क्योंकि माबाप अपना प्याग करके किसको देगा खेलोना यह चीजे कौन समझ गिया बताओ बिजनस में आप देख लो उसका बॉर्ण मीटा आएगा तो महगा आएगा उसका स्लीपर आएगा छोटा क्योंकि मैं अब समझ रहा हूँ इस चीजों को मैं जा रहा हूं मार्केट तो मुझे पूरा समझ में आ रहा है जो चपल मैं 500 रुबिया में खरीद लूँ छोटे बच्चे का 800, 900 रुबिया अपने 300 रुबिया का जीनस पान लूँगा बच्चा का इतनी छोटी जीनस आएगा 800 में 900 क्योंकि वो जानता है कि माबाप अपने पेट काट के भी किसके लिए काम करेंगे बच्चो वो रूलाएगा सेम चीज यहां होते हैं अब टिश्टेजा वाइरस किसको अटेक करेगा सबसे ज़्यादा एसिड लाइम को किसको करेगा बताओ तो एसिड लाइम बैग्यानिक सोचा यार कि नीम्बू हो गया पहले आप कॉंसेप्ट को समझो कि कहां कौन वाइरस ज़्यादा अटेक करेगा वाइरस देखता है कि किसमे हम आसानी से प्रवेश कर जाओंगा क्योंकि वाइरस हवा में तो कैसा है अरे वाइरस यह हवा हुआ में ना निस्क्रिये हो जाते हैं इनेक्टिब कोई काम का नहीं मरा हुआ है इसे मिट्टी के कन के जैसा होगा पर तूना चाकू उठाया और बोला कि चल भाइ आज ग्राफ्टिंग करते हैं हरे राम सर ने ग्राफ्टिंग बड़िंग पढ़ाया ग्राफ्टिंग करते हैं वाहत का काम कौन किया बताओ अनूप ने किसने काम किया आप हमेशा देखोगे वाइरस को ले जाने वाला चाहिए चाहे कीट चाहिए चाहे चाकू चाहिए चाहे जूता चाहिए कोई ना कोई चाहिए आप कभी नहीं सुने होंगे वाइरस हवा के द्वारा फैलता है सुने कोबिड इतना हुआ कभी सुने हो हवा से दूर रहो बाहर मत मिकलना बेटी वाइरस फैल जाएगा ना किसी को टच मत करना दूरी बना के रखे हमेशा वाइरस किसके द्वारा जाता है बाहक के द्वारा तो क्या किया गया है बताओ, आपको COVID में समझो, एक बढ़ा अच्छा टेकनिक पढ़ा रहा हूं आपको, Cross Protection Technique, Cross Protection Technique, टेकनिक क्या होता है, तो इस COVID को रोकने के लिए आपको क्या दिया गया है बताओ, Vaccine, अच्छा, इसमें वो वाइरस डाला गया था, जिससे सच में COVID होते हैं, लेकिन उसका परभाव क्या था, कम, दो तरह के, जनरली मैं वाइरस की बात करूँ, इसे बहुत टाइफ होते हैं इसके, दो तरह, एक ऐसा वाइरस है, जो अंदर जाएगा ना, तो थोड़ा सा हलका सा जुकाम, जैसे आपने देखा होगा, वैक्सिन जब लगे थे जिस दिन, उस दिन आप बिमार पड़ गये कम किया, सिवियर वाइरस नहीं है, वाइल्ड वाइरस नहीं है, कैसा है, माइल्ड है, माइल्ड का मतलब मिडिल याद रखो, सुस्त वाइरस है, कैसा है, सुस्त, और एक वाइरस होता है ना, वाइरूलेंट, वाइरूलेंट का मतलब उग्र, कैसा परतरसन करेगा यह बता उग्र तो दोनों का मतलब समझ गया mild का मतलब कैसा है सुस्त डाल दिया vaccine में यही होते है डाल दिया virus सुस्त virus है वो जाके बिमारी करेगा आपको लेकिन अच्छी हलका फलका है इसे नाको को इसे पोच्छ दोगी हलका फलका हो हाँ ठीक वाइरस ने अपना टैक किया और ये वाइरस आएगा ना तो तेरे को एकदम लेटा देगा और वाइरस आएगा तो कभी हटेगा भी ने वो बोलेगा मजा आ रहा है मुझे रहने दे और तुझे बहुत सताएगा अब भैग्यानिक ने सोचा इस वाइरस को रोकना है तो इसको अपने सरीर में पहले डाल दो क्या करना है डाल दो ताकि हमारी बोडी ना इसके परती रसिस्टेंट हो जाए कि यार ऐसा नाम का कोई जी जाता है जो टिश्टेजा वाइरस करवाता है क्या करवाता है टिश्टेजा वाइरस तो mild virus डाल करके किसको protection करते है उग्र virus को किसको करते है और यही काम हम कहा करते है vaccine में तो इसको vaccine नहीं नाम दे कर क्या नाम दे दिया बताओ cross protection technique अब पुछेगा cross protection technique किसमे अपनाते है तो यह भी अपनाते है किसमे काग जी ये तीन प्रस्ण याद रहेंगे केंकर का इंडिकेटर कौन है काग जी निम्बू टिश्टेजा का इंडिकेटर कौन है काग जी निम्बू क्रोस प्रोटेक्शन टेक्निक किसके लिए अपनाते हैं बताओ काग जी निम्बू में किसमें है काग जी और वाइरस वैक्टेरिया फंजाए किसके लिए ये टेकनिक अपनाते हैं बताओ ये टेकनिक किसके लिए अपनाते हैं तो आप बता दोगे न ये किसके लिए अपनाते हैं वाइरस के लिए किसके लिए है वाइरस तो ये तो important point हुआ अब हम आ जाते हैं इसका फल परकार सारे फ्रूट का क्या करोगे फल परकार फ्रूट टाइप तो बताओ इसका फ्रूट टाइप क्या होगा निमू वर्गिये का इसका होगा हैस पेरीडियम क्या होगा बताओ हैस पेरीडियम तो हेस्पेरिडियम इसका हो गया फल परकार अब इसके फल में विसेस परकार का गंध होता है फल में एरोमा तो ये किसके कारण होगा हेस्पेरिडीन के कारण देखो फलों की चर्चा चले न तो आपको ये सब्द याद होना चाहिए कौन? हैस-पे-री-टीन के कारण अब अगला पूछेगा जूस में कड़वाहट जूस में कड़वाहट यानि वीटरनेस अगर पूछा जाए तो ये होता है ली-मो-लीन के कारण किसके कारण? लेमन जूस पीते हैं न तो उससे याद रखेंगे जूस की चर्चक चले तो किसके कारण? लेमो-लीन के कारण तो फल परकार क्या है? हैस-पे-रीडियम और ये हैस-पे-रीडियम जो है विसेश-परकार का पे-री है विसेश-परकार का गुछे में लगते हैं ना विसेश-परकार का या किस का रूप है बताओ ये बेरी का, किस का रूप है बेरी, कभी कभी आपको Hesperidium नहीं दे और Option बेरी दे दे तो बेरी भी Tic करेंगे, क्या Tic करेंगे बताओ बेरी, तो भी से इस प्रकार का ये क्या है बेरी, अब आते हैं आगे का point, next point आपको अब आपने देखा कि ये सारे point हमने कर दिया कि क्या-क्या इसका gentle characteristic feature होते हैं वो सब कुछ बचा है तो इधर देख लेता हूँ climatric है या non climatric और कौन सा भाग खाते हैं खाने योग भाग कौन सा भाग खाओगे बताओ तो इसका हम खाते हैं juicy hair कौन सा भाग खाओगे juicy hair तो ये important है अगला है climatric है या non climatric तो ये कैसा है non climatric जो कैसा लगता है खटा लगे या कड़वा लगता है वो कैसा हो जाएगा non climatric कैसा होंगे non climatric तो ये सारे point आपके discussion में आ गया next point ये देखो इसके जो skin होते हैं निम्बू का जो skin होता है इस skin में एक gland पाया जाता है जिसे बोलते है wild gland कौन सा gland है wild gland पूछा जाए किस फल के छिलके में तेलिये ग्रंथी पाया जाता है तो वो है निम्बू बर गिये तेलिये ग्रंथी आपने देखा होगा बच्पन में हम लोग करते थे संत्रा का छिलका लेकर किसी डोकरे के आग पे दवा देते थे और वो गाली देने लगता था पूरा गाली देता था क्योंकि इस तेल में पाया जाएगा citric acid क्या पाया जाएगा और इस acid से क्या आते हैं आसु बाहर आएगे कहां आएगा बताओ आसु कहां चलाएगा बाहर तो citric acid से क्या बाहर आजाएगे आसु तो ये लेदरी और लेदरी का मतलब होता है ना चमडे के जैसा चमडे के जैसा छिलका किसमें मिलेगा तो वो मिलेगा निबू में किसमें मिलेगा और ये कौन सा भाग है बता जूसी हेर कौन सा भाग है जूसी हेर कभी कभी इसी जूसी हेर में क्या देखने को मिलता है ये पार्ट ना जादा बढ़ जाएंगे ये पार्ट जादा बढ़ेगा जादा बढ़ता चला जाएगा अगर ये सफेद होता चला गया इसमें कन आ गये, suppose that ये कन आ गया, इसमें देखो, अब जब सारे में ये कन आ जाएंगे, तो इस निम्बू में रस की मात्रा क्या हो जाएगी? कम, रस की मात्रा क्या होगी इसमें? कम, तो ये इसी को बोलते हैं, granulation, क्या बोलते हैं इसको? रस की मात्रा अगर कम हो जाए, त क्या बोलेंगे ग्रेनुलेशन तो ये बात में अपन चर्चा करेंगे ग्रेनुलेशन बताओ निम्बू बर्गिये जो होते हैं उसका छिलका कैसा होता है उसमें कौन से ग्रंथी तेली ग्रंथी पाया जाता है छिलका कैसा होता है चम्डे के जैसा किसके जैसा कौन सा भाग इसका खाते हैं बताओ juicy hair कौन सा भाग अब अगला जो point है इसे कहते है homo gaming क्या बोलते है homo का मतलब क्या होता है बताओ homo का मतलब समान यानि कि इसमें male और female एक ही साथ परिपक होंगे उसे हम बोलते है homo gaming यानि इसकी maturity क्या होगा same एक ही साथ नर और मादा दोनों फूल बढ़ेंगे तो इसको हम क्या बोलते है homo gaming बहुँ भुरुनता बता चुका हों किसमें पाया जाता है बताओ निम्बू में पाया जाते है अब वाद कौन है ताहती lime, pumelo और citron ये तीन जो होते हैं इसमें कौन सा बुरुन पाया जाता है mono embryonic क्या पाया जाएगा इसमें mono embryonic अगला point है भारत को ये प्रस्ण भी आते हैं निम्बू बर्गिये फलो का घर कहा जाता है यानि home कहा जाता है किसको citrus group को भारत को क्या कहा जाता है निम्बू बरगिये का घर इसमें कौन सा बिटामेन परचूर मात्रा में पाए जाते हैं तो ये rich source है किसका vitamin C का किसका है rich source of vitamin C तो ये तो बहुत easy प्रश्ण है rich source किसका है vitamin C अब हम बात करते हैं ये जो निम्बू बरगिये थे इसका जो classification दिया कि भाई इतने जो होते हैं निम्बू बरगिये इसका classification किस ने दिया था तो ये दिया था टनाका and swing ने किस ने दिया था टनाका and swing ने और केला का classification जो दिया था केला का classification ये दिया था साइमन व सेफाड ने किस ने दिया था साइमन व सेफाड तो ये नाम याद रखोगे नहीं भी रखोगे तो चलेगा निम्बू वर्गिये जो होते हैं इतने सारे जो फल थे इसको वर्गी करन किस ने किया था तनाका एंड स्विंग ने और केला का वर्गी करने किस ने किया था साइमन और सेफाड ने निम्बू वर्गिये का अनुसंधान केंद्र कहां है रिसर्च इंस्टिचूट कहां है रिसर्च सेंटर की अगर बात करें निम्बू वर्गिये का तो ये है नागपूर जबकि मैं कल आपको बता रहा था नागपूर महराष्ट, कल बता रहा था नागपूर सीडलेस किसकी वेराइटी है, अमरूद की, किसकी वेराइटी है, अमरूद, नीमु वर्गिये जो होते हैं फ़ल सुक्ष्म तत्व के, यानि कि इसे कहते हैं, Micronutrients Micronutrients Loving Plant Micronutrients Loving Plant किसे कहते हैं नीबू बरगिये का यानि ये जो नीबू बरगिये होते हैं नीबू वाले फ़ल ये सुक्षम तत्थ सुक्षम तत्थ कौन बोलते हैं Micronutrients जैसे बोरॉन हो गया और मॉलिबडिनम हो गया Nickel हो गया Sodium हो गया इन सब को ज़्यादा Demand करते हैं कौन करते हैं बता नीबू बरगिये और फ़लो के जूस में कड़वाहट किसके कारण होते हैं Limolene के कारण तो ये Limolene के कारण इसके जूस में क्या होता है कड़वाहट कुछ important point हम बात करेंगे आप से देखो Study of Citrus Citrus के अध्यान क्या कहलाता है ये important है Citrus का अध्यान ये अपने बुक में नहीं है तो इसको आप नोट कर लेना Citrus का अध्यान कहलाता है Citriculture क्या कहलाएगा बताओ Citriculture तो ये important Citrus का अध्यान क्या कहलाएगा Citriculture Leading Producing Estate बताओ अग्रणी राज्जी कौन है अगर निबू वर्गिये की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा उत्पादन कहां होता है तो ये होते हैं आंध्परदेश में कहां होता है बताओ आंध्परदेश में और क्या मिला था आपको पपीता क्या मिला था बताओ यहां पपीता सबसे ज़्यादा फ्ल उत्पादन भी पूछा जाए तो अभी कौन है आंध्परदेश महराष्टा से भी आगे कौन है आंध्परदेश Leading Orange यानि Mandarin की बात करें सबसे ज़्यादा इंडिया में Mandarin ये important पूछेगा ये कहां production होते हैं मेरे दोस्त पूरा मत लिखना जैसे मैं लिख रहा हूँ पंजाब में सबसे ज़्यादा Mandarin की बात करें तो वो कहां होता है पंजाब में अगला largest producer of citrus पूरे भिसु में अगर भिसु की बात करें वर्ड में बात करें तो सबसे ज़्यादा पूरी citrus का मतलब समझ रहे हो न मौसमी हो गया संत्रा हो गया निम्बू हो गया स्वीट लाइम हो गया लेमन हो गया चकोत्रा हो गया ग्रेप फूरूट हो गया इन सबको मिला दे तो सबसे ज़्यादा कहा है बताओ USA में कहा है USA में अच्छा ओरेंज की अब बात किया है किसकी बात किया है ओरेंज तो ओरेंज सबसे ज़्यादा बिशु में संत्रा संत्रा सबसे ज़ादा अगर विश्व में बात किया जाए तो ये है ब्राजील में कहां है बता ब्राजील तो ये छोटी मोटी पॉइंट है इंडिया इजे लाजेश्ट प्रोड्यूसर ओफ लाइम ये याद रखना भारत में सबसे ज़ादा क्या है लाइम लाइम समझते हो नीम्बू अगर नीम्बू की बात करें विश्व में सबसे ज़ादा कहा है तो भारत अपने इंडिया इंडिया वाला बात करेंगे कौन-कौन बात करेंगे राजी की बात करें तो कौन है आंधर प्रदेश मेंडरीन बहुत बार पूछा हुआ है कहा होते है पंजाब में और राजस्थान में पूछा जाए तो स्री गंगा नगर में कहां स्री गंगा नगर में उसके बाद नीम्बू सबसे ज़ादा कहा होता है विश्व में भारत पंजाब में सबसे ज़ादा नीम्बू इंडिया में कहां होते है आंधर प्रदेश में कहां होता है आंधर प्रदेश बस आगे बढ़ जाए पॉइंट में कुछ और इम्पोर्टेंट आट्सथ लेकर आयो माइक्रो ग्राफ्टिंग क्या होता है नहीं समझते हो माइक्रो ग्राफ्टिंग कोई ने समझना भी नहीं है माइक्रो ग्राफ्टिंग माइक्रो का मतलब क्या होता है सुक्षम ग्राफ्टिंग सुक्षम ग्राफ्टिंग तो अगर आपको आजाए सुक्ष्म ग्राफ्टिंग या तो आजाए सूट ग्राफ्टिंग सूट किसे कहते हैं ये नीमू का पेड़ है इसको सबसे उपर वाला छोटकीनिया भाग को लूगा छोटकीनिया भाग कौन है एकदम ये वाले जो दिखे इन्हें आपको और ये छोटे से भाग से छोटा भाग से नया प्लांत बना दे तो अच्छे सर ये तो एसा टिस्व कल्चर में करवाए हो गुरू जी तो ये इसी का पार्ट है किसका भाग है टिस्व कल्चर का है ये हिmpa है क्या अगर पूछा जाए, वाइरस फ्री प्लांट आपको प्राप्त करना है, तो क्या करोगे, माइक्रो ग्राफ्टिंग, सूट ग्राफ्टिंग, और एक और नाम था, मेरी एस्टेम, कौन सा था, मेरी एस्टेम, जिसको बोलते हैं, सिर्स, सिर्सस्त, मेरी एस्टेम, टिसू, य तो बताओ, सुक्ष्म ग्राफ्टिंग, सूट, मेरी एस्टेम, इन सबसे कैसा प्लांट प्राप्ट करोगे, वाइरस यही एक प्रस्ण बनेंगे और कुछ ने, बताओ, वाइरस फ्री पौधे प्राप्ट करने के लिए, आज कल बैज्यानिक आधूनिक तकनीक क्या आपनात हैं, सुक्ष्म, सुक्ष्म का मतलब पौधे का सबसे छोटा भाग से क्या बना देगा नया प्लांट, यह कहां पढ़ाया हूँ, टिसू कल्चर में, यहां पे डिसकस नहीं करेंगे, और जो कैसा होता है, इन विट्रो या इन वीबो, यानि काच के अंदर होंगे, के अंदर, सूट टिप ग्राफ्टिंग, सूट टिप, सूट टिप का मतलब यह देखो, यह तो हो गया रूट टिप, जड़ के सबसे आगे का भाग क्या कह लाएगा, रूट टिप, और यह क्या कह लाएगा, बताओ, सूट टिप, यह क्या कह लाएगा, सूट टिप, तो य इससे वाइरस फिरी प्लांट बनाते हैं बताओ सूट टिप पौधे के सबसे उपरी वाग वाइरस फिरी बनता है क्रोस प्रोटेक्शन टेक्निक डन होता है किसमें इसे प्रोटेक्शन टेक्निक उप्योग करोगे Cross Protection Technique अब हम सुरू करेंगे कहानी जिसका नाम क्या है Mandarin क्या नाम है यहां से तो आपके बुक में लिखे हुए है बस आप ऐसे देखते रो खतम है कहानी कुछ ने नीमू वर्गेम बचा है basic point जो था वो हमने cover कर लिया अब हम बस पढ़ते चलेंगे संत्रा कोई भी point तुझे नया नहीं मिलने वाला है केवल आपको variety मिलेंगे नया बताओ botanical name क्या होगा हिंदी इंगलिस लिखा हुआ है citrus, reticulata लिखा चुका हूँ family क्या है root AC, गुनसुत्रों की संख्या 18, उत्पत्ति की बात करे चाइना, जया मिती की बात करे तो 6 into 6 spacing की बात करेंगे तो कितना होगा 6 into 6 propagation किसके द्वारा करते हो आप तो T budding के द्वारा और storage क्या करोगे storage मैंने बताया था 8 से 10 8 से 10 कि संत्रा का परसित्ध खेती अगर famous cultivation अगर पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा famous cultivation संत्रा का कहा होता है तो ये होगा नागपूर में जानते हो ये एक नागपूरी संत्रा है कौन सी संत्रा की नाम लूँगा नागपूरी संत्रा जो पूरे बिश्व में famous है कौन सी संत्रा बिश्व में परसित्ध संत्रा की अगर बात करें तो वो कौन है नागपूरी संत्रा तो ये important point है राजस्थान की प्रसिद्ध खेती कहा होती है बताओ जालावार अच्छा देश में सबसे अच्छा संत्रा पूछा जाए तो नागपूर विश्व में सबसे अच्छा संत्रा नागपूर राजस्थान में कहां खेती होती है जालावार इसका रूटर स्टॉप की अगर बात करें मूल बरंद की बात करें दोस्त तो वो कौन है रंगपूर लाइम कौन सी लाइम है बताओ रंगपूर ये important निम्बू वर्गिये फ़लो में विसेश गंद एरोमा पहले पढ़ा चुका हूँ किसके कारण हैस्पेरिडीन के कारण और फ़लो को गिरने से रोकने के लिए ये तो दस वार पढ़ा चुका हूँ fruit drop को prevent करना है fruit drop control करना है आपको रोकना है control करना है तो किसका उप्योग करेंगे तो sorry 24D कितना ppm 10 ppm ये कहा कहा करते हैं बताओ तो ये मैं फिर लिख देता हूँ आम में करोगे और कहा करोगे टमाटर में करोगे और कहा करते हैं बैगन में करते हैं और कहा करते हैं निम्बू में करते हैं चार नाम लिख दिया कहां कहां बताओ, फल गिरेगा तो आम में रोक लोगे, टमाटर में लो, बैगन में और नीमू में, इन सब जगह उप्योग करते हैं 24D, अब हम बात करेंगे वेराइटी का, तो कौन सी वेराइटी है बताओ, नागपूरी संत्रा, नागपूर संत्रा, नागपूर ओरेंज, बिश्टू की सबसे अच्छा संत्रा कौन है बताओ, नागपूर सबसे इंपोरेंट, सत्सुमा की बात करें, कुर्ग की बात करें, खासी की बात करें, ये सत्सुमा, आप इंगलिस में ऐसे हैं लिख सकते हो, सत्सुमा, कुर्ग की बात करें, C-Double-O-R-G होता है, कुर्ग उसके बाद खासी की बाद करें खासी यह important variety किसका है बताओ संत्रा का किसकी important variety है लेकिन अपने को एक variety याद रखना है जिसका नाम क्या है नागपूर संत्रा कौन से संत्रा है नागपूर संत्रा है important अगला आप इसकी किस्म में देखो ये क्या है नागपूर इसको क्या बोलते हैं सेगमेंट इसको क्या बोलतो है सेगमेंट खंड बोलेंगे और एक संत्रा में कितने खंड होते हैं 9 से 10 कितने खंड होंगे 9 से 10 खंड होते हैं ऐसा ऐसा सेगमेंट आपने देखा होगा कितने ह होते हैं 9 से 10 अब हम बात करेंगे किस के किन्नों के बारे में किस के बारे में बात करोगे किन्नों तो यह बड़ा easy प्रस्ण है जब यहां लिख देता हूं किन्नों के बारे में कि- आई-डव-N- ओ-स-ड- falta किसका इसका cross है तो k एक इधर से ले लेना k का पूरा नाम क्या लिखोगे कैसे लिखो king leaf क्या लिखोगे king leaf और इधर है willow leaf डबलू से क्या आएगा willow leaf अब इसका scientific name एक तो k ले लिया और दूसरा क्या ले लिया w k का मतलब king leaf और w का मतलब willow leaf king का पूरा नाम होता है citrus novellis क्या नाम है citrus novellis और इसका नाम है citrus deliciosa deliciosa क्या नाम लिखोगे citrus deliciosa king nar ऐसे याद करके common तो citrus novellis और यह क्या है citrus deliciosa अब हम बात करेंगे ये जो किन्नो है सबसे पहले बना था कहा USA में किसने बनाया था H.B. Frost ने कब बनाया था 1935 में उसके बाद इसे इंडिया में introduced किया गया यानि इंडिया में प्रवेश किया गया कब 1959 में कब लाया गया 1959 में और सबसे पहले इसे लाया गया कहा पंजाब में और राजस्थान में सिरी गंगा नगर, कहां? सिरी गंगा नगर, तो यही प्रस्ण बनते हैं, किन्नों किसकी वेराइटी है? तो अगर वेराइटी की बात किया जाए तो यह वेराइटी है मेंडरीन का, किसका है बताओं? Mandarin यानि संत्रा का variety है ये प्रशनी धर जो लिखा हूँ sort में यही ठीक है बाकि किन्नों किसका cross है King Leaf और Willow Leaf King Leaf का पूरा नाम क्या है Citrus Novelis Willow Leaf का नाम क्या है Citrus Deliciosa कहां बना था USA में कब बना था 1935 में किसने बनाया था H.B. Frost ने भारत में कब आया 1969 में कहां पे आया था पंजाब में राजस्थान में इसकी खेती कहां होती है स्री गंगा नगर में और देश में कहां खेती होती है पंजाब में सबसे ज़्यादा पंजाब में इसके लिए एक route stock उप्योग करते हैं जिसका नाम क्या है जाती-खटी, कौन सा रूट अश्टॉक उप्योग करोगे जिसका नाम है रप लेमन, कौन सा रूट अश्टॉक, रप लेमन. यह होगे किन्नो, यह संपूर्न कलास किसका हो गया किन्नो के बारे, आगे बढ़ जाएं, भेंदी वाले की इधर लिखा हुआ है सब सांदार तरीके से अब हम बात करेंगे मेंडरीन के बाद अगला जो क्रॉप है इसका नाम क्या है मौसम्मी यानि की ठीक है स्वीट ओरेंज के बारे हैं प्रोपागेशन की बात करें टी वडिंग और अश्टोरेज की बात करें अगर हम दोस्त तो इसका है पान से छे डिगरी सिल्सियस अच्छा अगर एक्जाम में आ जाए कि दोनों में से किसको कम तापमान पे भंडारन करेंगे एक तो मेंडरीन है दूसरा स्वीट ओरेंज है तो कम तापमान पे किसका भंडारन होता है स्वीट ओरेंज का किसका स्वीट ओरेंज का कम क्यों होता है क्योंकि इसका छिलका जो होते हैं वो कठोर होते हैं क्या होते हैं कठोर अब हम बात करेंगे हेमलीन, माल्टा, बहुत important, माल्टा किसकी वेराइटी अगर आपसे पूछ लिया जाए, माल्टा किसका है, तो आप बोलोगे sweet orange, वासिंगटन नेवल किसकी वेराइटी है, sweet orange, जाफा important पूछ लेगा, जाफा, ऐसे लिखते हैं, जाफा, दूसरा pineapple, ये होता है ये वेराइटी indicator है, यानि किस्का है, greening indicator, जाफा क्या है, इंड़िकेटर, अब indicator समझ में आगे आपको, greening का मतलब होता है हरआ हरा, नीम्बू यानि मौसमी संत्रा दोनों हरा हो जाए, तो उसको हम क्या बोलते हैं greening तो अगर हरा संतरा बेचोगे तो कोई market मिलेगा ही नहीं तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा संतरा के रंग के जैसा यानि इसका greening का उपचार क्या है कि chlorophyll को आपको हटाना पड़ेगा किसको हटाना पड़ेगा बताओ क्लोरोफिल को हटाना पड़ेगा जिसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा दोस्त इथाइलीन का किसका उपयोग करना पड़ेगा इथाइलीन अब इथाइलीन जो होते हैं आज कल इथोफोन के नाम से जाने जाते हैं यानि कि किस नाम से मार्केट में मिलेंगे इथे फोन, इथे लिख सकते हो, इथे फोन के नाम से आपको मार्केट में मिलेगा, तो बताओ ग्रिनिंग का क्या उपचार है, इथाइलीन का उप्योग करें, किसका उप्योग करें, इथाइलीन क्या कर देगा, क्लोरोफिल को हट और क्लोरोफिल हटेगा तो उसका रंग अपने आप क्या हो जाएंगे बदल जाएंगे सत गुड़ी जो होते हैं आंध प्रदेश की प्रसिद वेराइटी है आंध प्रदेश की इंपोर्डेंट वेराइटी है सामोती की बात करें तो सीटलेस वेराइटी है सामोती कैसा वेराइटी है सीट ले अब सर ये सारे वेराइटी याद करूँगा एक तो माल्टा हमारे तरब से important कर लो ये आता है कि ग्रीनिंग सूचक कौन है तो जाफा है और कौन है pineapple कभी कभी आप से एक्जाम में पूछ लेगा pineapple किसकी वेराइटी है तो किसका है बताओ pineapple यार सर स्वीट औरेंज का किसका है स्वीट औरेंज का ये इपोड़े ये दोनों छोड़ देना है इसकी कोई इंडिकेटर जरूर पूछ लेता है कि बताओ ग्रीनिंग का इंडिकेटर कौन है दो वेराइटी तो जाफा और pineapple तो इसकी तीन वेराइटी आपको याद रखना है कौन को याद रखोगे बताओ माल्टा, जाफा और pineapple एक ये भी याद रख सकते हो वासिंग गटन नेवल भी आते हैं क्या नाम है बताओ वासिंग गटन नेवल चले अब हम बात करेंगे निम्बू बरगिये शोरी है, निम्बू का acid lime, botnical name क्या है citrus or antifolia cool की बात करे, family क्या है इसका, rootasi, उत्पत्ति की बात करे, तो कहा है, इंडिया जयामितिया spacing की बात करे तो 6 into 6 सबका वही आ रहा है propagation की बात करे, तो बीजों के द्वारा, seed के द्वारा, और yield की बात करे उपज की बात करे, तो 50 से 70 kg प्रती plant 50 से 70 kg पर plant ये हो गया इसका उपज, कागजी निम्बू, इंदोर seedless और कागजी कला, तो इसमें एक ये important variety है जिसका नाम क्या है, acid lime नाम ही है इसका, acid lime इसी के नाम से इसको lime, चोले में तो lime बोलते हैं पर ये variety इतना famous है कि इसको हम कागजी निम्बू बोलते हैं, क्या बोलते हैं कागजी निम्बू, विक्रम एक important variety है, देखो ऐसे याद रखना विक्रम, वासे वासे बे मोसमी याद हो जाएंगे न, oxygen अगर variety पूछा जाए, तो उसका नाम क्या है बताओ, विक्रम जैसे निरंजन किसकी oxygen variety है, आम की किसकी है, मधू लिका किसकी important है, आम की सेम इसी तरह से, विक्रम किसका है, acid lime की oxygen variety है प्रमालनी, important है प्रमालिनी और ये होते हैं, tolerant किसके लिए tolerance है, canker canker tolerance कौन है, बताओ canker tolerance है जिसका नाम है, प्रमालनी तो ये भी important, प्रमालनी विक्रम important, चक्रधर बहुत important है, चक्रधर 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 जो होता है, ये कैसा होता है, seedless variety है कैसा है, seedless और इसमें काटे नहीं होते हैं, यानि thornless variety है अगर thornless species पूछा जाए, तो आप answer देना, ताहती lime, कौन दोगे टिक करोगे, ताहती lime, लेकिन acid lime में अगर पूछा जाए, तो seedless variety कौन है, बताओ, चक्रधर कौन है, चक्रधर साई सर्वती important है canker और टिष्टेजा tolerance, canker और टिष्टेजा, tolerance, तो आपको चार variety मेरे हिसाब से याद होना चाहिए, कागजी निम्बू, important, बिक्रम oxygen, प्रमालनी की बात करें, तो canker, सहंसील चक्रधर की बात करें, तो ये कैसा है, seedless, ये चार तो अपने को याद होना चाहिए, बिक्रम कैसा है oxygen, बिक्रम कैसा है चक्रधर जो होते है, उसमें क्या है, काटे नहीं होते हैं, चक्रधर में काटे नहीं होते हैं दूसरा important ये कैसा होता है seedless, कैसा है, seedless और प्रमालनी जो है सबसे important इसमें जो बिमारी है उसका नाम क्या है कैनकर जबकि ये डिजीज हम चार बार पढ़ा चुका हूँ बिमारी और अभी एक बार और पढ़ाऊंगा तो ये होगे आपके बिमारी लेमन आपको पढ़ना नहीं है पर इसका बोट निकल नेमार याद रख लेना बनस्पतिक नाम क्या है बताओ बोट निकल नेम इसी से याद रह जाएगा सिट्रस लेमन कूलूल याद करने की जरूरत नहीं है ये सब और इसका प्रोपगेशन करते हैं एयर लेरिंग के द्वारा किसके द्वारा एयर लेरिंग जिसको हम गुटी बोलते हैं केमिकल इसमें जो पाया जाता है केमिकल वो नाम है सिट्रेल यह समने मतलब है कुछ ने रहने देना अगला इसका किस्म में दो इम्पोटेंट याद रख लेना लेमन में एक तो यूरेका यूरेका इम्पोटेंट है एक लिस्वन बारा मासी भी आप याद रख सकते हैं यह तीन इम्पोटेंट लेमन की किस्म है यूरेका लिस्वन और बारा मासी ठीक है अब हम बात करेंगे स्वीट लाइम क्या नाम है स्वीट लाइम तो यह इम्पोटेंट है Sweet Lime का Botanical Name अगर पूछा जाए तो Citrus Lime A Tots ये स्टार लगा रहा हूँ Lime A Tots और Family Routes इसकी भी उत्पत्ती भारत भारत और किसका है बताओ Nimbu का किसका है Nimbu यानि Lime की उत्पत्ती कहा है India और इसकी किस्म है मीठा चिकना क्या नाम है मीठा चिकना बताओ Lisbon किसकी वेराइटी है Eureka किसकी वेराइटी है Lemon की किसकी है Lemon की important है अब हम बात करेंगे Maha Nimbu की किसकी चर्चा करेंगे Maha Nimbu एक एक लाइन है इसका Botanical Name होता है Citrus Pera DC क्या नाम है Citrus Pera AC अगला Cool की बात करें तो इसका Cool क्या है Root AC Origin की बात करें यानि Family इसका Root AC Origin का है Best Indies Propagation किसके द्वारा करते हैं Tea Budding के द्वारा किसके द्वारा Tea Budding और इसका Common Name Important है Common Name क्या है इसका Common Name तो इसको भूला हुआ फल बोलते हैं Forbidden Fruit या नास्ते का फल किसका है नास्ते का फल तो ये भी अपने लिए कोई खास Important नहीं है Cable Botanical Name आपको याद होना चाहिए Citrus Paradisi क्या है Citrus Sweet Lime का Botanical Name बताना Sweet Lime Citrus Limit Ores क्या नाम है Citrus Limit Lemon का Citrus Lime Ores कागजी नीमू Citrus Orendi Folia उसके बाद Sweet Orange का सा से Sweet सा से Sinensis Sweet Orange का Sinensis Lemon का Lemon ही है केवल कागजी नीमू Important है कागजी नीमू को बोलते है Acid Lime इंगलिस में देखो क्या लिखते है Acid Lime Acid इसलिए इसका याद रख सकता है बच्चा Orendi Folia A का मतलब Acid A का मतलब Orendi Folia यह सबसे confusion नहीं होगे और Mandarin का एक है Citrus Reticulata क्या नाम है Citrus Reticulata अधिकांस्ता की उत्पत्ती कहा है बताव China और India के कौन है Acid Lime और कौन है Sweet Lime Acid Lime और Sweet Lime इसकी उत्पत्ती कहा है India भारा ठीक है चले Star Ruby एक important variety इसका Star Ruby Mars Seedless किसकी important variety पढ़ रहा हूँ बताव Grapefruit का किसका है Grapefruit का यह दो important variety है नीम्बू वर्गिये जो है इसके अब हम बात करेंगे कुछ भीमारी के बारे में यानि कि यह हो गया आपका Disease Disease पढ़ा चुका हूँ आपको पहले लेकिन यहाँ पे हमें एक Revision की तरह काम करेंगे पांच मेट अपने पास है तो इसी में खतम करना है देखो सबसे घातक बिमारी जो है जिसका नाम क्या है Kenker किस से होता है जिवानू बैक्टेरिया से हिंदी इंगलिस कर दिया हो जिसका नाम क्या है जन्थो मोनास कंपेश्ट्रिस वर सिट्री और इसका वाहग की बात करें वेक्टर की बात करें तो वो कौन है लीव माइनर सबसे खतरनाक बिमारी कहां से आई थी USA से और इसका परतिरोध किस्म का नाम है तेनाली अब ये बैक्टरिया से होता है तो इसका उपचार क्या करोगे तो उसके लिए सीन वाले केमकल मैं बहुत बार बता हूँ एक ग्रोमाइसीन स्टिप्टोमाइसीन इसका उप्योग कर देंगे किसका उपचार करोगे बताओ तो बैक्टरिया खतम हो जाएगा सब बीमारी मैं इसे थोड़े पढ़ेंगे अपन तो बहुत टाइम लग जाएगा अब मैं ने लिख दिया देखो इस तरह के एपियरेंस होते हैं ये केंकर है केंकर में ना एक बैक्टरिया तो जो अगर बीमारी होगा न तो आप जब बड़े हो जाओगे तो पहचानने का तरीका ये है ये लग रहा है चिपचिपा पदार्थ निकल रहे है इसको बोलते हैं उच उडबल ऐसे उच क्या लिखोगे उच उच टेस्ट अगर पूछा जाए किसके लिए करते हैं तो बताओ किसको पता करने के लिए करते हैं बैक्टेरिया ये भी आ जाएगा उच टेस्ट किसके लिए करते हैं बैक्टेरिया और इलीसा टेस्ट किसके लिए करते हैं वाइरस के लिए उज किसके लिए करते हैं? बैक्टेरिया यह जो ऐसा पदार्थ निकला हुए इसको क्या बोलते हैं? उज उज टेस्ट बैक्टेरिया इलिसा किसके लिए? वाइरस के लिए CPT किसके लिए करते हैं? वाइरस के लिए CPT का पूरा नाम कैसा धपा दिखेगा भूरा धपा दिखेगा इसमें और control के लिए क्या करोगे या तो pruning कर दो क्या करेंगे pruning या छिड़काब करोगे किसका striptomycene किसका छिड़काब करोगे striptomycene अगला हम बात करेंगे जो दूसरा बी बिमारी है उसका नाम है food rot और या इसे हम बोलते हैं collar rod, देखो ये तना है, तना में इस तरह के आपको structure दिखेगा, जैसे ये होता है फंगस से, कबक से, ये किस से होता है, कबक से, और कबक में species का नाम है, fight of thora species, कौन सा species है, fight of thora, इसमें होता है cracking of bark, यानि छाल का फटना, इसका मुख्य लक्षन है, क और उसके बाद, gum like संदचना, किसके जैसा, गोंद के जैसा, गोंद जैसा, पदार्त इसके छाल पे दिखेंगे, ये gumosis में भी दिखेगा आपको, तो ये gum के जैसा, अभी इसका नियंदरन कैसे करोगे, तो scraping जहां जहां गम है, इसको हटा देंगे, यानि छाल को हटाना, छाल को उतारना, उतारना, ऐसे कर सकते हो, और दूसरा application of bodex paint, किसका, bodex, misran का, हम paint का क्या कर देंगे, इस छाल पे उप्योग कर देंगे, ठीक है, क्योंकि कबक से हो रहा है, कबक को रोकने के लिए, या तो sulfur का उप्योग करते हैं, और कहीं कुछ दिमाग नहीं आए, तो उस पे bodex का paint चड़ा दो, क्या चड़ा देंगे, paint, ताकि उस पे कबक का attack ना हो, इसी को gummosis करते हैं, अगला है टिस्टेजा, यह important है, टिस्टेजा बहुत important है, आपको दो बिमारी याद रखना है, एक का नाम है, केंकर, दूसरा कौन है, टिस्टेजा, केंकर किससे होते ह बैक्टेरिया से, कहां से आया था भारत में, USA, resistant variety कौन है, टेनाली, किससे होता है, जन्तो मोनास, कमपेश्ट्रिस, वर क्या है, सिट्री, वर क्या है इसका, सिट्री, तिस्टेजा किससे होगा, वाईरस से, किससे होगा, वाईरस से, अब हम आते हैं, सिट्रस एफिड, और रंगपूर लाइम, अगर पूछा जाए, तो रंगपूर लाइम, लवन के परती क्या होगा, परतिरोद, लवन के परती, salt resistant होते हैं, जबकि रफ लेमन, टिश्टेजा वाईरस, इसके सिंटमस ऐसा दिखेगा, फ्रूट पे, या पत्यों पे, पीला, हरा, ये combination वाईरस का होता है, चाहे आप मुजाइक की बात करोगे, ऐसा कर देगा वो पत्यों को, जिसे हम बोलते हैं, क्लोरोसिस, क्लोरोसिस का मतलब होता है, क्लोरोफिल का नास करना क्या कहलाता है, क्लोरोसिस, और ये main लक्सन होता है, वाईरस का, किसका होता है, वाईरस, वो जो रिव है न यह मैंने अभी बता दिया था भाई तो थोड़ा उधर वाले हैं जिसका हम कौन नाम बताया बताओ collar rot, c-o-l-e-l-e-r, कौन सा rot, collar rot, या इसी को हम क्या बोलते हैं, root rot, क्या बोलते हो, root rot root rot बताया था, foot rot root rot, एक ही है, यह gumosis, gum-like सनरचना, same, तो ऐसे छाल को हटा देना है, या इस पे बोडेक्स का pest लगा देना है, क्या लगाना है, pest, तो बताओ बिमारी में आपन दो, तीन तो याद रखेंगे, कौन-कौन यहाँ लिख देता हो, एक समरी में एक तो आपका हो गया, canker, दूसरा important कौन हो गया, बताओ, tristasia, तीसरा कौन हो गया, gumosis, mainly यही नाम से आता है, gumosis, और fourth number हो गया, dieback, कौन हो गया, dieback किसे होते हैं, कवक से, अगर तत तो पूछा जाए, कवपर, gumosis किसे होता है, कवक से, फंजाई से, किसे होगा, फंजाई स टिस्टेजा किसे होता है, वाइरस से, और इसको ले जाने वाला कौन है, एफीड, यह किसे होता है, बैक्टेरिया से, और इसको, नाम क्या है, जन्तो मोनास, कमपेश्ट्रिस वर, सिट्री, ठिक है, तो यह important है, dieback important, dieback का मतलब होता है, पत्ती उपर से नीचे क्या हो क्या कौन सा बिमारी है, एक्जन्तिमा, तो यह important, लास्ट है, रिंग धब्बा, यह और देखने को मिलता है, पपीता में, और किस से होता है, वाइरस से, और इसको ले जाने वाला कौन है, एफीड, कौन है, एफीड, एक याद रखना, सिट्रस साइला, हरितन साइला, सरो, ऐसे, हरितन साइला, आपको ना कन्फ्यूज होगा, हरितन साइला, जो ग्रिनिंग रोग होते हैं, ग्रिनिंग का मतलब समझ रहे हो, ऐसा हरा हरा हो जाना, ऐसा होना, हरा, तो यह होते हैं, फैलता है, सिट्रस साइला से, इसका वाहक कौन है, कौन सा कीट है, बताओ, सिट् वाहक कौन है बताओ ECH creo2 खाव टिश्टेजा नहीं रहना तो मैं यह हमेजा आप जरूर बनाना, अपने सारवाले बुक पे नहीं रहना है, कुछ कोशन एक दो एक्स्ट्रा होते हैं, वही हमारे rank को decide करते हैं, आपको पता हो, कई ऐसे बच्चे बता दू जो 0.3 से 0.1 से, ऐसे ऐसे रह जाते हैं एक कोशन पता नहीं, CPT आजाए cross protection technique आजाए कौन प्रस्ण कहां आजाए, हमें कोई मतलब में, तो आप जब तयारी कर रहे हो पूरी detail, आप copy में जरूर लिखना, greening किसे citrus syla, pisteja किसे aphid से, canger किसे होता है दोस्त, leaf minor से, तो ये इससे ज़्यादा बिमारी कभी नहीं पूछेगा, या तो बाहक पूछेगा, या तो इसका बिमारी और डाइबेक का एक नाम और लिख लेना जिसका नाम होता है exanthima, क्या नाम है? अगर डाइबेक नहीं पूछा और ये पूछ लिया तो तुम बूलोगे, मुरी को पढ़ाया ही नहीं था तो ये एक exanthima भी किससे होते हैं? कौपर और कभक कौपर और कासे कौपर, कासे कभक कासे कौपर, कासे कभक फिजियो लोजिकल डिसोडर की बात करूँ ये आपको पढ़ा चुपा, पांच मिट क्या नरिंदर भी अकल कराऊंगा? करवा ही देता हूँ कमेंट देखो, कमेंट क्या देखो, पढ़ाने दे रहे सर ताओ जी का लड़का MPVT में उसका चैन हो गया खेडवाडा से हूँ, भीमराज जी मीना मेरा नाम है, तो मिठाई भेज दे, एक फोटो भेज दे, आप फोटो लगा दूँगा, बहुत अच्छा और क्या, बदाई हो आपको तैसे से कई लड़किया अच्छा, ICR के पेपर के लिए आप सभी को बहुत-बहुत सुब कामना है, आप बहुत अच्छे से पेपर दे, नई भी आई, तो भी कोशन करो कोई दिक्कत ने, करके आना है क्योंकि एसे भी पढ़ाई किया नई, तो बहतर करना पर confidence होना चाहिए बहुत ज़्यादा देखते हो, मैं पढ़ाता हूँ, तो कोई चीजे नई भी आता है, तो बड़ा हिम्मत से बोल देता हूँ कि चल ठीक है, बच्चेक लगे नई, समझदार टीचर है confidence बहुत बड़ी चीज है सवाना और तू हमेशा है ज़्यादा है, उनकी लड़ाई करना है मेरे से, अरे पागले का महिनागवाद, अपन मिलन कहां होंगे, बताओ कोई मुलाकात नहीं है, किसी के साथ नहीं, कौन जीवन कहां बिताओगे कौन देखने वाला, संतोस, संतोस यार, नामें भूल गया, सिवाने तो, हाँ, हमारी कोई भैल्यो, हाँ क्या बोलना है, बल हम लोग का नाम नहीं लेते हों, अतर नहीं है, तो, यह आज पता लगा पागल, यह देख ले रितिक को पता है, कि हमारी कोई वेल्यो ने, लडगा का नाम कभी लेता हूं, आप तो बस सेवाएं करो भई, घर वाले क सेवाओ करो, साधी हो जाएंगे, मेहनत, मैं भी इसमें आ रहा हूं, यह नहीं कि मैं अलग से भगवान हूं कोई, तो मैं भी तेरे साथ ही हूं, अपन जो कर्म मिला है, गधे की जैसा काम करें, करते रहो, इसमें सोचो मत, अपना दिमाग लगाओ ही मत, आगे बढ़ जाओ, पांच मेंट है, फिजियोलोज क्या बोलोगे, कनी कायन, यह मैंने बताया था आपको, यöh सब छोड़ दे, इमेज देखो, कनी कायन का मतलब क्या होता है, कनी कायन, ग्रेनूलेशन, यानि कि इसमें ग्रेनिव्स जम जाएंगे, और यह ग्रेनियूल्स जादा आपको कब दिखने को मिलेगा, बताओ, ग्र इस परतिसत क्या होंगे, कम पढ़ा चुका हूँ, इसका कंट्रोल किसके द्वारा करोगे, लाइम के द्वारा, किसके द्वारा, किसका उप्योग करेंगे, चूना का उप्योग, ताकि ये सब हट जाएंगे, ग्रेनुलेशन कम्प्लीट, लिभ मॉट लिंग, के कारण, जिंग के कमिका, अच्छा, इसमें एक इम्पोटेंट प्रस्न और आता है, बताना वो क्या है, नीमु वर्गे के पत्ती का पीला होना, किसके कारण, अरे यार, ये आगया, एक्जंधिमा, इम्मुनेशन, ये किसके कारण आगया, बताओ, कौपर, किसके कारण, क ये आगया, एलो, जेनरली अगर प्रस्न पूछा जाए, कुछ नहीं बोला, गुरू जेनरली, देखो ये पत्ती का पीला होना का मतलब क्या है, पत्ती होनी चाहिए हरा, हरा किसके कारण है, क्लोरोफिल के कारण, अब ये क्लोरोफिल धीरे धीरे नास हो रहे हैं बेचारा तो क्लोरोफिल का छए होना कहलाता है क्लोरोसिस, सिस का मतलब होता है हटना, किसका हटना, क्लोरोफिल का हटना, इसी को क्लोरोसिस कहते हैं, और हिंदी वाले गुरू जी ऐसे लिख देते हैं, और इसको लगता है, मेरे हिंदी वाले बैच हो गए, क्लोरोसिस, अंदर किसके कमी के कारण होते हैं? नाइटोजन अब निम्बू बर्गिये में क्लोरोसिस किसके कारण होता है? सिट्रस में क्लोरोसिस तो यह याद रखोगे मॉलिब धीनम किसके कारण? मॉलिब धीनम लेकिन यही आजाए फुल गोबी मैंने बड़ा चट रिक्स से याद कराया था फुल गोबी में बिप्टल सबको याद है बिप्टल, बिप्टल, मॉलिब धीनम तो वहाँ मॉलिब धीनम नहीं वहाँ मैगनीशियम यह याद रखोगे छे बार तो मैं लिख दिया हूँ इसको बताओ उल्टा बोल दिया फुल गोबी में किसके कारण मैगनीशियम क्योंकि इसमें बिप्टल किसके कारण होते है बिप्टल, मॉलिब धीनम के कारण ठीक है अब हम बात करेंगे तीन पेस्ट के बारे फुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ complete एक दम pest यानि की कीट के बारे में नीबू भरिगे के कीट के बारे में बात करें तो पहला है syla पहला जो कीट है इसका नाम क्या है syla हमने आपको याद करवाया था हरितन syla क्या याद करवाया हरितन syla हरितन जो physiological disorder है हरा खरा जो होगा वो वाहत कौन है सिट्रस साइला क्या नाम है सिट्रस साइला अब ये क्या करेगा ये सक करेगा तो ये पत्ती को चूसते हैं पत्ती को क्या करेगा चूसेगा अब जब चूसेगा पत्ती को जब चूसेगा तो चूसने के बाद पत्ती क्या हो जाएंगे सूख जाएंगे क्या हो जाएगा पत्ती सूख जाएगा क्या लिखू रहे पत्ती सूख जाएगा अब पत्ती सूख जाएगा तो कोई चीज सूख जाएंगे तो वो गिर जाएगा तो पत्ती हो जाएंगे गिर जाएगा और गिर जाएगा लिखू इसी को बोलते हैं अंग्रेज लोग defoliation, टी का मतलब गिरना, किसका गिरना? foliar, foliar का मतलब पत्ती, पत्ती का गिरना क्या कहलाएगा? defoliation, तो ये सारे पॉइंट देखो ऐसे है, curling of leap, यानि पत्ती मूर जाएगा, पत्ती सूख जाएगा, और लाश्ट में क्या हो जाएगा? गिर जाएगा, ये किसका लक्षन है? साइला का, अब साइला जी को control कैसे करोगे? तो इसका नियंतरन हम करेंगे, नियंतरन करेंगे कोई ना कोई आपको insecticide का उप्योग नियंतरन आर याद मत करना, मुझे तो ये सब भी याद मत करना, नाम याद होना चाहिए, निमू बर ग्रीनिंग का, ये किसका वेक्टर है? तो ये वेक्टर है किसका? ग्रीनिंग का, बस, यही एक लाइन आपको याद रखना है, बस, पढ़ाने का काम तो टीचर का होता है, पर आप एक, लाश्ट, ट्रंक बोरर, जिसको बोलते हैं तना छेदक, ये सब जगह तना को छेदत ये देखो, ये इसका लारवा है, ये छेद करके कहाँ चला जाएगा? अंदर ये बहुत घातक होते हैं, तो लारवा ही लायाओ, तो आपको क्या करना है? ये बेरी सीरियस पेष्ट किसका है? बताओ, संत्रा का, किसका है? संत्रा का, अगर पूछ लिया जाए ये सा प्रस् हो जाएगा? पादब क्या हो जाएगा? सूख जाएगा, कैसा हो जाएगा? सूख जाएगा, अब इसका कंट्रोल क्या करोगे? तो पूरे बाग को क्या रखो? बाग को आपको साफ रखना है, क्या रखना है बताओ? साफ रखना है, और स्प्रे कर देना है किस से? मिठाइल पैरा थियों से तो केमकल उंकल याद नहीं रखेंगे स्प्रेक कर दिये कर देना लास्ट हमारा इंपोटेंट है और इस पे तीन अश्टार से सम्मानित करें एक तो हमें साइला जी इंपोटेंट है साइला जो है ये किसका है? हरितन का आख ये इंपोटेंट और दूसरा है लेमन बटरफलाई लेमन बटरफलाई तो ये याद रखना फलाई कैसे लिखो रहे? हिंदी बड़ा दिकत लेमन बटरफलाई इसका साइंटिफिक नेम आप याद रखना मेरे लिए क्या है नाम? पेपिलियो देमोलियस तो यह याद आपको रखना पड़ेगा किसका मैंने बोला केवल लेमन बटरफ्लाइर चार-पांच पॉइंट है सब थोड़े पढ़ेंगे पागल देखो टीचर का फर्ज होता है पूरा पढ़ाना कि लड़के को यह ने लगे कि यह चीज़ छोड़ दिया पर आपका काम नहीं है पूरा लिखना जो मैं पेन से लिख रहा हूँ बस वही अब यह क्या है फीड खाएगा किसको खाएगा पत्ती को यह तो सब खा रहे हैं तो यह क्यों नया काम कर रहा है यह भी खाएगा अब पत्ती खाएगा तो पत्ती क्या होंगे सूख जाएगे गिर जाएगा यह सब नहीं लिखना है फीड और फूरूट और उसके बाद फिर किसको पत्ती को खाने के बाद काँ खाएगा फाल को खाएगा तो क्या है इसमें पढ़ना ये फालतू चीज़े हैं कभी-कभी लगता है बोड पे लिखके लाना है ताकि बच्चों को लगे नहीं यार कीट भी अच्छा पढ़ाया कोई मतलब ने रहे आरे कीट है तो वो थोड़े खाली आएगा अच्छा टेस्ट करके चल जगा फिर मैं कल आओंगा कीट है काम है कीडा है खाना होना तो खाएगा किसको खाएगा पत्ती को किसको खाएगा चाल को किसको खाएगा फल को तो ऐसा ही BSC में मैं लिख देता था चार-पांच लाएं कोई भी कीडा है पांच को तो खाएगा ये खाएगा, तो चार लाइन तो तयार है सब कीड़े में, ये खाएगा और उसके बाद क्या होगा, ये तो ये खी लिखा, पत्ती गिर जाएगा इसमें लिखा है, ब्रांग, साखा गिर जाएगा तो पत्ती गिर जाएगा, साखा कैसे बाहर कर दूँगा, ये हो गया hand picking, हाथ के द्वारा बाहर, तो ये hand picking आप कितना करोगे, मान लिए जाए बाग में 1000 तितली है, तो करते रहना hand picking, hand picking, पागल दे ये सब method नहीं सकसे जाए, ये सब उसके लिए सकसे जाए, जो घर में एक तितली आ जाए, और तितली उधर तो पूरा परिवार दोड़ दोड़ को उसको पकड़ते रहना, तितली, अच्छा, स्प्रे इसके द्वारा, chemical, तो ये सब आपको कुछ नहीं याद रखना है, केबल जो मैं उपर का underline किया हूँ, ये lemon butterfly या butterfly, किस फसल का कीट है घातक, तो ये होते है, अनार में, अनार मे pom granite butterfly हो जाएगा, और निम्बू में इसका नाम क्या है, निम्बू butterfly, और इसको control करने के लिए, रोकने के लिए, एक तकनीक अपनाते हैं दोस्त, जिसका नाम है, bagging, क्या है, bagging, जिसे बोलते हो, थैली करन, क्या बोलते हो, यानि फल को धक देते हैं, क्या कर देते हैं फल क यह important है, निम्बू आ गया होगा तु लोग का, लेकिन जानते हो, कम से कम इसमें 200 सब्दाज में बोला हूँ, किसमें, सिट्रस में, अनंद पढ़ा दिया, अब आप मस्त रहना, कोई भी एक्जाम आपको भारत में लगे, आप दे देना, पर नोट्स बनना चाहिए, यह न कि आनंद ले रहे हैं नेंद का, दो बार, तीन बार इसको देखोगे, तो अपने आप हो जाएगे, कई लोग तो देखो, उत्रा खंड से फोन करते हैं, कि सर आप यकीन करो, जैसा आप पढ़ा रहे हो, और बेहतर पढ़ाते हो, रात को कोई लोग गाना सुनते हैं, अब लोग बच्चे देखो, मैं UPSC का लड़का बता दूँ, जो अपना कोर्स आज पढ़ रहे हैं, और मेंस दे दिया, इंटर्व्यू अभी देगा, UPSCR तक के बच्चे पढ़ रहे हैं, वो बोलता है सर, लीड लगा लेता हूँ, और रोज एक क्रॉप आपको लगा के इसे म लड़के हैं, कितने लोग होते हैं, तुम उस टाइम गाना सुनोगे, और वो गाना नहीं सुनता है, वैस एक क्रॉप तो कंप्लीट कर लिया न, सिट्रस एक गंड़ा का क्रॉप बनते हैं, तो आप लोग भी कुछ ऐसा मेथड अपनाओ न, जो दुनिया से थोड़ी सी तभी सफलता मिलेंगे, जैसे आप पढ़ रहे हूँ, ऐसे पूरा देश पढ़ रहा है, और पूरा देश जैसा जिस राह पे चल रहे हैं, उस राह पे सक्सेज नहीं मिलेंगे, आपको अलग करना पड़ेगा, तो पर बनना पड़ेगा, मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत